नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे किरन सामान ग्यान की बुक्स के बारे इन बात कर रहे थे तो इसमें आपका भारतिय इतियास देख चुके भारतिय कला और संस्किते देख चुके हैं इसके बाद हम लोग ने भारतिय राजविवस्था और संविधान भी और भुगोल भी आपका खतम कर चुक हैं। यानि कि एक बबढ़ा हिस्सा सामान marked का खतम कर चुक हैं। आज की इस क्लास में बात करेंगे हैं। लोग सामान के बात अर्थ सास्त और भारत्य अर्थ विवस्था के बारे में। याद रखिए अगर आप किरन सामानिग्यान बुक्स को खरीद लेते हैं तो अच्छी बात है अगर आपकी आसपास मिलती है क्योंकि इससे मुझे लगता है कि आप SSC बैंक रेल बे चुड़िए काफी अक्तक आप लोग स्टेट PCS प्रिलिम्स भी दे सकते हैं इसे पढ़कर मतलब इतनी अच्छी बुक्स लिखी गई है विस्तार से लिखी गई है आपकी पूरी बुक्स और एक बात आप लोग हमें सह याद रखिए मुझे लगता है मेरे द्वारा इतना मटेरियल आपको उपलब्द करवा दिया गया है कि आप आराम से सामान ग्यान कर जहां भी आपका जिस भी परिक्चा में मात है उसे कबर कर सकते हैं आपका कोई भी कुश्चन्स गलत नहीं होगा इतना मैंने आपको मटेरियल दे दिया है NCEIT आपकी करवा दिया है अब सोचे आपका कंप्यूटर पूरा सामान ग्यान कबर कर दिया गया है मद्धेदेश विस्ताल से पढ़ा दिया गया है उत्तरपेदेश विस्ताल से पढ़ा दिया गया है UPPCS के सभी पेपर्स लगवा दिया गया है IES के सभी पेपर्स लगवा दिया गया है और MPPSC के सब कुछ पढ़ा दिया गया है अब आपका बच्ता है बिहार PCS तो इसके लिए भी मैं इंतजार करिए थोड़ा टाइम मिलेगा उसके बारे में भी पढ़ा दिया तो आपको मुझे नहीं लगता है कि आपको सामान गयान के लिए कहीं पैसे खर्च करने की जरूरत है टेलीग्राम जोइन करिए वहाँ आपको PDF मिल जाएगी और यहाँ आपको material पूरा में अपलब दे सामान गयान के लिए आप लोग बिलकुल वेफिकर रही है इतना पढ़ लीजे का भी है आपके लिए तो आज की इस अर्थ वेवस्था में लोग पढ़ेंगी क्या क्या आर्थिक क्रियाय देखेंगी वरष्टी एवं समश्टी अर्थसास्त क्या है उसे भी देखेंगी आर्थिक विकास का सिध्धान्त क्या है उस पर भी चल्चा करेंगे भारती पूझी वाजार के बारे में भी जानेगे जराश्टी आय के बारे में भी जानेगे और भारती कर विवस्था के बारे में भी बात करेंगे विदेश ब्यापार नीती की बारे में भी आद करेंगे, viva pen रूमे FDI की सीमा क्या है, उसके बारे में भी बात करेंगे, एक बात में यहां आँ सबीद से कहूंगा, कि आपको current से जुढा रहना है, इतना सामान गयान है उतुमं मेंने complete करवा दिया है, लेकिन जो update होते रहते उसके लिए आप लोग करेंट से जुड़े रही है इसके बाद आपको किसी के सामने हाथ पहलाने की जरूरत नहीं है अगर आपको जो समझ में नहीं आये मुझे फेस्बुक पेज पर मैसेज करें मैं वहाँ आपकी समस्याओं का समाधान करूगा याद रखिए मेरी तरफ से जितना हो सकेगा उतना अपलब्द कराऊंगा ठीक है याद रखिए पर हम लोग बिभेन छेत्रों में अब डियाई की सीमा हो गई भारती अर्थ वे उस्था नीती आयोग के बारे में भी जानेगे क्योंकि आपको पता है यह उजना आयोग को पिती स्थापित करके उसके इस्थान पर नीती आयोगाया हो है तो आपकी पितम से बारेवी पंचवर्सी यह उजना तक के बारे में बात करेंगे क्योंकि आपको पता है कि बारेवी पंचवर्सी यह उजना के बाद खत्म कर दिया कैसे कुछ पिर मुखतत्त देखेंगे वित्तायव भी देखेंगे बजट भी देखेंगे, भारती ये किर्सी को देखेंगे हम तो, उसके बाद भारत में हरित करांती को देखेंगे, उद्ध्यों को देखेंगे हम लोग भारत के, और महारतन, नवरतन, मिनीरतन, कंपनियों के बारे में जानेंगे, बेरोजगारी, सबसे बड़ा मुद्दा छ को खतम करने के लिए और आपका गरीवी को खतम करने के लिए क्या कारिक्रम रहे हैं सरकारों वारा उस पर हम लोग चर्चा करेंगे इसके बाद भारतिये बैंकिंग परनाली को भी देखेंगे बीमा चेत एवं पिरमुक बितिये संस्थान को भी जानेंगे तो इतना हम लोग पढ़ेंगे इस कप्छा में ठीक है मैं फिर से बता देता हूं कोई भी स्टेट पीसी एस एक्जाम हो चाहे फिर आपका एससे बेग बेंक रेलवे किसी भी स्टेट का पुलिस एक्जाम या सिक्छक का इतना कंपिलीट है आपके लिए और पीडियेप अभी आपकी वहां डाल दी गई थी टेलीग्राम पर और एम लक्षमी कांथ की जो फीडियेप की बात चल रही है उसे भी हम कवर करवाने की अगर टाइम मिलता है तो उसे भी कवर करवा दिया जाएगा ठीक है क्योंकि सिविल सर्वेस के लिए एम लक्षमी कांथ बहुत ही मातपून बोक्स है तो देखता हूं टाइम मिलेगा तो कि अनुसार अर्थ सास्त एक विग्यान है जो मानो बीवार की संदर्व में उपलब्द विकल विक्सादनों उनके उद्देशों के मध्ध सह संबंदिक अध्यन किया जाता है आप समझेए कि इस तरह से आप लोग जब देखते हैं कि रसाइन विग्यान की बात आती है तो विक्क्रिया हैं उनके बारे में आप सोचने लगते हैं तो जैसे ही आर्थिक अर्थ सास्त विध्यान के बारे में जैसा ही सब्द आएगा आपको दिमाग में क्या आएगा आपको उसकी आर्थिक इस्तेती की हारत जानने को मिलेगी आपके जहां भी चर्चा होती है अर्थ साथ की अर्थ विवस्ता की तो आप उसकी आर्थिक विवस्ता से जोड़ लेती हैं जैसे कई वार आप नॉर्मल तरीके से भी यूच कर लेते हैं सब्द कि हमारी अर्थिक इस्तिती बहुत खराब है यानि कि तुम्हारी जो इस्तिती है पैसे से यही तो हुआ ना पैसे से जो भी आपकी इस्तिती है बहुत कमजोर है तो इसे भी आप लोग अर्थसास्त एक बिग्यान माल लेते हैं इस विकार अर्ष्था एक बिसे बस्तू है जो दोलब संसादनों के वेकपूल बेवेक सील प्रयोग पर इस विकार कहन दे थे कि जिससे हमारा आर्थिक कल्यार अधिकतम हो और एक बात आपनों सीधा सा समझे है कि जहां भी अर्थब्यवस्था की बात होती है वहां आप जा देश के हालत बहुत बुरी है आर्थिक इस्तिती से और एक बात आपने 1930 का देख लिए फिर चाहे 2008 की देख लिए उसके 2020 की देख लिए हालत हर जिगए आपको एक ही सब्स देखने को मिलेगा अर्थिवस्था की ही हालत बहुत बिगर्वती जा रही है जिस तरह से हमारा अपना परिवार का क्रेविक्रेय लें देन अयविए होता है इसी तरह हर देख बंद्वी अपनाय बंदिष बहुता है उसके घर में आयविए का अध्यान किया जाता है यह सभी कारक इसकी आदर्बूद कारक है उत्पादन पित्रन बीनिवय वो metric हो हुआ एट साफस्त सब्द संस्के सब्द की अर्थ यानि के धन सास्त की संदी से बनाए जिसन अध्यान होता है धन का अध्यान क्या धन का अध्य है अर्ध सास्त का बरत्मान रूम में पिकास फक्ष्चात देशों यानि की इंग्लेंड में हुआ था किसमें हुआ था है सबसे पहली इंग्लेंड 1776 में 1776 में पिकासित एडम इस्मित की पुस्तक दाबेल तॉप नेशन्स की को अर्ध व्योस्था का उद्गम सुरूत माना जाते है एडम इस्मित बरत्मान अर्ध सास्त की जन्मदाता माने जाते है पिसिद्य अर्ध सास्तरी एडम इस्मित ने 1776 में फिकासित अपनी पुस्तक में अर्ध सास्त को धनका विज्यान माना है याद रखिए एक कुश्चन्स आपका कई बार पूंच भी लिया है डावेल तॉप नेशन्स किसकी पुस्तक का नाम है तो यह हैं एडम इस्मित ट तर्याब के डॉक्टरnd अलफेड की के डॉक्त writes मार्शलों ने 1890 में पूस्तक अर्थ सास्त के सिद्धंत में अर्ध सास्त की कल्यार संबंदि परिभाद फैसा से कर इसको लोफिये बना दिया इसके अनुसार अर्थ सास्त अधर्स बन गया यह तो अभी आप सोचए आद् काणाशी बहत में अरतसास्त को सुना था एप इससे बिबुख्स है तो और इस समय भी औरदव्यवस्था की नाम से नाम सी यानि कि ऑप फशेत थे योग कि यूट इस है लगा कि मतलब इस चहत में जाना ही कुछ अभ आप किसी विदेश की इस्तिती जानते हैं जानने की तो यह सब्द कुछ प्राचीन भारत में भी यूज होता था और प्राचीन भारत में भी हर कोई अपनी इस्तिती पर जोड़ देता था लेकिन इससे जांके आधुनिक भारत में सबसे ज्याने महत्तिव मिला इस सब्द को ठीक फिर है आपका बैटन की फिसिद अर्थसास्त्री लाड रोविंसन ने 1932 में पिकासित अपनी पुस्तक एन इस एजी और नेचर एंड सिगनिफिकेंज ओप एकोनोमिक्स साइंस में अर्थसास्त को दुरवन्ता का सिध्धान्त बना है इनके अनुसार अर्थसास्त बास्तवी एवं चुनाओ का विग्या जेकि महिता की अनुसार आवस्ता बीहिंता का लग्ज सोख पिदान करना है क्या लल्टी सेम्यूल सन ने अर्थसास्त को हो विकास का सास्त का है किसका विकास का सास्त का ये सब ही परिभास ने नहीं याद रख सकते हैं हम सबसे पहले आपको आर्थिक किरियाओं के बारे में बताता हूँ बे किरियाओं जिनमें ब्यक्ति धन और संपत्ति पराप्त कर अपनी च्छाओं की पूर्ती करता है अर्था धन उपाजन के उद्देश से की गई सभी किरियाओं आर्थिक किरियाओं कहते हैं किताबें पिकासित करना, नौकरी करना, व्योसाय करना आदी, यह सबी क्या होता है कि आप किसी किया काम कर रहे हैं, किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, या फिर अपनी बुक्स लिखके फबलिक कर रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं यह आपकी आर्थिक क्रियान, संसार के सभी व्य की आर्थिक के रियाओं को निमन भागों में बाटा जा सकता है। जो मानों की आर्थिक किरियाओं है उन्हें भी हम लोग कई भागों में बाट सकते हैं। इसमें आप देखते हैं उत्पादन। फर उसके बाद उपुद्धोव।加शा याद रखे ये सबी महत्पून आधार हैं इसके आर्थिक क्रियाओं की अगर ये ना हो तो साइब आर्थिक क्रियाओं को क्या महत्तु रहेगा आप सोची उत्पादन होता जाए उप्भोग नहो तो क्या फरक परेगा इसका उत्पादन का क्या मतलब है उत्पादन तभी किया जाता है जब मांगो उसकी यानि कि उसे लेने वाले हो वो करने वाले हो ठीक है आप से एक ही बात कहूंगा कि कक्षा नौ से लगा कर वारवी तक की अर्थ सास्त की वो काप लोग पढ़ ले कि इसमें बहुत कुछ सीखने को मुलिगा आपको आप भार्दी हैं तो भी और अल्णे देशती हैं तो भी क्योंकि आपको पता है पूरा आपको इस्तिती बता देगा कि हालत क्या है और आपको एक अच्छा विजनिस्मैन भी बना देगा उत्पादन अगर कोई आपका दोस्त किसी बस्तू का काम करता है बनाने का तो उससे आप पूंच लेते हैं उत्पादन कैसा रहा कई बार आप लोग गेहूं के बारे में पूच लेते हैं कि इस बार उत्पादन कैसा रहा तो यह वही बात था उत्पादन का उद्देश ऐसी बस्तूओं सेवा में बनाना जिनकी मनुस को बेहतर जीवन यापन के लिए आवसकता होती है उत्पादन भूमी पूउची सरम को सयोजीद करके किया जाता है इसलिए उत्पादन के अधारवूत कारग कहलाते हैं आधारबूत कारण उत्पादन के लिए चार मूल आवस्तक्ताइं होती हैं भूमी तथा अन्प्राक्तिव संसाधन जैसे जल बन खनिच फ्रेश्रम फ्रेबौतिक कुझी अधात उत्पादन के पितेक स्तर पर लगा आईल लागा मानव कुझी सीधा सा इसमें जाना दिमार म माजी भी वहना था उसका साइज घटके तो छोटा हो गया लेकिन बच्चा वही का वही है तो आप जानते हैं वह उसमें आपका गहूं भी यूज होता है तो गहूं कहां से आएगा आसमान में तो ओग नहीं जाएगा तो इसके लिए किसकी जरूरत होगी भूमे की अब भ हो गया अब आप समझ सकते हैं कि बहुत दिक पूंजी यानि कि उसमें पैकिंग के लिए जो मसीनों की जरूरत पड़ेगी उत्पादन में पिते की स्तरभाई आई लागा वो बहुत दिक पूंजी हो जाती है ऐसी दिवा फिर आपकी एक सबसे बड़ी सबसे मानव पूंजी कि यानि कि आप समझ सकते हैं 1945 में परमाडू हामला जिलने के बाद अगर कोई देश अच्छे से खड़ा भी हो जाता है तो बहुत बड़ी बात होती है लेकिन उसने खड़ा भी हो गया और जाकर विक्से देशों की सैणी में भी समलित हो गया तो मानव पूंजी मानव पूंजी का सीधा समतलब है कि आप समझ रहें कि आप किसी को सिक्षा मत दीजे स्वास्त की सुविधा मत दीजे पिसी खड़ मत दीजे वो एक मजदूर बनेगा इसमें कोई सक नहीं है उसे दिन का बहुत से बहुत 500 रुपय मिलेगा मिलेगा यानि इसके बाद आप एक को पड़ाई एक बच्चे को उसे स्वास्त की सुविधा बहतर दीजे सिक्षा बहतर दीजे और पिसीख्ण भी बहतर दीजे उसे एक कंप्यूटर इंजीनिर बना दीजे इसे क्या मिलेगा इसे आपको मजदूरी देने की आवस्सक्ता नहीं पड़ेगी यह अपने आ जिससे साफ से आप देख सकते हैं तो यही है अगर आप समझेए कि हर किसी को सुविधा दे दीजाए सिक्षा की स्वास्त की और फिरी सवे सुविधा है रहे तो हर कोई मानौ पूंजी में बदलने सब को बदला जा सकता है और अभी आप इस्तिति देख रहे हैं आपकी कि सबसे जादा अपने देश में युगा भरे बड़े हुए हैं ठीक है हम उस दौर में जी रहे हैं जहां युगा अवस्ता सबसे जादा है लेकिन हम इसे मारव पूंजी में बदलने में सक्षम नहीं है एक काम चीन ने किया था इसलिए आप समझ सकते हैं कि चीन पिक्सित देशों में जाकर खड़ा हो गया क्योंकि हम लोग 1947 में आ जाद हुए और चाइना 1949 में आ जाद हुआ आप से दो साल बाद चाइना आ जाद हुआ फिर भी देख रहे हैं कि हम लोग पीछे हैं और चाइना आंगे निकल चुका है तो इसका सबसे बड़ा कारण यहीं है फि इसमें मनुस की आवसक्ताओं की संतुर्टी होती है और भोग मनुस क्रियाओं का क्रियाओं का आदी और अरंत सभी है और भोग अपनी आवस्था की अनुसार कई पेकार के हो सकते हैं चाहे हो अखाद पदार्थ के रूम में हो चाहे भौतिक प्रमुक सुक सुविधाओं के द्वारा प्राप्त उब्भोग के रूम में हो फिर आता है आपका निवेश निवेश कि सीधा सा मतलब यहां निकाल लिए एक कंपनी हो गई विस्केट की उत्पादन कर रहे हैं यानि कि आप हो गए और इसके बाद निवेश एक निवेश जो इसमें पूजी लगाता है यानि कि पैसा लगाता है उसे निवेशक कहते हैं जो पूजी लगती है उसे निवेश कहते हैं ठीक निवेश या फिर वीनेयोग का सामान आसा ऐसा ऐसे बैसे है जो उत्पादन चमता में बिद्धि लाए यानि कि उत्पादन करने में जो बिद्धि जाता है यह पद बचत करने और उभोग में कट्वती या पर देरी के संधर्म में त्रयोक्त होता है निवेसक के उधारणों की बात करें निवेसके तो जैसे किसी बैंक में पूंजी जमा करना या फिर परी संपति खरीदने जैसे काल जो भविस में लापानी की दिरिश्टी से किया जाते हैं संचित निवेस या फिर बीनियोग की पूंजी है आगे हमारा फिर बीनिमय का आर्थिक कारत होता है कि जब कोई बस्तू के बदले में कोई बस्तू का आदान पिदान होता है तो वह बीनिमय कारी कर लाता है यह आपकी प्राचीन भारत में आप इसी तरह से देखते थे जब मुद्रा का लेंदेन नहीं हुआ था मुद्रा पेचलन में नहीं आई थी तब लोग क्या करते थे ब वो आपको घड़ा देता है तो इससे क्या होता है कि उसकी भी ग्यों की आवसक्ता पूरी हो गई आपने घड़ा की जरूरत हो गई इस तरह है कि जो भी सामान रहते हैं अभी भी मिलते रहते हैं वाजारों में यह सभी ग्रामिट छेत्रों में आपको अधिक देखने को भी बीने मन को दो भागों में विवाजित किया जा सकता है क्रे और बिक्रे जब कोई बस्तू खरीदते हैं उसके बदले में जो भी रकम देते हैं उसे हम लोग क्रे कहते हैं इसके बिप्रे जब कोई बस्तू बैंचते हैं इसके बदले में जो रकम आती है उसको बिक्रे कहते हैं यानि कि सीधा सा मतलब है कि आपके पास टैलेंट है आप उसे बैंच रहे हैं यह बिक्रे हो गया उसके बदले में रकम आएगी और जो आप खरीद रहे हैं कुपायल की जरूरत है आप खरीद रहें तो यह क्रेय हो गया ठीक है इसमें आप पैसा दे रहे हैं पर एक है आपका वित्रण वित्रण एक क्रिया है जिसमें उत्पादन के कारकों जैसे भूमे इसरम पूंजी ओध्यम के बीच आये का सही पिकार से वित्रण ताकि अधिक से अधिक लाब अर्जित किया जाए सब के वित्रण कहलात है वित्रण का सीधा सा मतलब है कि आप समझ रहे हैं कि आपके पास आ रख थे अब गैर आर्थिक क्रियाओं की बात करें हम लोग टो बे सभी क्रियाः जो बिनाधन उपारजन के उद्दे से किजाते हैं गैर आर्थिक क्रिया कहलाते हैं सामाजिक कार, धोılarमिक कार, मनुरेंजन करना संगी सुनना माता पिता भाई बैन की सेवा करना कि आप अपने माबाप जो आपकी सेवा करते हैं चोटे में उसका आप करने देते हैं उसका पैसा देते हैं नहीं न बस इतना रहता है कि उसका सीधा सा मतलब है कि आप कि बचपन में वो सेवा करें आप जाक आप समझे कि एक बच्चे है कि एक माबाप 10-10 बच्चों को पालने की हमत रखते है लेकिन 10 बच्चे मिलकर एक माबाप को माबाल संब नहीं है नहीं रखते है इस तोचने वाली बात oh मैं किसी की गलती नहीं मांता, उसमें दोनों की गलती है, कि हर लड़की जो भी आए आपके घर में, वो इन्हें माबाप समझे न, अपने साससुर को माबाप समझे, और जो लड़की के माबाप है, इनकी जिम्मेदारी है कि इनका बेटा है जो और बहु है वो इन्हिमाब आप समझेगे इस तरह आप अगर एक चक्त में मिल गए कि ये बेटी है जो इनका यानि कि सासासुर का ख्या लखे और इनके घर में जो बेटी बन कर आई है, बहु बन कर आई है, वो अपने सासा सुर्ख का ख्या लगे मुझे ही नहीं लगता है कि अनात्र आस्तसरम की तरह आप लोग सोचिए बिद्धासरम खुलने की जरूरत पढ़ जाएगी अब यह आप कई अगर देखिए, मैगजीन देखिए, आर्टिकल देखिए, कई इंटर्विव देखिए, सबसे जान्दा उन बच्चों के माबाप बिद्धासरम में मिलेंगी, जो सक्सुच परिवार से हैं साथ वो भी भूल जाते हैं कि हमारे दिन आएंगे अधिकतर इंसान यही भूल जाता है कि हमारे यह दिन आएंगे तो उसके लिए आपके ने देखा हुआ सामाजी जो कार करते हैं समास्विवा, वो इनके लिए काम आते हैं और जब इनका इस दिन आता है, तो इनके वच्चे भी यही आल करते हैं एक पिक्रिया इनके साथ चलती रहती है, मुझे नहीं लगता है कि आप किसी को रुला कर सुख पा लोगे मुझे आज तक ना तो यसा इनसान दिखा है, और ना हो सकता है कि मैं अंधेरे में हूँ लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आप भी जो करेंगे वही पाएंगे इसलिए अच्छे से रहिए, जिन्दगी ये जीने का तरीका है कभी आप रामायड देखिए, महाभारत देखिए, गीता को पढ़िए उसमें सम्में यही बताया गया है कि जिन्दगी कैसी होनी चाहिए राम को देख लिजए, कि पूरी जिन्दगी सर्वत, पुरोसोत्तर राम कैसी बन गया उनके रास्तों पर चलने की आप सोचिए तो कि माभापने घर से निकाल दिया, उन्होंने का लिजे मैं जा रहा हूँ कुछ एक सब्द नहीं बूचा क्यों जा रहा हूँ और आज कलके अगर बच्चे से बोल भी दिया जाए, तो बुलेगा तुम निकल जाओ बाहर, मैं नहीं निकलूँगा देखी इतियास में उसी का नाम याद रखा गया है, जो इतियास में जीया है यानि कि वरतमार में जी कर उसने इतियास की चाय रखी है 135 से 40 करोड जन संख्या है आपके देश की, किस-किस को याद रखेंगे डेली पचास से साथ हजार मर जाते होंगे, कोई किसी को याद नहीं रखता है याद उसी को रखा जाता है, जो याद रखने लायक होता है ठीक है? तो हर किसी, हर किसी की मैं अपने माबाप की बात नहीं कर रहा हूँ हर किस माबाप की बुड़े माबाप की सेवा करिए ठीक है और उन्हें उल्टा सीधा मत बोला करिए यह सबी गैर आर्थिक क्रियाएं प्यार सानुगति करतब तेस प्रैम के उद्देश से की जाते हैं एक बात यहां कहने का मतलब मेरा एक ब़र समझी है कि जिसने जनम दिया वही आपके लिए माबाप नहीं हो गए आपको जो पालदा वूसला है यह पोस्ता है आपको एक उचाई देता है वो अपके माबाप से बढ़कर भी होता है क्योंकि जनम देना मुझे लगता है कि यह आसान है और हर कोई जनम दे देता है अपने बच्चों लेकिन उनकी जिन्दगी बनाना साइध हर किसी के बसके बात नहीं रहती है समझ में आए तो मुझे लगता है कि मेरा पर्सनल आपनी नहीं है कि जो हमें जिन्दगी बनाए उसे साइधा में लगता है उसका ऐसा नहीं भूलना चाहिए जनम देना मैं यह नहीं बोलना हूँ कि जनम देने वाले को भूल जाएगे ठीक है उसकी भी कदर कीजिए लेकिं उससे जांदा उस इंसान की कदर कीजिए जिसने आपको यह सभी उचाईयां दी हुई है फिर उसमें चाहिए आपका परिवार का मेंबर हो खून का मेंबर खून का रिस्ता उससे या ना हो इससे कोई परकनी परता है अर्थसास्त को अध्यान एवंकार के छित कि दरश्टी कौर से निमने भागों में बाता गया है बरश्टी माइक्रो समश्टी मैक्रो मौद्रिक अर्थसास्त लोकबित विकात अर्थसास्त अंतराष्टी अर्थसास्त गर्थिये अर्थसास्त अर्थ सास्त को विष्टत रूप से दो भागों में बाटा गया है इसी पर आपकी पूरी यहतिवर्ष्था टीकी हुई है वरिष्टी अर्थ सास्त ठीक है तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे वरिष्टी यानि की माइक्रो एकोनोमिक्स के बारे में याद रखिया आपको बोलता रहता हूँ तो इसका मतलब मैं यहान कोई बिद्वान हूं या गयाता हूं मैं अपना इतना बता रहा हूं कि मैंने आज तक अगर किसी के साथ बुरा किया और साह田 वो आगे निकल गया थरक की भाली है मैंने उसे खुश नहीं देखा मैं मैं पर्सनल ऐसे ऐसे लोगों को जानता हूं जिसने सब अपनी जिन्नेगी में सब कुछ पा लिया है वो बैठके आज भी रोते हैं कई लोगों को तो मैंने सड़ते सड़ते देखा है उनके लिए इतनी बुरी तरह देखिए पैसा मुझे नहीं लगता है वैसे सब कुछ मिल जाता हूँ क्योंकि जब बैक्ती सड़ सड़ की मरता है उस समय मुझे नहीं लगता है कि पैसा उसका काम आता है और आप किसी के साथ गलत मत करिए क्योंकि आपको कोई हग नहीं है किसी के साथ गलत करने के ठीक है ऐसे कई लोगों को जानता हूं कि जो नहीं बता पाते हैं तुक कि मैं सोकूं हर कोई यहां देखाने की जिन्दगी एरा है 90-95% अदमी दिखाने के लिए जीता है लेकिन उन जानते हैं बहतर ठीक है तो अच्छे से पढ़िएगा इंसानियत लेकर जो भी मिलना है लिजेगा क्योंकि यहां ना दो मेरे बाब का घर है पर्सनल और ना इस्था ही तुम्हारा है आज हमारी बारी हो सकती है कल तुम्हारी बारी इसलिए अच्छे से रहिए जब आर्थिक समस्याएं अत्वा आर्थिक मुद्दों का अध्यन ब्यक्तिकत उभोगता यानि कि ब्यक्तिकत उत्पादक जैसे चोटी आर्थिक एकाईओं को ध्यान में रखकर किया जाता है तो हमारा अभी फिरा विश्टी अर्थ सास्ते है एक ब्यक्तिकत आर्थिक एकाई जैसे एक तरकुर्वत पर या फे उपभोगता किस तरप आधार भूत आर्थिय समस्या है समस्या चैन की समस्या जो दुल्लभ या सिमेस संसादनों के विकल्पे को विद्वोग में बटवारे से संब्बने थैं यानि कि वेश्टी अर्थ सास्थ का कि micro economics का मतलब सीधा अपने से जोड़ लीजिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है आप जो क्रय करते हैं बेक्रय करते हैं जो खरीदते हैं और जो मैचते हैं वो आपकी यह माइक्रो अर्थ व्यस्ता हो गई ठीक है अगर हम लोग ब्रिष्टी अर्थशास कै सिध्धान्थ की बात करें इसमें आपकी कौन-कौन से कारक हैं इसमें आपको देख़mot एगा मान का सिध्धान्थ उत्वादन का सिध्धान्थ बाजार भी मिलेगा वित्रण एभं कल् विश्टी अर्थसास के मुख घटक है क्या है मुख घटक है और भोगता विवार सिद्धान्त यह सिद्धान्त विसलेशन करता है कि एक और भोगता कैसे अपनी आय को विभिन प्रयोगों में आवंदीत करता है ताकि वह अपनी संतुष्टी को अधिक्तम कर सकता है यानि कि सईधासमतलब ही कि आपकी आय हो रही उससे किस तरह से आप खर्च करते हो उसका इसमें बर्डन होता है फिर आपने सुना है उतपादक बिवार सिध्धान यह सिध्धान विसलेशन करता है कि एक उत्पादक कैसे बिन बिन आपतों का उचनाव करता है तथा या नेड़ा लेता है कि क्या उत्पादन करना है तथा कैसे उत्पादन करना है अब समझे आप अपनी जिंदगी में भी समझे कि आपको पता तो होना चाहिए कि खरीदार किस चीज के हैं सबसे जांदर वह आप किस पर सबसे ज déjà מד देंगी लाग पर कीमत सिध्धाथ या सिध्धाथ अध्ययन करता है कि बस्तू बाजार में बस्टू की कीमत कीसे निरधार होती है घृता साधन Bाजार में उफभर्द का कीमत की निरधार होती यानि कि कोई चीज बन रही है तो उसका प्राइश तो होना चाहिए आप कैसे बैंचेंगी वाजार में तुसी की बात की जा रही है फिर आपकी मैक्रो एकोनोमिक्स यानि कि समिष्टी अर्थसास समिष्टी अर्थसास सम्पूर अरतविवस्था यानि कि इसे आप देश की स्थर में ले सकते हैं सम्पूर अरतविवस्था के इस तर पर आर्थिक समस्याओं अत्वा आर्थिक मुद्दों का अध्यन करता हैं माईक्रों में आप लोग एक आदमी का ले लीजिए अपना आपका और समिष्टी में आप पूरी समुगा ले दीजिए ठीक है वरेष्टी अर्थ सास्ति की भाति समस्ठी अर्थ्थास्त में भी दौरलव समसादनों का विभेख सील प्रबंद ना ही मुख समस्या समस्टी अर्ष्थास्त में सामाजी कल्याण अधिक्तम करने पर बल दिया जाता है ना कि व्यक्तिकल लाप को अधिक्तम करने पर आप देखते हैं सामाजी एक जब व्यक्ति कोई काम करता है तो तो वह अधिक्तम लाग पर ध्यान देगा उसे क्योंकि पैसे की जरूरा थे वह लेकिन जब सरकार यानि कि बड़े स्तर पर पहुंचती है तो वहां लाग को कमय अत्थ दिया जाता है कल्णार को अधिक दिया जाता है जैसे आप लोग सरकार की कंपणिओं को ले लीजे उसम सिद्धान्थ सामानी कीमत पर कीमत इस्तर सिद्धान्थ आर्थिक विकास का सिद्धान्थ वितरन का समस्टी सिद्धान्थ आयवा रोजगार की बात करें इसके अंतरगात आप देखते हैं उप्वो का सिद्धान्थ निवेश का सिद्धान्थ व्यापारचक का पुलित उत्पात तथा रोजगार इस तरसे सम्मधी सिध्धात यह सिध्धात करता है कि कि एडी बराबर यह एस की स्तिति में अर्थविस्था में सर्फिलन कैसे प्राप किया जाए इसमें सीधा सा मतलब क्या है कि एक सिखन रुक यह हुँ यह सीधा सा मतलब है एडी का मतलब आप निकाल लिए एग्रिगेट डिमांड और एएस का एग्रेट सप्लाई मांग और पूर्टी की बात की जा रही है जैसे आप समझ सकते हैं, मांग का सिध्धान देखा होगा, पूर्टी का सिध्धान तो वही है आपका, मांग पूर्टी, एक बात आप लोग हमें से याद रखिए, कि अगर ये दोनों बाजार में उपस्तित ना हो, तो साथ किसी चीज का उत्पादन करना मुस्किल होगा, और कोई मतलब भी नहीं रहेगा, कि आप समझेए हैं कि आप तमातर की केती करते जा रहे ही, करते जा रहे हैं, उसकी मांग यानि की उसे ह्रीदने के लिए कोई न हूँ बाजार में, तो आप क्या करेंगे उसका, तेसे उसी के समंदर्व में बात की जाए, अर्थ विवस् स्थित्री में कैसे इस्फितिक तथा अवस्पितिक अंतराल उत्पन होता है फरे आपका गुड़क्त सिध्धान्त अर्थव्यवस्था में निवेश बै के कारण आय से जन पिक whatsقت क्रिया का अध्यन इस सिध्धान्त में किया जाता है राचकोशिय तथा मौद्रिक नीतیاं अर्थव्यवस्था में अिविपितिक तथा और इश्फितिक अंतराल जैसे आयस्थिर आर्थिक अवस्थाओं से निपटने के लिए राचकोशी और मौदरिक नीतियों कपरियोग किया जाता है इन सभी कारकों के बारे में हम आगे बात करेंगे स्पीति क्या होती है मुद्रा स्पीति आप लोग सुनती रहती है अप स्पीति क्या होती है इंफ्लेशन मुद्रापूर्ती तथा साख सरजन इसमें मुद्राइस्पीदी के संगटनों तथा साख सरजन पिक्रिया के माध्यम से ब्योसाइब बैंक के से मुद्रापूर्ती में विद्धित करते हैं इसका अध्यन किया जाता है सरकारी बजट सरकारी बजेट, बिसलेशन, बजट ही एक हाटी के माप और अर्थवस्ता पर इसके प्रिभाव पर केंदे थे याद रखे इससे questions आपके one day exam में नहीं पूचे जाएंगे आपकी questions आपनों से पूचे जाएंगे लेकिन आपको लगता है कि आपको अर्थवस्ता बिस्तार से बढ़ना है और अर्थ सास्तिरी बनना है तो आप मुझे लगता है कि NCEIT पढ़ने बहतर रहेगा आपके लिए बिनीमय दर, भुकतांसिस इसमें अंतराश्टी मुद्रा बाजार में बिनीमय दर कैसे निर्धारित होता है तथा भुकतांसिस घरेलू अर्थवस्ता की आर्थिक्रियाओं किस तर को कैसे प्रभावित करता है इसका विसलेशन किया जाता है मांग डिमांड किसी बस्तू के लिए मांग से अभी प्राया है बस्तू को खरीदने की उस एक्षाक से है जिसके लिए परियाप्त करे सकती और खर्ष करने की तत परता हुईती है मांग का सीधा सा मतलब है कि अगर बाजार में मांग उप्लब दे तो आप उसका उत्पादन कर सकते हैं मूल का मांग के साथ समन्द अर्थसास्त्रा में मांग का नियम कहलाता है या नियम बतलाता है कि यदि अन्य बातें समा रहे तो किसी बस्तू या सेवा की कीमत में विद्धी होने पर उसकी मांग घटती है और कीमत में कमी होने पर उसकी मांग बढ़ती है आप एक फॉन से ले सकते हैं यगर उसकी कीमत घट जाए जैसे ही आपने देखा हुगा जीयो का स्मार्ट फॉन है चोटा सा कीपेड़ वाला तो बाजार में कितनी मांग उपलब्द होई थी और कीमत सस्ती थी उसकी अगर होने किया था मांग की नियम की कुछ अपबाद भी है इसका यह है कि कुछ बस्तूओं की कीमत अधिक होने पर उसकी मांग बढ़ जाती है और कीमत कम होने पर उनकी मांग कम हो जाती है पितिष्ठा सूचक बस्तू कुछ ऐसी बस्तूओं होती है जिन से सामाजिक पितिष्ठा मिलती है इन बस्तूओं की मांग अधिक होती है क्योंकि इनकी कीमत बिहद अधिक होती है सोना ले लीजिए आप लो यद इनकी कीमत कम हो जाती है तो इने पितिष्ठा सूचक बस् क्योंकि अभी आप देखते हैं कि आपके देश में सबसे जाना आभू सर्ण की रूम में सौनी का उपयोग होता है यह मांग की नियम की आउहला करता है मूलबान हीरे हो गया पुरानी कारें आदीश के उधारन हो सकते हैं गी फेन बस्तुएं कुछ ऐसी नियमने वस्तुएं जिन पर ओभूकता अपनी आय का बड़ा बै करता है ऐसी वस्तुओं की कीमत कम होने पर इनकी मांग भी कम हो जाती है इन वस्तुओं पर मांग की नियम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है इनके मूल में बिद्धी से इनकी मांग में भी बिद्धी हो जाती है तथा मूल में कमी से इनकी मांग में भी कमी हो जाती है ऐसी बस्तियों को हम लोग गेफेन बस्तु कहते हैं इसका पितिपादन रोबर्ट गेफेन ने किया था इनी के नाम पर इसका नाम लख दिया गया मांग की लौच मूल में परिवतन की अनुक्रिया में किसी बस्तू की मांग में होने बाली परिवतन को जैसे मूल में पांच पितीसत की कमी के कारण मांग में 15 पितीसत की बिद्धी हमें मांग की लौच कहलाती है अनपात में बिद्धी लाती हैं, तो ऐसी बस्तुओं को हम लोग लौचदार बस्तुओं कहते हैं, ऐसी बस्तुओं सामानता बिलास्था की बस्तुओं होती हैं, जब मूल में कमी मांग में, अपेक्चगिट कमी अनपात में बिद्धी से बिद्धी लाती हैं, फिर सुनते ह है उपयोगीता, utility, पितेग बस्तू में ब्यक्ती की किसी ना किसी आवस्तक्ता की संतुष्टी की चंता होती है। अगर यह ना हो साथ उपयोगी ना हो कोई बस्तू तो आप किसलिए खरीदेंगे। जब आपके लिए उप्योग होती है तभी तो आप खरीदते हैं कि नहीं कहरते हैं इस संतोष्टी की चम्ता को ही हम बस्तु की उप्योगीता कहते हैं किसी बस्तु से मिलने वाली उप्योगीता बेक्टी की अवस्तक्ताओं की तीबिता पर निर्भन करते हैं इसलिए जैसे जैसे व्यक्ति किसी बस्तु की अधिक एकाईयों का उप्भोग करते हैं आवसकता कि तीविता कम होती जाती हैं तीबिता कम होने के साथ ही उपयोगिता क्रम सा घटती जाती हैं जिसे क्रमागत उपयोगिता हैरास नियम कहते हैं उप्भोकता के दौरान बस्तु की विभन एकाईयों से जो उप्भोक उपयोगिता मिलती है उनका योग कुल उप्योगिता कहलाता है यादि बस्तू की कुल उपयोगता को बस्तू की इकाईयों की संख्या से भाग दे हम तो हमें औसत उपयोगता प्राप्त होती है बस्तू की किसी इकाई की विध्धी के कारण कुल उपयोगता में जो विध्धी होती है उसे हम इस एकाई की सिमान्त ओपियोगिता कहते हैं फिर सुनते हैं उभ्भोकता संतुलन उभ्भोकता संतुलन एक ऐसी इस्तिती है जिसमें एक उभ्भोकता अपनी सीमिताय को विभिने बस्तूों पर बेकर की अधिक्तम संतुष्ठी तराप्त करता है यानि कि इस जगे आपको रख दिया जाएगा ओतपादन हम पीछे भी देख चुके हैं जिस किरिया के दुआरा किसी वस्तु या सेवा में उपयोगिता का सेजन किया जाता है उसे हम लोग ओतपादन कहते हैं यह रोब परिवतन, इस्थान परिवतन या फिर समय परिवतन के द्वारा हो सकता है धान, चावल, खेत में पैदा करना चावल को गाओं किसान से क्रै करके सहरों की मंडी में ले जाना अथवा चावल को दो वर्स तक रख कर उसे पुराने चावल जो अच्छा माना जाता है कि रूम में बैचना सभी क्रियाएं अलग-अलग ढंक से उपयोगिता का सेजन करती हैं इसलिए ये उत्पादन कहलाता है उपवोग किसी बस्तू में नहित उपयोगिता गुसमाप्त करना या उसकी कमी लाना उपवोग कहलाता वोग के लिए उत्पादन होना चाहिए सीधा सा मतलब है वोग से कोई आख साहाल ला रहे हैं तो उसका उसे खाओगे तो टमाटल ले आ रहे हैं तो फूजा थोड़ी करोगे आप उसकी उससे खतम भी करोगे न वहीं पिक क्रिया की बात की जा रहे हैं उत्पादन फलन किसी उत्पादन किरिया में जो उत्पादन प्राप्त होता है वह उत्पादन किरिया में प्रेवत लाक्तों या साधनों के प्रेवका परिडाम होता है उत्पादन और सादनों की मात्रा की भी जो तकनीकी फलात्मग यानि के आस्तरिता संबन्द होता है उसे उत्पादन फलन कहते हैं उत्पादन फलन का अर्थ क्या है एक फरम यानि की एक कंपनी उत्पादन की आधारबुत एकाई होती है जो उत्पादन के विविन सादनों जिसे भूमी, वईदूर, पूंजी तथा उद्दम के सहयोग से उत्पादन पेना करती है अताहा उत्पादन आगतों का उत्पाद में रूप अंतन है यह केबल भूतिक बस्पादन के उत्पादन, जैसे अनाज कपड़े आदी को ही संबोधित नहीं करता बलकि इसमें डॉक्टर वकील आदी की सेवाएं, सेवाओं के उत्पादन को भी सामिल किया जाता है थर्गूसियन के अनुसार बात करें तो बस्थू एक आपके अस्त्री थे बस्थू या उत्पाद अथवा उत्पादन कर्थ एक फर्म द्वारा निश्चे समयाओदी में पैदा की जाने वाली बस्थूओं के आकाल को उत्पादन कह देती है फिर आपके एक कौच कौच सू यान इसके अनुसार उत्पादन फलन सुध रूप से एक तक्नीकी संबंद है जो आगत और उत्पाद को परस पर जोड़ता है फिर आपके प्रोफेसर वार्सन की अनुसार एक फार्म में भौतिक उत्पादन और भौतिक साधनों की संबंद को उत्पादन का उत्पादन फलन का नाम दिया जाता है उत्पादन की साधन की बात करें तो उत्पादन में सहयोग करने बाले विभिन घट को साधनों को सैल की नाम से जाते हैं सैल का अथ होता है Capital, Interfit, Pranewer, Land, Labor इनको उत्पादन में सहयोग करने की बदले में पिदीफल पिदान किया जाता है भूमी हो गया पूझी हो गया स्तरम हो गई इसी की बात कराये लेंड को किराया मझदूर को मझदूरी किराया किराया पूंजी को ब्याच उद्यम को लापदान किया जाता है यही आपके मेनबुद कारक भी आधारवूद भूमी जी भी जरूरत हो थी किसी वस्तू का आप लोग उत्पादन करें तो किस किस की जरूरत होगी भूमी की मजदोरी की किराया पूजी यानि कि उसमें जो पूजी लगा रहे हैं उसकी होगी और उद्मी की यानि कि निवेशक की जरूरी होगी समझ रहें? किराया लगान रेंट प्रोफेसर इस्टोनियर एवं हैक की अंसाल लागस्तिया से उस उत्पादन साथनों को किये गए भुकतानों से जिनकी पूर्ती पूर्ता लोचदार नहीं है लगान के तीन स्वरूप होते हैं कुल लगान, बास्तविक आर्थिक लगान और तीसरी प्रसंबीदा लगान याने की ठेकिका कुल लगान की बात करें तो कुल लगान में निमलिके तत्तों का समावेस होता है इसमें आपका आर्थिक लगान हो गया, भूमी की उन्नती पर बै की गई रासी का व्याज हो गया, भूमी पती के जोखिम का पितीफल हो गया, भूमी की प्रवंद विवस्था का पितीफल हो गया आर्थिक लगान इसमें आपको आर्थिक लगान एक अधिक या फिर बचत की रूम में प्राप्त होता है फ्रोफेसर रिकार्डो ने सरेष्ट भूमी की लागत तथा सीमान्द भूमी की लागत के अंतर को आर्थिक लगान की माप मानन था आधुनी कर्थ सास्तिरियों के नुसार केबल भूमी ही नहीं वरन उत्पाधन की अन्य साधन भी आर्थिक लगान प्राप्त कर सकते हैं उनकी दृष्टी में आर्थिक लगान साधन की अव स्तरलागत की उपर अधिक या बचत है फिर आपका ठेके का लगान किसका ठेकेगा ठेके का लगान किस बिंदू पर निर्धारित होगा या दोनों पक्षों की स्वधा करने की सकती पर निर्वर करता है यदि भूमी पती अधिक सक्ति साली है तो ठेके का लगान फुरया उंचा निर्धारित करिए या लगान आर्थिक लगान की तुल्ला में कम या फिर जानदर या उसके बराबर हो सकता है क्योंकि इसके निर्मार में माग और पूर्दी की सक्तिया मुख भूमी का अधा करते ह लगान परी इस्थिती बस आर्थिक लगान से बहुत उंचा होता है तो उसे अत्यदिक लगान कहते हैं पर मजदूरी प्रोफेसर मार्सल के अंसार स्रम की सिवा के लिए दिया गया मूल मजदूरी है यानि कि आपके यहां मजदूर को कोई मजदूर लगा हुए तो आप कि वही है पर मोजदूरी बाद करनें तो श्रम का बिदर मजदूरी है तो नहीं मजदूरी एक पकार का पुरूसकार हिए जो मनुजद के परिसयाम के बदली में दिआ frequdet चाहे और वह पिती घंटा हो पिती दिन हो या फिर समय अनुसार दिया जाए चाहे उसका बुक्तान मुद्रा या फरवस्तु है या फिर दौनों की रूम में दिया जाए मजदूरी को दो पेकार की होती है एक नगत यानि कि द्रापविक मजदूरी नॉमिनल वेज वेज़ और दूसरी होती बास्तुविक मजदूरी रियल वेज़ ठीक है यह आपकी नगदी मजदूरी होगे और बास्तुविक मजदूरी इन दोनों में अगर अंतर लिखने को आ जाए तो आप इसे लिख सकते हैं नगद मजदूरी की बात करें तो यह मुद्रा में व्यक्त की जाती है और बास्तुविक यह आसल मजदूरी की बात करें तो यह बस्तूओं में व्यक्त की जाती है नगत मजदूरी की बात करें तो इसमें बस्तूओं एवं सेवाओं का करनर के उनका उबोग किया जाता है बस्तूओं की आसल मजदूरी की बात करें तो यह बस्तूओं सेवाओं एवं सुविधाओं का समलेत रूप होता है यह सेमिक की वास्तविक रिस्तिती पर फिकाश नहीं जालता है, इस सेमिक की वास्तविक रिस्तिती का ज्यान होता है, नगत मजदूरी पर द्रब में ब्यक्त होने के कारण मूल का प्रवाव नहीं पड़ता है, यह मूल इस तर उंचा हो जाता है, तो वास्तविक मजदूरी कम हो जाती है क्योंकि नगत मजदूरी से तब कम बस्तुएं एवं सेवाएं सेवाओं का ही ख्रय हो जाता है तो यह आपके अंतर थे ब्याज ब्याज वह मोद्रिक भुकतान है जो पूझी पती को पूझी के बदले में पराप्त होता है जो अगर कोई पूझी पती है निवेसक है तो वो किसी से उधारवी तो लेगा बैंक से हो गया तो उसका जो ब्याज देना पड़ता है उसी की बात की जा रही प्रोफेसर मासल के किसी रेडिक की द्वारा रेड के प्रयोग में बदले में किया गया भुकतान आपका ब्याज कहलता है ये तो आप अपनी फी परस्टौा जेदनेगी में देखते हैं आप बैंक से या किसी साहुकार से उधार लिते हैं तो उसका आप लो बुकतान करते हैं भूझी के रू प्रोफेसर कारवर की अनुसार ब्याज एक निश्चे ताउदी के लिए तरगता की परित्याग का भुकता है फिर आपका फिरोफिट आप कोई भी काम मुझे लगता है कि आज अगर कोई किसी भी काम को कर रहा है तो फिरोफिट सबसे पहले उसे देखता है वो गीता का इस लोग अब नहीं चलता है कि करम करते चलिए फिरोफिट सबसे पहले होती है वेक्ति में आज अगर उसे पता हो कि फिरोफिट का कोई भरोसा नहीं है तो वो काम भी नहीं करेगा समझ रहे हैं आप पड़िस लिए रहे हैं क्योंकि आपको नौकरी चाहिए किसी भी अर्दव्योस्ता को सुचारू रूप से चलायमा रखने के लिए उसकी बेवसाइक गती विदियों में लाब का पाजन होना अतियावसक है लाब के सिध्धान की बात करें तो लाब का लगान सिध्धान इस सिध्धान का पिती पादन प्रोफिसर वाकन नहीं किया था इस सिध्धान के मसाल लाब योगता का लगान है या सिध्धान रिकाइडों रिकाइडों के लगान सिध्धान की भाती है जिस पिकार स्रेष्ट और सीमान्थ भूमिया होती हैं उसी पिकार स्रेष्ट और सीमान्थ साहसी भी होती है सीमान्थ साहसी का असा ऐसे साहसी से जो अपनी बस्तू है केबल केबल बस्तू की लागती पराप्त कर पाता है उसे कुछ भी लाब नहीं पराप्त होता है स्थ्रेष्ट साहसी कम लागत परवस्तू उत्फादित करते हैं तथा कीमत और लागत के इंतर के कारण बच्चत या फिर लाब पराप्त करते हैं इस लाब की मात्रा साहसीयों की योगतापन निर्वा करती है इसलिए वाकर ने लाब को योगता का लगान कहा है इस सिद्धान्त के अनुसार लगान लाब की बहाती एक भेदात्मक बच्चत है जो की सेश्ट साहसीयों को पराप्त होती है एक बचत होने के कारण ही लगान, लाब लगान की बाती मूल का निर्धारन नहीं करता है वरन स्वैम मूल में निर्धारित होता है यानि कि आपने देखा होगा कि कोई बस्तु आप खरीदते हैं तो उस पर यह नहीं लिखा जाता है कि इसका लाब इतना होगा मतलब उस ब्याबारी को इतना लाब है ये लाब की रासी ले जा रही है सब उसी में जुड़ा रहता है आपका लाब का मजदूरी सिद्धान, इस सिद्धान की समर्तकों में ट्रॉजिक और डेवन पोर्ट पिरमुक है इससे दान के अंसार लाब मल्दूरी का ही एक रूप है ट्रॉजीक की सब्दों में लाब के बल सहुवस प्राप नहीं होते इनके लिए एक विसेश्ट ग्यान की आवस्चता होती यह सरम उसी पिकार का होता है जैसा कि बकील यह आफरी निडायकों का सरम है लाब तथा निरंतर सफलता के लिए विवसाई में कुछ विसेश्ट गुड होते हैं जैसे संगठन का संगठन यवं प्रवंदन की कुसलता, दूर दर्शता, नेड़े लेने की छमता आदिक अनिवार होते हैं दूर दर्शता सबसे जाना प्रभावी होती इसमें यानि की दूर की नजर रखने वाला इन गुडों का उप्योग मानसिक स्रम ही होती हैं दोनों बरगों के स्रम का पितिपल निर्धारन के लिए मजदूरी का सिध्धान समान रोप से लाग होता है सरयाब का लाब का सीमान्थ उत्पादक सिध्धान मारसल द्वारा पितिपादित सिध्धान के अमसार लाब साहसी की सीमान्थ उत्पादक्ता द्वारा निर्धारित होता है उत्पत्ती के अन्रसादनों की भाती साहसकी भी एक सीमान तुदपादकता होती है तता लाब इसी सीमान तुदपादकती के बराबर होता है अता साहसकी उस सीमान तुदपादकता जितनी अधिक होती ही लाब उतना ही अधिक होगा फरियाब का लाब का जोकिम सिध्धान होले द्वारा, पितिपादित तथा मारसल द्वारा समर्थित इस सिध्धान के अनुसादर लाब जोकेम उठाने का पुरुसकार है जोकेम उठाने का आसे सभी प्रासंबी दागत बुकतानों कि बश्चाज बची राशी को लेने के लिए सहमत होना आधोनी योग में एक साहसी बेवसाय में अपनी पुझी बिनियुजित करता है और भविस की मांग की पूरो उन्मान के आदार पर ही अपनी बस्तु का उत्पादन करते है कि आप समझ सकते हैं कि आप अपनी पुझी है उसके वो आप लोग बिस्किट बनाने में खच कर रहे हैं किसी कंपनी में अपनी आगर आपको आज से आप लोग कुछ दिन बाद ही तो बिखेगा आपका सामन आप यही तो अंदाजा लगा कर चल रहे हैं कि मांग उत्पन होगी वा आपका सामन पूरा बिख जाएगा तो इसमें एक जोखे में ही तो है तुसी की बात की जा रही है यदि मांग लागत कीमत आदी उसके पुरुमान सही निकलते हैं तो उसे लाव होगा अन्था हानी होगी फिर चाहे आप लोग इस तरह से लीजे व्यापारी क्या करते हैं ब्याज खरी प्याज आलू खरीद के रख लेंगे अपने गोधाम में रख लेंगे इस्टोरेच करके वो जब कीमत बढ़ने की आसा करने लगते हैं और आप सोचिए कीमत ना बढ़े घट जाए तो उस ब्यापारी को तो हानी होगी न अगर कीमत बढ़ जाए तो उसे लाव होगा और जोखिम उठा रहा है न वो तो ठीक है यही जोखिम तो सबसे जादा ब्यापारी को लाप पहुंचाता है और कई को तबावी कर देता है कोई भी ब्यक्ति इस जोखिम को उठाने के लिए तब तक तेयार नहीं होता है होगा जब तक कि उससे इसके लिए कुछ पुरुषकार प्राप्ति की आसा ना हो यहाँ निकालते हैं कि सिक्षा से नहीं निकालते हैं नौकरी से निकालते हैं और मुझे लगता है कि आपकी पढ़ाई पर जितना भी फैसा आप खरद चूरा है वह आपको एक उत्पादक बना रहा है यागनी की मानव पुझी में बदल रहा है कई लोगों को मैंने देखा है कि नौकरी ना करके अपना बिजनिस करते हैं अगर पड़े लिखे ना होते तो यह आइडिया कहां से आते हैं समझ रहे हैं इसी की बात की जाएगा अता जोकिम उठाना साहसी का एक विशिष्ट कार है तथा लाब जोकिम उठाने का पुरुष्कार है चूकि विवेन बेवस बेवसायों में नेहित जोकिम की मात्रा में अंतर होता है उसमें साहसीयों के लाब की मात्रा में भी अंतर पाए जाता है जिस बेवसायों में अधिक जोकिम होता है उसमें लाब के अउसर अधिक होंगे जिसमें जोकिम कम होगा उसमें कम लाब प्राप्त होगा अपनी जि दूआलब का अनिश्चित्ता बहन सिध्धान् प्रोपेसर ङईटर ने जोकिम सिध्धान से अलग अनिश्चित्ता सिध्धान पिती बादित करते हैं लेखा है कि लाप बीमायुग, आयुग, जोकिमों अर्थात, अनिश्चिताओं को उठाने का पुरुस्चार तथा लाप की मातरा अनिश्चिता उठाने की मातरा में, अनिश्चिता उठाने की मातरा पर निर्वर करती है। फर एक सिद्धान्द आपका और आ गया लाप का प्रावेगिक सिद्धान्द इसके प्रोफेसर जे बी किलारक दौाना पिती पादिस इस सिद्धान्द के नुसार लाप परिवर्तनों का परिडाम है और वह केबल प्रावेगिक अर्दविस्था में ही प्राप्त होता है इस बुक्ताओं की रुचिया एक च्छाओं आदी में परिवर्तन के साथ साथ उत्पादन की रेक्तियों और उद्धोगे के काईयों के रूम में नेंतर परिवर्तन के साथ साथ उत्पादन की दीतियों तथा उद्धोगे के काईयों के रूम में नेंतर परिवर्तन होती रहते सिद्धान्त स्वंपीतर द्वारा पितिवादी लाव का यह सिद्धान्त कि लार के प्रावे कि सिद्धान्त से अधिक ब्याबक है उनकी सब्दों में लाव सहसी किकार का पितिफल है अथ्वा गया ईजोखिम अनिश्चित्ता और नव विवर्तन के लिए किया जाने बाला आपको सिर्फ इतना याद रखना है सिद्धांतों को याद रख लीजिए इन से संबंदित जो व्यक्ति सामेले उन्हें भी याद रख लीजिए क्योंकि आपसे कुश्चेंस बनेगा तो इसी से बनेगा परिभासाएं आपसे कभी नहीं पूचेगा परिक्षा में आपके वन लेग जम पुरानी मसीनों के इस्थान पर नवीन मसीनों एवं तक्नीक का प्रियोग करना कच्चे माल के उपिवोग में मित बेता लाना बस्तु विक्रय में नई नई बाजार खोजना विक्रय और विबरन की तरीकों में स्थाल लाना बस्तु के रूप, रंग, डिजैन में ग्राहकों की रूची के अनसार परिवर्तन करना नई उत्पात का विकास आदिकों सिन्वे पेवर्तक, नव पेवर्तक का नई वस्तुओं पर एकादिकार रहता है जिसे वो आदिक मूल वसूल करने में सफलता प्राप करता है अताहा नव विवर्तन द्वारा व विवसाही, मूल और लागत का अंतर करकी लाप राप्त करता है बाजार मार्किट यह सबसे महत्पूर्ट फैक्टर है बाजार का सच गिसी उध्योग विशेश में ब्यापत, पिती होईता की परकीती, इस्तिती होथा रूप से होता है इसके अंतर्गत ना केवल वर्तमान में किसी वस्तु के करय विक्रय में लगी फारमो और व्यक्तियों को सम्लित किया जाता है बाजारों का बरगीकन, पूर्पितियोगुता, पूर्पितियोगुता बाजार के उस रूप को कहते हैं, जहां किसी बस्तू के करता और बिकरता बड़ी संख्या में होते हैं, एकाधिकार, मोनोपोली, इसे भी आप लोग सुनते रहते हैं, एकाधिकार बाजार का ऐसा रू एक आधीकर्ट पितियोगिता कास है इस सिस्ति पर बिचाज सरपितम आपके प्रोफेसर चेंबर लिंग ने पिस्तोत किया यह अपून पितियोगिता की वैस्तेती होती है जिसमें भिन्नित ना की समरूप किन्तु मिलती जुलती बस्तुओं को बेंचने वाली बहुत सी मत्रमित को कारन पितेग विक्षेड़िता अपनी छängerत में चोटा सा एक आधीकारी होता है तथा एक सेमा täll की मत को प्रभावित भी कर सकता है में प्रोफेसर मेकूनल के सब्दों में अगर हम लोग कहें नेरा के साथ पित्योगिता की कुछ अधिक मात्रा का अंतर मिस्तरड नहित होता है एक अधिकार पितियोगिता में गेर कीमत पितियोगिता पर्धियान के इंदित किया जाता है इसमें बिग्यापन के दुवारां बस्तू को प्रोसायद भी किया जाता है एक अधिकार पितियोगिता में बस्तू विपेद सामनता तेर्माल वरांड के नाम आधी क का उत्पादन भी करता है जिसका अपना व्रांड होता है दंतकरांती और पतंजली का भी आप लोग देखते रहते हैं लेकिन बाबा कुछ भी कर दिये बिजनिसमेन है बहुत बड़ा ब्यापारी है मानिये आना मानिये आप लोग उसने का कि सब लोग यूगा करिए हम सब ल क्योंकि बाबा वाले कोई भी लक्षण उसमें संत वाले बच्चे भी नहीं है मैं बुराई नहीं कर रहा हूं मैं भी देखिए बाबा का कई प्रोडेक्ट उप्योग करता हूँ अब बात करते हैं अलपादिकार अलपादिकार का आसय होता है यह अपूण पिदेवविता का वह रूप जिसमें बाजार में परस्पर निर्वत थोड़े से बिक्रेटा होते हैं और पितेक कुल पूर्टी की वह बड़े भाग पर नियतन रखता है तथा हुआ बाजार में वस्तु के मूल को प्रभावित भी कर सकता है मेर्स के सब्दों में अगर हम बात करें इसकी तो अलपादिकार बाजार की वह सबस्था को पहते हैं जहां पर केताओं की संख्या इतनी कम होती है कि पितेक बिक्रिता की पूर्टी पर कब बाजार की कीमत पर प्रभाव पढ़ता है और पितेक बिक्रिता की क बात करने कि अल्पादिकार वो एस्तिति है जिसमें एक फार्म अपनी बाजारनीती अंस्ता कुछ निकट पिति दंडियों कि पित्यासिद बीवार पराधरीत होती है बिसुद्य अलपादिकार की स्तिति में पारसपरी, निर्वर्ता कांस अधिक होता तथा बेदित Alpads engaged अलपादिकार की स्तिति में कुछ कव बाजार में परा ऐसी ईपिती स्परदा देखने को आपको मिलती है इस पास सेमेंट चेनी, मौटर आदी उते हूँ, अलपादीकार के उधारन होते हैं मुद्रा, मुद्रा की प्रक्किती और कार मुद्रा एक ऐसी वस्तुए है, जो प्यावक्षेत में विनीमय के माद्यम, मूल के मापन, इस्थेगित बुप्तानों के मान, मूल के संचेन के साधन, के बारे में सामान रूप से सुईकारी की जाती है जिसे राज की ये सरक्षन अत्वामानतागी प्राप्त होती है मुद्रा के मुख्यकार दो होते हैं, बिनीमय का माद्यम और मूल का मापक इस्थेगित बुप्तानों का देमान, मूल का संचेन, मूल का स्तांतर, आदीश के साहएक कार भी है यहाद रखे आपका और ऑरकिकन हम निन पेकाण से कल सकते हैं याद रखे आपका कुछ सायणी में आपके कुछ महत्मूर्ण तत्त दिये गये थी पीछे वो आपके छूटे हुए हैं अभी कुछ टाइम में उसे भी हम लोग देख लेंगे वो आपकी फरिक्षा की point view से बहुत महत्यकून भी है भीतरी मुद्रा तथा बाहरी मुद्रा इस धार्णा का पितिपादन जॉन गुर्ले तथा S सा ने 1960 में किया गा वह मुद्रा जो अर्थवयोस्था की भीतरी निजी इकारियों के रेट पर आधारित हो जैसे बैंक जमा का उस सीमा तक भाग जोसके द्वारा निजी छेत को दियेगा रेट के बारावर हो उसे हम लोग भीतरी मुद्रा कहते हैं अगर बाहरी मुद्रा की बाग की जाए तो वह मुद्रा है जो सारुजनिक छेत के पित्रक चरड या फिर दायत जैसे चलन में मुद्रा पर आधारित हो फिर आपने सुना हो गए बाहरी मुद्रा सरकाद वारा से जित आधार मुद्रा पर आधारित होती है यह मुद्रा लोगों का सुद्धन है जिसके साथ मुद्रा के धारक की समफ पूरक देता होती है बाहदी मुद्रा जैसे सरकारी पितीव होती, सोना, आदी भीतनी मुद्रा जैसे बैंक, सेसे बैधानिक मुद्रा या अनुगरापित मुद्रा ये मुद्रा है सरकार के अमसार या फिर ओर्डर पर चलती है ये ऐसी मुद्रा है जिनके पीछे कोई बैंकिक नहीं होती है बारत में छोटी सिक्के हो गए एक रूपी के नोट हो गए एक रूपया का सिक्का इसी में ग्रहा बैधानिक मुद्रा है जिनको एक सीमा तक ही बु सुद्ध रूप से विश्वास पर चद्धी है जैसे आप साथ मुद्रा ले सकते हैं फ्रयाप की एक्षिक मनी मुद्रा एक्षिक मुद्रा है जिससे सुईकार करना मनुस्ट की इच्छापन निर्वार करता है यह दी कोई ब्यक्ति से लेने से इंकार भी कर दे तो से दंड नहीं दिया जा सकता है जैके चैक, ड्राप्ट, हुंडे, पितिग्याबत, आधी को सामिल किया गया इसमें ठीक है फ्रयाप की सस्ति मुद्रा कैसी सस्ति मुद्रा मुद्रा का एक मत्पूर उपयो उसे उधार देना उधार के बदले ब्याद दिया जाता है जब अब कम ब पियाद दर पर मुद्रा उधार मिलती है उसे हम लोग महेंगी मुद्रा कह देते हैं सुलम मुद्रा जब किसी देश की मुद्रा मांग से उसकी पूर्ती अधिक होती है तो उस देश की मुद्रा विदेशी विनमे बाजार में आसानी से उबलत होती है ऐसे देश की मुद् करेंसी कहते हैं hard currency आप लोग अमेरिका जैसे डॉलर हो गया इसे आप लोग hard currency में रखेंगे बारती रुप्य आपका soft currency यानि कि सस्ती मुद्रा में दोड़ला मुद्रा यानि कि hard currency जब किसी देश की मुद्रा का मांग उसकी पूर्थी से अधिक होती है तब उस देश के मुद्रा विदेशी बीनिमय बाजार में कटनाई से उपलफ्थ हो जाती है ऐसे देश की मुद्रा को हाड करेंसी कहते हैं डॉलर होट मनी जिस मुद्रा का वाह मूल तेजी से गर रहा हो उसे हम लोग गरब मुद्रा कह लेते हैं गरब मुद्रा वह विदेशी मुद्रा है जितमे सीख पलायन की प्रवित्थि पाई जाती है या साधारता अधिक लाब मिलने वाले सम्भावित इस्थानों पर इस्थाननतित हो जाते हैं फ्रेयापका प्रादिष्ट या फिर आग्याप्राप्त मुद्रा जब किसी देश में योद्ध या पिर अन्य किसी पिकार की राजनेतिक संकट उबस्तित होता है अत्वा आर्थी कटनाईया उत्पन हो जाती है तब सरकार खर्च बहुत बढ़ जाता है तो इस खर्च को पूरा करने के लिए संकट काली मुद्रा निकाली जाती है ऐसी मुद्रा के बीचे कोई विसिस कोस नहीं होता है रखा जाता है क्योंकि आप समझते हैं कि आपके जो अभी करेंसी चाहपी जाती है उसके बदले में कुछ आपके कोस्त भी जमा किया जाता है पिर चाहिए वो सौने में हो या चाहिए विदेशी कोई सामानोड ठीट है विदेसी मुद्रा हो उसमें आपको अगर सौका नोट पर भरुसा नहीं है आरभी गाई के पास जाईए वो आपको उसके बदल में सोना दे देगी या फिर कोई अनकरंसी देगी तो उसका लिखा रहता हूं या मुद्रा केवल सरकारी आदिस पर निकाली जाती विमुद्रीकन जब सरकार पहली से चलन में विद्वान मुद्रा को रद कर दीती है और अर्थात अर्थात आवेधानिक गोसित कर दीती है तो इसे विमुद्रीकन कहते हैं 1978 में जंता सरकार ने 1,000 रुपिय की नोट का भारत में भी मुद्रीकन किया था भी मुद्रीकन प्रा अत्यदिक मुद्रायस्पिती या काली धन की समस्या से निपटने के लिए किया जाता है 2016 में भी आपने देखा होगा इस तरह है के पुरावधन किया गया भारतीय मुद्रा पेनाली की बात कर लिए थे हैं, भारतीय रुपया इंडियन रुपी, कोर इसका आई आघ थे भारत की राष्टी मुद्रा है, इसका वाजार नियामक और जारी करता भारतीय रेजर्बंक है, आपका कहन दें ये बैंक भी रेजर्बंक है नए पिति चिन्ने के आने से पहले रुपे को हिंदी में दसाने के लिएն रुप और अंग्रेजी में और एक रुप्या, आरपी काप्रेव किया जाता था आधुनीक भारती रुपे को सौ पैसे में विवादि किया जाता है यानि कि एक पैसा बराबर 100 पैसे एक रुपया बराबर 100 पैसे होते हैं सिख्य का मूल 5,10 20,25,50 पैसे हैं और 1,2,5,10 रुपय भी बैंक नोट 1,2,5,10,50 20,50,100,500 1000 की मूल पर हैं लेकन आपको जैसा कि पता होगा कि 2016 में पता नहीं क्यों अपडेट नहीं है इसने वो उपडेट है फिर भी यहाँ आपका 500 का नोट दोबारा पुरान नोट को बंद करके आ चुका है लेकिन 1000 की जगे आपका 2000 का नोट 2000 में आ चुका है तो अब 1000 का नोट अभी नहीं आता है हो सकता है आँगे फिर से आने लगे 2020 जून 2020 की बात कर रहा हूँ है उसके बाद आँगे आए त्वाब दिख लोग समझते रहें मूल सेसा सूरी के सासनकालीट के दोरान सुरूं किया गया रुपया आज तक पिचलन में है सेसा सूरी सुनते है ना इसका सासाराम बिहार में इसका मकवरा है सेसा सूरी का बिहार में बारत में वेटिस सासन के दोरान भी यह पिचलन में रहा इस दौरान इसका बजन 11.6 ग्राम और इसके बाहर का 91.7 तक सुद्ध थी उन्नीस भी सितादी के अंत में रुपया पिथागत वेडिस मुद्रा वीनिवै दर के अनुसार एक सिलिंग और चार पैसा के वराबर था वहीं एक पाउंड इस्टेलिंग का एक पंद्रवा हिस्सा था उन्नीस भी सदी में जब दुनिया में सबसे सब्सक्त अर्दवियुस्थाओं स्वड मानक पर आधारित थी तब चांदी से बने रुपय के मूल में भी सर गिरावट आए सेटराज अमेरिका और विविन यूरोपिय उपने वेसों में विसाल मात्रा में चांदी के सरोत के मिलने के भडाम सुरूत चांदी का मूल सौनी की अफेच्छा काफी गिर गया आप समझ सकते हैं कि जिसका उत्वादम जाना हो जाएगा बाजार में जो जाना हो जाएगा उसका मार्केट में प्राइज गर जाएगा अपने आप अचानक भारत की मानक मुद्रा से आप बाहर की दुनिया से जाना नहीं की जा सकते हैं इस गटना को रुपे की गरावट की रूम में जानते हैं पहले रुपे 11.66 ग्राम 16 आने या फिर 64 पैसे या फिर 192 पाई में बांटा जाता था रुपे का दसंबली करण 1889 में स्रीलोन स्री लंका में इस पेकार अब एक बाहरती रुपया सौ पैसे के इतमें बिवाजित एक रुपया बराबर सौ पैसे बाहरत में कभी भी पैसे के लिए नया पैसे नया पैसा सद्धि भी इस्तिमाल किया जाता है इतीक चलिए बाहरती रुपय का पैसे चलिए पैसे अंतराश्टी इस्तर पर आदान पिदान और आर्थिक संबलता को दसाता है रुपय का चलिए भारत के लोकाचार का भी एक रूपक है इस चलिए को आप लोग देखते हैं रुपय का यह नया पिदी आर देवनागरी लपी के आर रोमन लपी के अक्छर आर कुम्मिलाकर बना है जिसमें एक छेतर रेखा भी बनी हुई है इस तरह से नहीं लिख से हैं से इस तरह से वीच से यहां रेखा भी बनी थे यह रेखा अमारे राष्ट दोहज तथा बराबर की चिन को पिती में मित करती हैं 12 सरकार में 15 जुलाई 2010 को इस चिन को सुष्कार किया था कोई पुरानी बात नहीं है अभी 2010 की बात है यह चिन भारतिय प्रदुगी की संस्थान आई आई टी मुंबई के पोस्ट गेजुएट डिजाइन डिजाइन डी उदर कुमार ने कुमार ने बनाये था इस तरह के से चुना जा गया था कि इस पितियोगिता में भारतिये नागरेकों के रुपे की नई चेन के लिए डिजाइन आमन्तित किये गए और इस चेन को डिजीटल तक्नीक और कंप्यूटर प्रोग्राम में स्थाफिद करने की विक्रियार चल रही है रुपे का इतियास देख ल में रुपे सब्द का अर्थ रुपा से जोड़ा जा सकता है जिसका अर्थ होता है चांदी संस्कित में रूप की कम का चांदी का सिक्का रुपे अजाब दों 1540-1545 के वीच सेसाय सुरी के द्वारें जाली किये गए चांदी के सिक्क के रहे के लिए उपयोग किया गया था रुपया सब ठीक है मूल रुपया चांदी के सिक्का होता था जिसका बज़न 11 रसंदो 34 ग्राम होता था कितना 11 रसंदो 34 ग्राम यह सिक्षा सरफ बेटिस बहरत की सासनकाल में उपयाऊ में लाया जाता था 20-20 सदी में फारस की खाड़ी के देशों तथा मुलकों में भारती रूप्या मुद्रा के तौर पर बिछले था सौनी की तसकरी को रोखने और भारती मुद्रा के बाहर प्रियोग को रोखने के लिए मई 1969 में भारती रेजर बैंक ने गल्फ रोपी का विप्णनी किया फिर आपके कागज की नोटों की सुरुआ रोपया के कागज की नोटों को सबसे पहले जारी करने वाल में से थी बैंक ओफ हिंदुस्तान बैंक ओफ हिंदुस्तान की 1770 से 1832 तक रही इसकी जिन्दिगी रही दा जनरल बैंक ओफ बंगाल एंड विहाल 1773 पचत्त वारें हिष्टेंद वारें स्थापित किया था दा बंगाल में 1784 से 97 तक इसकी जिन्दिगी रही शुरुआत में बैंक ओफ बंगाल द्वाजन जारी किये कागज की नोटों पर केवल एक तरफ ही छपा होता था इस टाम पेपर की तरह इस पर सोने की एक महर बनी ह होती थी और यह सो दोस्तों पचास पास्सों आधिवर्गों में थे बात के नोट में एक बेल बूटा पना था एक महला आक्तिती ब्याबार का मानवी करन दर साथ था यह नोट दोनों और चपे होते थे तो था लिपियां उर्दू बंगला देवनागरी में यह चपे होती थी अठारवी सदी तक नोटों के नोटों के मूल भाव बितानी को बितानी हो गए और जाली बनने से रोकने के लिए उनमें अन्न कई लक्षन होते जुड़े गए चांदी का रोपया सब्द की उत्पत्ती संस्कित भासा के सब्द रोप सही होई जिसका अर्थ होता है चा आप समझ सकते हैं छटवी इसापूर्व की बात कर रहा हूं पैडाम सुरुप इसमें इत्यास अनेक मुद्रे के काईयों मुद्राओं का लिख मेंता है इस बात के कुछ इत्यासिक प्रमाडवी मिलें पहले से के बच्चीस सो से सत्त्रे सो पचास इसापूर्व के बीज क इन सिकों के निर्माण की विशिष्ट टकनीके कारण इन्हें पंचमाग्ट शिक के कहा जाता था अगली कुछ सदियों के दौरान जैसे जैसे समराज्यों का ओदय उपतन हुगा देश के मुद्राओं में इनका परग्रती कम दिखाई देने लगा इन मुद्राओं से प्र गई काल की उनानी देवताओं और उसके बाद के पश्चमी छित वाले तामी के मुद्राएं सामेल हैं जो पहली और चौती सिताब्दी इसभी के द्वारांचारी की गई थे मौद्रिक पहना लिए आरवों ने 712 इसभी में आपके अरब आया आपके देश में तो भारत किसन्द परांथ को जीत कर उस पर अपना प्रबुत इस्थाबित किया बारे भी सिताब्दी तर दिल्ली के तुरुक सुल्तानों ने लंबी समय से चली आ रही अरवी डिल्याइन को हटाकर उसके इस्थान पर इसलामी लिखावटों को मुद्धित कराया इस मुद्रा को टंका कहा जाता था क्या टंका दिल्ली के सुल्तानों ने इस मुद्रिक मुद्रिक पेणाली का मानिकी खन करने का प्रयास किया फिर बाद में सौने चांदी और तामे की मुद्राओ का पेचलन सुरू किया सन 1526 में मुंगलों का सहसंकाल शुरू होता है पानिपत की पिथम युद्ध के साथ ही होने के बात समुचे संभराज में एकिकरित और सुगठित मौदिक पेडाली की सुरूआत हो दिया अफगान सुल्तान से सांसूरी ने 1540 से 45 तक ही इसका असासन ज पूर्व उपनेवेस काल कि भारत के राजे राजवाडे ने अपनी अलग मुद्राएं की डलाई करवाई जो मुकता चान्दी के रूपे जैसे ही दिखते थे किवल उन पर उनके मूल इस्थान रियायसतों की छेत्री विसेस्ताओं पर अंकित हुआ करते थे बैंक नोटों का पिशलन अठारवी सद्वदी के उत्तराद में एजेंसी गहरानों ने बैंकों का विकास किया बैंक बंगालों गया दा बैंक ऑफ हिंदुस्तान सबसे पुरानी बैंक और इंटल बैंक ऑफ कॉर्पूरेशन दा बैंक ऑफ बेस्टन इंडिया इनमें आप बैंक नोटों का पिचलन बनाड़ा परन्तु 1861 में पेपर करेंसी कानून बनने के बाद केवल सरकार का एक अधिकार हो गया अंग्रेजी सरकार का बैटी सरकार ने बैंक नोटों के वितरण में मदद के लिए पहले जो प्रेसीडेंसी बैंकों को ही अपने एजेंट की बार उनके चित की सेंकला बाले बैंक नोट जारी किये गए एनोट एक ही एक गोर छपे गए यूनिफेस्ट थे और पांच मूलों में जारी किये गए थे भारतिय मुद्रा की बात करें मुद्रा निर्माण की तुप्यारम में छोटे राजी थे जहां बस्तु भी निवय अत्वात एक बस्तु के बदले दूसरी बस्तु का आधान पिदान संभो था परन्तु कालांतर में जब बड़े बड़े राज्यों का निमार हुआ तो यह पिडाली समाप्त होती गई और इस क्रमी को पूरा करने के लिए मुद्रा को जनम देना पड़ा यहास्कार के वी अंगर का मानना है कि पराचीन भारत में उद्राह सथा कि पिति किरू में गेहन की जाती थे परन्तु क्या रम में किस ब्यक्ति इं तुफ़ा संस्था से इन्हें दिया यह ग्यात नहीं है अनुमान यह किया जाता है कि एक ब्यापारी बर्ग ने आधान पितान की सुबताईतु सरप्रितम सेक्के तेयार करवाए संभावता प्यारम में में राज इसके पिती उदासीन थे परंतु परवर्टी यह ओं में इस पर राज का नियंतर निस्थापित हुआ था कोटिल के अर्थ सास थे गया है कि मुद्रा निर्मार का पूर्टा राज का एक अधिकार हुआ प्राचीन काल की बात की जा रही है कोटिल याद रखे अर्थ सास थे कई बार पूंच रही गई है एक बुक्स का नाम कुछ बिद्वाना का मानना है कि भारत में मुद्राओं का विदेशी प्रभाव का परिडान वही से इस धर्ती पर उपज मानते हैं उसी बिलसन और प्रेंसे जैसे विद्वानों का मानना है कि भारत भूमी पर सिक्के आविरुभा यूनानी अक्मण की पश्चात हुए वहीं जॉन एलन उनकी इस अवधारना को गलत बताती हुए कहते हैं कि प्यारम्भी भारती सिक्के जैसे कारशार्nt आहत और यूनाने सिक्के का मतृत कोई संपर्क नहीं था सिक्कों के निर्माड की बात करें तो सिक्कों के निर्माड के लिए प्राफ्ट होता था, परंतु चांदी बहुत कम मात्रा में उपलब थी, इसलिए इसका आयाद भी किया जाता था, अन्यदेसों से। सादवान बंस ने मुद्रा निर्माड में एक नया प्रयूक किया, उन्हें मुद्रा निर्माड के लिए सीशे का प्रयूक करना प्यारम कर दिया, सीशे के सिक्के आपने सुना हुआ, सादवान सासकों ने चलाए, बिद्वान पैरी फिलस का विवरंड की भारत की लोग सीश का बाहर से आयत करते हैं इतिहास कर प्लीनी ने इसका समर्थन करते हुए कहा है कि हिंद सासकों ने एक और धातु मुद्रा निर्माड ही तुप प्युक्त किया जिसे निकल के नाम से भी जानते हैं कभी-कभी सिक्क्य के निर्माड ही तुप प्रोटीन, कांस, पीतल का भी प बनाने में और गिर्ती हुई अर्थवस्ता की संद्रम में वो फियो सिक्कों में किया जातने लगा प्रोटीन कई धातूं के मिस्टन से बनता था इसलिए इसे भरष्ट धातूं कहा जाता था कहीं कहीं लोगे के सिक्के भी अपने पिचलन में देखे होगे इसके अलावा मुद्रा के रूम में कौनियों का भी पिचलन भी व्यापक में था मुद्रा निर्माड विधी प्राचीन भारत में तीन पिकारके से मुद्राओं का निर्माड किया जाता था आहत अत्वा चापा बिदी इस बिदी से मुद्रा तेयार करने के लिए पहले बिबिन पिकार की दातुओं की पतली चादर तेयार की जाती थी ढलाई बिदी यह दूसरी बिदी जाना परिस्कित थी ठपा प्रहार बिदी इस भी संबत आते आते मुद्रा निरबार में ठपा प्रहार बिदी काफी लोग प्री होगी मुद्राओं का अंकित मुद्राओं पर अंकित लिपी प्राचीन भारत में सिक्कों पर मुखता, ब्रह्मी, खरोष्टी एवं ग्रेप लिपी का प्रयोग किया जाता वह भासाओं में युनानी प्राक्रिट संस्कित देविड भासाओं का प्रयोग किया जाता सिक्कों पर इनकी अलावा अनेक चेन्नों का प्रेव भी किया जाता था जिससे इसके इस्थान समय और विशेष्था का बेभाजन किया जाता है कई सिक्कों पर राच्किय चेन्न होते थे कुछ सास का सास का कृती का आकलन भी मिलता था सास के खुचत सेकों पर किसी विशिष्ट देवताय या पसूचनने के भी अंकित होते थी भारत्य रुपे की रुपे के नोट की विशिष्शताओं की बात करें तो भारत्य रुपया 1957 तक 16 आनों में विभक विवाधी त्राय परंतु उसके बाद 1957 में उसने मुद्रा की दस सक प्रिणाली अपना ले और एक रोप्या की गड़ना 100 समान पैसों में की ज़िए मातमा गांदी वाले काविजी नोटों की संख्ला की सुरूआत 1996 में हुई नोटों की एक और स्टप्यद वाली भाग में मातमा गांदी का वाटर मार्क बना हुआ है सभी नोटों में चांदी की सुरक्षा धागा लगा हुआ है जिस पर अंग्रेजी में RVI और हिंदी में भारत अंकित है प्रिकास के सामने लाने पर इनकू देखा जा सकता है संख्या दिखाई देती है परंतु तिरचे या पर कौन से देखने पर नीले रंग में लिकी हुई दिखाई देती है पिदान मंतिरी नंद मोदी ने आठ नवंबर 2016 को गोशना की कि आधी रात के बात से 1,500 रुपे की नोट पिछलन में नहीं रहेंगे और यह अवैद माने जाएंगे परंतु 150, 20, 10, 5, 2, 1 रुपे की नोट सिक्पों पर कोई रोक नहीं है 500 और 2000 रुपे की नई नोट 10 नवंबर 2016 से जारी हो गए आपके बाजार में नोट भासा हैं 12 रुपे की नोट की भासा पटल पर भारत की बाइस भासा है यानि की जो आठवीस अंसोची में आपकी सामिले भासा है उनमें से 15 भासाओं का इन पर मूल मुद्रित रहता है 15 आपने कई बार सुनाएंगे नोट पर कितनी भासा होती याद रखें 15 ऊपर से नीचे इनका क पिरम इस पिकारे असमिया वंगला गुजराती कंडर कस्मीरी कॉंकडी मलेयारम मराथी नेपाली उडिया वर न्जाबी संस्कित तमिल तेल्गू और उर्दू पिचलन भारतियों महादी में सरकारी मुद्रा को रुप्या कहा जाता है यह भारत के साथ ही भूटान पाकिस स्री लंका नैपाल मौरिसस माल्दी और इंडियोनेसिया जैसे कई देशों में प्रिचलिब दिये इन सबी देशों में भारती रुप्या मुल सुईकार्था लोग पिजित्ता के हिसाब से सबसी महत्पूर माना जाता है धातु मुद्रा भारत में इस्ट इंडिया कंपनी भारत में ब्यापार प्यारम किया अब भारत की भिविन भागों में सेक्डों पिकार की मुद्राएं चलन में थी बारत में विविने पिकार की धातु मुद्राओं का इतियास आग अग वर्ड़ित है रज़तमान रजित्मान 1873 में सेपूर इंग्लेंड को छोड़कर विस्म के अनेक देशों में पिछलिद था भारत में रजित्मान 1835 से 1893 में तक पिछलिद रहा इस साओधी में रुपया भारत का प्रमुक्षिक्का था इसका बजन 180 ग्रेंड और सुद्धता 11 अपून 12 थी 1893 में हारसल कमिटी की सिफारिश के आधार पर भारत में रजित्मान समाप्त हो गया परंतु चांदी का रुपया 1940 तक चलता रहा अपून दूई धातू मान हारसल कमिटी के सुझाव पर भारती मुद्रा मुद्रण अधिनियम 1893 पास किया गया ता दर उसर भारत में रजित्मान के रुम में एक धातू मान के वज़ये अपून दूई धातू मान की स्थापना की गयी जिसके तैत स्वड बिनिमायमान की रूम में किया गया स्वड बिनिमायमान भारत में 1927 तक पिछली पिछली त रहा 1925 में हिल्टन यंग कमीशन की निपती की गई जिसने भारत में स्वड मुखपाटसन अपनाने का सुझाओ दिया अता भारत सरकार ने 1927 से 1931 के बीच स्वैड पार्ट्सन को अपनाया स्वैड पार्ट्सन के इंतर के तुरूपी का सम्मद है स्वैड किसी पित्यक चुरूप से नहीं रहा बर्ण इस्टरलिंग से रखा गया इस्टरलिंग स्वैड में परिवर्थ निये था स्वैड पिनिवाय मान जब देशों की मुद्रा को पित्यक चुरूप से स्वैड में परिवर्थित नहीं किया जा सके बलकि किसी एक देश जिसकी मुद्रा स्वैड मान पर आधारित हो परिवर्तन की सुबिधा हो तो से स्वड नेमियि मान सुबिधा कहते हैं स्वड धातु मान या फिर स्वड फार्टन नहीं सुड पृ्ड मान स्र फार्ट मान, का परिउक सरप पे थां 1925 में इंगलेंड में हो था तथा 1925 से 1931 तक इंगलेंड में पेचलित भी रहा भारत में आपका हिल्टन येंग कमीशन की सेफारिस के आदार पर से 1927 से 31 तक अपनाये गया जब किसी देश में स्वर्ड मुद्रा पिछलन में नहीं रहती है किन्तु देश की सरजना सरकार अपनी मुद्रा पदलने पर एक निश्चिन मात्रा में स्वर्ड उपलब्द कराने का वचन देती है इस विवस्था को स्वर्ड धातुमान या फिर स्वर्ड पार्टमान कहा जाता है स्वाड पार्कमान में सौनी किसी की पिछलन में नहीं होते हैं अब बात करते हैं हम लोग स्वाड स्वाड सम्तामान गोल पैरिटी स्टेंडर्ड स्वाड सम्तामान स्वाड का आधुनिक तम रोप है जो अस्थित्म है स्वाड सम्तामान का विकास IEMF के साथ हुआ है इसके इंटरनेशनल मोनेटरी फंडर के साथ इसके अंतरगत IEMF के पितेक सदस्तराष्ट की मुद्रा स्वाड में परिवासित होती है जिसके आधार पर बीनिवाय दर निर्धारित होती है याद रिखिए जितने भी आपके अंतराष्टी संगठन और भारती संगठन है उनके बारे में हम लोग किलासन लेच चुके हैं आपके तो मत्पून संगठनों के नाम से जो आपकी फिले लिष्ट सूची बनी हुई है उसमें सभी संगठन डले हुए है इतने हद तक विष्टार से बताये गया है कि आपका यूपी फिले में अगर कोई सिविल सर्विस में कुश्चन्स पूचा जाता है उसे भी आप लोग वहां सॉल्ट करने किस्तिती में होंगे तो वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं सदत से देश आई एमएप के पास एक निश्चित मात्रा में स्वार कोष रखते थे देश में चलने की मुद्रा स्वार पर आधारी नहीं थी यह विवस्था उननीसो चालिस से ननीसो सत्तर तक चलती रही बाद में इसका केबल सिध्धान्ती कस्तित रह गया वह भी 1970 से पूर्ता समात्थ हो गया है 1970 से आईएएप ने HDR को अपनी मुद्रा बना लिया है HDR को बात करते हैं मानक मुद्रा Standard money मानक मुद्रा वह मुद्रा है जिसका अंकित मूल उसके अथायत मूल अथवा धादू मूल के वराबर होता है इसलिए मानक मुद्रा को पूर्ण मूल मुद्रा भी कहते हैं मानक मुद्रा आसीमित बैद मुद्रा होती है 1835 से 1893 की वीच भारत का एक रुप्या का सिक्का पूर्ण मूल सिक्का होता है पितीक मुद्रा क्या है? पितीक मुद्रा तौकन मनी पितीक मुद्रा वैप पितीनिदी मुद्रा है जिसका इर्थात मूल उसकी अंकित मूल से कम होता है वारत में बरतमान में एक रोपे का सिक्का पितीक मुद्रा है सहाइक मुद्रा सहाइक मुद्रा का काम पितीक मुद्रा मुद्रा का सहायता करना है साहएक मुद्रा का क्या काम है पिदीक मुद्रा की साहता करना पत मुद्रा पत मुद्रा पेपर मनी यह मुद्रा सरकार या सरकार की गारंटी पे नकाले गए नोट होते हैं जिनें मुद्रा की अवस्तक्ता की पूर्टी के लिए बिधी गरा गोसित किया गया जाता है पत्त मुद्रा के पीछे फ्रेया कुछ कोस रखा जाता है जो स्वड य Griffin बिदेशी बीनमय की रूम में होता है कोस के आधार पर पत्त मुद्रा को परया निमन चार भागों में बाट गये पिति निदी पत परिवतन सील पत मुद्रा आपरिवतन सील पत मुद्रा और प्राधिश्ट मुद्रा इसमें आपकी पिति निदी पत मुद्रा की अगर बात करें तो जब कागच के नोटों के बदले सत्पिती सर स्वड़े आप चांदी के गोस में रखा जाता है तब इस प निकाले जाते हैं इस विवस्था में पत्त मुद्रा की बदले सौना अचन्दी मिल्लें की गारंटीव देजाते हैं 2 जार का आपका है कि नहीं चल ला आप जाई यह आर्वी है के पास वो आखको इसके बदले में उतने का सोना या चांदी देदेगा परिवर्तन सील पत्त मुद्रा जब पत्त मुद्रा के बदले सत्विती सत कोस नहीं रखा जाता है वरनकुल मुद्रा का निश्चित भाग 20 जैसे 20-30-40 पी ती सत ही तो इस परिवर्तन सील पत्त मुद्रा कहते हैं तो आप नहीं लेंगे न तो इसके लिए RVI आपका गारंटी देता है अता जब धातु कोस से अधिकरास्थी की पत्थ मुद्रा का विनीर निर्म गमन किया जाता किया जाए तथा साथ ही धातु में परिवतन सीथा की गारंटी भई बनी रहे तो ऐसी मुद्रा परिवतन सील पत्मुद्रा कहलाती है फर आपकी आपरिवतन सील पत्मुद्रा जब पत्मुद्रा की बदले सोड़ चांदी या कोई अन्न मूलवान वस्तु को उसमें नहीं रखी जाती है और ना ही इसके बदले सौना चांदी या कोई मूलबान वस्तु देने की घारंटी दी जाती है तो से आप अरिवर्थनी है पत्मुद्रा कहते हैं या सरकार की साथ पर चलती है भारत में पत्मुद्रा का चलन 19. सताबजी से पहले नहीं था सबसे पहले अंग्रेश सरकार ने बैंक और बंगाल को नोटों की निकाफ़ी का अधिकार दिया था बाद में आपके नोट निकालने का अधिकार अन्न प्रेसिडेंसी बैंकों को भी मिल गया 1862 के बाद नोट निकालने का कार सरकार स्वयम करने लगी थी सरकार ने 1935 में रेजर बैंक की स्थापना होने पर नोट निरगरम निरगमन का काम रेजर बैंक को सौमती है वाज यही काम आपकी रेजर बैंक करती है आर भी है बारत में निर्गमन की अब तक निम्न तीम पिडालियों का प्रियोग किया गया है निश्चित बिस्वास सिद पिडाली इस पिडाली के अंसार सरकार उद्वारा एक निश्चित सीमा निरधारित करें जाती है फ़र आपकी अनुपातिक कोस पिडाली नोट निर्गमन की अहरीती बैंकिक सिद्धान्त पर आधारित है इस पिडाली के अंतरगत निर्गमित किया जाने वाली नोटों का एक निश्चित पितिसद स्वड कोस की रूम में रखना पड़ता है फर एक है नियूंतम कोस पिडाली भारत में बरतमार में नियूंतम कोस पिडाली पिछले थे रेजर्ब बैंक के द्वारा एक पिडाली चेक टूर 1956 को अपनाई गई जिसके अंतरगत रेजर्ब बैंक के लिए यह आवस्तक था क्यों एक कम से कम 115 करोड रुपे का सौना और 400 करोड रुपे की बेदेसी पिती भूतियां कोस में रखे मुद्रा के मूल में उताव चड़ा मुद्रा के मूल में फ्रया परिवर्तन होते रहते हैं इन परिवर्तनों का आर्थिक विवस्ता और सरचना पर गहरा पिरभाव भी पड़ता है कभी-कभी तो इन परिवर्तनों से समस्त आर्थिक सरचना की अस्त बेस्त हो जाती है समाज में अन्याय, संगस और सत्ता और अर्याजक तत भी देखने को मिलती है आपको यही कारण ही कि आज विस्त के सभी अर्थ साथि आर्थिक नीती का एक मूल उद्देश मूल इस्थायत मानते हैं पुझी बादी अर्थ विवस्ताओं में तो ब्यापार चक्रों को नेंतित करने के लिए विसिस प्रियास भी किये जाते हैं मुद्रा के मूल में होने वाली परिवतनों के चार प्रमुक सवरूप हैं कौन-कौन से हैं इस्पिटी मुद्रा पिसार आविस्पिटी मुद्रा संकुचन पित्यय इस्पिटी मुद्रा संस्पिटी और अब इस्पिटी इसमें सबसे पहले बात करते हैं Money Inflation, मुद्रा इस्पीती, सल सब्दों में मुद्रा इस्पीती कारत होता है कि बस तुओं सेवाओं की कीमत में बिद्धी और मुद्रा के मूल में गिरावड़, सीधा सा मतलब आप समझ सकते हैं कि आज से कुशिधन पहले आप लो 500 रुप खरीदने के लिए आपको 500 से 600 700 रुपी खर्च करने पड़ रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि मक्खन का मूल बढ़ गया है, नहीं मक्खन का मूल नहीं बढ़ा, आपकी जो क्रय सकती थी पहले 200 रुपया आपके एक किलो घी के बरावर थे, यानि कि मक्खन के बरावर थे, लेकिन आज इनकी क्रय सकती कम गई है, और मुद्रा की क्रय सकती गिरावट हो चुकी है, और घी उसी कीमत में अब इसके लिए खरीदने के लिए आपको 500 से 700 रुपे खर्च पड़ने पड़ते हैं, यानि कि जब मुद्रा की कीमत घट जाए, मूल में गिरावट हो जाए, उसे हम लोग मुद्रा इस्पीती कह देते हैं। पहला याक का मोद्री काय में बिध्धी, दूसरी उत्पादन में कमी. मुद्राइस्पिती निलिखित परिस्तितियों में उत्पंड हो सकती है। Mohdra की पूर्ति बढ़ना किन्तु उत्पादन में इस्थे रहना है। क्या है क्या है मुद़्रा की पूर्ती बढ़ जाए किन्तु उठपादन इस तर रही आप सोचे की टमाटर का उठपादन सो कि somebody का ठीक इससे ऊठ और और मुद्रा की पूर्ती बढ़ जाए यानि कि बाजार में सबके पास पैसा आ जाए तो क्या होगा टमाटर का मूल बढ़ जाएगा क्या होगा टमाटर जो अभी तक 10 रुपे किलो विकराता वही आपको उसी एक किलो के आपको 50 रुपे देना पड़ते हैं सकता है 100 रुपे देना पड़े तो आपकी जो मूल है जो पैसा है आपका इसकी किराए चंता यानि कि इसके मूल में गरावट हो चुकी है मुद्रा की पूर्ती इस्थे रहतना किंतु उत्पादन कम होते जाना ऐसे भी आप देख सकते हैं कि जब किसी बस्तु की उत्पादन चंता कम हो जाती है तो उसकी मांग वही रहती है तो उसमें भी आप देखते हैं कि कीमत बढ़ जाती है उसकी बस्तु की कीमत गर जाती है मुद्रा की पूर्ती बढ़ते समय किंतु उत्पादन गिरते जाना, मुद्रा की मात्रा बढ़ते जाना और उत्पादन भी बढ़ते जाना, किन्तु मुद्रा के अपेक्चा उत्पादन दीदे दीदे बढ़ना, इस तरह से आप देख सकते हैं कि जब आपने देखा होगा कि सस्ता रेड हो जाता है, तो कई लोग रेड ले ले लेते हैं तब इस तरह की मुद्रा इस्पीती देखी जाती है। मुद्रा की मात्रा कम होते जाना और उत्पादन में भी कमी होते रहना। किन्तु मुद्रा की अपिच्छा उत्पादन अधे तेजी से कम होना। इस स्थिति में भी हम लोग मुद्रा Stepit के देख थे हैं। मुद्रा स्वित्विति के प्रिकार की बात करने हैं पून्र एवं आसिक मुद्रा स्वित्वित्व या वे सरवर्थम P pigu ने किया था। इसका समल्तान की से भी किया। यदि अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार से पहली कीमत बिद्धी हो तो उसे आंसिक मुद्रा इस्पीती कहते हैं क्या कहते हैं आंसिक मुद्रा इस्पीती लेकिन जब अर्थव्यवस्था पूर्ण अर्दविवस्था पूर्ण रोजगार की स्तिती में पहुंच जाए तब मूल इस्तर में विध्धी हो तो इसे पूर्ण मुद्रा स्पीती कहते हैं अर्थ वेवस्था में उपस्तित विविन आपूंड ताओं के कारण से पूंड रोजगार से पहले भी मूल इस्तर में विद्धी होती है फिर आप देखते हैं डिमांड पूल इंपलेशन मांग जन इसपीती जब अर्थ वेवस्था में पिछले वाजार कीमतों पर वस्तूओं तथंसेवाओं की क्ल मांग वस्तू वाजार में इनकी कुल उपलब्द पूलती कीतुल्ण में अधिक होती है तो सामन कीमत इस तर बढ़ने लगती है जिसे मांग जनिस्पिति या मांग अधिक Ab bulky कहते हैं यससे आप लोग प्याज की तरह ली सकते हैं कि प्याज की मद ने देखियां कि अव Total कमुव यानि की उत्पादन कम हुआ हो खरीदने वाली अधिकों तो तब क्या होगा कि कीमत बढ़ जाती है मांग जन इस्पिती दो पिकार के कारण उत्पन होती है कौन-कौन से कारक ही है मांग में बिद्धी करने वाली कारक और दूसरी पूर्दी में कमी लाने वाली कारक मांग जन इस्पिती के निमलिकेत पर कार हो सकते हैं बस्तु मुद्रा इस्पिती उत्पादन में कमी आने के कारण जब सामान मूल में बिद्धी होती है तो इसे हम लोग बस्तु इस्पिती कहते हैं फिर आपकी चलन इस्पिती अर्थ विवस्था में अधिक मात्रा में धातु या पत्मुद्रा निर्गमित कर देने से मूल इस्तर में जो विद्धी की प्रविद्धी होगी उसे करेंसी इस्पिती कहते हैं साक इस्पिति जब अर्थविवस्था में मुद्रा की मात्रा इस्तिर रहे और सरकार साक सहरूजन को पूरा करने के लिए बहुत अधिक मात्रा में घाते का विद्ध का साहरा लेती है तो इससे मुद्रा की पूरती बढ़ जाने की कारण मूले स्तर में बिद्धी होती इसे घाटा परो साहथ इस्पिती कहते हैं याद रखे इसमें जो हम लोग मात्रा आज से दस साल पहले खरीदते थे वो मात्रा का कोई भी सॉलूशन उसमें बढ़ नहीं रहा है कि आप सोचें कि कल एक किलो हम जो जो सामन दस रोपे का भरीदते थे वो आज दो किलो हो गया है ऐसा नहीं है आज कि बेट उतना ही है बस कीमत आपकी बढ़ दी याई कि क्रैसंती जो पहले 100 रोपे की कीमत हुगा करती थी अब वो सायथ हो सकता है 500 रोपे की कीमत के बराबर उस कल के 100 रूपे की कीमत आज के 500 रूपे के बराबर है पहले समस्ते हैं कि आपके पास अगर 10 रूपे होते थे तो आप कितने खुश हुआ करते थे आज अगर 50,000 और 5 लाग भी हैं तो आप कीमन में खुशी नहीं है क्योंकि आप उसकी कीमत जान चुके हैं एक हैं लागत दबाओ मुद्रा स्पृति जब कीमतों में बिद्धी का एकमात कारण वस्तों की उत्पाधन agent में बिद्धी हो तो उसे लागत पेनिष्ट सिंप भी कहते हैं लागत जन्न में निम्ने पिकार कि इस पिती को सामिल किया जाता है मजदूरी जन इस पिती जब मजदूर सामोरी सौधिवाजी के कारण या अपनी सकती साली सरम संगटनों के कारण मजदूरी की दर को बढ़ाने में सफल हो जाएं तो इसके कारण लागत में विद्धी होगी पैडाम इस तरह समझ सकते हैं कि आपने देखा होगा एपल कपॉन अमेरिका में अगर बन रहा है तो उसकी कीमत उच्छ है और आप देखते हैं चाइना में सरम सकती बहुत सस्ती है इसलिए हर वी जो भी वहां सामान बनाया जाता है उसकी कीमत कम रखी जाती है क्योंकि आप ही में मिल दा है तो आप उसकी कीमत उसे साह से रखेंगे और आप आप सोचीए धर Long की कीमत बढ़ जाये पानी की कीमत बढ़ जाये तो आपके पास option भी नहीं पच्छता है कि उसे उतनी ही कीमत में बहिक्छे आपको भी तो कीमत बढ़ानी होगी, क्योंकि आप धाटे में कोई बिजनेस नहीं कर सकते हैं, तो याद रखिए, इस सित्ती को मजदूरी प्रोफ सायथ इस्पिती भी कहा जाता है, फिर आयातित मुद्रा इस्पिती, जब अंतराश्टी ये बाजारी के आयात की जाने वाल इस्पिती या मुद्रा विस्पिती, मुद्रा के विपरी तवस्था के मुद्रा और इस्पिती कहते हैं, इन्फिलेशन के विप, बिल्कुल विपरी दिस्पिती को में लोग, डिफिलेशन कहते हैं, कराउधर के अनुसार मुद्रा संकचन, वो ऐस्पिती है जिसमें मुद्रा का मूल बढ़ता है वो बस्तूओं का मूल घंचता है मुद्रा इस्पिती के बिलकुल बिक्री मुद्रा इस्पिती यानि की डिस इनफलेशन जब किसी अरद्विवस्था में अत्यतिक मुद्रा इस्पिती की दसा उत्पन हो जाती है वो बस्तूओं तथा सेवाओ तथा बय में जो भी लाबकारी गरावट होगी वह है आउस्पीती होगी संचेव में जब मुद्रा इस्पीती भैयंकर एवं पिचन रूप धारन कर लेती है और कीमतों में अनिंतित बिद्धी होने लगती है तो मुद्रा इस्पीती के द्वारा कीमतों में कमी करके उन्हें सामानिस्तर पर लाया जा सकता है मुद्रा आप इस्पीती की विश्यस्ताओं की बात करें मुद्रा इस्पीती सदेव एक्षिक होती है इसके दुआरा कीमतों को सद्यों सामन इस्तर पर लाए जाता है यह आसाधानर आर्थिक इसकिति को इस पर कार संतुलित करती है कि उत्पादन तथा रोजगार में कोई कमी ना हो मुद्रा अपिस्पिती का अर्थ सास्त पर सद्यों ही अनकूल प्रभाव पड़ता है मुद्रा अपिस्पिती के उपायों की बात करें तो मुद्रा अपिस्पिती की नीती का परीपालन करते समय सरकार प्रयाव निमने कदम उठाती है सरकार नई कर लगाकर अत्वा पुराने करों में विद्धी करके चलन की मात्रा को कम करने का प्रयास करती है बचत को प्रोसाहित किया जाता है जिससे चलन में मुद्रा की मात्रा कम रह जाए उत्पादन में यह अथा संभव उत्पादन में यह अथा संभव सीख गिता से विद्धी की जाती है सरकार नए रेड़ पराप्त करती है वो सरकार री पितीवूतियों का एथा संभव अधिक से अधे विक्रे करती है अत्य दिक मुद्रा पिसार को नेतिक करने के लिए सरकार कभी-कभी भी मुद्रिकन की नेति को हुई अपना लेती है प्रोफेसर पीगू के अंसार मुद्रा स्पिती वह स्थिती है जब बस्तुओं एवं सेवाओं की मात्रा मुद्रिक नियरंतर गिरावट देखि जाती है मुद्रा एक ये सब्दे भी देखने को मिलता है रीपलेशन मुद्रा संकुचन की स्थिति को सिधानने के लिए जानबूचकर साथ और मुद्रा की मात्रा में बिद्धी करके वस्तुओं और सिवाओं के मूल में बिद्धी करने का युकार होता है पूजी वाजार capital market पूजी वाजार मद्या में एबम देखाली फंड का वाजार होता है पूजी वाजार, capital market इसमें आपकी सेरों बॉणडों एबम अनप्ती भूतीयों को बेंचकर मद्य कालीन और दी कालीन पूजी परागत की जाते है गिल्ट एज्ट बाजार गिल्ट एज्ट का बाजार सर्वोत्त में या फिर उत्करष्ट है इस बाजार में पिती भूतियों का फ्रे विक्र है आर्वी यही की मात्यम से किया जाता है गिल्ट एज्ट बाजार को सरकारी पिती भूती बाजार भी कहते है प्राद्मिक बाजार, पूजी बाजार का वय भाग, जहां सभी पिती बूतियां पहले बाजार में बिकने के लिए अप जाती हैं इसमें घहरेलू इबंग विदेशी फंड की उगाई ही हो सकती है जिसमें कंपेणियों और सरकार तथा बितिया मत धेस्तों द्वारा निकाले गए रेड़ पत्थ, गिलोगल डिपोजिटरी रिसेट, अमेरिकन डिपोजरिटी, रिसेट, इन्डियान डिपोजरिटी, रिसेट, विदेशी वाडिजिग उधार उपित्यक्ष विदेशी है इसके अंतर के कानून के अनुसार काम करने वाले रजिस्टर्ट स्टॉप एक्षेंज आता है सियर एक लिमिटेड शारवजने कंपणी की संपूर पुझी को एक निश्चित रखम के हिस्सों में विवाजित किया जाता है विवाजित हिस्सों के एक ठाव को सियर याँस कहते हm इसे आव क्पनी में यान कि आप जो उसका खरीद लेते हैं तो उसमें भागीदार हो जाते हैं है कंपणी अधिनियाम 1956 के रुक्त किसी कंपणी के सेज़र दो पेकार की होते हैं पूरवादिकार सेजर वरीता या फिर अधीमान सियर दूसरे हैं साधारन या पिर समता एक्विटी सेर वरीता अंस बे अंसपत होते हैं जिनने सामानता या समता अंसों के तुल्ला में लावांस प्राप्ती के संबंद में वरीता अधिकार होता है अथ्था तुन्हें लावांस देने के बाद ही समता वालों को लावांस दिया ज जाएगा यदि कंपणी दिवालिया हो जाए तो समापन के लिए के समय भी इन्हें भी बरियता प्राप्त होती है लेकिन इन्हें मताधिकार प्राप्त नहीं होता है साधारन या समता या इक्विटी सेयर वे हैं जिन्हें कंपनी से मताधिकार प्राप्त होता है इन्हें लावांस प्राप्ती की कोई बरियता प्राप्त नहीं होती है अधिकार सेयरों में दो मूल पाहे जाता है सेयर पर अंकित मूल और दूसरा जिस मूल पर सेयर की को कंपनी अर्थात आवंटित मूल रेड़ पत्त क्या है रेड़ पत्त डिवेंचर यह एक अभी लेख है या पिरपत्त होता है जिसके आधार पर कंपणिया रेड़ प्राप्त करते हैं रेड़ पत्त धारी कंपणियों का लेंदान लेंदार होता है रेड़ पत्त धारी कंपणियों क लाभ भानी से मतलब नहीं होता है उसे अंकित व्याज पाने का पूर्ण अधिकार होता है तो आप सुनते हैं bond या भी आपका रेड़ पत्ति की ही तरह एक पिती गूती होती है जो अल्पकाली होती है कैसी होती अल्पकाली है तरह सुनते हैं आप लोग बुल तथा बीयर बाजार में भाग लेने वाले ऐसे लोग लोगों जैसे कि ब्रोकर को यह उमीद करते हैं कि भविस में बाजार मूल उपर उठेगा जिससे पूझी लाप की संभावना बढ़ेगी उन्हें हम लोग बुल या तेजडिया कहते हैं जबकि बाजार कीमत गिन्ने की संभावना करने बाले बागीदार को बीयर एयर फिर मंदडिया कहते हैं तेजडिया की गतिविदी को लिवाली तथा मंदडिया की गतिविदी को विकवाली कहते हैं क्या कहते हैं विकवाली अलफा सेयर जिन सेयरों में सामान तक काफी अध आपको कोई फिलेट खरेना है, रोम लेना है, तो आप भी इस तरह के विरोकर को पकड़ते हैं। Matchual Fund, अधिकास निवेशकों में पूझी बाजार की जटलता हूं को समझने की चमता नहीं होती है। जिससे चोटे निवेशक बचत नहीं कर पाते हैं। Matchual Fund एक निवेश बिद्धियम अध्यस्त होता है, जिससे चोटे निवेशकों की बचत का अगति सीलन किया जाता है। Unit Test of India जिसे 1964 में संसद के विशिस अधिनियम के इंद्रगत इस्थापित किया गया। बारत का पिथम Matchual Fund है, इस पर आइकन नहीं देना पड़ता है। करेक किया जाना, सेयर का पुनाएक क्रेक कहलाता है। Blue Chip Seyer, अधिदिक ख्याती वाली कंपनियों की सेयर को Blue Chip Seyer कहते हैं। इन्हे Growth Seyer भी कहते हैं। Insider Trading, भेदिया कारुबाई, Insider कंपनी की गोपनीता स्थिती से परचित रहते हैं। इनसे लाब उठा कर ट्रेडिंग करना ही Insider ट्रेडिंग कहलाता है। जो कि बैधारिक नहीं है। प्रयाप का Bridge Lawn कंपनिया प्रयाप अपनी पुझी का विस्तार करने के लिए नए सेयर तथा डिवेंचर जारी करते हैं। कंपनी को सेया जारी करने के बाद पुझी जुटाने में कई मायका समय लग जाता है। इस साथी में अपना काम जारी रखने के लिए बैंकों से अंत्रे मावधी के रड़ लेते हैं। इस विकार के रड़ को ही हम लोग Bridge Lawn कहते हैं। Hung Up जब कोई निवेसक अपने सेयरों को भविस्व में बैथने के लिए अपने पास इस आसा से रख लेता है कि भविस्व में सेयरों के भाव बढ़े ने तो इससे स्तिती को हम लोग Hung Up कहते हैं। क्या कहते हैं? Hung Up अब चलते हम लोग जो पीछे हम लोगों ने एक टेवल के रूम में तर्थ छोड़ दिये थे उसे भी देख लेते हैं। क्योंकि questions आपके अधिकतर उससे ही बनेगे। एन आपके आर्थिक विकास के सिधांत हो गया वह जिसके पिति पाधक्यां उनका नाम हो गया अपसे पूँचेंगFr दोहरी अरतववस्था का सिध्धान्द किस ने दिया फाई रेनिस पाई रेनिस करांतिक दिवुन्तम पिछलन सिध्धान्द किस ने दिया लेविश्टीन निम्न संतुलन पास सिध्धान्द किस ने दिया नेलसन बिग बॉस बिग पुस सिध्धान्द किस ने दिया प्रॉजि्ष्टीन रोदन ने संतुलित विकासिद्धान यह भी आपके रोजिष्टीन, नरोधन ने चक्रिये कारीकरण सिद्धान गुनær मेडल दुत्ये सिद्धान यह जी एच बुरुखे बाहे मित भेकताओं का सिद्धान, प्रॉफेसर मार्शल क्राय सकती छमता सिद्धान यह आपके गुस्ताफ कैसल स्तरम की आसामित आसीमित पूर्टी का सिद्धान लुईस सामाजी की लेखांकन का सिद्धान रिसर्च रिचर्ड इस्टोन राष्टी आएवम आर्थिक कल्लेयाड की ब्याख्या प्रोपेसर मार्शल उभ्भोक्ता की परम्भिक बचत एजे ड्यूपिट विकुचित मांग पाल सुईजी सिसू उद्योक्तर फेडरेक क्रिस सामाजी कुद्पादक्त्र सिद्धान हैन टेक आप स्टेज अवधाना यह रोश्टोब न दी थी अनधीमान वक्कों का सरफ्तम प्रयोग एजवर्स ने किया था अनधीमान बक्क बिसलेशन जे यार एक्न थे और ब्याज की तलता दीमान जे एमकीन्स ब्याज का उधार्दे कोस सिद्धान बिकसेल लाव का नौपेबरतन सिद्धान जौसप सुंपिटर विकास का सिद्धान दादा भाई नौवरोजी अपने भारती है संतुलित विकास तथा प्रचन बिरोजगारी का सिद्धान इसके एदिया था आपकी रेगनर नरक स्ने संतुलित विकास का सिद्धान सोचल वेलफियर एंड क्लेक्टिव चॉइस ये आपकीание थी भूकतान समर्ज द यानि की VAT बेट वान सीमेंस मारिस फार एम काल सूप ने दिया नियूंतम त्याग का सिध्धान जेयास मिल ने दिया और कार्यात्मक बित्य का सिध्धान एपी मा लार्ने ने दिया अधिकतम सामाजी कल्याड का सिध्धान डॉल्टन पीन ने दिया कर्देश चमता किलार्ग जीरो बेस बजेटिंग पीटर पायर, ब्रेकर ये आपका केलहार इन्होंने दिया था ठीक है चलिए अब हम लोग बात करते हैं भारतिय पूंजी बादार के बारे में मैं आप सभी से इतना बादा करता हूं कि सामान गयान के लिए इतना मटेरियल उपलग दिकर आदूंगा आपको कि आपका कोई भी कुश्चन्स गलत नहीं होगा फिर आपका चाहे एस्टेट PCS हो चाहे सेविज सर्विस का प्रिलेमस हो मैं पूरी NCEIT करवाने वाला ही हूँ आपका सामान गयान वंडे एकजाम के लिए इतना वंडे एकजाम के लिए तो मुझे लगता है इतना मेसेज करिए फेस्बुक पेज़ पर याद रखे फेस्बुक पेज़ पर या फिर हमारी जीमेल पर आपका 24 गंठा में हम तक SMS पहुच जाता है और आप सबकी बातें भी जो भी समस्याय होनी उन्हें हम लोग सॉल्व कर देंगी मिलकर ठीक है आपको पैसे करने की बिलकु से दो बर्वों में बाटा जाता है पहला है आपका गिल्ट एडज बाजार और दूसरा है उद्धोगिक पिती बूदी बाजार पूंजी बाजार में लंबी युदी के उधार लिए एवं दिये जाते हैं यहां पूंजी के अद्बस्तूओं का समझोता नहीं होता है परन किया जाता है क्या किया जाता है क्रेविक्रे वाजार में नए स्थापित होने वाले या पहले से स्थापित ओदेग ओद्धोगिक और किर्मों के सेरों और डिवेंचरों का क्रेविक्रे किया जाता है बातिये सेर वाजार जिस वाजार में होता है उसे हम लोग सेर वाजार यह अनिश्य तेवं नियत स्थानों पर ही होते हैं जन्हें स्टॉक एक्षेंज के नाम से जानते हैं फर आपने सुना होगा Bombay Stocks Exchange, BAC, यह सबसे पुराना आपका ASEA का सबसे पुराना Stock Exchange है इसकी स्थापना 1875 में की गई थी कब कॉंग्रेस की स्थापना से 10 साल पहले की गई थी 1875 में आप सभी को बता है कि 1885 में आपके कॉंग्रेस की स्थापना की गई थी Bombay Stock Exchange ने एक Public Limited Company का दर जाज 19 अगस्त 2005 को प्राप्त किया फिर सुनते हैं आप लोग अप अहमदाबाद Stock Exchange इस तरह के questions आपके ओंडेक जाब में पूंचे जाएंगे ठीक है अहमदाबाद Stock Exchange ने 1844 में सूती मिलों की सेयरों के लेंदेन की सुभिधाब पिदान की थी राष्टिये सेयर वाजार NSE की स्थापना फेरवानी समती के अनुसंसा पर खी गई थी वर्स 1992 की अनुसार इसकी प्यारमिक पूंची 20 करोड थी यह आपका कईवार questions बन चुका है कि राष्टिये सेयर वाजार NSE की स्थापना कि समती के अनुसंसा पर की गई थी फेरवानी राष्टिये स्थाप एक्स्चेंज का प्रमुक पेवर्तक भारती उद्धोग एक विकास बैंक है IDBI IDBI राष्टिये सेयर वाजार का मुख्याला है आपका वर्ली मुंबई में कहा है? मुंबई में इसका आदारवस 1934 मेवोर और मेविड मेविड दलाल इस्टीट कहते थे क्या कहते थे? दलाल इस्टीट इसका संबेधी सेयर सुचकांग 30 सेयरों का होता है यानि कि 30 कंपनियों की सेयरों को मिला कर इसका सेयर सुचकांग भारत में 20 माननता प्राफ्थ Stock Exchange है फरवरी 2012 में ग्रिन एक्स नाम से देश का पहला पर्यावण अनकुल सेयर मूल सोचकांग की BSE द्वारा शुरूं किया गया फिर आप सुनते हैं वायदा वाजार वायदा कारोबार के अंतरगत कच्चा तेल खाद पदाज धातुएं धातों आधी का ब्यापार होता है वायदा वाजार के अंतरगत इसके लिए याद रखे एकोनोमेक्स के लिए आप लोग करेंट से जोड़े रहिए और इसके अपडेट करते रहिएगा सेरों के कारोबार ही तोग सेर बाजार की तरश पर की अंतरगत की सठाफना की गए भारत के चारो ड्की अंतरगत की ऐक्सच्चेंज न रहिए नेी का बॉइदे मुग्दकर इंडिया कॉमोडिटी एक्स्चेंज गुडगाओ अवर्दा काउंटर एक्स्चेंज ओप इंडिया की स्थापना नवंबर 1992 में बंबे में की गी थी कब नवंबर 1992 में इसमें उन कंपणियों को सुची बद्धी किया गया जिनकी पूंजी का इस्तर 30,25 करोर रुपे तक हो कितना 30,25 करोर 30,25 करोर तक बारतिय पिती बूती एवं बिनिमय बोड से भी गैर सम्मिधानिक संस्था है याद रखिए सम्मिधानिक संस्था वो होती है जैसे किसी अनुशेद में उसका बढ़न रहता है सम्मिधान के किसी अनुशेद में उसका बर्डन रहता है उसे आप लोग सम्मिधानिक संस्था कह दीते हैं जैसे आप बित्तायोग के देख सकते हैं आप अपने चुनायोग को भी देख सकते हैं सेवी की स्थापना की बात करनें तो 12 अपरेल 1988 को की गई परन्तो इसे बैधानिक दर्जा 30 जनुवरी 1992 को दिया गया इसकी स्थापना दामोदर सम्ती की सिभारिस पर की गई थी एक कुश्चन से आपका बंता रहता है दामोदर सम्ती की स्थाप किसे भारिस पर ही आपकी सेवी यानि कि भारती पिती बूती बीनिमय बोड की स्थापना की गई थी यह सेयर बाजार में होने बाली कारोबार को नियनते तो बीनिमित करती है इसका काम है सेयर बाजार में होने बाली कारोबार को नियनते तेवं बीनिमित करने इसी के उद्देश से इसकी स्थापना की गई थी अगस्त 2008 के सरपितम राष्टी स्टॉक एक्चेंज एनेसी द्वारा विदेशी मुद्रा के वायदा कारोगार की स्विकिती पिदान की गई सेवी का मुख्याला आपको मुंबई में देखने को भी लगा सेवी संसोधन विद्यक 2008 द्वारा सेवी को मानता प्राप्त करने का दिखार सेवी को दे दिया गया है कैसे दे दिया गया है सेवी को सेवी की प्रवर्व तक कंपिनियों की बात करें तो ये है आपकी IDBI, IC, ICI, तथा IFCI फरसुनते, Forward Market Commission India, APP-MC, इसका मुख्याल है आपको मुंबई में देखने को मिलेगा यहाँ एक नियामक प्राधी कारण है, जो केंदरीय मंत्राले, उब्भोकता मामला, मामले और खादब, सार्वजनिक बितरन की इंतरगत आता है यह Forward Conducts Regulation Act 1952 के द्वारा, 1953 में एक नियामक बॉड़ी की रूम में आया, यह 22 कमोडिटी टेडिंग करने को अनुमती देता है, जिसमें तीन राष्टी इस्तर के हैं फिर आप सुनते हैं राष्टी इनिवेश कोस, इसकी स्थापना 2005 में हुई, सार्वजनिक उक्रमों के बिनिवेश सिप्राप्त, राजस की सुनिचित उप्योग इतु गठन किया गया इस राष्टी में 75% भाग का उप्योग सामाजिक चित की विकास सितु और 25% राष्टी का उप्योग सार्वजनिक चित ही काईयों में निवेश सितु किया जाता है ठीग मैं 100% में से उपचारिक रूप से इसकी सुराद बर्स 2007 में पावर ग्रेट कॉर्पोरेशन की वीनेवेश से हुई थी 17 जनवरी 2013 को सरकार ने इसका पुनरगठन किया जिसके इंतरगे 2013-14 से निवेश से प्राप्त धनरासी को लेखा में जमा कराया जाता यह धनरासी तब तक वहीं रहेगी जब तक कि इसे अनुमोदेत उद्देसों के लिए निकाला ना जाए याद रखिए एक बात कहेंगे हम कि पिछली बार आपने देखा होगा इसके लिए कि टाइम आपके जो द्रिष्टी आईयस है इसमें बहुत बढ़िया मटेरियल उपलब्द कराया था पर एक महीना लास्ट में एक डेड़ महीने के लिए तो उससे आपकी कुश्चन से बहुत पूंचे गए थी तो आप लोग अगर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो उसे फॉल्व कर सकते हैं मैंने देखा है द्रिष्टी आईयस बढ करता हूं और उससे प्रेंटर करवाता हूं पूरे प्रेंट उसके बाद PDF की रूम में हम तुम्हें उपलब्द करा देंगे इसकी टेंशन मत लिजे बस टाइम मिलने दीजे या कोई ऐसा लड़का मिले जो इस तरह का काम कर सकी क्योंकि PDF बनाना बहुत मुस्किल बात होती है बहुत जान्दा मटेरियल होता है तो टाइम मिलेगा हम यह कभी कर देंगे पूरा ठीक है विस्तो के पिसे सेयर मूल सुचकंग सेयर बाद है सेयर मूल सुचकंग इस्टॉक एक्षचेंज डॉलेक्स सेंसेक्स आज सीएंड पी सीएंड एक्स निप्टी 50 निप्टी की किया यह आपकी मुंबई में है निवार्द निवार्द में के निवार्द में निक्की आपकी टोकियो में देखने को मिलेगा, मिड्डिक्स, फ्रेंग हर्ट जर्मनी, हांग सेंग, होंग कांग, सेमिक्स, स्टेट्स, टाइम्स, ये सिंगापुर में, कॉस्पी, कोरिया, सैट, थाइलेंड, तेन, ताइवान, संगाई कॉम, चाइना, चीन, नौस्डेक, सहीतराज अमेरिका, S&P, कनाड़ा, वेसफा, ब्राजिल, IBX, ब्राजिल, मेटेल, इटली, IPC, मैक्सको, जकार्था, कम्पोजिट, इंडोनेसिया, के एल, से, कम्पोजिट ए मलेसिया में, सियोल, सियोल कम्पोजिट, दच्छिट कुरिया में, देखने को मिलेगा, अब बात करते हैं मौद्रिक नेती की monetary policy यार क्या करूं पता है time नहीं रहता है वरना पूरा आपका जो M. लक्षमी कांत है जितनी भी आपकी books है top जो भी top books है आपकी civil service के लिए सभी मेरे पास उपलब्द हैं बस लेकिन इतना ही है कि मैं आखेर आपको कैसे उपलब्द करा हूँ आप सोचिए कि इतना पैसा खर्च नहीं कर सकता हूँ कि आप सोचिए उनका print out करवा के सब को बाढ़ सकूँ क्योंकि आप समझ सकते हैं कि एक print out को निकलवाने में कम से कम photocopy निकलवाने में साथ से आठाजार रुपे खरच पड़ेगा कितना साथ से आठाजार अब इससे मैं option निकाला हूँ कि प्रेंट करवाऊं किसी लड़के से उसे सौड़ेट सो रुपे दोसो पांस सो रुपे दिन पर रखों दस दिन में complete हो जाएगा उसके बाद आपको उपलब्द करा देंगे हो जब भी ये material उपलब्द यानि की अच्छे से बन जाता है उसके बाद सभी कुद दे देंगे टैंसन बतिलीजे मौद्रिक नीती मौद्रिक नीती से यासरे सरकार अत्वा बैंक की उस नेंतर नीती से लगाय जाता है जिसके नतर लंगे कुछ निच्छित उद्दे सों की प्राप्ति के लिए मुद्रा की मात्रा उसकी लागत उसके उपयों को नेंत्रित करने के उपाय किया जाते हैं मुद्रिक नीति के मुखव्यप तीन है, मुद्रा की मात्रा, साक की मात्रा, ब्याजदर है मुद्रिक नीति का संचलन देश के कैंधरिये ब fällt, यानि कि भारत में RBI, द्वारा किया जाता है रेजर बैंक द्वारा मंदी काल में या पिर संकुचन काल में मौद्रिक नीती के उकड़ों में वरदारता लाती हुए देश में साख की मात्रा को साख की मात्रा को बढ़ाने का प्रयास किया जाता है जैसे सस्ती मौद्रिक नीती कहते हैं रेजर बेंक द्वारा मुद्रा स्वीती काल में मुद्रा एवं साख की मातरा को नियंतित करने का प्रयास किया जाता है जिसे हम लोग महंगी मौद्रिक नीती कहते हैं रजेर बैंक एबार्वा की मात्रा को नियनतिक करने के लिए οं निनम्नी दो पेकार की उपायों का सहरा लिया जाता है। इसमें पहला है आपका परिमाड्मक परिमाड म साहँ नूद्याद की वात करें, साहँ करें। तो इसमें आपको देखने को मिलेगा bank दर क्या bank rate जिस दर पर रजर bank बिलों की पुनर कटोती करता है उसे bank दर कहते हैं पुनर बट्टा करत होता है जब किसी ब्यापारी को धन की जरूरत होती है तब हो अपने bill of action या फिर पिती बूतियों को ब्यापारिक bank को बट्ट्री पर बेंचता है जैसे 10 रुपे की पिती बूती 10 रुपे की सो रुपे की पिती बूती 80 रुपे में बैचना फिर आप देखते हैं एक सब्द सुथते हैं OMO खुले वाजार की क्रियाएं open market operations खुले बाजार की किरियाओं के वो साक नेतन का सबसे प्रभावी विधी माना जाता है। संकुच तरत में खुले बाजार की किरियाओं का आसे केंद्री बेंक द्वारा सरकारी पिती भूतियों के क्रे विक्रे से ही लगाया जाता है। केंद्री बैंक में करना चाहता तब सरकारी पितियों बाजार से खरीदना प्यर्म कर देता है। जो पैसा होता है वाजार से वह उठ जाता है जब लेना बापस लेगा तो बाजार में पैसा उपलत हो जाएगा पुनर क्रेय विकल्प या फिर रिपो रेट रिपो खुले वाजार की क्रियाओं का एक भाग होता है रेपो एक ऐसा भी नवेए है जिसके अंतरगत बैंक एवं अन्य बित्तीय संस्था यह अल्वकालिक पूझी प्राप्त करती है अथ्वा निवेस करती है रेपो विवार की अंतरगत रेजर बैंक ब्यापारिक बैंकों को कम अवधी की पितीबूतियों के आधार पर अल्वक काली क्रेड लेता है फिर आप सुनते हैं कैस रजर्व रेशियो नगत को संपार CRR ब्याबारिक बैंकों को अपनी सुद्ध मांग एवं समय जमाओं का कुछ निच्चत पितीसत नगत रूप से केंद्रिय बैंकों के पास रखना पड़ता है जिसे हम लोग CRR के नाम से जानत कर सकता है क्या कर सकता है तीन पितीसत से पंद्रह पितीसत के बीच निर्धारित कर सकता है ना तो तीन से कम और ना ही इसके जाना है फिर आप लोग SLR एक सब्द सुनते हैं SLR बैधानिक तरलता अनुपाद इसके अंतर ब्यापारिक बैंकों को अपनी कुल संपत्ती का पूर्म निदारित पितीसत नगस सोना देए अपिसरकारी पितीबूतियों या फिर अन्न अनमोदित पितीबूतियों में निवेश करना आवस्तक होता है इससे बैंकों की तललता सुनिश्चित होती है कानून के अंसार RBI द्वारा SLR का निर्धारन 25 पितीसत से 40 पितीसत के मत किया जा सकता है 25 से 40 अब ही आपका CRR बर्टमर में तीन पितीसत है SLR आपका 18 दिसमलोग जीरो जीरो पितीसत है जून 2020 की बात कर दाओं ठीक है याद रखिए SLR की निचली सीमा को समाप्त कर दिया गया है पहले 25 पितीसत था लेके नव से समाप्त कर दिया गया सीमान तिस्थाई सुविधादर MSFR यानि की Marginal Extending Facility Rate सीमान तिस्थाई सुविधादर रजर बैंक द्वारा 9 मई 2011 से लागू एक नई धारना है सुरों में इसकी दर MSF की दर रिपो दर से 100 आधार विंदू अधिक होने की बात की गई है यह होए दर होता है जिसके अंतरगत बैंक राद बार के लिए रेड प्राप्त कर सकेगा क्या कर सकेगा बैंक राद भर के लिए इसके तहट आपका रिड़ प्राप्ट कर सकेगा चैनात्मक या फिर गुडात्मक साख नेंतन इस बिधी को साख नेंतन की पित्यक्च बिधी कहते हैं चैनात्मक या गुडात्मक साख नियंतन का उद्देश साख की प्रियोग को नियंतित करके व्यापारिक बेंकों द्वारा आवंचे आर्थिक किरियाओं के लिए साख देने पर रोग लगाना प्रोने हत्सायत करना होता है इसका गुडात्मक साक नियंतन की विधियां स्तंपूर अर्दव्युस्था को प्रभावित ना करके केबल विशेश चित की आर्थिक अतपा विधिय के रियाओं को ही प्रभावित करती है गुडात्मक साक नियंतन रजर बैंक ने सरपितम इसका प्रवियुक 1956 में किया था पहली बाद या प्रेयोग बैंकों के बहुत अधिक मात्रा में बढ़ती हुए अगिर्मों के संदर्म में किया गया था रजर बैंक रिजर बैंक ने चैनात्मक अस्त के रूमें कुछ विसेश्ट पिती भूतियों के आड में रेड दैने के समद में नियूंतम सीमा या मार्जिन निधारन रेड की उपरी सीमा का निधारन विवेदात्मक ब्याददर और नेतिक दबाव का प्रियोग भी किया है नेतिक दबाव के अंतर गत ब्यापारेक बैंकों को मार्ग दर्शन पत्त लिखे जाते हैं यह भी आप सुनते रहते हैं बैसल मानक बैंक पर वेक्षण पर बैसल कमिटी एक कमिटी बनी हुई थी बैंक परवेक्चन पर द्वारा समझोतों का एक सेट जो पूंजी के जोकिम, बाजार जोकिम तसा संचाल लगी जोकिम के संदरब में बैंक बैंकिंग बीने आमाकों पर सिफारिस देती है बैसल एक, बैंक पर वेक चक पर बैसल कमेटी द्वारा, बित्तिय संस्थानों द्वारा, साख जोकिम को कम करने हितु, अपने पास रखे जाने वाले नियूंतम पुझी अनिवारता है, बैसल एक मांदर, ए मांदर न पहली बार 1988 में रखे गए थे, कव 1988 में, इसके अंतरग पुझी अपने पास रखना अनिवार किया गया है, बैसल सेकेंड, बैसल मांदन्नों का दूसरा चर्ण है, यह आपका 26 जून 2014 को जारी किया गया है, और बर्स 2006 से लागू करने का प्रावधन किया गया है, जहां बैसल एक साख जोकिम पर केंदित था, वहीं बैसल दो का उ पुझी के लिए मानक तेजार करना, उसका बीनेमन करना था, बैंकों को निवेश एवं कर देने की अपनी गतिविदियों के साथ जुड़ी जोकिमों की मद्दे नजर पुझी अलग रखना ज़रूरी होता है, बैसल सेकेंड, मांदन मुकता तीन कारकों पर प्रभाव डा बैसल कमीटे, इन तीनों कारकों जोकिमों में मद्दे नजर पुझी अलग रखना जोकिम प्रभाव की तीन इस्तमय मानते हैं, बैसल सेकेंड मांदर, कि पुझी परियाप्तता इस्तम, कि अंतरगत बैंकों के आठ पितीसत की पुझी परियाप्तता अनपात, C.A.R. या द्रिर संबंदी जोकिम, संचाल किये जोकिम और बाजार जोकिम, परवेक्षिय मूल्यांकन, कि अंतरगत बेसल टू, मांदन पर सुनिश्चित करना चाहता है, कि बैंक ना केवल अपने जोकिमों की भरभाई के लिए अपने पास परियाप्त हुझी रखे, बरन अपने ज जोकिम परवन्दन तकनीक का उपयों एवं विकास करें, बाजार अनुसासन, बैंकों पर अपनी बैंकिंग विवसाय को सुरक्षित, सुद्रण और प्रभावी तरीके से संचालन करने का निर्देश देता है, बैंकों के लिए अपनी पूंजी जोकिम विवरन एक्स सेकेंड तो हम लोगों ने देखी लिया है, बर्स 2008 की अमेरिकी सब प्रायम संकट एवं बैस्विक संकट की परिविक्च में बैसल 3 मानक तेयार किये गया, बैसल सेकेंड में किसी खास बैंक के जोक्मों एवं बिनियमनों को केंद में रखा गया था, पर आर्थिक संकट को जोकिम संपता भारांस का 4.5% common, इकविटी बैसल मानक में यह 2.30, 6.30 टीर बैसल सेकेंड में 4.30, अपने पास रखने होगी, क्या रखने होगी, अपने पास रखने होगी, इनका सीधा सा मतलब लिजे कि आप कोई कंपनी चला रहे हैं, ठीक, मानिये कल दिवालिया हो जात यह company, भगवान करें ऐसा ना हो, तो आपने जिससे उधाल लिया हो, उन्हें चुकाने के लिए आपके पास कुछ पूझी तो लब दोना चाहिए, समझ रहे हैं, तो उसी की बात की जा रहे है, बैंकों में वही रहता है, कि बैंक रखने रहा है, तो उसका कुछ, देखिए बैंक खुद तो पैसे छाब नहीं रहा है, वो भी किसी से किसी का जमा रखता है, उसी से दूसरे को रख दे देता है, तो यह रख ना डू भे, इसी के लिए कुछ अपने पास रखना पड़ता है, कुछ RBI के पास रखना पड़ता है, एक तरह ऐसे ग्रिवी के रूम में लाबांस, बॉनस बुक्तान परिफी तीवनल का सामना करना पड़ेगा, बारत में बेसल मानक 3, 1 अपरेल 2013 से बिविन चरणों में लागू होगे है, बेसल 3 के पूंजी बिनिमें, समंदी माप दंड पूरी तरह से 31 मार्च 2008 तक लागू हो कहा है, बारती रेजर बैंक ने, बैंकिंग पेडाली को अधिक सुरक्षित बनाने के उद्देश से बेसल 3 केपिटल, रेगूलेशन्स हेतू दिशाने देश जारी कर दिए गए, डॉप्ट, गाइडलाइन्स, कि अंतरगत बैंकों के लिए पूंजी की निउन्तम सेमा निर्धारित की गए, जो इस पेकार किस पेकार है, इस पेकार है, बैंकों की टियर एक पूंजी, उनके जोकिम भारत परिसंपत्ति के 7.30 से कम नहीं हो सकती, बैंकों की पूंजी जोकिम भारत परिसंपत्ति के 9.30 से कम नहीं होनी चाहिए, बैंकों को जोकिम भारत परिसंपत्ति के 2.5 यानि की दो दसमलोग 5 प्राजपिती सत के बरावर पूंजी संद्रक्षण बफर रखना अनिबार है फिर आप लोग सुनते हैं केडिट रेटिंग केडिट रेटिंग किसी भी देश संस्था या व्यक्ति की साख या पिर उसके वुपतान करने की चमता मुल्यान करती है आपने कई बार देखा होगा कि भारत को मूडीज एजनसी ने केडिट रेटिंग दी हुई है इसकी बात की जा रहे हैं इसका अर्थ हुया कि कोई वित्ति है संस्था देश या फिर व्यक्ति आर्थिक रूप से कितना मजूद है उसकी रेट लेने की चमता कितनी है इस तरह से बात कर सकते हैं कि आपकी ओखाद दिखाए गई है केडिट रेटिंग की जड़िए हमारी ओखाद का पता चलता है कि हमारी ओखाद क्या है रड जो हमें मिल आए उसे चुकाने की हमारी ओखाद है या नहीं उसी के बार में बताती है अगर मेरी रेटिंग केडिट रेटिंग खराब है अगर इस्तिती खराब है तो मुझे र पर बड़े पिरमाने पर उधार लेने बालों का मूल लेंकन किया जाता है इस मूल लेंकन पर निर्वर करता है कि उधार लेने बाली किस्तिति कैसी है उनकी उधार लोटानी की छम्ता कितनी है अच्छे मूल लेंकन करत होता है कि कम ब्याज पर आसानी से कर्ज मिल जाए आप खराब मुल्यांगन का अर्थ होता है कि उची दरों पर मुश्किल से कर्ज इस समय रेटिंग की दुनिया में तीन बड़े नामे इस्टेंडर्ड एंड पूर मूडीच फिच इनमें सबसे पुरानी केडिट रेटिंग एजनसी है इस्टेंडर्ड एंड पूर जिसकी निव 18 1260 में हैंडरी पूर ने रखी थी इस तरह के कुश्चन्स भी आपसे पूंचे जा सकते हैं भारत में केडिट रेटिंग निर्धारित करने वाली मुक्त चार संगठने क्रिसिल एक्रा केयर और यहें आपकी ओनिका केडिट रेटिंग को देख लीजे त्रपल ए सबसे दिश्चा करने कि अच्छी चमता है एने के पास है अपने बादों को पूरा करने की चमता परबदली विप्रीत परिस्थितियों का प्रभाब पड़ सकता है इस पर फिर आप लोग बैंकिंग लोगपाल योजना बैंकों के गिराहों को की सिकायतों का निदान करने के लिए रजर बैंक नहीं 14 जून 1995 से देश बर में बैंकिंग लोगपाल लागू गिया है आपके बारत में भी अभी लोगपाल बना हुआ है पीसी गोष साहब पहले लोगपाल है आपके यह आपका कुश्चन्स कभी भी पूँछ सकता है ठीक है पीसी गोष पिनाकी चंद गोष इसका उद्विस आमजनता को एक पारदर्सी और विस्तुसनिय विवास समाधान का विवस्था करना है कोई भी गिराहक जिसकी सेवाएं सेवा सम्मंदी सिकायतों का निप्टारा संतोष जनक तरीके से सम्मंदीत बैंक चाका उसके सीज्च व्यवंदन द्वारा दो माहे की भीतर नहीं किया जाता तो यह बैंकिंग लोगपाल के पास एक बर्स की भीतर सिकायत कर सकता है अब आप देख लिजे physical policy राजकोसिय नीती अत्वाप पिस्टोल की नीती से हमारा ऐसे सरकार के आए ब्रे रड से सम्मंदीत किरियाएं सम्मंदीत बात है यानि कि राजकोशिये का सीधा आपने इस्तर पर भी आप लोग लागू कर सकते हैं कि हमारी आय क्या है, बैय क्या हो रहा है और हमारे उपर दूसरे का रेड कितना है इसी का देन इसके तरह किया लगता है राजकोशिये नीती के इंतरगत बजट की बे समस्त किरियाएं आती हैं जिनके अंतरगत राज जी के द्वारा धानी कद्धित करना, उसका बैय करना, रेड प्राप्त करना, रेडों का बुक्तान करना, वित्तिय प्रवंदन करना आधी समलित होता है अगर हम लोग राजकोसी ये नीती के महत्त की बात करें, किसका महत्त क्या होता है? प्राजीन काल में जब राज जी के केबल कुछ गिने चुने ही कार थे, जैसे राश्ट की पिति रक्षा करना, आंत्री कसांती और नियाई की इस्तापना करना, आधी उस समय राजकोसी ये नीती का मत्त इतना नहीं था अपना विकराल रूप पिगट कर रही हैं, जैसे आपने देखी हैं, यह समस्या हर जगे देखने को मिलती हैं, बेरोजगारी की समस्या, बढ़ते हुए मूलनों की समस्या, पैटॉल डीजल के दाम बढ़ते रहते हैं, इसकी समस्या, मुद्राश्ट पीती की समस्या, जनस राजकुसी नीती की सीमाई क्या हैं उन्हें भी देख लिए अर्द विक्सित देशों में एक समनवित और उचित करप्रणाली के लिए आवस्षक पलस्तितियों का आभाव देखने को मिलता है इन देशों में पिते किस्थान पर मुद्रा का चलन नहीं होता है अताहा राजक उसकी दिन पहले हम NCEIT में बात कर रहे थे एकोनोमिक्स यानि की आर्थ सास्त की बुक्स देख रहे थे तो उसमें बताया जा रहा है कि हमारे भारत और अमेरिका के बैक्ति में क्या फरक है यानि कि अमेरिका में वो बैक्ति गरीब कहलाता है जो कार खरीदने की हैसियत में नहीं है यानि कि जो कार नहीं करी सकता है उसे अमीर गरीब कहते हैं अमेरिका में और हमारे यहां की स्तिति देखिए कि यहां गरीब उसे भी कह देते हैं जिसके पास दो वक्त का खाना नहीं है तो यहीं से आप लोग विकसित देश और विकासी लियानी की भारत और अमेरिक अंतिम तौर पर उत्पादित बस्तूओं एवं सेवाओं के सुद्ध मूल के योग से होता है इसमें विदेशों से अरजित सुद्धाय भी सामिल होती है क्या बोल रहे है राष्टिया आयस इतात पर अर्थव्यस्था द्वारा पूरे एक बर्ष में कि दौरान अंतिम तौर पर उत्पादित बस्तूओं एवं सेवाओं के सुद्ध मूल के योग से होता है इसमें विदेशों से जो अरजित सुद्धाय भी होती है उसे में सामिल किया जाता है यानि कि कहने का मतलब सीधा आप गाड़ी एक बन रही है बाइक बन रही है पराधरित होते हैं बित्तीय वर्स कब तक लिया जाता है एक अप्रइश से tussen एक अथिस इस अ मार्ज तर के सकल घह्रहलू उत्पाद एवं सेवाओं । किसी वर्स और नेवासी उत्पाद के काईवन द्वारह घहलु शीमा एक सब्दोपर याद्या रखी हा है डेलू सकल गहरेली उतपाद कहलाता है सकल गहरेली उतपाद में विदेस्तियों द्वारां देश में अरजित आय को भी सामिल किया जाता है किन्ति विदेसों से भारतियों द्वारां भेजी गई आय को इसमें सामिल नहीं किया जाता है यानि कि आपके भारत की सीमा के अंदर जो भी उत्पादन हो रहा है, उसके मूल का को जोड़ा जाता है इसमें, ठीक है। आपकी जो कम्पनिय हैं, अगर आप सोचें कि विदेश में कोई कम्पनिय हैं, उसकी आयप को इसमें सामिल नहीं किए जाता है। इसमें आपकी विदेश की जो कंपनिय हैं हमारे भारत में इसके उत्पादन की आये को भी इसमें सामिल किया जाता है। सकल राश्टी उत्पाद GDP बाजार कीमत पर राश्टी उत्पाद किसी बर्स के दवरान निवासी उत्पादक एकाईयों दवरान घहलू सीमा के वीतर तथा बाहर उत्पादित बस्तूओं तथा सेवाओं का मोल बाजार कीमत पर राश्टी उत्पाद कहलाता है यानि की राश्ट गीडिप कहलाता है। जो आपके यहाँ बेदेसी कंप्पनिया है वो अपना प्रोफिट अपने देश बेज़नी उसे घटा दिया जाता है जो हमारी वीदेशों से आये होती है कि जोबी कंपनी ज़ूँ पर रहло है तो उसे जोट दिया जाता है इसमें सकल गहरलू उत्पात की तरह परोक्ष कर जोटा हुआ तथा सब्सिटी घटा दी जाती है जो उस पर कर है टेक्स होता है उसे इसमें जोड़ दिया जाता है उस सब्सिटी जो होती है उस पर छूट होती है उसे घटा दिया जाता है इसमें इस्तिर पूंजी का उपयोग भी समलित होता है, सकल गहरेलू उत्पाद और सकल राष्टी उत्पाद मूलता समान अउधार्णा है, फर एक आप लोग NDP सुनते हैं, Net Domestate Product, सुद्ध सकेलू, सुद्ध गहरेलू उत्पाद, सकल गहरेलू उत्पाद में से इस्तिर पूंजी के उपयोग या पर हिरास के मूल को घटाने से, जो मूल पराप्त होता है, उसे हम लोग सुद्ध गहरेलू उत्पाद कह देते हैं, इसमें आपका NDP हो गया, बराबत GDP में से आपका हिरास होता है, उसे घटा देते हैं उसके म जो आयवश्ति है उसे किसी अर्दवेस्था को सुद्राष्टी ए उत्पाद कहते हैं NNP इस तरह से निकालते हैं जी एनपी से आप लोग हिरास का जो भागे उसे हटा देंगे तो NNP निकलाएगी सुद्राष्टी ए उत्पाद बाजारपल सकल राष्टी उत्पाद GDP बराबर GDP माइनस परोक्षकर और अनुदान इसमें क्या होगा आपका जो कर होता है इसमेंसे घटा दिया जाता है उसे जोड दिया जाता है ठीक है याद रखी हर जगा यही होता है एक पीछे भी हम लोगों ने बताये था उसे साथ आपको गलत बता दिया था क्या सीधा सा मतलब आप रखिए इसमें GDP में यानि कि जो कोई बस्तू है आपकी उस पर जो करल लगाय जा रहा है उसे घटा देंगे जो छूट दी जाती है उसे जोड देंगे टीक एसे ले दीजे इस पेकार इसमें अन्य वस्तूओं के मूल में से हिरास की रास्ती भी घटा दी जाती है साधन लागत पर सकल गहरेलू उत्पाद साधन लागत पर किसी उत् निकल आए निवल परोक्षकर परोक्षकर तथा सबसेटी का अंतर होता है निवल परोक्षकर परोक्षकर और जो सबसेटी होती इसके बीच का अंतर होता है इस तरह साधन लागत पर सकल गहरेलू उत्पाद में से निवल परोक्षकर को गटा दी जाती है साधन लागत पर सकल गहरे लोग उत्पाद बराबर सकल गहरे लोग उत्पाद यानि की बाजार कीमत पर माइनस निवल परोप्च कर इस तरह से आप निकाल सकते हैं यदि X देशवासियों द्वारा बिदेशों में अरजित आये हो और M बिदेशियों द्वारा हमारे देश में अरजित आये हो तो इसे GNP बराबर GDP पिलस आपकी जो बिदेशी में हमारे भारतियों ने कमाया है उसे जोड़ देंगे और बिदेशियों द्वारा हमारे देश में जो कमाया गया है उसे घटा देंगे बन देवालत वास्ता की बात करें तो X-M, यानि कि कोई ना तो हमारे यहां आया है, कमाया है, ना ही बेदेशों में, हमारे देश के लोगों ने कमाया है, कम्पिनिन है, अता हज GNP बराबर GDP. साधन लागत पर निवल घरेलू उत्पाद NDP, साधन लागत पर निवल घरेलू उत्पाद को प्राप्त करने के लिए बाजार कीमत पर निवल यानि कि सुद्ध घरेलू उत्पाद से निवल परोक्ष कर घटा दिया जाता है, इस तरह से आपनी की निगलाती है, निवल या स सुद्ध उत्पाद NNP को राष्टि आय ऐ कहा जाता है पिछलीत कीमतों पर Reports सुद्ध राष्टी उत्पाद मेंसे अपित्यक्षकर को घट राश्टिया आपको मिल जाएगी राश्टिया वराबर सुद्ध राश्टिया उत्पात पिछली स्कीमतों पर उसके बाद आप रित्यक्ष करश से हटा देंगी और सब सिटीस में जोड़ देंगे निवल धार आएं नेट कॉंसेट्ट्स जीडीपी माइनस इस तरह से एंडीपी निकलाएगा जीडीपी माइनस इस एंडीपी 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 इस तरह से न उन 1868 में ये आपके दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक फावर्टी एंड अनवेटिस रूल में इन इंडिया में पिती वेक्ती वार्षी काई 20 रुपे बताई थी इस पुस्तक को भी याद रखना कई वार्ष से कुश्चन्स बन चुका है पुस्तक फावर्टी एंड अनवेटिस रूल इन इंडिया किसकी पुस्तक है दादा भाई नौरोजी सहाब की डॉक्टर बी के आरबी राव ने 1959 में 1948 के लिए भारत की खुल राष्टी आए 8,650 करोड रुपे बताई पिती ब्यक्ती आए 246.9 रुपे बताई थी कितनी 246.9 रुपे इसके बाद राष्टी आए के आगणों का संकलन करने के लिए सरकार ने के अंदरी सांखी की संगटन यानि कि CSO Central Estatical Organization की स्थापना की यह संस्ता निमित रूप से राष्टी आखणों के आगणे पिकासित करती रहती है CSO के अंदरी सांखी की संगटन इसकी स्थापना होती है 19 रहिंकियावन में इससे questions कई बार बन चुका है और इसके मुख्या लेकी बात करें तो यह मिलेगा आपको नई दिल्ली में कहां नई दिल्ली में इसकी उद्धों के सांखी की साखा का मुख्यार है आपको कुलकाता में देखने को मिलेगा राष्टी आयकाधार वर्स 2011 पारे रखा गया है इसके वार्स्तिक पिकासिन को राष्टी लेखा सांखी की किनाब से आप लोग जानते है मूल कीमत यानि की GBA, Gross Value Added को ब्यक्त करने की अउधाना को CSO ने United Nations System of Accounting से लिया जो वर्स 1993 से उपयोग में है अब बात करते हैं राष्टी आय गड़ना में निमलिखित को सामिल किया जाता है किसे किसे? आय गड़ना बर्स में उत्पादित अन्वस्तूं तथा सेवाओं सरकाल द्वारन जंता को पिदत निसुलक सेवाएं कंपिनियों की लाभांसों को कंपिनियों के लाप की भाग होते हैं सेवा निवित पेंशन जो करमचारियों के पारिस एमिक के भाग होते हैं भविसने दी कोस में मालिकों का अंसधान स्वयं म उपधोब के लिए किया गया उत्पादन संसच सदसों को दिया जाने वाला बत्ता भालतीय बेन्कों तता संस्थानों की विदेशी साखा दवारा अर्जित लाब को राष्टियाय की गड़ना में सामिल किया जते हैं। राष्टियाय गड़ना में निमने को संब्लित नहीं किया जाता है। किसी किसी? इन सब को सामिल नहीं किया जाता है, याद रखिए, किने किने बता देते हैं नई या पुरानी बस्तु हों, जो उस बर्स उत्पादित नहीं है, जिस बर्स राष्टी आए की गणना की जा रही है यानि कि नई या पुरानी बस्तु हैं उस बर्स उत्पादित नहीं हैं जिस बर्स राष्टी आए की गर्णा की जा रही उस समय उसमें आपको इन्हें नहीं जोड़ा जाएगा विदेशों से प्राप्त उपभार हस्तांतरन भुकतां जैसे बिद्धास्रम पैसन बिद्ध्रा वस्तन पैसन बेरोजगारी बत्ता अन निसुल्क सिमाएं इसे भी सामिल नहीं किया जाता है पूजी के तलाब या फिरहनी आप इत्यासी तलाब एक फाम द्वारें दूसरे को दिया जाने बाला लावांस मद्दवर्ती वस्तुएं जो अन वस्तुओं को तियार होने में आगत की रूम में प्युक्त होती है इनने भी सामिल नहीं किया जाता है यह आपका फरेलियम से में बन सकते हैं सिब्ल सर्विस में कि आप से पूचले कि कि नहीं सामिल किया जाता है कि नहीं सामिल किया जाता है इस तरह की कुश्चन्स उसमें बन सकते हैं आपकी वंडेक जाम में इस तरह की कुश्चन्स नही बनते हैं यह सकल उत्पात का हिस्सा होता है पर सुद्ध उत्पात में सामिल नहीं किया जाता है परोख्च कर सकल उत्पात में समलित होता है पर राश्टियाय में से भी नहीं जोड़ा जाता है बिदेशी तक्नीक विसेशगों को दिया गया बेतन भी इसमें नहीं जोड़ा बारत में विदेशी बैंकों तथा संस्थानों द्वारा अर्जितलाप को भी इसमें सामिल नहीं किया जाता है साफिक सुन्राष्टि उत्पाद को हमलो बास्तविक राष्टिया इसके किस्त तरह से निकालते हैं बास्तविक राष्टिया बराबर इसमें पिछलित कीमतों पर सुद्ध राष्टी उत्पाद अपॉन मुल सूचकांथ इंटू 100 इस तरह से आप निकाल लेंगे पिती ब्यक्ति आय की बात करें हम लोग पर केप्टा इंकम तो राष्टी आय को देश की कुल जन संक्या से विभाजित कर पिती ब्यक्ति आय प्राप्त की जाती ह यानि कि पिती ब्यक्ति आय बराबर राष्टी आय अकॉन संबंदित वर्स की जन संक्या आप अपने घर की पिती ब्यक्ति आय ऐसे ही तो निकालेंगे कि सभी मेंबरों की राष्टी आय को जोड़ देंगे उसमें से आप लोग परिवार की मेंबरों की संक्या दे देंगे क्योंकि याद रखिए आप लोग एक कौमन संख्यान ली जाती है क्या कौमन संख्यान ली जाती है क्या कौमन संख्यान ली जाती है जो हर परिवार पर मतलब आप सोची अब भारत के किसी व्यक्ति किया है पचास लाक है महीने की किसी की पांच करोड़े किसी की दस करोड़े वो किसी की 5000 भी नहीं है, तो इन बीच का एक common निकाला जाता है, उसी को माल लिया जाता है, क्योंकि हर किसी की साइद राष्टी आये, या पिती बेक्ती आये, को ग्याद करपाना मुस्किल है, आप कैसे आंक्रेकटे कर सकते हैं, कि हर बारती की आये कितनी है, साइद मुझी नहीं लगता है कि संभव हो सकता है इसलिए एक कौमन आयर निकाल दी जाती है अब बात करते हैं राष्टी ये बैय यूग आयर किसी अर्थवर्ष्था में बिसेस वर्ष के लिए परिवारों को सभी स्रोतों से प्राप्त आय में से सरक्वाद द्वारा उनकी आय तथा संपत्तियों के लगाएगे करका बुक्तान करने के वाद बची से इस रकम को राष्टी ये यूग आय कहा जाता है इस पेकार यह उन किसी बर्ष में देश के समस्त निवासियों को होने वाली वास्तिविकाय को ब्यक्तिक यानि कि पर्सनल इंकम कहते हैं मारत में राष्टी आय कि अनुमान के लिए अद्विवस्ता में सभी चेत्रों को छे बड़े चेत्रों तथा 14 उप चेत्रों में बाटा जाता है प्रा प्राइमरी शेक्टर यानि की प्रात्मिक चेत्रों में कि मचली पालन खनन और इसमें आपने देखा होगा दूटिये शेक्टर बी निरमाड बिली गैस और जलापूरती परिवान संचार व ब्यापार परिवान भंडार व संचार व्यापार होटल रेस्टोरेंट सबुलाएक सारोचनिक क्रिशासंद सुरक््छा अन्नि-सी चिति-व्यापा राश्टी आयको अपने की विधियां देख लिएते हैं एक बात आप लोग सीधा सा मतलम निकाल लीएत हैं क्या कि प्रात्मिक दुदियक तितियक चित में आपको अनतर अंतर सीधा सा इतना है कि एक बिस्किट ही ले लिजे आप लो क्या ले लिजे बिस्किट यहां किस से बन रहा है ग्यों से तो इसे क्या मानेंगे प्रात्मिक चित कहां से आएगा है प्रात्मिक से इसका जहां बन रहा है फैक्टरी में उसे आप लो स्टेक एंड कह लिजे औ राष्टियाय को मापने की विधियों की बात करें, किसी देश की राष्टियाय को निमलके तेन विधियों द्वारा मापा जा सकता है। राष्टियाय की गड़ना के लिए सकलगारेली उत्पात के मूल में विधियों में अर्जित सुद्धयाय को भी जोड़ा जाता है। इस विधि को क्या कहते हैं? बैविधि. इस विधि के अनुसार कुल आय या फिर उपवोग परवय की जाती है। अथवा बचत्वा. चुकि इस से संबंदित आकड़े आसानी से उपलब्द नहीं होते हैं, इसलिए इसका प्रयोग कम किया जाता है। मारत में राष्टी आय की गड़ना के लिए मुक्रूप से उस्पाद गड़ना विधि और राष्टी ए गड़ना विधि का ही प्रयोग किया जाता है। पिति व्यक्ति आय का आकलन भी दो पेकार से किया जाता है। परमपरागत विधि पद्धि और नूतन पद्धि परमपरागत अगर पद्धि की बात करें तो इस पद्धिती में पिति व्यक्ति आय की गड़ना संबंदित राष्ट की मुद्रा की बिनीमन दर के आदार पर ग्याद करते हैं और नूतन पद्यती में इस पद्यती में पिती व्यक्ति आये की गड़ना संबंदीत राष्ट की मुद्रा की क्रय सकती की आधार पर की जाती है आगे चलते हैं हम लोग घाटे की वित्त व्यवस्ता यह सब्द भी बहुत चर्चा में रहता है हीनार्थ प्रवंदन, डेफिसिट, फाइनेंस, साधारन सद्दों में जब सरकार के द्वारा आये से अधिक ब्या किया जाने का आये ब्याक बजट तेयार किया जाता है और इस आये ब्याक से उत्पन घाटे के लिए जो व्यवस्ता की जाती है उसे घाटी की व्यवस्ता कर जाता है सीधा समतलब निकालिए आपके पाए 10 रुपे की इनकम है और खर्च कितना होता है आप 15 रुपे कर देते हैं तो कितना पाच रुपे आप लिए गाटे में है इसके भरबाई के लिए आप किसी से ब्याज भी ले सकते हैं तो इसे ही आप लोग गाटे की वित्ववस्ता कहते है इस गाटे को विदेसी रडों से लेकर आंत्रिक रड़ से लेकर अथवा फिर पत्त मुद्रा निर्मित क करके पूरा किया बहरत सर्कार के दो अमेरिका में घाटे की वित्ववस्ता का तत्वर सारभ। रड़ से समझा दता है तो मुझे लगता है कि समझा जाना चाहिए आप समझबूआ की सरकार पर जो भी करशा है वो किसे चुकाना आखे चुकाना है तो जनता कोई है कि आप सोच सकते हैं कि कि आप कई लोगों ने मुझे बोला कि मैं टेक्स नहीं देता हूँ भाई मेरे आप इंडारिक टेक्स नहीं देते हैं स्वरी डारिक टेक्स नहीं देते हैं क्योंकि आपने आस्ते कुछ सालों पहले देखा है, जो पाइले जी था, बिस्किट, वो कितना बड़ा आता था पांच रुपे में? और आज आप उस तिति देख रहे हैं, मुझे लगता है जो कल दो रुपे का आता था, वो आज पांच रुपे का आने लगा हैं. इतना मतलब कहां से जा रहा है? यह हमी तो टेक्स बढ़ रहा है, तो हमी को चुकाना पढ़ रहा है. तो याद रखिए आपको पूचने का इसलिए आपका RTI अधिनियम लिया है, सुचना का अधिकार अधिनियम आया था, क्योंकि आपका पैसा जा रहा है, आप पूचना चा तो हर देशबासियों को पूचना चाहिए. वहाँ के अर्थ सास्त्रियों के अनुसार, जब कभी भी बैय आयसे देखो, उसकी पूर्ती सभी जनता से, अधबा बैंक से, रड़ लेकर की जाती जाए, तो उसे घाटी की अर्थविवस्था कहा जाता है. आप लोग ही सोचि है, मैं कुछ नहीं बोड़ूगा है, दो-तिन पॉइंट बताता हूँ, कोई नेता है, ठीक है, वो पचास लाग खरच कर रहा है, अपने चुनाओं में, चाहिए एक करोड कर रहा है, कितना भी, वो पैसा कहां से आया, आप ही सोचिए, आपके ही खून पसीन है कि मैंने तो तो वो खरच कर रहा है, कौँ सा अच्छा, अगर उसने दस-पचास लाग अगर दान कर देता है, तो कौँ सी बड़ी आति है, आप नहीं तो उससे बनाया है, नेता और अभीनेता को आप ही बनाते हैं, अभीनेता की आप कहानी सुन लेजेग, कोई गोवर या खेत में जा आपके पितार मंतरी घर से पैसा थोड़ी लाएं, तुम ही सोचे, वो खुद तो खर्च उसी से तो कर रहे हैं, तुम्हारी जो भी भारसरकार की आए है, ठीक है, और रेड हो जाता है, उसको भी आपको ही तो चुकाना पड़ता है, तो चुकाता है प्रेड को, और जो दे पाने पीए, पाने पीए, सोया करिए बस, मैंने तो दो से चार बार इसका यूच किया है, तो मुझे तो उल्टे पैसे मिलने लगते थे, कि असर वो अपनी लेलू बापसी, राष्टी आया है, वो, यानि कि कहने का मतलब, सूचना की अधिकार किता है, जानकारी मत मांगा करो, जो भी चाहिए मुझसे ले लिया करि दिएगा, तो समझ रहे हैं? अर्द विवस्था कहा जाता है, डॉक्टर राव के इनसार, जब सरकार जान बूच कर किसी उद्दे से अपनी आयसे अधिक बैखरे, वो घाटी की पूर्ती देश की मुद्रा की मात्रा बढ़ा करे, तो उसे घाटी की वित्विवस्था कहते हैं, आप लो, अब चलते हैं कर की तरफ, टेक्स की तरफ, लेकिन आप मानिये और ना मानिये, लेकिन मैं मानता हैं कि हमारे देश की जनता बहुत भोली भाली है, बहुत मासूम है, इसे दो-चार वादे आप भी कीजिए, आपकी भी मुरीद हो जाएगी, लेकिन उस मासूमियत का भरपूर मात्रा में फायदा उठाते हैं नेता, कर, कर एक पिकार का अनिवार बुक्तान है, जो सब्यक्ति की अनवार रूप से सरकार को देना होता है, जो कर आधार से सम्मधित होता है, कर आधार से अभी पाई उससे है, जिसको आधार बना कर लगाया जाता है, जैसे आएकर कर आधार आए है, उसका सुल्क कर आधार उत्वादन है, यानि कि असीरी सीधा सा मतलब है, कि सरकार ने आए पर कर लगा दिया है, आपके पार एक आधार बना दिया है, यानि कि जिस आएकर इंकम टेक्स भरेंगी आपको भरना होगा तो यह वह यह बेवस्ता है आएकर यह आपका इंडारिक टेक्स होता है फिलिप यी टेलर की अनुपसार अगर बात करें तो कर स्तरकार को दिया गया वह यह निवार भुपतान है जिसके बदले में करदादा किसी पितेक्च लाव की आसा नहीं रखता है कियोंकि जो आप भर देते हैं उसके बाद आपको कोई भी लाव होने की आसा भी नहीं रहती है तो आपके सेलिग मेंट के अनुसार बात करें तो कर सरकार को दिये जाने वाले उस अनिवार अंसदान को कहते हैं जो सब के सामानेत के लिए किया जाने वाले खर्चों के बुक्तान में अदा किया जाता है और जिसका मिलने बाले बिसे इस लावमें से कोई सम्मन्द नहीं होता है यानि कि एक सामाजिक सेवा कह लिए एक तरह से जब आपके यहां कि अहीं भंडा रहा हो रहा हो तो आप भी 100 रुपे 200 दे देते हैं और अपनी एक फोटू लगवा के किचवा लेते हैं और नाम का एनाउंस भी करवा देते हैं कि भलाने सहाब ने 500 रुपे दान किये हैं जैसे मुझे लगता है कि अपनी संपत्ती का एक हिस्सा दे चुके हैं अभी खेर छोड़िये अभी तो एक दिन कहीं होस्पीटल में देख रहा था 5 केले को 5-6-10 लोग नेता थे कोई वो ऐसे फोटू खिचा रहे हैं जैसे मुझे लगा कि अपनी संपत्ती पूरी उस मरीच के नाम कर दी हो आप समझ सकते हैं कि 10 केले की फोटू भी खिचाते हैं और सोशल मीडिया पर डालते हैं किसी कर्व किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों के समूख की संपत्ति का वय भाग हुता है जो सारवजनिक सेवाओं को चलाने के लिए अनिवार रूप से बसूल किया जाता है प्रोफिसर डी मार्को के बात करें तो करण नागरिकों की आयका वय एक अंस है जिसे सरकाल सारवजनिक सेवाओं के उत्पादन की आवस्तक साधन जुटाने के लिए लेती है करओं को बरगी करण की बात करें तो करओं को पित्यक्ष और परोप्ष दो बरगों में बाढ़ने की परंपरा अत्यंत प्राचिन है सामन रोप से जब करकी देता तखा करकी बाहता एक ही बैक्ती पर रहती है उसे पित्यक्ष करें इसमें आपका आय यानि की इंकम टेक्स की बाहत कर सकते है क्योंकि अगर इसे आप पर ही लागू किया जा रहा है तो आपको भणना पड़ेगा इसके विप्रीत आपका एक इंडारेक्ट टेक्स होता है जब करकी देता पर बाहता बिन बिन बेक्तियों पर होती है उसे आप इत्यक्ष कहते हैं क्या कहते हैं इंडारेक्ट टेक्ष कहते हैं इसे आप लोग इस तरह से लेजें कोई वस्तु आप खरीद रहें तो आप डारेक्ट टेक्ष नहीं दे रहें आप दुकानदार को दे रहें यानि कि टेक्स तो लग रहा है लेकिन आप उसे डारेक्ट नहीं बाज़ाएं अनुपातिक, प्रगति सील, पिति गामी और अध्वो गामी करूँ करों की दर्म और करदाता कि आर्थिक सक्ति के आदार पर करों को चार भागों में बांट अगया है देखते हैं कौन-कौन से हैं आखिरे अनुपातिक कर, अनुपातिक कर वह कर है जो आई के अनुपात में लगाया जाता है अल्थात आई चाहे जितना भी हो, कर एक निश्चित दर अत्वा पितिसत से लिया जाता है प्रग्यति सील कर वह है जिसमें करकी पितिसत दर आय की पित्धी के साथ बढ़ती जाती है प्रगति सील कर अर्द विवस्था कर दान चमता केनकूल होने के कारण समाज में आर्थिक समानता विस्थायत को बनाय रखने में सहाइक होती है पिति गामी कर जब कर भार संपन लोगों की अपेक्छा नेधनों पर अधिक पड़ता है तो उसकर को अवरोही अत्वा पिति ग अधोगामी कर कहा जाता है फिर आप सुनते हैं अधोगामी कर एक आय जब आय में विद्धी के साथ करों की दर में बहुत मंद गती से विद्धी होती है तो इस पेकार की कर को हम लोग अधोगामी या फ्रहरासमान प्रगति सील कर कहा जाता है इस विवस्था में करका तथा मूल अनुसार कर बिसिष्ट कर जबकर बस्तू की मात्रा या भार की अनुसार लगा जाए तो उसे इनलोग बिसिष्ट कर कहते हैं मूल अनुसार कर जबकर बस्तू के मूल की अनुसार लगा जाता है तो उसे मूल अनुसार कर कहते हैं जैसे चेन के मूल पर पिती रोपया पाँच पैसी की दर से लगा कर मूल्या नुसार कर कहलाता है। ब्यक्तिकत या फिर आब्यक्तिकत कर ब्यक्तिकत कर यानि कि परशनल टेक्स कुछ कर ब्यक्तियों पर लगा जाते हैं। तीर्ट इस्थानों पहाड़ी इस्थानों आधी में प्रविश के समय लिया जाने वाला प्रविश सुल्ग टॉल्टेक्स कहा जाता है तोल्टेक्स इसे आप लोग देखते हैं तोल्टेक्स सुनते रहते हैं आविवस्थित कर जब कोई कर बस्तु के उत्पादन निर्माट क्रय विक्रय आदीप लगा जाता है जैसे सराप के उत्पादन तथा विक्रय पर कर लगा कर जैसे करों को आविवक्तिकत कर कहकर पुकारा जाता है सैंड बेट केंद्री इस्तर पर केंद्री मूल वर्धित कर तथा राजिस्तर पर बेट लगाया जाता है बारत में केंद्री उत्पास सुलक सरजना के युक्ती करण्ट से संबन्दी थे आपका बारत में बेट को 1 मार्च 1986 को मोड बेट के अंत्रगत कुछ चुनिंदा बस्तों पर लगाने लागू करने के लिए किया गया था कब 1 मार्च 1986 को उलेकनी है कि राजिस्तर पर बेट लागान लागू किये जाने की उत्कोषना डॉक्टर मौन मोहन सेंग ने मुक्मंत्री के एक संबिलन में बस 1995 के दौरान की थे बेट कुलावू करने बाला पितम राज ये था आपका हर्याना याद रखिए कौन था हर्याना इस तरह की कुछ्चेंस बनते रहते हैं फिर एक नई करविवस्ता आई हुई आपकी या आपके लिए महत्पूनेट से कुछ्चेंस पूचे जाएंगे अभी गोड्स एंड सर्विश टेक्स यानि कि जी एश्टी या एक आपित्यक्ष कर है यानि कि जितने भी आपित्यक्ष कर थे इसमें आपकी सामिल के लिए गया है इसकी पिरमुक विसेष्ता हैं कि या केंद्रीय जी एश्टी और राजमें राजी जी एश्टी दो इस्तरों पर होगा पूरे देस में एक ही रेट पर टेक्स लगेगा सर्विस टेक्स, सेल्स टेक्स, इस्टाम सुल तथा उत्वाज सुल का GST में बिलाय हुआ करका बार निर्माड एवं सेवा दोनों पर समादू सी बितित होगा बस्तु एवं सेवा कर विदियक GST बिल या एक बहुँ चर्चित विदियक है जिसमें 1 अपरेल 2017 से पूरे देश में एक समान मूल वर्दित कर लगाने के पिस्ताव है इस करको बस्तु एवं सेवा कर GST कहा गया है यह एक आपित्यक्ष कर होगा जो पूरे देश में निर्मित उत्पादों और सेवाओं के विक्रे एवं ओक भोग पर लागूँगा अगस्त 2016 को राजसवा में यह बिल पारित हो गया तथा राष्टपती पेड़ों मुकरजी ने 8 सेप्टमर 2016 को सम्मीधान की 122 संसोधन विध्यक GST विध्यक 2014 को मंजूरी पिदान की है एक बात हमें साय याद रखिए विध्यक और अधिनियम में फरक होता है विध्यक जब तक राष्टपती की सहमती नहीं मिलती है राजसवा और लुकसवा में रहता है तब तक उसे विध्यक केती है जैसे ही राष्टपती की सहमती यानी की हस्ताक चरूती है वो अधिनियम में बदल जाता है GST 12 सेप्टमब 2016 से किर्यानवित किया गया है यह संपूर्ण भारत में बस्तूओं एवं सेवाओं पर लगाये जाने वाला एकल राष्टी है एक समान करें जैस्टी लागो होने के बाद सेंट्रल एक्ससाइज ड्यूटी सेंट्रल एक्ससाइज ड्यूटी सर्विस टेक्स एडिशनल कस्टम ड्यूटी स्पेशल एडिशनल ड्यूटी ओप कस्टम बेट सेल्स टेक्स Central Cell Text Manoragen Text Octoid End Entry Text Purchase Text Luxury Text खतम हो जाएंगी क्या हो जाएंगी यह सब ही आपकी खतम हो जाएंगी GST लागू होने के बाद बस्तू हो एवं सेवाओं पर केवल तीन तरह के Text लगाएं जाएंगी कौन-कौन से होंगी देख लिजे ने CGST यानि Central GST जो कैन सरकार बस्तू हो लिगी कौन बस्तू हो लिगी कैन सरकार SGST यानि State GST जो राज सरकार अपने आहां होने वाली कारूबार पर बस्तू हो लिगे उसके बाद है आपका IGST यदि कोई कारोबार अगर दो राज्यों की बीच होगा तो उस पर Integrated GST बसूला जाएगा जिसे IGST कहते हैं जिसे कैन सरकार बसूल करेगी उसे दोनों राज्यों में समान रोप से अनपात में बांट देगी ठीक है? पिदान मत्री सी नरेंद मोदी की अध्यक्षता में कैमिनेट ने GST परिशद और इसके सचिवाले की नेमान को भी मनजूरी दे दी है समीदान के अनुचे 289A में संसोधन के साथ GST परिशद का भी गठन किया गया है याद रखिए अनुचे 289A के तहत GST परिशद बनाई गई आँगे हैं आपका GST सचिवाले आपका नई दिल्ली में होगा कहां होगा? नई दिल्ली में इसके पदेन सचिव के रूम में राजस सचिव की नियुक्ति की जाएग इसके लिए अध्यक्च और आमंतिच सदस्वों को सामिल किया गया है इसमें कमीशनर की चार पदों को सहजित किया गया है याकेंद और राजसरकारों को सहजित मन्चोगा GST से पिस्ताविल लाब यानी कि GST से लाब क्या क्या होंगे आके इसे भी आप जानना जरूरी आपके लिए इसमें GST में विध्दी और रोजगारों का सर्जन होगा GST विवस्था आने से भारत एक बड़े एक किर्द वाजार की रूम में तब्दील होगा जटिल करार ओपन खतम होने से विदेसी निविसकों को आसानी होगी अब यह आप देखते हैं थे कि एक राज में अलग किसी सामान पर टेक्स लगाए जा रहा है दूसरे राज में अलग है उसकी दर तो अब क्या होगा कि अब सभी राज्यों में एक समान होगी इसमें ठीक है तीसरा है तेरह भी केंद्री विद्टाईव के रूम सार GST से कर संकलन में हो रही कई तरह की बेर्थ खर्चों को रोकने में सहायता मिलेगी जिसे राज्यों की आर्थिक हालत में सुधार भी होगा 14 विद्टाईव के रूम सार GST से उन राज्यों को फायदा होगा जहां कर रिसाओ यानि कि टेक्स लीकेज की वज़े से कर संकलन प्रिणाली में बेश्टाचार चरम पर दिखाई देता है GST लागों होने से हर सोथा इस कर विवस्ता के अंतर गता आजाएगा जिससे लोगों के लिए करों की चोरी कर पाना आसान नहीं होगा इसलिए GST को काले धन से निपटने के लिए बिरोध मजबूत अध्यार के तौप पर देखा जा रहा है तो इस तरह से आपका GST याद रखिए एक जुलाई 2017 से लागों हो चुका है ठीक है और अब यही सभी लाब देखने को मिलेंगे आने वाले सालों में GST करागात और करापात Impact of Tax and Incidence of Tax करका पयरामीग मौदरिक भार बहन करना करागात और करका अंतिम रूप से मौदरिक भार बहन करना करापात कहलाता है करागात को कराधान और करापात को करभार भी कहते हैं आप लोग करागात या फिर कराधान का तत्वर करका आश्थाई भार बहन करने से है जबकि करापास्तियास है करका आश्थाई रोप से बास्तों में करभार बहन करने से होता है हरित कर ये भी आप कई बाद सुनते रहते हैं हरित कर ग्रेन टेक्स इसे या पर आप लोग पिगो बियन कर भी कहते हैं किसी बेखती या पर संगठन द्वारा पिदूसन फैलाया जाने के कारण उन पर एक विसेस कर का आरूपन किया जाता है इसे हरित कर कहते हैं पिगो बियन कर कहते हैं ठीक है टोबिन कर टोबिन कर नोविल पुरुषकार विजिताट जैम्स टोबिन द्वारा पिस्तावित एक बैस्विक कर है जिससे सभी विदेशी बिनिवय सौधी पर लगाने की बाद की गई अर्थात अंतरदेशी ये बित्तिय लेंदें पर जो कर लगते हैं उसे हम लोग टोबिन कर कहते हैं करार उपन की सिद्धान्त क्या है सोपिसिद्ध अर्थ सास्त्री एडम इस्वित ने अपनी पुस्तक बैल तॉप नेसंस में करार उपन की निमने चार सिद्धान्तों का पिती बादन किया है पहला सवान्ता अत्वा नियाय सीलता का सिद्धान फर आपका निश्चित्ता का सिद्धान सुविधा का सिद्धान और मित्वेता का सिद्धान ठीक है करदान करदान चमता का आसर किसी समाज को कर देने की उस्तीमा से है जिससे अधिक कर किसी भी सरकार को नहीं लगाना चाहिए करदान चमता कम आप आधार संबत्ती आएबे आधी हो सकती है बिदेशिक छेत external sector एक खुली अर्ध व्यूस्ता में जब एक देश का आल्थिक टता ब्यापारिक सम्मण दूसरे देश से होता है तो इसके ब़ीच बस्तुओं सिबाओं पूंजी बेक्ति या कंपनीयों पर लगाए जाने वाला कर उसकी आए या संपत्ति पर लगाएए कर खेंड्सरकार कि पितेख्जकरों की बात करें तो आ आय, निगम कर, उभार कर, पूझी, लाप कर या आपके केंड्सरकार की करवदेन में आपका संपत्ति कर भी है ब्याज कर, लाभांस कर, संपदा सुल्क, पिती गुती ब्यापार राजी सरकार के अगर पित्यक्षकरों की बात करें तो किसी आरिफर कर भूराजस, बियुसाय कर, गैसाहरी और संपत्तियों कर, पत कर, रोज गारों पर कर आपत्यक्षकरों की बात करें तो वैसे तो आप सभी आपकी GST में समलिद किये गए हैं लेकिन फिर भी जान लिए यह कर जिसमें करापात और कराधान अलग अलग बेक्टियों या संस्थाओं पर पड़ता है जैसे केंद्सरकार के थे अपत्यक्षकर, सीमा सुल्ख, केंद्रिय उत्पास सुल्ख, सेबा कर, ब्याकर, बिक्री कर, ब्यापार कर और राज सरकार के आप इत्यक्ष कर थे राज उत्पात सुल्क, व्याबार कर, बाहन कर, बिग्या बन कर, डीजल पेटॉल पर बिक्री कर, परिवहन कर, इसे आपका डीजल पेटॉल को अलग रखा गया भी GST से, परिवहन कर और आपकी दारू को भी इसमें सराप को भी मुक्तान संतुलन के चार भाग होते हैं, चालू खाता, करेंट अकाउंट, पूजी खाता, कैपिटल अकाउंट, असुद्धिया तथा भूले और बिदेसी बिनिवैकोस परिवतन, चालू खाते की अगर बात करें हम लोग तो दिर्स बस्तु हैं, बहुतिक पदार्थ, प पत्यक्ष मंद कहते हैं, ठीक है सिर्ट? अब हैं आपकी आदिस मंदे, आदिस मंदे ऐसी सिवाएं होती हैं, जिने वन्दारगाहों पर लेखांकित नहीं किया जाता है, इन्हें आपत्यक्ष बियापारी की मदें कहा जाता हैं, आदिस सिवस्तु हों में निवने पिकार क कि सेवां समलेत होती है कैसे बैंकिंग हो गया बीमा जहाज रानी हवाई जहाज आदि ब्यापारी कंपनियों की सेवाई विसेस अब्हों कि सेवाई जैसे चिकास्षोकों एनलियुरीओं नियुद्य पर्याटकों बिध्यारत्यों सब्याज लाव लावांस एन निवेस आई भी कहते हैं आप लोग ठीक है फिर आपकी एक पक्छी है सोदा इसमें ओपहार दान एवं पुनहा बापस ना बिलने वाले भुकतान एवं प्राप्तियां दिखाए जाते हैं पूजी खाता पूजी खाता के अंतरगर निजी एवं सरकारी विदेशती निवेस निजी एवं सरकारी वबादिचिक निड़ों विदेशी साहयता निजी एवं सरकारी बेंकिंग पूजी अंतराष्टिय मुद्राकुस एवं अन अंतराष्टिय संख्यां में आगम और निर्गम समलित होत फिर आपके विदेशी विनिमय एव नियंतन विदेशी विवन देशों के मुद्रा को आपस में परीवरतन सील बनाना विदेशी विनिमय है तथा इसकी दर यानी विनिमय दर कन्यधारन एक जटिल पिक की रिया होती है हम जानते हैं कि विनिमयदर वह अनफात है जिस पर एक देश की मुद्रा अन्य देश की मुद्रा में फरीवरतन सील होती है प्रोफेसर क्राउधर के सब्दों में अगर हम कहें तो विनिमयदर एक देश की मुद्रा एकाई के बदले में दूसरे देश की कितनी मुद्राई काईया मिल सकती है उसकी माप होती है आपकी विनिमेदर से हैंस के अनुसार बात करें तो विनिमेदर एक चलन मुद्रा की दूसरी चलन मुद्रा की रूम में व्यक्त की गई कीमत होती है सेयर्स की अनुसार अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने कहा है कि चलन मुद्राओं के परस्फर मुल्लों को ही हम लोग विदेशी विनिवैदर कहा जाता है तीक है उसके बाद आँगे चलते हैं एस्चर एक क्या कहते हैं इनके अनुसार एक देश की मुद्रा की मुल्लों को दूसरे देश की मुद्रा में ब्यक्त करना ही विनिवैदर कहलाता है अब बात करते हैं विदेशी विनिवैदर की मौटे तोर पर दो पिडालियों में प्रियोग में आती है कौन-कौन सी है? पहली आपकी इस्थिर वीनिवय दर पिनाली में इसे अनुकरन करने वाले देश अपनी मुद्रा का मूल एक इस्थिर या फिर बंदी दर पर कायम रखने पर समझता करता है और वह इसमें तभी परिवतन करता है जब आज दे परिस्तितियां बाहा करतीती है स्वाडमान के अंत्रगत मुद्राओं का मूल सौने की रूम में एक इस्थिर दर पर निश्चे थी की जाती है 1971 के पूर व्रेटन बोट्स परिणाली में अंतराश्टिय मुद्राओं कोस का पिदेग सदस अपनी मुद्राओं का मूल सौने या फिर यह वैसे डॉलर की रूम में प्यक्त करता था यह 1971 के बात की बाता है ठीक है 1971 के पहले परिवर्टन सील बिन्मयदर परनाली लौचडार demons दोच दार तरथि या फिर तरती अत्वधा घर्ती बड़ती बिन्मयदरों को बाजार की सकतिया निर्धारित करती है बिन्मयदर को मांग और पूर्ती के आधर पर निर्धारित किया जाता है मांग और पूर्ती डिमांड एंड सप्लाई आव मूल्यान देश की मुद्रा के बाह मूल्यान में कमी होना ही मुद्रा का आव मूल्यान कहलाता है यह आपका देखते रहते हैं आप लोग चाइना इस तरह की हद कंड़े अपनाता रहता है उधारन के लिए एक डॉलर बराब सत्तर रुपे है तो इसका अर्थ है कि रुपे का हमारा अव मूल्यान हो गया है यानि कि रुपे की कीमत मूल्य में हिरास हो चुका है कमी आ चुकी है जब अव मूल्यान किया जाता है तो देश की मुद्रा के बाह मूल्य में अन्य देशों की मुद्राओं की अपेक्छा क कमी हो जाती है क्या हो जाती है कमी हो जाती है जब विदेशी मुद्राओं की मूल में बिद्धी होती है जबकि विदेशी जो मुद्राओं होते हैं उनके मूल में बिद्धी होती है इसके पईडाम सरुख सौदेश के आयातों की घरेलू कीमत बढ़ जाती है और निर्यातों पणने वाले सामान की कीमत घर जाए औरहादिक से अधिक सामान बंचा जाए चाय जाए क्योंकि वहाद जिव Yunyi सामन बनाया जाता है तो कम चीमत बनाया जातें हैंगे इपल के फोन में ठीक है इससे देश की बस्तु में विदेश में सस्ती हो जाती है खरीदारी भी बढ़ जाती है आपके याद रखिए सौ परसेंट में से 75 परसेंट कप जा चीनी कंपणियों का है यानि कि आप किया अगर चार फॉन विक रहे हैं तो उसमें से तीन फॉन चाहिने भी रहे हैं लेकिन अव मूल्यान के सफलता के लिए निर्यातों की परियाप पूर्ती होना आंत्रिक कीमत इस्तर होना पितियों क निर्यात की बस्तूओं के लिए त्याग भावना जैसी बातें भी सम्मिलित होती हैं भारत में रुपे का आउमूल्यान तीन बार किया गया है उननी सो चाहस में उननी सो एकानवे में याद रखी नहीं सो चैतर में भारत सरकार में सम्मूल पर बीनिवेदर निर्धारित क आउने की स्तिती बीनिवेदर नाली का परित्या करकि फरीवर्तन सील बीनिवेदर नाली को अपनाया है जिसके तहत रेजर बैंक को नेदेश दिया गया कि रुपे की बीनिमेदर प्रमोखंतराश्तिये करें समूव के आधार पर तैय करें बास्केट इसमें अच्छा है त वान होंग कोंग का डॉलर आप समझ सकते हैं यहां देखिए चीन का युवान चीन हमारे साथ ही आ जा दूगा यानि कि हम पहले अधी मूल्यन में मुद्रा की बाहे मूल्यन को अधिक कर दिया जाता है यानि कि अपने देश की मुद्रा को बढ़ा दिया जाता है मुद्रा की कीमत को बिदेशी बिनवय नेगम अधिनियम फेरा फोरें एक्षेंज रेगूलेशन सोदंता के बाद भारत में बिनवय नेगम को इस्थाई रोप देने के लिए फेरा पास किया गया जिसके अंतरकत कोई भी बेक्ती या संस्ता रजर बैंक की अनुमती से ही बिदेशी बिनवय क्रे कर सकता है फर एक है आपका फेमा Foreign Exchange Management Act बिदेशी मुद्रा बाजार में लेंद देनों को उदार बनाने उद देश में बिदेशी मुद्रा बाजार की समुचित एवं सोवय वस्तित विकास को प्रोसाहित करने के उदेश से एक जून 2000 में फेमा लागू किया गया जो फेरा की तुला में अधिक उधारा दिनियम है विवर्तन देशाले का मुखकार फेहमा को लागू करना है किसे फेहमा को मुद्रा की फूर परिवर्तन सीद्दा मुद्रा की फूर परिवर्तनी अतान से आसर विदेशी मुद्रा की मात्रा और दिनियमेदर में प्रिवंधन की ऐसी प्रेणाली से है जिसमें किसी भी सरोथ से आने वाली तथा किसी भी सरोथ मैदेश से बाहर जाने वाली बिदेशी मुद्राओं की याकत्रा पर किसी भी पिकार का पिधिबंद ना हो बारत में रुपे की आज़सेक परिवर्तनी ये था कि अंतरगत बजट 1992-1993 में उधारीकट बिनिमयदर प्रिणाली अपनाईगे उधारीकट बिनिमयदर प्रिणाली कि अंतरगत ब्यापार खाते पर रुपे को परिवर्तनी है बनाने के विक्रिया प्यारम हुई रजर्ड बैंक द्वारा 19 अगस्त 1994 को रोपे की चालू खाते में पूर्ण परिवर्तिनी इता को घोसित कर दिया गया ओधारीकन के दौर में आगे बढ़ते हुए एक समिती पूजी खाते के परिवर्तनी इता से सम्मधित सुझा देने के लिए गठित हुई जिसका नाम तारापूर समिती है जिसने 30 मई 1997 को रिपोर्ट सौपी अपनी तारापूर समिती ने फिरे आपका विदेशी ब्यापार नीती 2015 से 2020 तक अंगले 5 बरसों के लिए विदेशी ब्यापार नीती की घोशना 1 अपरेल 2015 को की गई थी नई नीती के इंतरगत दिये किये उपायों की मदस से सरकार ने वर्स 2020 तक देश के निरयात को 900 अरब टॉलर वार्षिक तक पहुंचाने के लक्ष रखा गया रखा था एक बात याद रखिए इसे अब 2020 में आपकी बदलेगी इसे आप लोग करेंट में अपडेट कर लेज करेंट से अभी तक तु नहीं बदलिये आंगे देखिये क्या होता है इसकी प्रमुख बातों की बात करें हम लोग मुख बातें तो पांच बर्स के लिए जारी हुई नीती हर बर्स नहीं हुगा नीती में बदलाओं मेक इन इंडिया डिजीटल इंडिया इसके लिए मेठा गया है निर्याद की संभावना बालत देशों को तीन से ओं में के बार्णों में बाताग है इस में नोमुख सैणी ये वंदरजन भर उप सैंडियों की की आई एस और एस ए आई एस का लाव ड्यूटी केड़िट की स्किप्स कप्रिव आयाज सुल्क उत्पात सुल्क और सेवा करके वुक्तान के लिए किया जा सकेगा विदेशी ब्यापार को बढ़ाने में एहम योगदान करने वाले कारोबारियों नेरायात्कों को अब बिसे बढ़ार की फिक्रिया सुगम बनाने पर जोड दिया जाएगा रक्षा उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा हैंडलूम और लेतर सामान के e-commerce को बढ़ावा कालीकट एयरपोट केरल एबं अराकोनम ICD, तमिलाडू, आयात और निर्यात के लिए अतरिक्त बंदरगा घोसे बिसाका पतनम और भीमा औरम को टाउन और एक्सपोर्ट एक्सिलेंस का दर्ज्जा दिया जाएगा इनके निर्यात पर मिलेगा फ्रोसान किन-किन के किर्सी और ग्राववद्य उत्पाद, फेक्षीट उत्पाद, हाईटेक उत्पाद, उत्दुगिक उत्पाद, रक्षा उत्पोर्ट, उत्पाद, फलब, फूल, सबजियां, चाय, कॉपी, मवरसे, फ्रोशेट, फूल, है इसे उत्पाद जिन्हें बनाने में महिलाउत वदिक रोजगार मिलते हों, फिर आपका FDI, FDI, एक बात याद रखें आप लो, कि आपने आपके देश में कोई भी सरकार, कोई भी लक्षर है, मुझी नहीं लगता है कि समय से पूरा हो पाता है, दो हजार बाजिस तक आपक आप समझ सकते हीं कि अभी, देखी आप, देख लेगी होता है या नहीं होता है, FDI, सामान सब्दों में किसी एक देश की कंप्रिनी का दूसरी देश में किया गया निवेश, विदेशी पितेक्ष निवेश कहा जाता है, जैसे आपने सुना होगा कि जीओ में, फेस्बुक ने कुछ हिसा लिया है, निवेश किया है, तो यही FDI है, ठीज़ है, एसे निवेश की विदेशी निवेश कों को दूसरे देश की, उस कंपनी के प्रवंदन में कुछ हिसा हासिल हो जाता है, जीओ में आप जैसे समझ सकते हैं, आपका कि फेस्बु दूसरा आउरब चाह साफित कर सकते हैं कि या के बाजार में प्रब्श कर सकता है छी새 प्डियाकि में भार्थी हम्पनी में निवेश कर भारत में संपर्ग कार्या लग यह परिविद्ह स् pouco one इस्थाफित कर सकता है यह आश्थाई पेकार का होता है किसा आश्थाई पकार याद रखिए अब कई चेत्रों में भी देदी आ गया है अभी बदला हो चुका है विवने चेत्रों में एपडियाई की सीमा क्या थी गेर बैंकिंग भिथी यह कंपनियां कंपनियां में 100% बंदरगाहों में 100% बिद्धोदेवम उर्जा परमाडव उर्जा को छोड़का 100% यानि कि परमाडव उजार को इसलिए नहीं दिया जाता है 100% क्योंकि आप समझते हैं कि देश की सुरक्षा का मुद्दा रहता है परेटन में 100% दूरसंचार में 100% लगूत देव में 100% दब सिंगल व्रांड रेटेल में 100% एसेट रीकन कंश्टेक्षन में 100% किरसी चेत में 100% रेल्वे आफसर रचिना में 100% सिक्षा में 100% टेलीकॉम सेप्टर में 100% निजी बेंकिंग चेत में 74% कैड़ेट इंफोर्मेशन कंपनीच चोहत्तर मल्टिवेस्ट रेटेट इंक्याब पाबर एक्षेंज 49, इस्टॉक एक्षेंज डिपूट जिट्री 49, चाय रक्षा चाय में 49, रक्षा उतकादर में 49, पैंसर में 49, FM रेडियो में 26, ट्रेंट मीडिया में 26, यह सीध्या से कहने मतलब है कि 100% किसी कंपनी का ठीक है उसमें से कितने परसेंट का यह पार्टनर हुआ उसकी बात की जाए अगर पूरी तरह से कंपनी विदेशी है विदेशी निवेश लगा हुआ है तो उसे 100% बोल देंगे आप लोग समझ रहे हैं आप लोग यही बात की जा रहे हैं आप चलते हैं निर्याद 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 पिसंसकंडचित EPZ भारत एसिया के पहला देश है जहां निर्याद पिसंसकंडचित की इस्ताफना की गई वर्स 1965 में एसिया का पिथम निर्याद पिसंसकंडचित कांडला गुजरात में इस्ताफित किया गया था आप भी इसे याद रखें एसिया का है पिथम क कब किया गया 1965 में कहें कांडला गुजरात में बारत में आठ एपी जैड हैं जिसमें 7 से 7 संधिजनिक चित में एक निजी चित में इस्तित हैं कांडला गुजरात, सांता कूज, क्रोच, मुंबई, फाल्टा बंगाल, पश्चि मंगाल में, नोएडा उत्तर पिदेश, कोच्ची, केरल, चैन्नाई, तमिलनाडू, विशा का पत्र नम आंत्र पिदेश, गुजरात के सूरत में निजी छित का EPZ इस्थापित किया गया है, के कुजरात के सूरत में याद रखी निजी छित का, फरेक सब्द है आपका विशेश आर्थिक छित, SEZ, यह किसी देश में देश विशेश के भीतर एक ऐसी बहुगली छित का पिती निदित करता है, जिससे जिने आयात निर्यात उत्पास सुल्क, आदी के संबन में कुछ सुविधायें या रियायतें यानि की छूट दे जाती हैं, जो गेर छेत्रों को नहीं प्राप्त होते हैं, इनका प्रम कुद्दिस निर्यात उत्पेरन और संबर्धन है, इनको दी गई सुविधायों के कारण इने देश में इस्तित विदिसी छेत की संग्या दी गई है, एक अपरेल संब 2000 को निर्यातों में विद्धी के उद्धे से एक्सेस नीती के इंतज़क 8 EPZ को सेज SEZ में रूपांति कर दिया गया है, इन 8 SEZ के अतरिक्त मार्ज 2013 में तक लगवाग 585 SEZ को उपचारिक सुविधिती पिदान की गई है, बारत में विसी सार्थिक छेत्रो की स्थापना चीन की तर्च पर की गई है, अब तक सुविकित SEZ में सरबादिक IT से संबन्दे थे, किस से IT से फिर आपका निर्याद गरे तथा इस्टार ट्रेडिंग गरे, इसे उजना का उद्दिष पहली से स्थापित निर्याद को तथा बड़े निर्याद ग्रोहों की बजाए चमता में बिद्धी करना है, निर्याद ब्यापार फिर इस्टार ट्रेडिंग गरे का दरजा, उन् पिछले कई वर्सों से निर्याद निस्पाधन को उच्छ रखा गया हूँ निर्याद संबर्धन उद्धोगिक पार्ख EPIPS इसकी स्थाना केंद सरकार द्वारा राज्यों में निर्याद संबर्धन में राज्यों की सहभागिता सुनिष्चित करने ही तू किया गया था परियोजिना का लागत 75-30 केंद अनुद्धान की रूम में देता है देश का पहला निर्याद संबर्धन उद्धोगिक पार् जैपूर के निकट सीतापूर चैनली तमिलाडू में आदोने सूचना प्रोद्धोगी की पार्क टाइडेल पार्क की स्थाफना सन 2000 में की गई थी भारत में सरपितम स्री लंका के साथ आर्थिक सहयोग समझो था 1998 में किया गया था कब 1998 में फिर भारत एवं विस ब्यापा याद रखेंए आपकी जितने भी अंतराष्टिय संकतन है और राष्टियी घंटने उनके बारे में पूरा डेटल से विस्तार से बड़ा वार बता शुक आउं अपको क्या कर चुक हुआ हुँ आफ़ कूरा चुका हुआ उच्छे से दोर्टियो पारित किया गें जिसे विकासिल देशों को अधेग सुगिधाय पिदानी की गें दोहा विकास एजंडा में विखसित देशों द्वारा केसी सबसेटी को कम करना टिप्स समझोता अतना सारुजिनिक सेवाओं के लिए विसेस अनुदानों पर विस्तत विवेचना की गें भा सिंगापुर कोरिया जापन सिंगापुर कोरिया जापन अब हम लोग बात करते हैं भारतिय अर्थ विवस्ता यानि कि इंडियन एकोनोमी के बारे में अर्थ विवस्ता से अभिव्याय किसी एक छित में पिछलित आर्थिक किरियाओं की प्रक्यति और उनके इस तरह से हैं अर्थव्यवस्था का मतलब पहले भी बोल चुका हूं सीधा सा मतलब निकाल लिजे आर्थिक स्तिती से जब हम किसी देश को उसकी समस्त आर्थिक किरियाओं के संदर्म में परिभासित करते हैं तो उसे उस देश की अर्थव्यवस्था कहते हैं अब आपने देखा होगा कि किसी देश की आर्थिक इस्तिती खराब हो जाती है तो क्या बोल देते हैं हम लोग कि उस देश की अर्थव्यवस्था बहुत गिर चुकी है आर्थिक रियाय किसी देश के आर्थिक आजेंटों व्यापारिक चेत घरले लूचेत तथा सरकार द्वारा दोलब संसादनों के प्रियोग बस्तूओं एबं सेवाओं के उत्पादन और भीनियमन से संबंदी थे अर्थ व्युस्था को तीन बड़े चेत्नों में विभाजित किया जाता है इन्हें आप याद रख लिए प्राथमिक चेत्थ क्योंकि इन से questions आपके खईवार पूँच लेते हैं कि प्राथमिक चेत में कौन कोन आता है प्रात्मिक चित में आपका क्रिसी वन मचली पालन उत्खनन आदी प्रात्मिक चित के अंतरगत ते यहां उत्पादन कार प्रात्मिक इस तरपर होता है यानि कि खेती करना आप समझ सकते हैं इस प्रात्मिक इस तरपर होता है अगर दुतियक चित की बात करें तो इसे बीनि सेमेंट विजली गैस जलपूर्ती आधी उद्ध्योगाते हैं जैसे ग्याउं यहाँ उत्पादन हो रहा है उसके बाद आपने देखा होगा कि पैकेट वन रहे हैं ग्याउं के आटा की इसे बोल सकते हैं आप लोग दूती एक चेत जहां ही काम चल रहा है तीसरा सेवा जो आप तक पहुंचा रहा है उब भोगताओं तक उसे तीसरी चेत में समलित करते हैं इसे सेवा चेत भी कह जाता है क्या कहते हैं सर्विश टेक सेक्टर इसके अंतरगत आप परिव करना अनिवार है जो उत्पादन के मत्यम से ही हो सकती है और उत्पादन संसादनों के द्वारा ही किया जा सकता है जो तीन पेकार के होते हैं फ्रांक्तिक संसादन बहुत तेक संसादन और मानविये संसादन मानवी हे संसाधन सबसे महत्पून होते हैं विकास से समभन्दित कुछ आर्थिक संकलपा है जो महत्पून है कौन-कौन है इसमें आर्थिक सम्पून्दी एकोनोमिक घ्रोध यह विकसित देशों के लिए प्रेवग में लाई जाती है आर्थिक सम्मर्दी पैडाम सरूप परिवत्नों से संबंदी थे जो सरम सक्ती, ओहो, पूझी और प्यापार की मात्रा में पिरसाल से संबंदी थे पर आपका आर्थिक विकास आर्थिक विकास आपका विकास सील देशों के लिए प्रियोग में लाई जाती आप अपने देश में सुनते रहते हैं आर्थिक विकास इस तरह से रहा है इसवाब तो यह आपके देश के लइए लाही जाते हैं आर्थिक विकास गुडात्मक्थ परीवत्नों से संबन्दित है जो कि उत्पादन बिद्धी, प्राविदि, एवं संस्थागत परिवतनों से संबंदित है तीसरा है आर्थिक प्रग्यति यह एक ब्यापक सब्द है जिसकी पर्धी के अंतरगत आर्थिक संप्रिद्धी, आर्थिक विकास के अलावा मूलगत नेड़यों को भी संब्लित किया जाता है आर्थ विवस्था में राष्टी आय में बिद्धी हो, एवं उसका समान बित्रन हो तथा पूर्व से बिद्धिमान आय की विसमताओं में कमी आय तो आर्थिक प्रग्यति मानी जाती है आर्थिक प्रग्यति हुई है बारती अर्थ विवस्था के स्वरूप और विसेश्थाओं की बात कराएं ब्लोग तो यहां आपको समाजबादी अर्थ विवस्था दीखने गुमिटेगी लिए यदि किसी अर्थ विवस्था में सारजनेक चेत की भाग्यदारी अधिक्तम हो और निजी चेत की भाग्यदारी कम हो तो यह अधिक्तम कल्याण और नियूंतम लाप की आधार पर कारती है सिधा सा मतलब है आप सरकार जो काम करती है अगर कोई company चला रही है तो याद रखे हो लाब कम कमाने पर देंदेगी और समाज के लियाण अधिक करने पर दियान देगी अगर कोई particular बैकती अगर किसी company को चला रहा है तो वो लाब पर जानना देंदेगा और मानोकल लेंड पर कम देहान देगा ठीक इसे समाजवादी अर्थववस्था भी हम कहते हैं यदि इसी क्रम में सारवजनेक चेत की भागेदारी सत्पिती सत्थ हो जाए और निजी चेत को पूर्टा हतुसायत कर दिया जाए तो Dieels सामबादी कही जाते है कैसी सामबादी कही जाती है फिर आती है पूर्जी वादी अर्थवंश्था यदि किसी अर्थवेउस्था में निजी 6 भागेदारी अदिक्तम और सारवजनेक चेत की भागेदारी नियूंतम हो तो ऐ और अर्थविवस्था अधिक्तम लाब और नियूंतम कल्याण की आधार पर कारी करती है ऐसी अर्थविवस्था पूझी बादी अर्थविवस्था कहलाती है कैसी पूझी बादी अर्थविवस्था कहलाती है मिस्रित छेत आपके यहां की अर्थव्यस्था ऐसी है मिस्त्रित यदि किसी अर्थव्यस्था में सारुजने केवा निजी छेत की भागी दरी लगबक समान हो तो ऐसी अर्थव्यस्था कल्याड के साथ साथ लाब के आदार पर भी कार करते हैं इसे हम लोग मिस्रित अर्थविवस्था कहते हैं बारत में अर्थविवस्था में समाजबादी अर्थविवस्था की लक्षण देखे जा सकते हैं तो समाजबादी अर्थविवस्था की लक्षण कैसे देखे जा सकते हैं नियोजन अभी भी जारी है परन्तु अब नीति आ पुझई बाद verr师्वेश्टा के वी लक्षनद देखे जा सकते हैं बाजार सिब्त गर्ण हुए निजी भाग्यादारी कबरना सारवजनिक चित को हत्युसायद किया बीनेवेश फिक्रिया का जारी होना और पितीस पर्दा को बढ़ावत दिया जाना है कि भारती एक मिस्रित domaya Mohता है भारत में सुतंता के बाद लगवक 991 तक इसका स्वरोप समाजबाद प्यद्धान मिस्रित अर्द तक अर्द व्युस्ता रहा लेकिन 1991 के ess बाद प्यद्धान प्यद्ध अर्ध्वेस्ता की ओर अगसर है, अल्विक्सित देसों के आर्थिक विकास के लिए Professor Rogenstein Lodo ने प्रबल प्रियास या बड़े धक्के की सिध्धान का दिया था ये कई बार पूंच लिया गया है आपका, प्रबल प्रियास या फिर बड़े धक्के का सिध्धान प्रोफिसर रोजिस्टेन रोडो यह इस मानता पर आधारे थे कि इन देशों को गरीवी की भावर से निकालने के लिए अर्दविवस्था में एक साथ बहुत अधिक मात्रा में विनियों किया जाए भारत में नियोजन का इतियास की बात करें अगर हम लो तो 1934 में सर एम विस्विस्वरिया जो की एक इंजीनियर और राजनाइक थे इनके द्वारा भारत के लिए नियोजित अर्दविवस्था फिलान एकोनोमी और पूर इंडिया पुस्तक लिखी गए जिसमें विस्विस्विस्वरिया ने नियोजन के को एक ऐसा धाच्चा बताया जिसके आधार पर आगामी दस बरसों में भारत की राष्टिया दूगनी हो सकती है से 1937 में कोंग्रेस घार्णी ने पिस्ताव पारिट किया जिसके आधार पर 1938 में पंडिय जवाल लाल नहिरु की अधेक्ष्टिया में 15 सदस्विय राष्टी योजना समती का गठन किया जिसे कोंग्रेस योजना भी कहते है अंग द्लेइग तर मुद्लीयर योजना 1941 प्रो से हम लोग मुदलियर यह उद्डा कहते हैं इने के नाम पर इसका नाम रख दिया है तो याद रखने उननीस सो एक तालीस में आई हुई थी उननीस सो चवालीस में बॉम्बे बिलान इसके बारे में भी आप लोग सुनते रहते हैं बंबे के बंबई के आठ उद्ध्युपत डॉक्टर जान मथाई ने नीस सो प्यालीस में आर्थिगवेखा संम्ती का गठन किया जैसे ही आप लोग बंबे बिलान कहते हैं इस संम्ती ने उननीस सो चवालीस में एकोनोमिक डवलमेंट ऑप इंडिया नामक प्रपत्त ते तैयार किया जैसे हम लोग बंबी बंबी य विलान भी कहते हैं कि क्या कहते है टाटा बिरला प्लान भी कि मैं हमेशा से बोलता रहा हूं आप और आप कुस्चन बनाना सीख गए तो मुझे नहीं लगता है कि कोई कुछ गलत होगा क्योंकि आप कितनी भी बुक्स पढ़ लिए ख़प कर लिए अगर आपको पता ही ना हो कि questions किस तरह से पूछे जाते हैं तो आप मुझे लगता है solve question करने की स्थिति में नहीं पहुंच पाते हैं इसलिए मैं कह रहा हूं कि जितने से जितने हो सके mock test लगाईए ठीक है experience कीजिए जितना आप से जितना आधिक हो सके जन योजना people's plan यही योजना भारती सरम संकी सचेव स्री एम एन रायदवारा पिस्तुत की गई यही योजना रोसी आयोजन विस्तुमे सरप्तम नियोजन का प्यारम 1924 से सोवियत रूस में के अनभाव से पिरिद किया गया सोवियत रूस जिसे हम लोग आज रूस कहते हैं यह पहले सोवियत रूस हुआ करता था इसमें आपके कुछ और भी देश समयले थे 1991 में इसका बटवार हो गया विक्तन होके वो देश अलग हो गया और रूस अलग बन चुका है यह उजना आयो पिलानिंग कमीशा यह उजना आयो का गठन 1946 में केसी नियोगी की सब्सक्राइब सलाहकार यह उजना बोर्ड की सिफारिस की बात किया गया 15 मार्च इस डेट को अभी वी कुश्चन से बनते रहते हैं से और केसी नियोगी की अध्यक्षता में याद रगना 15 मार्च 1950 को केंद्रिय मंति मंदल के एक प्रिस्ताव के द्वारा एक समिधानित कर्वरिः निकाय की रूम में यह उन आयब को गठित किया गया अयब का अध्यक्ष भारत के प्धैनमंत्री हुआ करते थी आयब में उपध्यक्ष भी हुआ करता था जो कि आयब का पूर्ण कालिक कारेकारी पिर मुखुगा करता है इसके इस्तान पर आप नीतियाइक की स्थाफना हो चुकी है तरह आपका नेशनल डवलम्मेंट काउंसिल विराष्टिय विकास परिशल एक गैर समिधानिक निकाय जो एउजना आयोग एवं बिविन निराज्चों की भी समनबे की कड़ी का काम करता है केसी नियोगी केसी नियोगी की अध्यक्षता में गठित एवजना सलायकर परिशल में एक ऐसी सलायकर संग्ठन की स्थापना की संसूती की जिससे विविन देश उप्पे देशों रियासतों की हितों का पितिनिद्ध हो सके सरकार ने 6 अगस परिशत का गठन 6 अगस्त 1902 को किया गया था पिदान मंत्री ही इसके अध्यक्ष और योजनायकर के सचेवी इसका भी सचेव होता था मूरार जी देशाई की अध्यक्षता में गठेत पिसासनिक सुधार ये आयोकी संसुती के पूर मंत्री परसत के सभी सदस इसके सदस नहीं होते थे प्यारम में मैं राज की मुकमंत्री इसके सदस हुआ करते थे किंतो 19 सर्शट के बास से केंदरिय मंती परशद के सभी सदस केंदसासित पिदेशों के पिसासक और यह उजनाय के सभी सदसवीज में सम्हले होते थे राश्टी इविकास परिशत के निमने कार हुआ करते थे क्या राश्टी इविकास को प्रगती पर समय समर्पर विचार करना राश्टी इविकास को प्रभावित करने वाली आर्टिक तथा सामाजिक नितियों सम्मंदी विसों पर विचार करना राष्टी योजना की निर्धारित लक्षेओं और उद्देशों की प्राप्ती के लिए सुझाओ देना पंचवर्शी योजना का अनुदन करना ये सबी इसी के कार हुआ करते थे NDC सहकारी संगबाद का सर्वोत्तम उधारन माना जाता है स्तरी के संथानम ने इसे सर्वोच मंद्री वईसात की संग्यादी नीती आयो के गठन के बाद इसके भविस्ट को लेकर अनिश्चित्ता बनी हुई है बात करते हैं नीती आयो किसके बारे में? नीती आयो के बारे में 1950 के दस्तत में गठे यह नायो के स्थान पर एक नई संस्ता लाने की भोष्णा पिधान मंत्री नन्मोदी ने 15 अगस्त 2014 को लाल के कले की प्राची से राष्ट के नाम अपने संभूधन में की थी मंत्री मंडल के एक पिस्ताओ के इंड अगस्त नई संस्ता एक जनवरी 2015 को अस्तित में आया यानि कि इसकी गोष्णा हो चुकी थी आपकी पंदर अगस्त 2014 को लेकिन ये अस्तित में आया इस नई संस्ता की बात करने तो यह नैस्तित है राष्टिय भारत परीवत् lips इंडिया यानि की नीती नाम दिया गया आम तोर पर से नीती आयोग कह देते हैं नीती आयोग की मुक्त वहुमिकाय राश्टी है और अंतराश्टी महत के वेविन नीती गद मोद्वों परकें तथा राज सरकारों की जरूरी रड़ नीती तथा तकनी की परामस देने की होग आयग के लिए तेरे सुत्री है, सुत्री उद्देश रखे गए आयग के लिए नीती आयग के अगर सरजना की बात करें हम लोग तो नीती आयग के अध्यक्ष पिधार मंत्री करेंगे अध्यक्ष तो प्रोफेसर अरवेंद प्नार गाडिया, उसका पिठम उपाध्यक्ष न्यूट किया गया था और इस तरह कि आप समझ सकते हैं, questions बंते रहेंगे हमेशा कि पिठम नीधा, उसके पिठम उपाध्यक्ष कोन थे तो अरवेंद पन गाडिया और इसके प्रितम अध्यक्ष थी आपके पिधानमंत्री मौदी इस आयोग में राज के मुकमंत्रियों और निजी छित के विस्यजगों को अधिक एहम भूमिका दी गई है जो संग्य ढशी को मजबूत करेगी जबकि यह जोजन आयोग में केंद्यीता को मत दिया गया था इसकी सराजन निम्ने पिकार की बनाई गई है नीती आयोग का अधैक्ष हमेशा भारत का पिधानमंत्री होगा उपाद्यक्ज भारत के पिदानमंतिर इत्वारा नियुक्त किया जाएगा वर्तमार में आपके राजीक कुमार थे एक बात याद रखी जहां यहां क्या की यह कई बार पूच लेगा आपसे क्या पुछेगा गवन उपाद्यक नीती आये कि उपाद्यक्षकी निउकती कौन करता है तो याद रखेए इसे राष्टपती निउकत नहीं करता है इसे आपका पिधान मंत्री निउकत करते हैं कौन करते हैं पिधान मंत्री ठीक है गवनिंग काउंसेल की बात करें तो भारत की सभी मुख मंत्री इसे में सामिल हुते हैं जो आपके कैनल सासित, पिदेश हैं, उनके राजपाल, या फिर पिसासक सामिल होते हैं बिसे इस आमंतिस सदसों की अगर हम लोग बात की जाए तो इसमें विभनेत छेत्प्रों के विसे सग्ग सामिल होते हैं ये आपके पिदान मंत्री दुवारा नामित किये जाते हैं किसके दुवारा आपके पिदान मंत्री साहब दुवारा और पूर्ण कालिक सदस होते हैं इनके संख्या 5 हैं कितनी 5 अंसकालिक सदस भी सामिल होते हैं दो पदेन सदस होते हैं तथा विश्य विद्यालेओं के सिक्षक्रम के अनुसार होते हैं इसमें पदेन सदस भी होते हैं यह वारत के चार केंद्रिये मंत्रियों को सामिल किया जाता है कि ग्र यंदा कए अर्ज क्या advocate Посब्वास कि कारकाल के लिए निवक्त किया जाएगा अजय कि आपके नीतियायक की पूरी सरह शीथ Sappした अगर कियित्याय की कि उद्धेस कि बात खीमा go के इसका मुख खुद्देश तो भारतिये ससक्त राज्चे से ससक्त राष्ट का निर्माद सरकारी संगबाद को संब्रद करना भारत में ग्राम इस्तर प्रयोजनाय बनाने के लिए तंत को भिक्सित करना रड़नितिक और दीरकाउधी के लिए नीती तथा कारिक्रमों का धा त्यार करना राष्टिय सुरक्षा के हितों तथा आर्थिक नीती में तालमिल बैठाना आर्थिक प्रकिती से वंचित रहे बर्वों पर विशेश ध्यान देना पिधानमंत्री के अध्यक्षिता वाला यह आयों सरकार के थिंक टेंक यानि की बहुत दिख संस्थान के रू इसमें लिखने के लिए आता है तो इसे इन उद्देसों को आप लिख सकते हैं ठीक है कैन देवम राज सरकारों को राष्टिये तथा अंतराष्टिये महत के मात्पूर्ण उद्दों पर एक रणनेतिक और तक्निकी सलाय भी देड़ना इसका काम होगा सभी राज्यों के म अधिक संगिये बनाया गया है प्यदान मंत्री के अध्यक्षिता बालिसक आयोग में एक उपाध्यक्ष और एक मुख्र कारिकारी अधिकारी यानी की CEO का प्रावधान भी किया गया है पूरवर्ती योजनायोग के सभी परिसंपत्तियों एवं देंदारियां आदी नए न योजनायोगता उसी के जगए पर आपका नीतियायोग लाख्यार रख दिया है यह भी आपकी रहते हैं इनसे भी कुश्चन से बंते रहते हैं पिथम से बारेवी पंचवर्शी योजना थे उसके बाद बारेवी पंचवर्शी योजना के बाद खतम हो गया ये 2017 तक चली पिथम पंचवर सी योजना ये आपकि 1951 से 1959 अभाट ना गल्बाद दामुदर गाटी ही राकुंड जैसी बहुत देसी नदी पर योजना चाले हुए अब आपसे questions किस तरह से पूचा जाएगा कि दामुदर गार्टी ही राकुंड भागडा नागल बाद किस योजना के इंतरगत बने हुई थे किस योजना की समय तो यह पिथम पंचवरसी योजना की समय बनी य 59 से 56 तक चली प्रयाब की दुटिय क्वरसी योजना कि इसका मॉडल लाह है PC महाल 29 मॉडल ब्रियाब रखते है नौटिय क्वरसी योजना PC महाल 29 मॉडल पर आधा रखती है मौडल में समले छित थे पूजी गद बस्तु हैं छित फैक्टरी उत्पादे तुपो बस्तु से छित लगू इकाई उत्पादन छित और घरेलू उद्देव छित दूतिय यह उजना के समय क्या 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 काम हुए इसमें आपका रावर किला ओडिसा बिलाई चतिजगर दो यह उजना भारती अर्थवस्ता को आत्म निर्वर बनाने तथा सुर्थ बनाने के लक्ष्ट के साथ लागूई अब यहां देखिए आप लोग भारती अर्थवस्ता को आत्म निर्वर बना ले यानि कि 1961 के पहले से बात चली आ रही है और आज हम लोग 2020 में खड़े हुए यानि कि आज तक आपका देश आत्म निर्वर नहीं बन सका है समझे रहे हैं इसी तरह आप गरीवी का देखते हैं यह गरीवी तब से बोली जा रही है टारीक लिए लेकिन अभी भी बनी हुई है तिती यह उजना के पिलान मोडल का इस पर श्टूल नहीं था किन्तु इस यह उजना पर महाल नौबिस की चार चेत्रिय मोडल डॉक्टर सैंडिक के डेमोन टेशन पिलानिंग मोडल तथा सुखमय चकवर्ती मोडल का प्रभाव देखा गया है तीसरी यह उजना की बिफलता का प्रमों कारण भारत-चीन यूद्ध आप सभी को पता है कि 1912 में भा पाकिस्तान ने भी हमला बोल दिया लेकिन इसमें पाकिस्तान को अभी तक जितने भी यह उद्धू ए पाकिस्तान भारत की बीच सभी में पाकिस्तान को मुईगी खाने पड़ी फर भी नहीं सुधरता है 1965-66 का सूखा भी इसी समय हुगा फल्सवरूप यूजना अंतरगत मूल इस्तर में बिधी खाध्यानों में कमी बिदेशी बिन्वाय संकट भारी मात्रा में ब्यापार खाती में पिती कूल सेस आधी समस्याओं से जूजना पड़ा फिर आती है पी चतोर्त पंचवर्सी यूजना यूजना का प्यारूप यूजना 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 के उबाद्यक्ष डी और गार्ड गिल ने तेयार किया था चौथी उजना का मुल उद्देश इस्थिर्ता के साथ साथ आर्थिक विकास और आत्मिर्वर्ता की प्राप्ती था इसका उद्देश क्या था चौत्री पंचवर्सी यूजना का इस्थिर्ता के साथ साथ आर्थिक विकास और आत्मिर्वर्ता की प्राप्ती दुत गती से उद्धोगे विकास और आधारवूत और भारी उद्धोगों का पर बिसेश बल दिया गया है समय फिर आती है आपकी पांचवी पंचवरसी उजना यह आपकी 1974 से 1978 तक चली इस उजना का उद्धिस गरीवी निवारण और आत्मिर्थार्था की प्राक्ति होती है देखें गरीवी निवारण आत्मिर्था इस उजना को जंता पार्टी की सरकार ने समय से एक बर पूर्वी समाप्त कर दिया और छटी उजना 1978 से 1978 से असी तक लागू रही जिसे अनवरत इउजना का नाम दिया गया इसका पिती बादन गुनार मिर्डाल ने किया और इससे बहरत में लागू करने का सरे आपका DT लकडवाला को दिया जाता है क्योंकि आपको पता है कि 1975 में इमर्जेंसी लगा दी गई और 78 में आपके यां 78 में चुनाओ गए इसमें इंद्रा गांदी की सरकार राटक चुकी थी और आपकी जंता पार्टी की सरकार बनी थी ठीक है फिराती है आपकी छटी पजवर्शी योजना यह आपकी 1980 से 1985 तक चलती है इसमें क्या का उद्देश था इसका गरीबी निवारण, आर्थिक विकास, आध्मनी की गरण, आत्मने बरता और सामाजिक न्याय योजना के उद्देश थे ग्रामीड बेरोजगारी की उन्मूलत से सम्मदित कायकरम चलाए गए इस योजनाओं में लागू किये गए थे फिर आती है आपकी साथ भी योजना यह आपकी 1980 से 1990 तक रहती है इस योजना का लक्च अनाजयों के उत्पादन में बिद्धी रोजगार के उसरों और उत्पादक्ता में बिद्धी आधुनी की करन, आत्मेरवर्ता और सामाजिक नयाय की मुल्बूतावसक्ताओं को समाहित करते हुए सामाजिक पेडाली की स्थापना आदी इसका मुख खुद देश था बेरोजगारी और साथी गरीवी दूर करने के लिए पहले से चल रही कारिक्रमों के अलावा एक योजना और चलाई गई थी आपकी जवाहर योजना, रोजगार योजना ठीक है यह साथवी पंचवर्सी योजना की समय काम किये गए फिर आई आठवी पंचवर्सी योजना, यह आपकी 1992 से 1997 तक चली आठवी योजना उधारी की अर्द्वेस था के रोम में परडित जॉन डबलू मिलर मोडल पर आधारी थी इसका लक्ष मानो संसाधन विकास था, क्या था? मानो संसाधन विकास फिर आई आपकी नौवी पंचवर्सी योजना, यह 1997 से 2002 तक चली नौवी योजना का मुखुद्दिस मानो विकास के साथ सब, न्याइबून वित्रण और समानता के साथ विकास करना था इसमें साथ बुनियादी नियूंतम सेवाओं पर बल दिया गया इसमें आपका सुद्ध, सेवाओं में सुद्ध, फेजल, प्रात्मिक स्वास्त, प्रात्मिक सिक्षा, घर, बच्चों के लिए पोसका, गाओं और बस्तियों तक सड़क, गरीमों के लिए सारुजनिक वित्रण विवस्ता, बेहतर करना, इसका उद्देश था उसके बाद आई आपकी दसभी पंचवरिसी योजना, एसन 2002 से 2007 तक चलती है, अधिक व्यापक, आगत निर्गत, मौडल पर आदारी थी, योजना अंतरगत 5 करोड रोजगार, एक करोड रोजगार बार्शीक दर से अउसर का सेजन करने की बात के लिए, दसभी योजना मे सरवादिक बल किर्सी विकास पर था, जबकि उर्जार पर सरवादिक बैह रहा, यानि कि बल दिया गया था किर्सी विकास पर, लेकिन सबसे जाना इस समय खहच हुआ आपका उर्जा पर, फिर उसके बाद आपकी आती है ग्यारी वी पंचवरिसी योजना, ये 2007 से 2012 तक चल ये मात्पून है आपके लिए, 2012 से 2017 तक चलती है, बारेवी पंचवरिसी योजना का उप सीड शक, इसे याद रख लीजे उप सीड शक को, तीब धार्णी है और अधिक समावे सी विकास, क्या है समावे सी विकास, यानि कि इस तरह से उप्योग करना संसातनों का कि अंगल आनेवाली पीडी के लिए, बना रहे हैं, ग्रामीड भारत में 12 पंचवर्सी योजना के अंतर तक, 50 पितियसत ग्राम पंचवर्सी योजना की अंतर के 90 पितियसत भारतिये परिवारों में बेंगिंग सुगधाओं को पहुँचाने का लक्ष रखा गया, पर्याबान के छ पितिसद तक कम करने का लक्ष है इसमें लेकिन आपको पता है कि 2017 में से भी खतम करती जागए इनसे questions आपके इस table के रूप में देख लीजिए इससे questions आपके सभी बन जाएंगे अगर आते हैं तो बारत की पंचवर्शी उजना हो गई यह उजना का काल में विकास लक्ष था और बास्तविक ओसत यानि कि आप कहते हैं कि एक साल में हम एक काम कर लेंगे हो सकता है उसे जाना टाइम लग जाए तो उसकी बात की जा रही ह और प्रात्मिक्ता की छेत यानि कि सबसे जाना जिसे प्रात्मिक्ता दीए पहली आपकी उन्निस सो इंक्यावन से चपन की बीच रहती है इसमें विकास की विकास का लक्ष रखा गया था 2.1 यानि कि दो दसमलों एक पितिशत का लेकिन यह बास्तविक ओसत उगा तीन दस दोसरी आपकी उन्निस सचपन से एक सट के बीच रही इसमें आपका चार दसमलों पाच पितिशत का विकास लक्ष रखा गया था लेकिन यह प्राप्त हुआ चार दसमलों दो साथ यानि कि चार दसमलों 27 यानि कि जितना लक्ष रखा था उससे कम ही प्राप्ती भी यह सब्सक्राप के भारी उद्द्यवगों चेकसा इवं सवास्त को मुद्दा बनाए गया था तीसरी आपकी उन्निस सट से श्यासट के बीच रही यह आपकी पांत दसमलों 6 कितना पांत दसमलों 6 रखा गया था लग्ष और मिला कितना है दो दसमलों 84 यानि कि इस्तिति हमार भी बहुत बूरी रही सुक्मनी चक्वर्ती और जेस सैंडी सुबर मंडियम इसके मोडल पर आदे इसमें खाद्यान उद्दोगों को बढ़ावा दिया अब आप देखते हैं कि 66 में यह बंद हुई उसके बाद देखा है आपने 69 तक खाली रहा यानि कि इसके बीच रोग 240 असोक रुद्ध और एस मैनी इसका मोडल आदारित किरसी एवं सिचाई पर इसका जोड़ दिया गया पांच भी 1974 से 89 तर चार दसमलो चार पितिसत कर लक्ष रखा गया मिला कितना है चार दसमलो और नो यानि कि ठीक इस्तिती रही डीपी धर इसके मोडल की आदारिक जन् सब्सक्राइब पर द्यान दिया गया चाटी यह उजना आपकी उन्नीस सी से पचासी की वीश चलती है यह आपका पांच दसमलो दो का लक्ष रखा गया और पांच दसमलो चार पितिसत प्राप्त हुआ यानि कि सही इस्तिरोई इस ग्रोथ मॉडल पर आदारिक दिया आग आपके पेड़ों मुखर्ची मॉडल पर आदा रहे थी यानि कि इसमें भी आपकी इस्तिती खाद्यान और उज्जा इसका प्रात्मिक छित था आटवी यह उन्नीस सो देखिए इस बीच में आपका देखा होगा आपने तीन बार आपकी बीच में रोक दी गई थी किसी का 5.6 का लक्ष रखा गया और 6.6 प्रात्मिक जॉन डबलू मिलर मॉडल पर आ रहे थी इसमें आपका मानव संसाधन और स्वास्तिवां रोजगार विकास पर प्रात्मिकता दी गई फिर आपकी नौ भी है 1997 से 2002 के बीच 6.6 6.5 का लक्ष रखा गया था 5.70 की मिला है लक्ष तो गाटा भी में रहे हम लोग आगत निर्गत मॉडल पर आधा रिप्ति इसमें रोजगार गराम विकास और सामाजी व्यक्ति पर ध्यान दिया गया दस भी 22 से 2007 की बीच 7.9 का लक इसी पर आधा है रोजगार उल्जा सुरक्ष सुधार और सामाजीक सरचना का विकास पर लक्ष रखा गया 11 वी आपकी 2007 से 2012 की बीच विच रूगा 9.9 का लक्ष रखा गया था लेकिन 9.30 का लेकिन मिला है बास्तविक 7.9 पर प्रोफेसर सी रंग राजल इवनाय का प्रप इनी मोडल पर आधारिती ती पितर और अधिक समावी की विकास पर ध्यान दिया गया 12 वी पंचवरसी में आपका 8.30 का लक्ष रखा गया था लेकिन रोख दी गई तो इसका कोई परड़ाम नहीं निकला यह उजनाय का पत्त पर आधारिती ती विधार्णी और अधिक समा आधियों को वित्तिय हस्तांतरण के लिए दिसा निर्दे सुजाने हितु वित्तायों यानि की फाइमेंस कमीशन का गठन किया गया समिधान के अनुछे 280 में यह विवस्था की गी कि राष्ट प्रित्ती तुवारां पितेक बर्स की पश्चात या फिर उसते पहले आबस् पर उससे पूर्व एक बित्तायों का गठन किया जाएगा जिसके अध्यक्च के अत्रिक्त इसमें चार सदस होंगी एक अध्यक्च और इसमें चार सदस होंगी ठीक हो एक बात यहां याद रखिए आप लो जैसा कि आप सभी जानते हैं कैंद के पास आय की सिरुत अधिक ह और राज्यों के पास कम है तो राज्यों को जो इसमें से बटवारा करने के लिए आपका बित्तायों बनाया गया है इस आइटिकल को भी आपको याद रखना है दोसो असी आइटिकल की ते इसका प्रावधन किया गया है क्योंकि कई बार पूच लेता है बित्तायों का प् कर तब होगा कि वैराष्ट पती को निमलिखी संबंद में अपनी संस्तोतियां यानी की साहता करे या सलाय दे के अंदर तथा राज्यों की बीच बिभाजनी है करओं से प्राप सुद्ध राजर से कवित्रन तथा इसमें विविन राज्यों का हिस्सा क्या होगा उसके बारे में भारत की संचित ने दी मैसे राज्यों की दिये जाने वाले अनुदानों के लिए सिध्धान सुद्रण वित्ताय वित्धित में राष्ट पती द्वारा आयोग को बिनिर्दिष्ट निर्दिष्ट किया गया है कि अन कोई मामला इससे वित्तायों यानी की वित्ति से सं थाथ यह ँचे लेगए कि आये कर तत्था अन्य करों का विफाजन तत्थाम्स पितरण दूसरा है अनुदान तीसरा है संग्द्वारा राज्यों के लिए दिए गए राज्यों के लिए लिए घ्रेड यौर्ज़्य वारत भारत की वित्ताइब हुएं क्रमांग की आनी की पहला दूसरा गठन जिस वर्स में इसका गठन हुआ है यह अद्धिक्ष का नाम है वो किरियानवर्ण वर्स हो गया है रिपोर्ट देने का वर्स हो गया है पहला आपका बना उननिस सो इंक्यावन में तो पहले अद्धिक्ष थे केसी ने होगी, ये कई बार पूछ लिया गया है, पहले बित्याई प्रियद्धिक्ष कों थे, केसी ने होगी, ये 1951 में गठे तुगा, और इसकी किरियान बर वर्स रहा है, कितने वर्स से कब तक के लिए, 1952 से 1957 तक के लिए बनाए गया था, इस अद्ध्यक्ष थे, único 1961 में इसकी रिपोर्ट सौपी, तीसरा आपका निज़ोसाथ में बनाए एक चन्दा इसकी अध्यक्ष थे, 1962 से 1962 तक इसने कार किया, lasted 1961 में अपनी रिपोर्ट सौपी, 1964 में इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर पीवी राजमनार 1966 से 69 तक इसने कारी किया 1965 में इसने अपनी रिपोर्ट सौपी पाँच बाप का 1968 में महावीर त्यागीश के अध्यक्ष थे 1994 से 74 तक और 1989 में इसने अपनी रिपोर्ट सौपी थी फिर चटबा आपने देखा है चटबा थे 1972 में इसका गठन किया गया ब्रह्मानंद रिडीस के अध्यक्ष थे 1984 से 89 तक इसका समय रहा 1973 में इसने अपनी रिपोर्ट सौपी फिर साथ बाए 1987 में इसका गठन किया गया J.M.S.E.L.E.T. इसके अध्यक्ष थे 1989 से 84 तक इसका समय रहा 1978 में इसने अपनी रिपोर्ट सापी आठवा 1983 में बना YV चोहान इसके अध्यक्ष थे 1984 से 89 तक इसका कामरा 1984 में इसने अपनी रिपोर्ट सापी नबाब का 1987 में NKP सालवे इसके अध्यक्ष थे 1989 से 1995 तक इसका कामरा 1989 में इसने अपनी रिपोर्ट सौपी दसवाब का 1992 में के सी पंद थे इसके अध्यक्ष 1995 से 2000 की बीच इसका काम रहा इसने अपनी रिपोर्ट 26 नवंबर 1994 को सौपी थी 11 अबाब का बनता है 1998 में एम खुसरो इसके अध्यक्ष थी सन 2000 से 2005 तक इसका काम रहा 31 अगस्त 2000 को इसने अपनी रिपोर्ट सौपी बारेबाब का सन 2002 में आये दोक्टर सिंग सी रंगराजन इसके अध्यक्ष थी 2005 से 2010 तक इसका काम रहा आगा और 31 नवंबर 2004 को इसने रपोर्ट सौंपी थी, 13 अबाप का 2007 में बना, इसके अद्धिक्ष थे Dr. B, Dr. Vijay L केलकर, 2010 से 2015 की बीच इसका काम रहा, 31 देसंबर 2009 को इसने रपोर्ट सौंपी, 14 अबाप का 2013 में बना, इसके अद्धिक्ष थे YB, रेटी, 2015 से 2020 तक इसका काम है, और 31 अक्टूबर 2014 को इसने रपोर्ट सौंपी, जो 2017 में 15 अबाप का बढ़ा, इसके अद्धिक्ष थे NKC, कौन है? NKC, और इसका काम है 2015 से 2000, 2020 से 2025 तर, ठीक है, काम इसका है, तो यह है आपके वितायव, 15 वे का नाम याद रखी, 14 के बाप, वे का भी नाम याद रखी, कई बार पूच लेता है, 15 वे वितायव के अद्धिक्ष आपके NKC, कौन है NKC, फिर चलते हैं आप लोग बजट, बजट सब आप लोग, राज्जों में भी बजट पेस होता है, और कहने सरकार में भी, आपका बजट बनता है, आप अपने घर का भी बजट बनाते हैं, यानि कि सीधा समतलब है बजट का, कि आपकी जो आय है, और जो ब्या है, उसका एक अच्छे से नियूजित बनाना, कि मतलब आपके हाँ अगर 10 रुपे आया है, तो उस 10 रुपे में पूरा घर का काम चल जाए, इसी के बारे में नीतिया मनाना, यही बजट का काम रहता है, आप लोग भी अपने देनेक चरया में भी बात करते रहते हैं, कि मेरा इस महीने का बजट बिगड चुका है, तो जो आप देखते थे, चमड़ी के थेले में इसी लाया जाता था, वायरत्मान अरत में सरपितम इस सब्द का प्रियोग दा बजट ओपिन नामक बैंग राचिना में सर रावर्ट वालपूल के संदर में किया गया था, सन 1773, सन 1773 में बैटिस बितमत्री सर रावर्ट वालपूल ने संसत की समक्त पेश करने के लिए अपनी बित्तिय पिस्ताव चमड़ी के थेले से निकाली थे, सन 1773 में, उसी समय से बजट सब्द का प्रियोग सरकार की बारसी का बै कि विवरन के लिए किया जाता है, याद रखिए आप, समीधार में आपके बजट सब्द का उलेक नहीं किया गया है, समीधार में बारसीक, बै की बारे में, आय बै की बारे में बात की गई, बार्सित सब्द का यूज किया गया है और बजट आप लोग समीधान में इसका प्रावधान नहीं है सब्द का सामान सब्दों में बजट भवेश के लिए की गई वह यूजनाय जो पूरे बर्स की राजस एवं अन आय तथा खर्चों का अनुमान लगा कर बनाई जाती है जिसमें वित्तिये मंत्री के द्वारा सरकार की समख्ष अपनी बैय कानुमान लगा कर आने वाली वर्स के लिए कई उजनाय बना कर जनता के सामने हर वित्तिये वर्स के द्वरान पिस्तुत की जाती है आप याद रखिए आर्थि क्सर्वेक्ष हुमेजा जासे अभी आपका बजट हुआ तो यह 2021 2021 के लिए लेकिन आर्थिक क्सर्वेक्ष जुआ थे एक चमाउय में वह आपकी का स्वार्थ ना हो सरकार द्वारा बजट में लोगों लोग ब्यापार संकार के देश वहुराश्टिय संगटन के लिए एक ब्यक्ति परिवास हमों के लिए अच्छे से अच्छी योजनाई बनाई हो गई हो खर्चे एवं निवेश किये गए हो भारत के पहले बजट को पि जेम्स बिल्सन को पहली बार बित्त विसे सके जेम्स बिल्सन को वायसराय की कार्कारणी का बित्त सदस नियुक्त किया गया था यानि कि एक तरह से आप सकह सकते हैं कि बित्त मंतरी से नियुक्त किया गया था जेम्स बिल्सन को भारतिय बजट का संस्थापक में भानते है questions पूछेंगा आप से कि भारतीय बजट का संस्तापक किसे मानते है James Robinson को 1860 के बास से पिती वर्ष देश की बित्ती एस्तिती का वेवरण पिस्तोत करने वाला बजट हुआ इसराय की परिश्यत में पेस किया जाने लगा लेकिन उस समय भारत गुलाम था इसलिए बजट पर भारतीय पिती ने दियों को बहस करने का अधिकार नहीं था यानि कि वही अधिकार उनीक अधिकारे हुआ यह जो अंग्रेज अधिकारी हुआ करते थे उनीक अधिकार था इस पर बात करने का हम लोगों को बहस करने का दिखा नहीं था जिस तरह आप देखते हैं अभी दोनों संस्थाओं में आपका देखते हैं कि राजिसभा लोगसभा में बहस होती है बजट पर तो इस तरह का पहले फिरावदान नहीं हुआ करता था बारतिय सम्मिधान के नुच्षेद 112 इस आर्टीकल को याद रखना है बारतिय सम्मिधान के नुच्षेद 112 में भारत में केंदरी बजट को बारसिक वित्त्रण वित्तिय विवरन सब की रूम में बिन्ने इंडिस्ट किया गया है यानि कि यह सबहाओ उपियोग किया गया है आपकी समयनानिय में बार्षिक वित्तिय विवरण जिसे राष्टपती पितेख विवर्ष के दौरान राजिसवा और लोकसाबा के समख्च बार्षिक विवरण फरवई के अंतिम कार दिवस को रखवाते हैं जिसमें सरकार के गदवर्स की आय प्राप्ति और बैय जहां होगा उसका बैवरा होता है भारतिय वित्वर्स की सुरुवात एक अपरेज से सुरूम होते हैं कब से एक अपरेज से बजट को लागू करने से पूर्व संसाद्वारा पास करना आवसक होता है बजट का उद्देश की बात करने कि किस उद्देश से इसे बनाए जाता है पिछेएक बस के लिए सरकार पूर्व में ही योजनाय बना लेती है जिसमें सरकार की आये कि सिरोथ जैसे बिन बिन करों की वसूली या टेक्स या फिर राजस से आये सरकारी फीस जुर्माना लावांस दिये गए रिट पर व्याज आदी सभी आये और इन आये को बापस जनता के लिए लगाना बजट का मुख कुद्देश होता है आर्थिक वेकास की दर से बिद्धी करना गरीवी एवं वेरोजगारी को दूर करना आसमानताओं को दूर कर आये का सही ए उजनाओं में उप्यो करना बाजार में मूल एवं आर्थिक इस्तिरता बनाए रखना इसका उद्देश है अन्ने सभी छेत्रों जैसे रेल, बिजली बिद्ध, अनाज, खादबदा, बैंकों के लिए भी फंड करना इसका मुख उद्देश रहता है अगर हम लोग बजट के पिरकार की बात करें यानि कि कितने तरह के बजट होते हैं तो मत क्रम बजट इसको परमपरागत बजट भी कहा जाता है क्या कहते हैं परमपरागत बजट के इस पिकार का पेणाली का विकास अठारवी सताथी में हुआ था इस बजट में बस्तूओं या फिर मत का मत अधिक होता है उन मदों या बस्तूओं पर खर्चे से क्या उद्देश हांसल होगा इस पर नहीं इस पिकार के बजट का उद्देश पिदायका द्वार ज़ी करें हुए है कहां अमेरिका में इसे पहले किरियासी के लिए आपकर कार्यकराब बजट भी कहा जाता था सरव्पितम यूवान आयोग ने इसे निस्पाधन बजट कहा था निस्पाधन बजट में मत कि बजाय, खर्चे के उद्देश को ध्यान में रखा जाता है, या पितेक कारिक्रम और गतिवीदी को बास्तविक निस्पाधन और विधिये निवीस पक्षों के बीच संबन्द स्थावित करता है। उसके बाद है आपका कारिक्रम बजट, क्या है कारिक्रम बजट यह बजट पिक्रिया अन्य सुधारात्मक बजट पिक्रियाओं में भी सुधार जहां निस्पादन बजट कारिकों सलता पर बल देता है और सुन आधारित बजट बैक अटोती पर वही कारिक्रम बजट प्रभाव कारिता पर बल देता है एक कार की सभी विकल्पों की संख्या आधारीज दुल्ला इस बजट की मत्कून बिसेशता है फिर आपका सुन आधारीज बजट क्या है सुन आधारीज बजट इसका जनम और विकास अमेरिका में हुआ है इसका रिर्मार्ट पीटर एट पीर ने उननी सो नत्तर में किया जाने से पहले पितेक कारिकरम की आलोचनात्मक समीच्छा की जानी चाहिए और सुनने से प्यारम कर संभूरता दुबारा सही सिद करना चाहिए सामानता बार्सिक बजट वित्त सामानता बार्सिक बजट वित्त मंत्रा लें मैं उनके बांटे के बिभागों द्वारा बनाये जाते हैं जिसकी अंतिम मंजूरी राष्टपती द्वारा दी जाती है जो केंद और राज्यों राजसरका दोनों के सम्मंद में होती है रेल बजट रेल मंत्रा दोनों को एकटा कर दिया गया है कैंदरी बजट सरकार दोनों को पिस्तुत किया गया सबसे बड़ा बजट जो हर बड़ की वक्ति को द्यान में रखकर बनाये जाता है जिसे आम बजट भी आप लोग कहते हैं सामानता इसमें सभी पेकार की प्रावधान होते हैं जो कि बिल के रूम में पारित होते हैं पितेग वर्ष नई बजट के साथ नई नियम और कानून के साथ पारित होते हैं के अंद्रिये बजट के कई छोटे-छोटे प्रावधान जिनके लिए बजट बनाया जाता है जैसे आप समझ सकते हैं के अंद्रिये बजट इसमें आप देखते हैं के अंद्रिये बजट में क सिख्छा किरिशी रख्चा अनप्रावधान बेहती गताय निगम कर सेवा कर इन सबी पर आधारित प्रावधान होते हैं तो रेल बजेट की बात करें इन लोग तो रेल बजेट पेस करने की परंपरा की शुरूआत की प निग्सवे सब्सक्रावधन नहीं था इस समय रेल के लिए धन की विवस्ता आम बजट में से किसी अन्व मंत्राले की तरह से ही की जाती है सन 1921 में इंडियन रेल बित्र समती ने इसे अलग करने की सिफारिस की जिसके पैडाम सुरूप 1924 में रेल बित्र मंत्राले से अलग कर दिया गये तबी से इसके लिए अलग से बजट प्रावधन कर दिया गया भारतिय समिधान में कहीं भी रेल बजट जैसे सब्दों का बढ़न नहीं था परन्तु पहले अनुच्छे 112 तथा 204 के अंतगत रेल बजट पेस किया होता था परन्तु अब कैंद सरकार ने रेल बजट को अंगले अलग से पेस करने की विवस्ता को समाब्त करते हुए 21 सेप्टमबर 2016 को इसे आम बजट में मिलाने का फैसला किया गया यानि कि वर्स 2016 से रेल और आम बजट के अलगन होने की आखरी साल थी 2016 अब इसे एक साथ पेस किया जाता है ठीक है अब अलग से रेल बजट का कोई प्रावधा नहीं है बित वर्स 2017-2018 के लिए केंद सरकार एक ही बजट लाई थी ठीक है हलाकि इसके बापजुद रेल विस सुतन तिकाई के तौर पर काम करता रहेगा बारती बजट के बारे में एक नजर में कुछ मत्मूर्तत थे उन्हें भी देख लिए आजादी से पहले अंत्रिम सरकार का बजट लियाकत अली खाने पेस किया था यह आप से पूछ सकता है यह आजादी से पहले अंत्रिम सरकार का बजट किस ने पीस किया था लियाकत अली खाने यह बजट आपका 9 अक्टूबर 1940 से 14 अगस्त 1947 तक था 26 नवंबर 1947 में पेस किया तो याद रखिए आजाद भारत का पहला बज़ट आरके सर्मुकम चिट्टी साहब ने पेस किया था सबसे अधिक आम बज़ट पूर पिधार मंतरी स्वरगी है मौरारीजी देशाइड ने 10 बार पेस किया याद रखिए किसने सबसे जाना मौरारी इस की बात कर रहा हूं हम लोग तो रामनात कोविंद सहाव हैं आपके ठीक है फिर उसके बाद यह सबन सिंगा वाईवी चोहान सेडी देश मुक इन्होंने साथ साथ बार बज़ट पेस किया पैदार मंतरी मनमोहन सिंग ने वित्त मंतरी के रूम में छे बार बज़ट पे बीपी सींग, सी सुवर्बमन्यम, जौन मताई, आरके सड मुकम सिट्टी दो दो बार बज़ट पेस किया इसके अलावा पंडित जवालल नहरू इंद्रा गांदी, राजीव गांदी, चरन सिंग, एंडी तिवारी, मदू दलवन्ते, एस वी चोहन, सचिन चोधरी ने एक कई बार कुछ लेता है, प्यदान मंत्री के साथ इनों ने बित्त मंत्री का कारभाल भी समाला हुआ थे, इंद्रा गांदी थी नहरू थे और इंद्रा गांदी राजी, चरन सिंग ने एक बार और मुराजी देशाई ने चार मोकों पर उप्यदान मंत्री और बित्त मंत्र के रूम में पेस किया था उस समय की घहलू और आर्थिक परिस्तितियों की बज़शी से पेस किया गया था दूसरा इसी परकार का बजट करादान पिस्ताओ भी किष्णा मचारी अगस्त 1965 में पेस किया इनों तीसरा मिनी बजट बाइभी चोहन चोहन ने दिसंबर 1971 में पेस क आप इसकी भारतीय बजट की पिक्रिया देखे लिए किस तरह से पेश किया जाता है बारत में बज़ट निमने करमानुसार संसिदी के और करों से गुजरता है सबसे पहले राश्पति उसके बाद बित्मंत्री बित्त मंत्री क्या करता है संसत के दोनों सठलों पटलों पर्यानी की सदनों में लोगसभा और राजसभा में पेस करता है यहां इस पर बजट पर पिस्तो चर्चा होती है उसके बाद पास किया जाता है बजट संसत की दोनों सभाओं की समक्ष रखा जाने वाला बारसिक वित्तिये विवरण केंसरकार का बजट कहलाता है इस विवरण में एक वित्तिये वर्ष की अउदी सामिल होती है भारत में वित्तिये वर्ष हर वर्ष एक अपरेल को आरम होता है बित्तिय वर्ष एकत्तीस मार्ष तर बेवरण में बित्तिय वर्ष एतु भारत सरकार की अनुमादित प्राक्तियां और बैय का बेवरा होता है इसमें अब बात करते हैं अनुदानों की मांगें बजट में समलेत बैय के अनुमान को लोगसभादवाना अनुदानों की मांगों की रूम में मद्दान के जरीए सुईकित होना चाहिए इन मांगों को मंत्रा लेवाय करमबद किया जाता है तता पिधेक प्रमुक्स लासेट यी तो पितक मांग पिस्तोट की जाथी कमाने पिस्तोट पिसर्प का है भिस्तोट हो उसके ततफश्या विस्तित अनुमान की तो अनुमान और हो के गदों में बिष्थभाजट करक स नहीं विवरन होता है पिस्तुत करना भारत में राष्टपती द्वारा निर दैधारी तित्थी पर संसद में बजट पिस्तुत कियista बृत्वमंत्री का這種 समंदता दो हो भागों में होता है भाग का देश की सामान आर्थिक शर्विच्छण के के बारे में होता है । भाग जो खा होता है । एक करणधान प्रिस्ताऊ से समद्धीत होता था पूर्व में सामान बजट फरवरी के अंतिम कार दिवस oke लिए शुबह पॉच बज़े पिस्तुत किया जाता था फरतुility 1999 में सालमानता बजट फरवरी की अंतिमकार दिवस को पूरवान 11 बजी पिस्तुत किया रहा है पहले साम को 5 बजए और उसके बाद 11 सुभई 11 बजए इस बरस जिसमें लोकसभा के आम चुनाओ होते हैं को छोड़का बित्तिय बरस के आराम होने से लगवाग एक माय पूर बजट फिस्त किया जाता है चुनाओ बाले बरस में बजट दो बार पहले आपका कुछ महीनों के लिए लेखा अनुदान प्राप्त करने के लिए और बाद में पूर बजट के रोव में पिस्तुत किया जाता है आप समझ सकते हैं पहले आंसिक बजट चुनाओ के समय, चुनाओ वाले समय में, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि एक लिए नहीं रहता है कि आने वाली सरकारी, यानि कि यह जू बरदमन में सरकार है, यही सरकार बना पाएगी, हो सकता है कि इस सरकार को हटा दिया जा जनता के द लोग सभा में बित्नमंत्री के भास्टर्थ की समाप्टि पर वार्षिक बित्ति टीए विवरण के पटल पर रखा जा जाता है। बजट दस्तावीज तो दू वर्स और अंगले वर्स के द्वराने प्राप्तियों और ब्याय की प्रकिती स्पष्ट करने वाला और दो वर्सों के इरुमान में भिन्नता के कारणों को दर्साने वाला एक संचित ब्याक्यात्मक ग्यापन, मंत्रालय यानि कि हर मंत्रालय के प्रावधानों को दर्सान की तुरंद बाद पुना इस्थापित किया जाता है इसके साथ ही ग्यापन पिस्तुत किया जाता है जिसكنपीढिक जिससे विध्यक के उबंदों और देश के बित्ति पर इसके प्रिवाव को इस पश्ट दिया जाता है। बित्त विध्यक, धन विध्यक। लेखानुदान लेखानुदान क्या होता इसमें? बजट पर चर्चा इसे फिस्तुत किये जाने की कुछ दिनों बाद आरम होती है एक लोकतांत्रिक धाचे में सरकार संसत को बजटी प्रावधन, प्रावधनों और कराधान के लिए बिभिन प्रिस्तावों पर चर्चा करने का फूर अवसर देने के लिए उत्सुक रहती है चोकि संसत नए वित्ती वर्ष के आरम होने से पहरे संपूर बजट पर मद्दान नहीं करावाती अताह देश के पिसासन को चलाने के लिए सरकार के पास परियाप्त वित्त उपलब्द रहने की आवसकता पनी रहती इसलिए लेखा अनुदान के लिए एक विसेस उबंद किया जाता है जिसके अंतरगत सरकार उतनी रहनरासी के लिए संसप की स्विकिती प्राप्त करती है जितनी बर्स के एक भाग के लिए बिभन मदों पर ब्याय हेतो पर्याप्त होती है सामानता लेखा अनुदान की स्विकिती दो माहे के लिए होती है कितने दो माहे के लिए किन्तु यदि किसी निर्वाचन बर्स में या फिर जब या पूरु मनमान हो कि मुख अनुधानों और विणियों विद्याक को पारित करने में दो महीने से अधिक समय लगेगा तो लेखा अनुधान कि सुईकिती दो महीने से अधिक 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 के लिए भी ली जा सकती है दो Bureau छोपड़ा में पूर ने सुना कि भी कोज्टेश हो होती है तो इसे भी देख लिए लिंगन लोग सवा में बजट पर चर्चा दो चढ़नों में होती है रेल और सामान बजट्ट, दोनों पर सामान चर्चा के पहले चरण के समापत होने के फश्चा सभा एक निष्चित वुदी के लिए इस्तिक्रट कर दी जाती है, यानी कि संसत एक समय के लिए बंद कर दिया जाता है, इस सभावु, इस सभावु, इस आओदी के दोरार पितीविदन देने होते हैं। इस्थाई सम्तियों दोरा अनुदानों की मांग पर विचार किये जानेें, कि पिढ़्याली बर्स रिखे कि मी पैंतालीच सदस होते हैं। इसमें से लोगसभा सदस Ноche Why कि इस्थाई सम्तियों के पितीविदन सलायकारी प्रक्किती के होते हैं नियम 331 विडा की तहले पिती विदन में कटोटी फिस्ताओं की प्रक्किती का कोई सुझाओ नहीं होता है इस्ताइ समतियों की पिती विदन सभा में विश्थतुत किये जाने के परशा सभा चर्चा करते हैं और मंत्रालाय वार अनुदानों की मांग पर मद्दान भी करती है अध्यक्ष द्वारा सभा की नेता की परामर से अनुदाने को ही मांगों पर चाचा और मद्दान ही तुग समय आवंटित किया जाता है आवंटित दिवस के अंतिम दिन अध्यक्ष सभी वकाय मांगों को सभा में मद्दान के लिए पिस्तुत करता है एक बात याद रखी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है इस पिक्रिया को तो राजसभा पर जो लेक्ष्टर डले हुए है उसे आप जाकर देख सकते हैं बजट की बारे में बहतर आपका समझाय गया है हुआ या पिक्रिया आम तोरप पर गिलोटिन के नाम से जानी जाती है लोगसभा के पास किसी भी मान को सुईकिती देने अत्वा सुईकिती देने से मना करने या सरकार द्वारा मांगी गई अनदान की धनलासी में कटोदी करने की भी सकती होती है लेकिन राजसभा में बजट पर केवल सामान चर्चा होती है इसे किसी भी कटोती कबराओदान नहीं कर सकती है इसे कोई अधिकार भी नहीं है यह हनुदानों की मांगों पर मद्दान नहीं करती है कौन राजसभा? केवल उतनी ही धनलासी के संबंद में लोगसभा मिमद्दान होता है जो कि भारत की समेकित ब्याय की रूम में प्रभारित नहीं होती है पे भारित ब्ययाय के अंतरगत आपके ठावा की rाष्पती की परिलबतियां, राजसबधा की सभापती, ओप साभानबती, लोगसबधा की अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, उच्चितम नेयले की नियादीसों, भारत की नियमत्रग और महले के modify जातें तथ भारत की के दोरान सदस्तों के पास बजेट ये प्रावधानों कि आलोचना करना हो साथ ही देश की वित्तिय इस्तिति सुधाने के लिए सुझाओ देने का भी पूरा अउसर होता है यानि कि जो अंग्रेजों के समय में आपको अधिकार नहीं दिये गए थी वो सभी अधिकार अब इ कि भिन्निता की आदार पर या फिर कोई सिकायद व्यक्त करने के उद्देश से सरकार द्वाना मांगी गई धनरासी में कट्वती की मान की जाती है इस तरह के विध्यक को कट्वती विस्ताओं को आप लोग सोचे कि विपक्ष का कोई सदस लाएगा बिन्योग विध्यक बजट विस्ताओं पर सामन चर्चा और अनुदानों की मागों पर मद्दान हो जाने के पशा सरकार बिनियोग विध्यक पुनाह इस्तावित करती है बिनियोग विध्यक का आसा सरकार को भारत की संचित नहीं में से बेय करने का प्रादीकार देना होता है इस विध्यक को उस सभी अधिकार लोगसभा को ही दिये गए राजसभा अगर चाहे तो इस पर संसुधन नहीं कर सकती है बस 14 दिन के लिए अपने पास रख सकती है यानि कि इक अधिकार मिला हुए किसे आपके लोगसभा को इसलिए आप सोचते हैं कि जब आधार विदेयक कोई पिस्तुत करवाना हुता है यानि कि कोई भी विदेयक पास करवाना हुता है तो सरकार क्या कहती है कि उसे धन विदेयक का नाम दे देती है और आरफसानी से इसे पारित किया जाता है बित्त विदेयक सरकार की कराधान पिस्थाओं को मुठ तूप देने की विवस्था करने वाले वित्त विद्याक यिसे सामन बजयर्ट कीई जाने के तुरंथ बाद लोकसवा में पुनाहा इस्थापित किया जाता है को बिनेव विद्यक पारित किये जाने के पश्चाज बिचार करने और पारित करने के लिए पारित किये जाने के लिए दिया जाता है संसत को विद्यक बित्य विद्यक पुनाहा इस्थापित किये जाने के 75 दिनों के बीतर इसे पारिद करना होता है तो आपने सुना हुआ अनुपूरक या अतरिक धनुदान संसद्वान प्रादी के धनराशी की सीमा से अधिक कोई ब्याय की संसित की स्वेकिती की बिना नहीं किया जा सकता है जब भी अत्रित ब्याय करने की आवस्यत्ता होती है तो संसत के पटल पर एक अनुपूरत अनुदान रखा जाता है। जब आपने देखा होगा कि किसी लड़के की नंबर 33 नंबर पास होने के लिए चाहिए औहुं 28 तो उसे कितने पांच नंबर का ग्रेश दे दिया जाता है यानि कि अनुपूरत उसी के बात की ज़र ही उसी था है। यदि एक बित्ती बर्स के दोरान किसी सेवा पर उस सेवा के लिए और उस बर्स के दुस्विकिती धनरासी से यदिक धनरासी खर्च की गई है तो बित्त रेल मंत्री के अतरिक्त अनुदानों की मांग पिस्तुत करते हैं। अनुपूरक और अत्रिक्त अनुदानों के संबंद में संसद में अपनाई जाने बाली पिक्रिया लगबग वही है जो सामन बजट में सामिल कीए अनुदानों के मामले में अपनाई जाती है। राश्टपती के सासान दीन राज और संग राज छित्रों का बजट की बात करें तो राश्टपती के सासान दीन राज जी का बजट लोक सभा में पिस्तुत किया जाता है के असरेगार के बजट के संबंद में अपनाई गई पिक्रिया ही राज जी के बजट के मामले में अध सब्सक्प्राइब कर बाहरμ नहीं निकलना चाहते है जिसे वह आ बाहर नहीं निकल पा रहे हैं इस 3.5 बारशिक बिद्धिदर को हिंदू विकासदर कहा जाता है प्रोफेसर्ग राज किष्ण नहीं 3.5 की इस बिद्धिदर का निर्धार निर्धार भारती अर्वेस था कि स्तोतंता के पश्चात पिथम तीन दसकों के उपलगदियों के आधार पर किया था आपने देखा होगा 1951 से 1961 के बीच की विकासदर आपकी बारशिक बिद्धिदर थी 3.9 कितनी 3.9 1951 से 81 तक रही है 3.5 1961 से 71 तक रही है 1971 तक 3.7 और 1971 से 81 की विच रही है 3.1 समझ रहे हैं तो यह कहानी थी आपके बजट की बात करते हैं भारती किर्षी के बारे में इन्नियन एग्रिकल्चर किसी देश के बिकास में किर्षी चेत निम्नांकित पेकार से युगदान कर सकता है किस तरह से खात्यां तरथा कच्छा माल पैना करनके निर्यात युग आधिक सहजन द्वारां बेदेसी मुद्रा अजित करके बढ़ते हुए बेरोजगारों के लिए सरडार थी गरह की रूम में बढ़ती जन्संख्या के लिए खाद सुरक्छा पिदान करके और पांच बाह उद्वाद के बिक्री है तू बाजार की रूम में आप अभी देख रहे होंगे कि जब से कॉरोना वाइरस आया हुए है तो सभी कामधंदे चौपट पड़ चुके और हमारी वैसे तो अरस्थ व्यवस्ता की हालत बहुत पहले से हमारी बुरी इस्तिती चल रही थी लेकिन उसमें जितनी कमी थी वो आपकी पूरी करदी किस इसलिए आप सोचिए कि खेती है अगर आप सोचिए जिस खेत में खाद्यान ना होता होगा अभी सब ठप पड़ा हुए कहीं से कहीं आयात निर्यात नहीं हो रहा है तो आस दीर तो जन संख्या मुख से ही मर जाती और वैसे भी हमारी देश की जन संख्या इतनी है कि अगर से खाद द्यान ना होता तो एक दो दिन में साख हो जाती स्रमझ रहे हैं दो महीने तीन महीने बहुत बड़ी बात हो जाती है पूरी तरह से आयात निर्या ठप पड़ा हो बालती किर्सी चेत का निस्पादन आज भी बरसा और दच्चेट पश्चे मांसून जून से सेप्ट आज है ऐनल तरह सँाय यानि किर्सी को मांसून का चुगा करना जाता है यानी कि अगर मांसून अच्छा पिछ रा मक्क्ह कपास गंध तिल मोंग फली मोंग सोया हीन आधि याद रखिए कोई बार पूच लिया गया गया कि ये खरीक फ़सल है धान मक्हाख खरीक की है कपास खरीक की है या रभी की, तो आपको याद रखना है, इस अभी खरीब की फसले हैं, फिर आती है रभी, इसकी आउधी आपको नवंबर से मार्च अपरेल तक देखने को मिलेगी, यानि नवंबर माहे में, वो दी जाएगी अक्टूबर नवंबर में, और ये आपकी मार्च अपरेल में क इसके अंतर के तो आपने देखा हुगा, खर्बूज, तर्बूज, ककडी, सबजी आती है, जायद की फसलों में, फसलों के उद्दिश से फसलों को दो, को दो भागों में बांटा जा सकता है, एक खाद फसले, इसका मुख खुद्दिश इस्थानी है, उप्यों की आवसक पूर्ताओं की पूर्ती करना होता है, खाद फसलों में गयों, चावल, मोटे अनाज और दालें आती है, दूसरी में आपकी ब्याबारिक फसलें, या फिर आप लोग इसे नगदी फसलें भी कहते हैं, इसका मुख खुद्दिश बेंच का लाब अरजित करना होता है, नग पादक्ता, दो कारकों पर निर्वय करती है, एक कौन कौन से कारक हैं, देखिए हने, इसमें पहला है आपका संस्थागत कारक, क्या है, संस्थागत कारक, इसके अंदर के भू धारन की पिणाली, जोतों का आकार, लगान का नेमन, मद्धेस्तों का अनूमूलन आदी है, द बाएं, आधुनी किर्सी, यंद आदी आते हैं, बहरत में हरित करांती, तकनिकी कारकों की ही देन है, किर्सी उतपादन और उतपादक्ता को बढ़ाने के लिए एक प्रमुक, संस्थागत कारक, भूमी सुधार है, बहरत में भूमी सुधार की प्रमुक रूप से दो देश कौन-कौन से हैं? पहला है आपका चकवंदी और जोतों की अधिक्तम एवं नियुन्तम सीमा लागू करके लाब कर जोतों की स्थाफना करना ताकि सरम एवं पूजी का अव्य ना होकर भूमी का दे युक्ति-युक्त प्रेयोक की आजा सके। दूसरा देखते हैं आप लोग कास्त कारों में भूमी का पुनर भी तरण करना और पट्टे भी दे गई भूमी की सर्तों में सुधार करना ताकि किसानों का सोशन समात किया जा सके। बारत में किर्सी तथा सिचाई, सिचाई किर्सी में प्युक्त होने बाली सबसे प्रभावी आगत है जो किर्सी में उत्पादन और उत्पादकता को प्रभावी करता है। सिचाई परियोजनाओं को एक नए आधार पर तीन भागों में बांटा जा सकता है। कौन-कौन सी है बड़ी सिचाई परियोजना इसमें आपका 10,000 हेक्टर से अधिक खेती योग कमांड एरिया सामिल होता है मद्द सिचाई परियोजना इसमें आपका 2000 से 10,000 हेक्टर के बीच कि खेती योग कमांड एरिया वाली परियोजना होती है बरानी या फे बरसा पर आधारित खेती, खेती के ऐसी पिणाली जो सिचाई के लिए बरसा की पानी पर ही पूरता निर्वार रहे, जिसमें किसी भी किंतिम सिचाई के साधन का प्रियोग नहीं किया जाए, उसे हम लोग बरानी खेती कहते हैं। चावल जुआर बाजरा, अन्न मोटी अनज दालें तिलहन पटसन, कपाश जैसी फसलें वरानी खेती की रूम में उगाई आते हैं। अगर बरसा हुई तो ये फसलें होगी, वरसा नहीं हुई तो मुस्किल हो जाता है। फिर आप सुनते हैं डीप सिचाई, डीप सिचाई प होकर उपर से छिड़काव द्वारा होता है। आप समझ सकते हैं इस तरह से कि जिस तरह आप लोग देखते हैं कि बूने गिरती हैं उपर से, बरसा होती है, तो उसी तरह से ये भी होता है। या फिर आपने देखा होगा अगर कीट ना सक छिड़काव करते हैं मसीन के उसी दरग्य होती है, ड्रिप सिचाई से पानी की बच्चत होती है, और साथी पिती हेक्टर उपजवी अधिक होती है, फिर आब एक सब्द सुनते हैं, फर्टीगेशन एक ऐसी पदिती है, जिसमें पोसक दत्तों को सिचाई की मात्यम से फसलों को पराप्त होती है, इस राश्टी किर्सकायू इसका गठन सन 2004 में डॉक्टर M.S. स्वामीनातन की अध्यक्षिता में किया गया था राश्टी किर्सकायू का गठन कप किया गया सन 2004 में डॉक्टर M.S. स्वामीनातन की अध्यक्षिता में इसका प्रमुक कारी क्या है? किरसी चेति के बिकास, किरसी चेति की समस्याओं, आदी के उपायों पता लगाना इसका काम है किरसी तक्नीकी प्रवंदन एजनसी ATMA इसका गठन 2005 में किसानों तक नई तक्नीकी और आवसक जानकारी उपलब्द करानी के लिए किया गया किरसी करांती, इसके द्वारा कार्वनिक खेती में सोथ कुबड़ावा और किसी में विज्ञान की सरफसेष्ट तक्नीकों के प्रयोग पर बल दिया जाता है इसका पिती बादक आपका राष्टी किसान आयो के अध्यक्ष डॉक्टर MS स्वामी नाथन द्वारा किया गया थे फिर आप सुनते हैं CADP कमांड एरिया विकास कारिक्रम केंद के द्वारा समर्थेद्य कारिक्रम 1974-75 में चालू किया गया इसका पिरमु खुद्देश चुने हुए बेहत था मध्यम सिचाई परियोजनाओं की सिचाई जमता का तीब और उत्तम परियोग प्राप्त करना था इसका उत्देश इसके अंतरगरत आपका फार्म पर किये जाने वाले अनिक विकास कारिक्रम आते हैं पर आप सुनते हैं तुरे सिचाई लाप कारिक्रम इसे 1996-97 में केंद्रिये रड़ सहायता के द्वारा अपूर सिचाई परियोजनाओं वाले कारिक्रम को पूरा करने के लिए राज्यों को प्रोसायन करने के लिए सुरूं किया गया था किरस्ती बित्त किसान प्रया तीन पेकार कर रड़ लेते हैं कौन-कौन से अल्पकाली रड़ जो 15 महिने से कम आउधी के लिए होते हैं जो किरसक किरसी संबंदी अल्पकालीन आवस्तक्ताओं जैसे बीच- ग्रह कायड के लिए लेता है फिर आप देखते हैं मध्यमकालीन जरड़ जो आपका 15 महिने से अधिक और 5 वर्स से कम के लिए होते हैं जो सामनता पसु खरीदने खेत पर कुछ सुधाल लाने छोटे-मोटे औजारी खरीदने ही तू लिया जाता है फिर रहता है आपका दे भारती किर्शक को रेट प्राप्त होता है उनको दो वर्गों में रखा गया है कौन-कौन से हैं पहला है आपका गयर संस्थागत स्रोथ इसमें हम इस्थानी गिरामीड साहुकारों जमीदारों देशी बैंकर कमीशन एजेंट आदी को देखते हैं दूसरा है आपका चलैकारी संतियां व्यापारिक बैंक चेत्त्रीय गरामीड बैंक भूमी विकास बैंक नावाड आधी आते हैं नावाड राष्टी किर्सी एवं गरामीड विकास बैंक नेस्नल बैंक पोर ऑग्रिकळ्चर एंड रूरल डबलमेट इस संति को याद रखना है सबसे पहले तो आपको सिव रमन संती की संती पर नावाड की स्थापना 12 जुलाई इस डेट को भी याद रखना है 12 जुलाई 1982 को 100 करोड की पैरंबिक चुकता पूंजी यानि कि 50% भारत सरकार और 50% रजर बैंक्ट से की गई थी 1982 में 12 जुलाई 1982 में नावाड अपनी रड संबंदी आवस्तक्ताओं आवस्तक्ताओं की पूर्ती के लिए भारत सरकार रजर बैंक विस्त बैंक एवं अन एजेंसियों से रड प्राप्त करता है नावाड सहकारी संतियों, सहकारी बैंकों, भूमी विकास बैंकों एवं चेत्रिये गरामीड विकास बैंकों को अलपकालीन, मद्यकालीन और दीकालीन रेड उपलब्द कराता है कौन नावार्ड या बैंक कृसी इवं ग्रामीड छेत्रों से संबंदित सभी क्रियाओं का समवन वए एक इकरण और नियंतर्ण के लिए उत्तर दाई भी है नवाड ने जो ग्रामीड साखा अविवस्था में सबसिख सी स्थांता है ग्रामीड साख के संबंद में अनिक महत्मून कदम भी उठाए नवाड में इसमें आपको किसान के डिट कायड का आरम करना तसना सोयम साहता समुहों को बैंकों के साथ जोड़ना पिरमुक रहा है फर आप सुनते हैं RRV छेत्रिय ग्रामीड बैंक रीजिनल रूरल बैंक छोटे एवं सीमान किसानों किर्सी मजदूरों एवं ग्रामीड पेसेवरों को संस्थागर रेड ओपलब्द कराने के लिए हमारे देश में 2 अक्टूबर गांदी जी जैनती को 2 अक्टूबर 1975 को एक साथ पांच छेत्रिय ग्रामीड बैंक उत्तरवे देश में आपका मुरादाबाद गुरकपुर में, हर्याणा में भेवानी राजिस्थान में जैपूर और पश्चे मगाल में माला में इस्थापित किये गए थे इन्हें याद रखिए आप देश के सार्वजनिक छेत्र के बैंकों को यह इदिकार दिया गया कि बेश्चेत्रिय बैंकों को उनकी पूझी में भागेदारी तथा प्यारम्भी के वस्था में संगटनात्मक्द सहोग के द्वारा विवर्तित करें कैन सरका नावाड के मात्यम से इनकी पूझी में 50% लगाती है और इनकी पूझी 15% इस्था राज सरकार का होता है किसका राज सरकार है जिस छेत्र में बैंकिंग सुबधा का आवाओ है वैसे छेत्र में इस्थापना इसका प्रमुक आदार होता है समाज के कमजोर बर्गों को somebody ग्रामीड शेत्रों में सीख बैंकिंग सुबधा इस्था प्रमुक उत्देश है और और बी का फिर आपने सुना एक भूमी विकास बैंक लेंड डवलम्मेंट बैंक इन्हें भूमी बंदक बैंक भी कहते हैं चा कहते हैं भूमी बंदक बैंक एकिसान को दीड कालिक रिड की विवस्था करते हैं इन बैंकों का धाचा दो इस्तर बाला होता है राजिस्तर पर केंद्री भूमी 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 भू अदय कोई और सुनते तमिक स्थान अधिकतर रिदल लेते हैं कि सुरुआत अगस्त 1998 में की लिए यास की इन सस्थानेक किसाने कि प्रभावी पहले या किसानों की व्यापारी बैंकों सहकारी बैंकों तथा चेतरिये गरामिट बैंकों से लिड़ लेनी की सुभधा देता है इस स्क्रीम की विवस्था नावायड द्वारा होती है पर इस क्रीम का क्रियान बन तथा इसके अंतरगत किसानों खुरेड देने में सरवादिक भागेदारी ब्यापारिक बैंकों की रहती है नावायड केडिट कायड की प्रवंदा के काई है जबकि सहकारी बैंक, छेतरिये गरामिट बैंक तथा वो आडिजिक बैंक इसे बाटने की बित्रक एजनसी है किसान केडिट कायड की सीमा करनेधारन, प्राचालापनात्म, जोत, फसल पैटर्न तथा बित्त के आधार पर किया जाता है ऐसे किसान जो 5000 रुपे या पिर अधिक मूल के उत्पादन रिड के लिए आ हैं भी किसान केडिट कायड के हगदार होंगे किसान साख कायड तीन बर्स के लिए वैद होगा, पित्एक निकासी का वुकतान बारे माय की भी इतर करना होगा सस्गहनता क्रॉपिंग, इंटेंसिटी, सस्गहनता का रथ होता है कि एक किरसी बर्स के दोरान उसी खेत पर नई फसल बोई जाए यह सुद बोई गए छेतों और सकल फसल गत छेत के बीच अनपात को अधिक्तम करती है यह भी आपका सही है किसान कॉल सेंटर, कभी तो इस पर जानकारी ले लिया करोगे 21 जनवरी 2004 को किसान कॉल सेंटर आरम किया गया आरम में इससे देश के आठ महानगरों में सुरूं किया गया यहां से किसान टॉल फ्री नंबर इससे याद रखी 1531 इससे सेयर कर दिया करेगे फेस्बूक बाट सम और सब्सपर जिस तरह ऐसे फर्जी मेसेज सेयर करते हो उसी तरह कर दिया करेगे जिससे किसानों को मदद हो सके के मात्यम से किर्सी संबंदी जानकारी प्राप्त कर सकेंगे आप लोग 1531 से वो लेक्निये किसानों को किर्सी संबंदी जानकारी उपलब्द कराने के लिए इंद्रा गांदी मुक्त विस्विध्याले 2004 में ही किसान चैनल की भी शुरुवात की गई थी रूरल नौलेज सेंटर नावाड की मदश से भारा सरकार ने देश के ग्रामीट चेत्रों में रूरल नौलेज की स्थापना की है इस केंदों में आदुनिक सूचना पुरुदक की एवं दूर संचार तकनीक का व्यव किसानों को वांचित जानकारी उपलाब्द कारा इनलिक के लिए किया जाते है अब इन मैंसे अधिकतर के बारे में किसानों को पता ही नहीं होगा पता यह अपने खाने से इन्हें फोर्सक नहीं मिलती है राष्टिय किसान आयवकी सिफारिसों पर एक एक लाग रुपी की लागत से कुल एक हजार नौलेज सेंटर इस्थापित किया जा रहा है इस पर आने वाली लागत का ग्रामीड आधार भूस सरचना विकास को से धन्रास सरकार द्वारा दी जा रही है प्यारम में यह सेंटर आपका राजिस्थान तमिलाडू उत्राखन महराष्ट करनाटा गुजरात रांदपित इस पश्चे मंगाल में इस्तापित किये जा रहे हैं यह सबसे बड़िया कुश्चन्स बनते हैं है भारत में हरित करांती हरित क करांती का सरे मैक्सिको के क्रिसिव जानेग डॉक्टर नॉर्मन की बौलाक को जाता है इन्हें हरित करांती का पिता भी कहते हैं आप नामकरन बिलियम गौर्द्वारा किया गया याद रखें बिलियम गौर्द्वारा हरित क्रांथी सब्द का नामकरन किया गया हरित क्रांथी को आगत क्रांथी और वीज उर्वरक या फिर सचाई क्रांथी के नाम से आप लोग जानते हैं अगर भारत की बात की जाए भारत मे पितम हरित करांती को लाने का सरह किसे जाता है? डॉक्टर स्वामी नातन साब को इन्हें भारती हरित करांती का जनमदाता यानि की पिता कहा जाता है बारत में पितम हरित करांती 1966-66 से प्यारम हुई और दूसरी हरित करांती आपको 1983-84 में देखने को मिली में पिर्थम हरिद क्रांती की बात करें तो इसका चेत रहा है पंजाब हर्याणा बष्टमी उत्तर पिदेश काaison हुझ पास्च मंगाल व εδώा अभः उत्तर पिदेश और पूर्वी उत्तर पिदेश देख गए हरिद क्रांती का सरवद्दी पिराहँ प्रभावव के ग्य हुँ और चावल परीर पढ़ा था इसका ही उत्पादन बढ़ा था हरित क्रांती को नई किर्सी युपती भी कहा जाता है हरित क्रांती में रसायनी कुर्वरक उन्नत पीच कीटनासक का प्रयोग बहु फसली कारक्रम सिचाई का विस्थार जलसंसाधन प्रबंदन यंदी करन पहुत सरक्चन आधी का उन्नत प्रयोग संबले थे हरित क्रांती से किर्सी एवं उद्यव का संबंद घनेष्ट हुआ है और बाजार पेरित उत्पादन की प्रविद्धी बढ़ी है हरित क्रांती का संबंद संस्थागत पक्ष से ना होकर तकनीकी पक्ष से था किससे तक क्रांती की बात करने तो दूती हरित क्रांती की सुर्वात 2006 में की गई इसका मुख़ुद्द देश 2015 अधा क कятно को द्गना करने गा था पहली हरित क्रांती की सुर्वात 1960 के दाशक में की और इसके बांचित पाइड़ाम भी निकली है उत्पादक्ता में काफी बिद्धी खास कर अक्तिय अधिक और वरक एवं कीटनासकों के प्रयोग से दो स्पईडाम भी दिखाई देने जली। आप समयसा समझिए कि जिस तरह से एक सिक्खे के दो पहली होती है, तो हर काम के दो पहली होती हैं, एक नुकसान होता है, एक लाव होता है, तो कहीं लाब अधिक हो जाता है कहीं हानी अधिक अगर लाब हुआ तो आप लोग हानी को भूल जाते हैं नुकसान को लाब को ही देखते हैं किसानों पर इसका बुरा प्रभाव पढ़ने लगा अताह नीती निर्माताओं एवं राष्टिये किसान आयोग की सहमती से किसी के छित में नई पहल की गई जिसे नई हरत हरितकरांती नाम दिया गया ऑपरेशन फ्लेड डॉक्टर बरगीच कुरियन इसके प्रमुक सूत्त धाल थे जिन्होंने विस्ट के इस सबसे बड़े सामनवित डेरी विकास कारकरम की सुरुवात की याद रखिए डॉक्टर बरगीच कुरियन साहब को सन 1964-65 में सरप्तं सगन पसू विकास प्रोग्राम चला एगा कव 1974-65 में जसके अंतर का सुईत करांती लाने की पसू मालिकों को पसू पालन के सोधिय तरीखों को अपना लिए प्रोसायत किया गया इस सुईत करांती को गती पिदान करने के लिए 1970 में राष्टी ये डेरी विखास वोर से ओपरेशन फिलेट यानि कि सुईत करांती पैरम की लिए आरम में ओपरेशन फिलेट दस राज्यों में भारत में सुरूं किया गया था अभी तक Operation Flat की तीन चरण पूरे हो चुके हैं इसके अंतर कर देरी उद्धिवों के सरचनात्मक ढाची का विस्तार और आधुनी की करन्ट किया गया किसानों को कीमत जोकिम से दूर रखने के सरकार पितेक फसल वर्स के प्यारम में नियूंतम समर्थन मूल के MSP की घोशना कर देती है अगर याद रखिए यह केवल आप सरकार को देंगे फसल अपनी तभी मिलेगा आप सोचें कि आप किसी अपने व्यापारी को देंगे तो इसका पाइदा नहीं होता है किर्सी लागत एब मूल आईव उननीस सो पैंसट में तब उननीस सो पैंसट में भारत सरकार ने किर्सी आयोग की स्थापना की थी कमीशन और एग्रिकल्चर कोश्ट एंड प्राइज यह आयोग विविन किर्सी उत्पादों के लिए उनकी बुआई के समय निउन्तम समर्थन कीमत बसूली कीमत और जारी कीमतों की गोशना करती है जब आप फसल बोते हैं उसी समय इसकी गोशना कर दी जाती है इससे क्या होता है कि आपकी फसल ना तो सस्ती होगी इससे बिकेगी और ना ही आपको घाटा हो नेउन्तम समर्थन कीमत वह कीमत है जिससे हर साल, हर हाल में सरकार के रिसकों को उनकी फसल के लिए देने की गोशना करते है चाहे फसल का अधिक उत्पादन से उसकी मांग कितनी भी क्यों न घट जाए जारी कीमत विविन खाद पदार्थों का सरकारी विक्रेम भूले तथा इसी कीमत पर सरकारी उचित दरवाली दुकानों की साहता से गरीब जन्ता को खाद समगरी उपलब्द कराती है सोसाइटी आपनों नाम सुनते हैं कोटा यही काम करता है किसी फसल के लिए अदा की गई बास्तविक सरकारी कीमत को वसूली कीमत कहती है सरकार इसी कीमत पर व्यापारी कमेडि मंडियों से विवन उपजों को मांग एवं पूर्थी के अधर पर खईबती है मारच 1985 में किरसी कीमत आयोक का पुर्णिक्टन करके इसका नाम करन किरसी लागत येवं कीमत आयोक कर दिया गया वह आयोक किरसी आयातों की लागतों येवं किसानों की उचित पिती फल पर विचार करने के बाद निवंतम समर्थन मूल की संस्तोती सरकार को करती है फिर आप सुनते हैं मूल इस्थरी करन कोस इस कोस की स्थाबना फरवरी 2003 में की गई थी मूल इस्थरी करन के लिए बिगत वरसों के अंतराश्टी मूल के चल माध्द के द्वारा बेंचमार्क मूल का निर्धारन किया जाता है इस योजना कलाब चार हेक्टर तक के जोतों के धारक उठा सकते हैं किवल चार हेक्टर के तक की जोतों के धारक फर आपका भारती किरसी अनुसंदान परिशत 12 सरकार की किरसी मंत्यालाए की किरसी अनुसंदान एवं सिक्छा की अंतरगत भारती किरसी अनुसंदान परिशत एक स्वायब संस्ता है Royal Commission की किरसी रिपोर्ट की अनुसार अनुसरन में Society Registry करन अधीनियम 1860 की तर पंजी के तोर 16 जुलाई 1939 की स्थापित सुसाइटी का पहली नाम Imperial Council of Agricultural Research था क्या था? रिसर्च था इसका मुख्याले आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा यह परिशर्द भारत में बागमानी, मत्सकी, पसुविज्ञान सहिस किरसी किछेत में समनवय, मार्गदर्सन अनुसंदաन प्रिवंदन, सिक्छा के लिए सरवुच निकाय भारत में किरसी अनुसंदान परिशर्षन ने देश महरेक करांती लाने और उसकी बाद किरसी में निनतर विकास में अपने अनुसंदान और पुरुदुदुकी विकास में अग्डिमोविया ने भाई है परिशत के अंतरगत देश बर में संतान में भारती किर्सी अनुसंदान और त्रेपन किर्सी विस्तुविद्ध्याले कारगत थे देख लीजे इने यह हैं आपकी इस संस्थान हो गया और इनका संस्थान हो गया बारती किर्सी अनुसंदान संस्थान वंडेक जाम में इनी से कुश्चन से अधिक पूंच जात किरसी अनुसंधान और प्रिवन्धन अकादरी रहो फैदराबाद में मिली हैं किहां बार्ति किरसी 의ाद की अनुसंधान के और संप्र कानपोर स्थानाइक परवर्तिया ऐ किर्सी अनुसंधान संस्थान ये अलमोडां में देखने कुम लिए क्रमादार honesty मसाला अनुसंधान संस्थान अपकाली कट में देखने कुम लिए काथ राश्टिये डेरी अनुसंधान संस्थान एक कर्auenल में देखने कुमलिगा लीची अनुसंधान गेंद मुझभफरपुर अंगूर अनुसंधान केंद पूड़े महराश्ट क्यंद्रिये कपास अनुसंधान केंद नांपुर केंदरीय बटसन एवं संबध रेसानुद अनुसंधान संस्थान बैरकपूर बारतीय चिकिसा अनुसंधान संस्थान इज्जित नंगर उत्तरपदेश केंदरीय सुस्क छेत अनुसंधान संस्थान जोथपूर बारती मुद्रा विज्ञान संस्थान भोपाल, MP केंद्रिय किरसी अनुसंधाल संस्थान पोर्ट बिलियर केंद्रिय रोपर फसल अनुसंधाल संस्थान कासर गोड केंद्रिय 22 अनुसंधाल संस्थान हिसार केंद्रिय किरसी अभियांत की संस्थान भोपाल केंदरीय मत्सकी सिक्षा संस्थान मुंबई केंदरीय तमाकू अनुसंधान संस्थान राजा मुंदी नीवु बर्गीय फल अनुसंधान कें नागबो केंदरीय सुस्क भूमी किर्सी अनुसंधान संस्थान हैदराबद केंदरीय आलू अनुसंधान सस्थान ये मिलेगा आपको सिमला भारतिय बागवानी अनुसंधान सस्थान बैंगलो भारतिय सब्जी अनुसंधान सस्थान बरारसी केंदरीय पक्छी बिग्यान अनुसंधान सस्थान इज्जित नगर राष्टिये मिर्दा सर्वेक्चन एवं भूमी उपियो नियोजन बीरो नांगपूर क्यांदरिये भेड एवं उन अनुसंधान संस्थान अम्बीका नगर क्यांदरिये मिर्दा एवं जल सनक्छन एवं पिसीक्चन अनुसंधान के संस्थान देहरादू केंद्रिय सोस के बागवानी संस्थान राष्टिय परसान एवं समद्रेशा प्रोधुकी अनुसंधान संस्थान कोलकाथा राष्टिय पादप अनुवानसिक संस्थान संसाधन बीरो नई दिल्ली में देखने को मिलीगा केंद्रिये समुद्री मत्स की अनुसंधान संस्तान एक कोची में देखने को मिलेगा केंद्रिये मत्साय परोदुकीत के संस्तान एक कोचीन में देखने को मिलेगा ठीक है फिर आपका कमांड विकास कारिकरम कमांड चेत विकास कारिकरम बर्स 1974 पचेतर में चलाए गया जिसका उद्देश देश की चैनित बेहद एवं मध्यम सिचाई परियोलिना का समचित उपयोग सुनिचेत करना था मौटी अनाजों में जुआर हो गया बादिरा मक्का, रागी, मिलेट को सामिल किया गया इसके समय इसके तरह ठीक है फिर आपने सुना होगो नेफेड किरसी उपजों के विपड़न ही तु सहकारी छित्रों में राष्टी इस्तर पर राष्टी किरसी सहकारी विपड़न की स्थापना की इसका प्रमोक कार चुनी हुई किरसी वस्तुओं से प्राप्त करना, बित्रण करना, निर्याद करना और आयात करना किरसी उपजों के भंडारन की सुविधा उपलब्द कराने के लिए 1956 में राष्टीय सहकारी विकास एवं भंडार, भंडागार, बोड तथा 1957 में केंद्रिय भंडागार निगम की स्थापना की गई थी इन दोनों को याद रख सकते हैं हारम से किरसी चेत में हुई विवन करांतियों की बात करने जैसे ये भी पूँच लेता है हरित करांती खाद्यान चित में, सोईद करांती दुखद उतपादन में, पेली करांती तिलयन, नेली करांती मचली उतपादन, लाल करांती मास और टमाटर, सोनायरी करांती फलों के उतपादन, गुलाबी करांती जींगा मचली से सम्मंदिर, भोरी करांती और वरक उतपा परने से बचाना बिलैक क्रांथी खनिश तेल में आत्मिन रुटा है तू राउंड क्रांथी आलू उत्पादन गोल क्रांथी आपकी आलू उत्पादन तो यह थी आपके भारत की किर्सी छित के से समंद्ध भारती है किर्सी बात करते हैं हम लोग उद्ध्योग फर्स अठारे सो चंगण में सी एंड डेवर द्वारा मुंबई में स्थापित की गई कारखाना मिलके द्वारा भारत में आधोनी कुत्तियोगों का सुभारा होता है इसी कंपिनी से ठीक है पुई आधारे सो चंगण से सी एंड डेवर द्वारा अथारे सो सत्तर में बंगाल आयरन वर्क्स कम्पशनी कुल्कटी की स्थापना से भारत में लोग सत्पात का उद्ध्योग प्यारम होता है यसे बंगाल आयरन वर्क्स कम्पशनी से बर्स 1907 में कव 1907 में टिस्को की स्थापना जमसेतपूर जार गंड में हुई थी याद रखें टिस्को की स्थापना कव हुई थी 1907 में भारत का पिथम एलुमीनिया सयंत यह लगा 1937 में जे के नगर पश्चे मंगाल में देश आजाद होने के बाद भारत में उद्धोगिक नीती सम्मंदी विश्थाओ 1948 में पारित हुए अब बात करते हैं उद्धोगिक छेथ यादि कि इंडटियल सेक्टर उद्धोगिक करन तथा उद्धोगिक विकास को आर्थिक विकास का सूचक माना जाता है उद्धोगि किरसी उत्पादों की पेक्षा इसमें मूल वर्धन अधिक होता है अर्थ विवस्था में रोजगार सेजन में सहायक होता है निर्या संबंदर में इसकी मात्पूर्ण भूमिका भी होती है किरसी चेत तथा सेवा चेत के लिए मात्पूर्ण आगत जैसे उर्वरक हो गया मसी सैंत की विवस्था आधी की प्रमुक विवस्था करता है उत्दोगी करण से आसाय राच की उत्पादन में तथा निवेश के ढाचे में उत्दोगों की बहुलता से है जिसमें जिससे सकल गहरेलू उत्पाद तथा सरम सक्ती की प्रयोग में उत्दोगी चेत का हिस्सा सामानता राष्टिये गरेले लोग उठवाज में किर्सी स्प्षिक का अंज कम होता जाता है तथा उद्वगिक च्छित का युगदान बढ़ता जाता है आध्रभूत उद्ध ओद्ध्यों ओद्ध्यों से आ से ऐसे उद्ध्यों से जो एन पुर द्ध्यों की स्थापना कमार और पिसस्त करते हैं क्या आधार बहुत उद्धिवगों से आसे एसे उद्धिवगों से है जो अंब उद्धिवगों के इस तरह क्मार पिसस्त करते हैं प्र आपके अद्ध सरचनात्मक उद्धयों जो उद्धों की विकास में तेजी लाने का कारिग करते हैं यह बुनियादी सुभिधायें भी उपलब्द कराता है जिसमें अबने देखा हुगा जीवन की गुडवत्ता में सुधार आता है इसमें रेल्वे सड़क, पतन, नगर, नागर विमान, दूर संचार, जीवन विमा, बैंक, वित्तिय संस्ता आदी सामिल है फ्रयाम की सूक्ष में लगू उद्धियो सूक्ष में छेत उद्धियो विकास एवं बिनिवय अधिनियम उननीस व इंक्यावन में कि पिथम अनसूची में बिनिदिष्ट कि ये किसी भी उद्धियोक से संबंदित बस्तों के उत्पन्दम में उत्पादन में लगा ऐसा उत्दम चाहे हुआ है प्रोप्राइटर्शिप हिंदू आविवाजित परिवार ब्यक्तियों कसमोग को ओपरेटिप सोस्टाइटी पार्टनर्शिप अत्वा उक्रम अत्वा किसी भी नाम से जाना जाने वाला किसी अन्विदिक स्वरुप का कोई उक्रम हो तथा उत्पादन एबं सेवा प्यदान करने में लगा अन्व उक्रम बासरते क्रम सा सयंत और मसेनरी तथा उपसकर में निवेश के सीमित रोपों बी निर्मार उद्धियम में 25 लाग तक के उद्धियोग सामेल हैं सेवा उद्धियम में आपने देखा होगा 10 लाग रुपे तक के लगू उद्धियम 25 लाग रुपे से अधिक और 5 करोड रुपे तर सेवा उद्धियम में 10 लाग रुपे से अधिक और 2 करोड रुपे तर मध्यम उद्धियोग 5 करोड से अधिक और 10 करोड रुपे तर बी निर्मार उद्धियम में सेवा उद्धियम में इसका 2 करोड रुपे से अधिक और 5 करोड रुपे तक कुश्चंज तो इस से बनते हैं देखे Make in India कारिक्रम भारत को विसके लिए मैनूफेक्चरिंग हब बना कर उद्दोगी की विकास की गती तेज करने के लिए Make in India कारिक्रम की शुरुआत पिधान मंत्री नयन्मोदी ने 25 सेप्टमबर इस डेट को याद रखना है 25 सेप्टमबर 2014 में की थी भालत मानक बीवो B.I.S.L 1947 में भालती उद्दोगों के उत्पादों के लिए मानक तयार करने ही तो इस्ताबित किया गया था है या एक अर्ध सरकारी संस्ता है या विभेण उत्पादों के पर गुडबत्ता चिन अर्थत I.S.I चिन आवंटित करती है N.P.L राष्टी उत्पादक्ता परिशद उद्दोगों की उत्पादक्ता में विद्धी कनने के लिए उद्दे से N.P.L की स्थापना उन्हें 1859 में कब? अंग्रेजियों की समय की बात है 1859 में की गई थी यही एक स्वायत निकाए उत्पादक्ता को परोसाइन कनने के लिए उत्पादक्ता की विभिन चेत्रों में अधिक उत्पादक्ता की N.P.C. परोसकार दिये जाते है उत्पादक्ता की विभिन चेत्रों में 6 अपरेल, कितना 6 अपरेल 1948 को ततकालीन केंदरिये उत्पादक्ता की गई थी इस नीती में मिसरित अर्धवस्था लागू करने का सुझाओ दिया गया था और बड़े उत्पादक्ता का बरगी करण चार भागों में बात किया गया था उद्धोगी करण, उद्धोगी करण, उद्धोगी तकनीक एबं ज्ञान प्राप्त करने के लिए विदेसी पूजी आमंतित करने की बात की गई थी या उद्धोगी कनीती हैराड, हैरोड, डॉमर, मोडर, आधार इसमें सरकारी छेत और निजी छेत को साथ मिलकर काम करने की बात भी की गई थी फिर आपकी उद्धोगी कनीती 1956, 30 अपरेल 1956 को समाजबादी डंग से समाज की स्थापना के उद्धिस से कैन्द में रखकर भारत की दुतिय उद्धोगी कनीती की गोशना वोसित हुई भारत का आजथिक समीधान या फिर उद्धोगी कनीती का मैगना कार्टा कहा जाता है इसमें उद्धोगों को तीन बर्गों में माटा गया था है इस नीती में बिग पुस हाई ग्रूथ की रड़ नीती को अपनाय गया था थरह उद्धोग इक नीती 1977 केंदे में जंता पार्टी की सरकार बनने के बाद उद्धोग मती उद्धोग मंत्री जौज फार्णाडीस द्वारां पिथम गयर कॉंग्रेसी सरकार द्वारां लाई गई नीती थिये सार्वजनेक चेती में चेती की भूमिका के संबंद में 1956 की नीती पर ही बल्जब की लगू चेत्रों का तीन बर्गों में विभाजन दूसरा था इसमें जुलाई 1980 में कॉंग्रेस सरकार द्वारां घुसित नीती में सार्वजनेक उद्धेवों की कोसलतम प्रवंदन पर पर आपकी नई उद्धों की कनीती 1991 1991 का आर्थिक संकत भारत कूल आई में इस एवं विस्वेंग की संपिती बंदित रिड़ समझाता कि यह लेग जाता है जिसके पड़ाम स्वरूफ भारत को अपने कूर्व के 50 वर्सों के पचास वर्सों के नीतियों का त्याग करके बैस्वी करण, निजी करण और उद्धारी करण जैसे सुधार कार्यकरों को अपनाना पढ़ाई ततकालीन बित्तमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग ने 24 जुलाई 1991 को नई उद्धोगीक नीती की भोष्णा की जो नेमलिके चेत् प्यापक एवं आधारवूत परिवत्तन लाती है कौंस कौंसे उद्धोगीक लाइसेंस परिणाली सारुजिनेक छे संगी संबंदी नीती MRTP अधिनियम विदेशी प्रोद्धोगीकी एवं विदेशी बिनियोग नीती में परिवत्तन उद्धोगीक लाइसेंस परिणाली उद्धोगों के संतुलित 6-3 विकास बड़े विवसाइक घरानों के बिद्धी पर रोप नई उद्धोगों को सरक्षण आधी के लिए उद्धोग विकास अधिनियम 1959 में पराधान किया गया कि कैंसरकार से लाइसेंस लिये बिना कि नई उद्धोगीक एकाई की स्थापना नहीं की जा सकती है लेकिन बाद में है पराली आल्थिक विकास में बाला माने मानी जाने लगी जिसके कादान इसे हटा दिया गया था 18 उद्धोगों को छोड़कर बाकी लैसेंस मुख हो गया थी 18 उद्धोगों में अभी भी सामिल किया गया था 1991 की बात कर दाधा बारत सरकार ने बरतमार में निम्न पांच उद्धोगों के लिए ही उद्धोगीक लेना अनिवार कर रखा है और बाकी उद्धोगों के इस पेस तथा रख्चा और साथ सामान उद्धोगीक विसपोटक और जोकिम बाली रख्षाएं इन पांच चेत्रों के लिए लैसेंस की जरूरत पड़ती है नए उद्धोगी ग्नीती 1991 के अंतरगत 1956 कि आधार पस आधवजनिक चेत्थ के लिए आरख्चित उद्धोगों की संख्या घटकर तीन रहे गई परमाडू उर्जा बारस सरकार की परमाडू उर्जा विभाग की मार्च 15 मार्च 1995 को जारी अधी सूचना संख्या एसो दोसो बारे इम की परीशिष्ट में दर्साइगे पदार्थ रेल परीवाहन अब चलते हैं विभिन उद्धोगिक सुधार म आर्टी अधिनियम म आर्टी पी अधिनियम 1979 एक आधिकार पिती वंदात्मक ब्यापारिक ब्यवार अधिनियम 1979 का उत्देश आर्थिक सक्ति के विकेंद्रणी करन को रोखना तथा एक आधिकार पर नियंत्र रखना इसके कि अलाबा इसका उद्धेश इती वंदात्मक एवं अनुचित व्यापार को रोख थां करना फिर्यापका स्रम संसोधन विद्यक 2001 क्या है रामानुज रामानुजम सम्ती की सिफारिश पर लाए गया थैसे विद्यक का उत्देश 1926 के सरम संग अधिनियम में संसोधन करना था जिसमें नेमलिकित प्राहधन था सरम संगों की बहूलता को नेंतित करना ओदोगिक प्रजातन्त को बढ़ावा देना सरम संगों के अत्वा सो करमचारियों की सदस्ता को अनिवार कर दिया गया विद्यक केरन सा सरम संग का वार्शिक सदस्ता सुल कम से कम 12 रुपी पिदीवर्श होना चाहिए फिर आपने देखा को पितीष परदा विद्यक दोजार दो अर्ध विवस्था में देशी विदेशी कम्पनियों एवं स्वस्त पितीष परदा को प्रोसायन करने तथा उभोगताओं के हितों की रक्षा के लिए MRTPC के स्थान पर भारतिये पितीष परदा आयूक के गठन की संदर में विदे है भारतिये पितीष परदा आयूक की बात करें तो इसकी स्था अपना 2009 में की गई है इसमें एकाधिकार एवं पितीव अंदात्मक ब्यापार बियोभार आयूक का स्थान लिया है इसका उद् दोगे कमपनी अधिनियम उननी सो पचासी के अनुसार उस कमपनी को आस्वाश्ट माना जाएगा जिसमें निमने तीन बिसेश्टाए हूँ कौन कौन सी उसे पंजीकेत हुए कम से कम साथ बर्स हो चुके हूँ उसे चालू वित्तिय वर्स और उसे पहले वाले वित्तिय वर् जी खतम हो चुकी हूँ उद्दोगिक रुगनिता की समस्या पर विचार करने के लिए वर्स 1981 में तिबारी सम्ती की स्थापना वी जिसके अधार पर वर्स 1985 में रुगने कमपनी अधिनियम पारित किया गया था उद्दोगिक रुगनिता से संबंदित वर्स 1993 में गोसवाम सम्ती वर्स 2000 में सन 2000 में बालकिष्ण इरानी समिती गठित की गई वर्स 1987 में उद्दोगिक रुगनिता के समाधानी के लिए उद्दोगिक एवं वित्तिय पुनर निर्मार बोड की इस्तापना की गई आप से इस तरह से पूंच लेता है कई गोसवामी तो इसी गोसवामी सम्ती किस्ते संबंदित थी या बालकिष्ण इरानी सम्ती किस्ते संबंदित थी तो इसे हैं यहने याद रख सकते हैं कंपणी विद्दे एक बर्स 2011 के इनुसार कंपणी की लगाता है तीन वर्स के अपने 60,000,000 का नियुनतम दो पिती से सामाजिक दायत्तों के लिए ब्य होता है जो विवस्ति कारखानों में कारी करते हैं बारती उद्दुगों में कारगत सेमेक मूल ता गरामिठ हैं जो रोजगार की तलास में सहरों में स्थाई या फिर आश्थाई रूप से बसे जाते हैं 1920 में All India Trade Union Congress की स्थापना हुई जो सेमेकों के राजनितिक और आर्थिकेतों की रक्षा करने के लिए वचनबद थी 1920 में All India Trade Union Congress 1929 में M.M. जोसी की नित्ति में सामवादियों की प्रिवत बाली All India Trade Union Federation का जनम हुए 1933 में All India Trade Union Federation एबं National Federation of Labor ने मिलकर नए संगटन यानि की National Trade Union Federation की निउडाली 1946 में Indian National Trade Union Congress की स्थापना हुई 1948 में हिंदू मजदू सभा का गठन हुए 1949 में बामपंतियों ने United Trade Union Congress की इस्थापना की वर्थमान में सरम मंत्राली किमसा निमलिखित Central Union Organization संगटन है कौन-कौन सी? Indian National Trade Union Congress बारती राष्टी Congress बारती मजदूर संग राष्टी स्वयम सिवक संग Center of Trade Union CPI मापसवादी All India Trade Union CPI यह जिस बिचारदारा से मिलती है उनहीं के पास इनका नीतत रहता है United Trade Union Congress Review Listenary Socialist Party बारती बारती जनता मजदूर बारती जनता मजदूर मंच हिंदू मजदूर सवा Socialist राष्टी श्रम संग अथवा सेवा अथवा सेवा फिर आपकी मजदूर संग सहयू केंद All India Forward Below National Front of Indian Trade Union All India Central Council of Trade Union Communist Party of India माक्सवादी लेनिन बादी से सम्बंदित है लेनिन की विचारधारा से All India United Trade Union Center Socialist Unit Unity Center of India New Trade Union Initiative Labor Progressive Federation देविड मुनित कड़गम ये दच्छड बारत की विचारधारा से मिलती जोती है उद्दोग एक बित बारत में उद्दोगों को तीन पेकार की बित्त की विवस्ता करनी पड़ती है देख कालिक बित्त की आवा सकता इस्थाई परीसंपतियों जैसे भूमी भवन मसीन आदी की खरीदेतू फ्रेकच्चा माल और मद्धवर्ती बस्तुएं खरीदने तथा देनिक बियाज की बूर्थी करने के लिए अल्वकालिक बित्त की आवा सकता पड़ती है देख कालिक बित्त का ही एक भाग मध्यमवदी के लिए हो सकता है बारत में उद्दोगी की बित्त की पिरमुक इसकी स्थावना भारती एरेजर बैंक के पूर्था स्वाधी किड़ सहायक संस्था की रूम में 1964 में की गई थी कब 1964 में साथ ही साथ इसको 1976 में भारत सरकार की स्वामित में कार करने वाला एक स्वायत निगम बना दिया गया फिर आप सुनते हैं IP इसका मुख्याला भी आपका लखनव में इनके मुख्याला भी आप लोग याद रखा करिएगा क्योंकि उनसे कुश्चन्स आपके पूछते रहते हैं फर आपके भारतिय उनेट ट्रेष्ट यूटी आई भारतिय संसथ ने 1963 में भारतिय उनेट ट्रेष्ट अधिनियम पारित किया और अधिनियम के नुसार इसकी स्थापना 1964 में एक बैदानी के काई की रूम में की गई फर आपकी है ट्राई क्या है ट्राई दोर संचार सेक्टर में निजी सेवाएं सेवा प्रिदाताओं का प्रवेश अपने साथ सुतंत बीनियमन की अनिवार आवसकताओं को लेकर आया दोर संचार सेवाओं के लिए प्रिसुल्क का निर्धारन संसोधन सहत दूर संचार सेवाओं जो की पूर्व में केंद्रिय सरकार में नहती को बीनेवित करने के लिए संसत के अधिनियम द्वारा दिनांक यानि की छब ये 20 फरवरी 1997 को भारतिये दूर संचार बीनियामक प्राधिकन भादु विप्रा की स्थापना हुई जिसे भारतिये दूर संचार बीनियामक प्राधिकन अधिनियम 1997 कहा जाता है बद्रू विप्रा का मिसन तेस में दूर संचार सेवाओं के विकास के लिए ऐसे रिती से और ऐसी गती से परिशब इस्तेतियां सेजित और संपोसित करना जो भारत को उभरते हुए बैस्विक सुचना समाज में एक अग्णी भूमी का निभाने के लिए समर्थ बना सके इसके पिरमों कुद्देशों में से एक एक है उचित और पारदर्सी नीती एवं बातरवन प्विदान करना जो सभी के लिए समान आउसरों कुप्रवासायत करता है बादू विप्रा अधिनियम कुद्दिनाग 24 जन्वरी सन 2000 से पिरभावी अध्यादेश से संसोधित किया गया जिसमें बादू विप्रा से नेडायक एवं विवात कार्यों को लेने के लिए दोर संचार विवार निप्टान एवं अपिलियर अधिकरन किस्थापना की गई टी टी डी सेट का गठन लाइसंस सदाता पिदाता एवं लाइसंस दारी दो या अधिक सेवा पिदाता हो सेवा पिदाता तथा ओबोकता समुगों के बीच बिवादों पर नेडाय करने एवं बहादू विप्रा की किसी निर्देश नेडाय या फिर आदेश की बिरूद अपील की सुनने अपील को सुनने इवं निस्तारिन के लिए किया जाता है भारत में उद्दोगों की स्थापना की बात करें तो यह आपके दिये गए यहने भी याद रख सकती है सहस्थान और इस्थापना बर्स कुटीर उद्द्योग बोर्ड इसकी स्थापना उननी सो केंद्रिये सिल्क बोर्ड उननी सो नंचास में अखल भारतिये अखिल भारतिये हत्करगा बोर्ड उननी सो पचास अखिल भारतिये हस्त कला बोर्ड उननी सो तिरेपन अखिल भारतिये खादी इवं ग्राम उद्द्योग बोर्ड उननी सो चंवन लगू उद्द्योग बो में 1975 जिला उद्धिव केंद 1978 बारती लगु उद्धिव उभी कास बेंग ये 1990 में इसकी स्थापना हुई ठीक है अब है आपकी प्रमुख निर्यात केंद है ये केंद हो गए ये उद्धिव हो गए जैसे राजकोट यहां आपका इंजन पंपर से सब्बंदी थे कांचीपुरम रेसम सैलम हस्त उपकरन सिफकासी माचिस अंबाला बिग्यानिक उपकरन जामनगर फार्स फेट्रोग्यमिकल्स मेरट खेलका सामान अलीगर पीतल के तालिक एक सीधा सा मतलब निकाली है जो निर्यातक की बात की जा रही है यानि कि दूसरे को बैचने की बात क की आप निर्यातक कर रहें अगर आपकी से खरीद रहें तो इसे लिए इसे क्या कहते हैं आयात कहते हैं ठीक है आगरा आगरा अमें आपना देखा होगा चमडा पुटवी हैर फरेटन के लिए पिसद्ध है खुरजा मिट्टी के बरतन के लिए सूरत रतन और आभूसंड क परियोतर ब्राजर के लिए वरेली, जरी, वागलपूर्ण, बुनौई, तिरूपूर्ण, होजरि और भुनौई उद्यों के लिए बिसिद्ध है . मुरादबाद ए वरस्वेयर हैंडी क्राप्ट और धातूपत के लिए बिसिद्ध है , यही नर्याद करता है सहरानपूर काश्ट नकासी लोध्याना भारी मसिनरी और होजरी ड्याद करता है पणगी यानिकी गवाब रभी रबर उद्ध्यों गया पानीपत हद करगा भोपाल कीतनासा को उद्ध्यों गया अलपी नारियल के रेसे और इससे निर्मित सामान जलंदर खेल का सामान मौन नागालेन में लकडी बस्तू नलवाडी असम में बास परादा दित बस्तू में निर्याद करता है पिंजोर मसीन वजार नांपूर हस्तोपकरण और विसाकाफर नम मचली उत्वादन या होता है उसी को निर्याद करता है यह आपकी कुछ तेल सुदक कार खाने हैं इनसे कुष्टन्स आपके अक्सर बनते रहते इनसे भी तो यह आपके कंपणी का नाम हो गया है और यह तो तेल सुदन इस्थलोग है सारविजनिक छेत की बात कर लेते पहले इन्डियन वायल कॉर्पूरेशन लिमिटेड यह आपकी वरोनी कोईली हल्दिया मत्रा हल्दिया मत्रा डिगबोई डिगबोई, गोहाटी, पानीपत और बोंगाई गाउं में हैं हिंदोस्तान पैटॉलियन और कॉर्पूरेशन लिमिटेड यह आपकी मॉंबई और विसाका पटना में देखने को मेड़ी भारत पैटॉलियम कॉर्पूरेशन लिमिटेड यह मॉंबई और जुच्ची में रिफाइनेरी एंक पेट्रो केमिकल्स लिमिटेड ये मंगलोन में ओएल एंटर नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन लिमिटेड रिफाइनरी ओ एंड सी की ये आध के देश में इस सार्व जनेक हैं सरकार की अगर निजी छेत की बात करें हम लो तो रिलाइन्स एंडर्स्टीज मौती खावडी जामनगर में देखने को मिली गए रिलाइन्स पेट्रोल पेट्रोलियम लिमिटेड ये आपकी एसी जैड जामनगर में देखने को सारोयल लिमिटेड ये भी आपका जामनगर में देखने को मिली गए आपको सार्व जनेक सार्व जनेक छेत के इस पात यान यह उडिशा में है, दुतिय पंचवर्सी योजना के अंतर का जर्मनी की साहता से स्थापित किया गया वर्स 1969 में उत्पादन सुरूँगा, यहां से आपसे तीन चार कुर्षन्स बन सकते हैं क्या, राउल किला कहा है, यह आपका उडिशा में देखने को में लिगा, कब इसकी स्थापना की गई गई, किस पंचवर्सी योजना के तहित इसकी स्थापना की गई बना दूतिय पंचवर्षी योजनावे बना किस देश की साहता से रोस की उसमें उत्पादन कब से शुरूगा 1969 दुरगापुर पश्चे मंगाल में यह भी आपका दूतिय पंचवर्षी योजनावे बना किस देश की साहता से बेटेंड की कब शुरूगा इसमें उत्पाद रूस की साहता से इस्तापित किया गए वो इसने 1973 में आपका अपना उत्पादन आरम किया बर्नपूर्ड ये पश्चे मंगाल में है निजी छेत के सयंद के राठ्टी करन द्वारा अधिकेत ये सयंद रूस की साहता से इस्तापित हुआ है बिसाका पत्नूँ ये आपका पंच़ वर्सी योझना की अंतरकत 256 करोड की लागश से बना था सरकाली लागश से रूस की साहता से और ठीक आजिकेत थिल्ए में सलेम ये आपका तमिला आन्रू में देखने को मिलेगा यह आपका चौती पंच बरसी योजना के अंतरकत इस्थापित किया गया था अब सारवजने एक खित के उद्धोगिक उपकरमों की कुछभावत करें यह नाम है इनके इस्थान है एंटिबायोटिक सेंथ IDPL रिसी के इस उत्राकंड में देखने को मिलेगा भारती ओरवरक निगम लिमिटेट इनागल पंजाग सेंदिरी जारकंड ट्रामबी महराष्ट गुरगपुर उत्तर प्तिस नामरूप असम दुरगापुर पष्षिम मंगाल में भारी जल सेंथ निबिली तमिलाडू नाहरकटिया असम रावलकिला उडिशा ट्रामबी महराष्ट भारत डायनामिक्स लिमिटेट हैद्रावाद ते लंगाना में देखने को मिलेगा भारत एलेक्त्रोनिक्स लिमिटेड यावकी जहा हाली करनाटक गाजियाबाद उत्तर प्तिस भारत हैवी एलेक्टिकल्स लिमिटेड हरिद्वार में उत्तराखंड में रामचंदपुर आंद्र प्तिस तिरुचिरापली तमिलाडू भूपाल मध्तिस में भारत हेवी फ्लेट एबंग बेसल लिमिटेड विशाकपनम आंधर पिदेश में देखने को मिलीगा, चितरणजयन लोकोमोटीप बख्स रिचितरणजयन पश्चिमंगाल में देखने को मिलीगा, डीजल लोकोमोटीप बख्स रिमरवाडी और वगानाडसी उत्तर Heavy Electricals भारत लिमिटेड इभोपाल में मत्वपदिस में देखने को मिलिए भारत भारी Engineering निगम लिमिटेड ये आपको राची जारखंड में भारी Machine निर्माड सयंद राची जारखंड भारी बाहन कारखाना ये आपका आवानी तमिलाडू में देखने को मिलेगा हिंदोस्तान Alison Antivide के Clean कarti पिंपडरी ये महराष्ट में देखने को मिलेगा हिंदोस्तान कीटना सक लिमिटेड आउलाय केरल और दिल्ली में देखने को मिलेगा हिंदोस्तान केवल्स कारखропिया लेगा और रूप नारायन पुर पस्श्य मंगल में देखने को मिलेगा हिंदुस्तान पोटो क्लेम निर्माल कंपनी लिप्टिट ए उटक मंड तमिलाडू में देखने को मिलीगा आपको हिंदुस्तान मसीन टूल्स टूल निगम अजमी राजिस्थान में देखने को मिलीगा हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड उधैपुर आजिस्तान में देखने को मिलेगा हिंदुस्तान मसेन टूल्स जलाहाली करनाटक और वैंगलोर चिसमीः पिंजणौर हरीणा वैडरावार तिलंगाना कलाम सारी केरल में देखने को मिलेगा हिंदुस्तान सिबगाड एक़फा और कोची में देखने को मिलेगा हिंदिस्तान कोपर लिमिटीड यह आपका मिलेगा अगनी गुडला आंधिपदेश में दर्वा दरीवा राजिस्तान मलाजखंड मध्विदेश और राखा जारकंड अपका ताबय के लिए पिसित्ध याद रखें भारतिया टेलिपोन उद उत्तरपिदेश रायवरेली उत्तरपिदेश मानकपूर गुंडा उत्तरपिदेश में देखने को मिलेगा इन इस्ट्रेमेंटेशन लिमिटेट एक कोटा राजस्थान और पलककड की रहल में देखने को मिलेगा इंट्रीगल कोच फैक्टरी परंबूर तमिलाडू में कोटकपुरा बंजाब राष्टी एखनेज बिकास नेगम ये हैदराबाद में देखने कुम लिएगा भारत एलुमिनियम कम्पनी लिमिटेड कोर्बा मद्विदेश में रदनागी महराष्ट में देखने को मिलेगा भारत रसोई कोईला लिमिटेड ये आपका धनबाद जारिकंड में देखने को मिलेगा भारत गोल्ड माइन्स लिमिटेड कोला रा कलनाटक में देखने को मिलीगा कोईला खान परादी कान लिमिटेड एक कोलकाता में ही देखने को मिलीगी निवेली लिगनाइट निगम एक निवेली तमिलाडू में देखने को मिलीगा जस्ता पिखलक ये जवार राजिस्थान में मिलेगा राष्टी अकवारी कागज कारखाना लिमिटेड ये नेपर नगर मद्विदेश में भारतिय तेल सोधर लिमिटेड बरोनी बिहार नून मात्री असन भारतिय विस्पोर्टक कारखाना गौमिया हजारी वाग यहार खंड में देखने को भी लेगा एक कुश्चन्स आपका कई बार M.V.P.S.T. में भी पूंच लिएता था राष्टी अकवारी कागज कारखाना कहा है नैपरनगर मद्देश अब चलते हैं हम लोग सार्वजनिक चित की क्रमों को रतन का दर्जा केंदिये लोग विभाग द्वारा नव रतन का दर्जा दिया जाता है किस के दवारा केंदिये लोग उद्यम विभाग सबसे पहली तो आपसे कोश्चन से यही वाज सकता है कि केंद्रिय लोग उद्ध्यम विभाग द्वारा नौरतन का दर्जा कौन देता है केंद्रिय लोग उद्ध्यम विभाग 1989 में यह दर्जा मूलता नौ कंपनियों को ही लिए सेजित किया गया था पंतु बाद में यह संख्या बढ़ती गई 21 देसंबर 2009 को भारत सरकार ने महारतन दर्जे के सेजन का नेड़ा लिया बितने कम को तीन बारकों में बाटा जा सकता है महारतन, नौरतन, मिनी रतन सारवजनिक चित के उक्रमों को वडिजिक एवन प्रिबंधन की स्वायक्ता देने के लिए नौरतन एवन मिनी रतन की संक्रिपना बर्स 1997 में शुरू की गई नभी बंचवर्शी युजना के इंदर गई महारतन कम्पिनियों की मानता सरका द्वारा बर्स 2009 से किदान की गई महारतन का दर्जा प्राप्त कम्पनिया अपनी कोल नेवाल मूल के 15-30 तक निवेश करने के लिए सुतन थे महारतन का दर्जा प्राप्त करने के लिए निमलिखित माबदन निर्धारित किये गए कौन को से? नव रतन का दरजाप राप्त होना चाहिए उस कंपनी को जिसे महारतन का दरजाप मिल सकता है भारतिय से यह बाजार में सूची बद्ध होना चाहिए उसके बाद कंपनी का आउसत कारोबार यानि कि पिछले तीन बरसों में 20,000 करोड रुपे से अधिक होना चाहिए कंपनी का निबल मूल पिछले तीन बरसों में 10,000 करोड रुपे से अधिक होना चाहिए पिछले तीन वर्सों में कंपणी का बार्षिक सुद्ध लाग लाब 25 सो 2500 करोड रूपे से अधिक होना चाहिए तथा इस कंपणी ने 5000 करोड का लाब अर्जित किया हूँ कंपणी को उपस्तित बिस इस्तर पर होनी चाहिए वर्तमाल में वित्तिय स्वायत्ता देने के लिए सार्वजिनिक छित को तीन भागों में माटा गया है मारतन, नवरतन, उम्मिनी रतन इसमें भी सेड़ी एक और सेड़ी दो रखा गया अभी के हम करेंट आकनों की बात करें तो आपकी नवरतन, चौदे कमपनी बची गई है और दस कमपनी हो गई आपकी महारत ठीक है? इनकी बारे में हम बताएंगे कौन कौन सी कमपनी आगे देखते है वित्तिय साहता प्राप्त करने के लिए निर्धारिक मात दन योगता हो गई क्या चाहिए अगर जैसे राष्टवती बनने के लिए क्या योगता होने चाहिए उसी तरह एक महारतन कमपनी बनने के लिए क्या योगता होने चाहिए नवरतन कमपनी बनने के लिए आखिर क्या योगता होने चाहिए मिनी रतन सैनी एक बनने के लिए क्या मानता होना चाहिए एक कुश्चन से आपके सिविल सर्वेस या फिर इस्टेट पीसे इस में पूंच सकते हैं आपके वन डेक जाब में कभी पूंचे जाएंगे पिछले तीन महारतन बनने के लिए पिछले तीन वरसों में पूर्व में यह 5,000 करोड था या फिर कंपनी का उसत नेवल मूल पिछले तीन वरसों में 10,000 करोड रुपे से अधिक हो यह पूर्व में आपका 15,000 करोड रुपे था या फिर कंपनी का ओसत कारोपार पिछले तीन वरसों में 20,000 करोड रुपे से अधिक्का होना चाहिए पहले यह आपका 25,000 करोड था ठीक यह मैंसे एक कोई इस्ति दियो आपको यहुदा यानि कि महारतन का दर्जा मिल सकता है नावरतन की बात करें तो नावरतन का दर्जा प्राप्त होने के लिए 100 स्कोर में से 60 स्कोर होना चाहिए तथा इसके लिए 6 माप दंड निर्धारित किये गये जो इसके लिए इसके अंतरगत होना चाहिए सुद्ध लाब, निवल मूल, कुल सेमेक लागत, कुल उत्वादन लागत, सेवा लागत, पी बी डी आईट यानि की लाब के पूर अउन्मूल लेन ब्याज, तथा कर्व, रोजगार पुझी आदी, तथा कंपणी को सरफ पितम मिनी रतन का दरज्या प्राप्त होना पिछले तीन बरसों में कंपणी लगाता लाब में रही हो, या फिर पिछले तीन बरसों में कंपणी इने को 30 करोड रुपे का सुद्ध लाब हुआ, मिनी रतन सेकेंड बनने के लिए क्या यह उगता है चाहिए, पिछले तीन बरसों में कंपणी लगाता लाब में रही हो तथा इसका नेवल मूल सकारात्मक रहा हो, यानि कि पिलस पॉइंट रहा हो इसमें आप निवेश के लिए लाब की बात करें लोग तो महारतन का दर्जा प्राप्ट कंपनिया 1000 करोड रुपे से 5000 करोड रुपे तक का निवेश कर सकते हैं या अपनी कोलन निवाल मूल के 15 30 का निवेश किसी भी परियोजणा में करने में के लिए सुतन देज़ें अगर हम लोग नाव रजमने की बात करें किसी एकल परियोजणा पर 1000 करोड रुपे तक का या उसके निवाल मूल का 1560 या पूरे वर्ष में उसके निवल मूल का 30 पिती सत जो 1000 करोड से अधिक हो उसे निवेश कर सकते हैं मिनी रतन से फश्ट में 500 करोड रुपे तक का या इसके निवल मूल के बराबर जो भी कम हो का निवेश कर सकते हैं नी रतन सेकेंड का दाजा पराप्त कंपनी के लिए 300 करोड रुपे तक या इसके निवल मूल के 50 तक 50 पितीसक तक जो भी कम हो निवेश करना निवेश होना चाहिए इसका ठीक है अब आपको बता देते हैं आखिर कौन-कौन सी कंपनी आपकी नौरतन है महारतन है इसके कुर तेल एबं प्राक्तिक गैस निगम ONGC 1956 में इसके इस्थापना केगी देहरादून में इसका मुख्याला है कोल इंडिया लिमेटिर CIL 1975 में इसके इस्थापना केगी कौलकाता में इसका मुख्याला देखने को मिलीगा भारतिय इसथापना केगी देखने को मिलीगा नई दिल्ली में इसका मुख्याला देखने को मिलीगा भारत हैवी एलेक्टिकल्स लिमिटेड भेल इसकी स्थापना 1962 में की गई नई दिल्ली में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा भारत पेटॉलियम कॉर्पूलेशन लिमिटेड भी पी सील उननीस तो चैतर में इसकी स्थापना की गई मुंबई में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा यह हो गई आपकी आठ और 2019 में दो कंपनियों को महारतन का दरज्जा दिया गया है यह कौन-कौन सी थी यह थी आपकी इसमें एक तो थी आपकी हिंदोस्तान पेटॉलियम कॉर्पूरेशन लिमिटेड एजबी सील इसी महारतन का दरज्जा दिया गया है 2019 में इसकी स्थापना 1989 में स्थापना हुई और नई दिल्ली में इसका मुख्याल है इन दोनों कंपनियों को 2019 में महारतन का दरज्जा दिया जा चुका है तो इसे नवरतन में से हटा दिया गया है ठीक है तो इस तरह आपकी टोटल दस कंपनिया हुए महारतन और कितनी 14 कंपनिया बच्ची आपकी नवरतन में कौन कौन सी है नवरतन में इन भी देख लिए पावर फाइनेंस कॉर्पूरेशन पी एपसी इसकी स्थापना 1986 में हुई नई दिल्ली में इसका मुख्याल है देखने को मिलेगा आपको बार्तिय नौबाहन निगम March 61 में इसकी स्थापना की गई मुंबई में इसका मुख्याल है ओल इंडिया लिमिटेड सी 6D बल्हिअने ٍ धुलिया घंर असम में इसका मुख्याल है देखने को मिलेगा निवेलील लिगनाइट कोपोरेशन उननिस सो 36 में चेन्ड़ी में देखने को मिलेगा बारत इलेक में 1965 में बनी और नई दिल्ली में इसका मुख्यालाय आपको देखने को मिलेगा हिंदुस्तान इसे आपका महारातन के दर्जा दिया गया तो इसे हटा दीजी यहां से ठीक है पर है महानगर टेलीपॉन लेगा निगम लिमिटेड एम टी एनल 1986 में बनी नई दिल्ली में इसका मुख्यालाय देखने को आपको मिलेगा फरे आपका हिंदुस्तान एरो नॉटिक्स लेमिटेड 1948 में इसकी स्थाफ नहुब भंगलोर में इसका मुक्ष लेए देखने को मिलेंगा इसे भी आपका महारतन के दर्जा दिया गया तो इसे यहाा से हटा दिजिए यौनिस्टी ऐखने मिकास निगम RECL इसकी स्थापना 1989 में देखने को मिली, नई दिल्ली में मुख्याला इसका देखने को आपको मिलेगा, फिर आपका National Aluminium Company, Nalco, इसकी स्थापना 1981 में कीगी, उडिशा में इसका मुख्याला आपको देखने को मिलीगा, राष्टिये इसपाद निगम लिमिटेड, RINL, 1971 मे इसका मुख्याला देखने को आपको मिलेगा, उसके बाद National Building, Contextion Corporation NBCC, 1960 में इसकी स्थापना कीगी, नई दिल्ली में देखने को मिलेगा, Container Corporation of India Limited, इसकी स्थापना 1988 में कीगी, नई दिल्ली में इसका मुख्याला आपको देखने को मिलेगा, तो ये थी आपकी नवरतन कंपनिया, ठीक है, अब निजी किर्द की गई ये सार्वजिनिक चेत की कंपनिया कुछ हैं, उन्हें भी देख लीजे, सार्वजिनिक कंपन विदेश संचार निगम Limited, टाटा समो की पैना टॉन फेनवेक्स, आर बी बी पी लिमिटेड भारतीर तेल निगम, पारदीप फोस्पेट लिमिटेड, जुवारी मारोग फोस्पेट प्राव्म प्राइविट लिमिटेड, सी एमसी टाटा संस, हिंदुस्तान टेली पेंट नबर सेवं इस्थान, जहां जिस सन में की भी और उसका इस्थान जहां की आगए, सूती बस्त, अठारे सो अठारे में, कोलकाता में, सबसे पहले, समझ रहे हैं, सबसे पुराना भी है, जूट, अठारे सो पचपन, यह रिश्रा पश्चे मंगाल में देखने को मिलेगा, चीनी उद्यव, 1907 में बिहार में, सेमेन उद्यव, 1904, चैन्रए में, और बरक, 1906, तमिलाडु में, लोहेस पाथ, 1907, जमसेज़भो, एलूमिनियम, 1937, चेकी, नगर, साइकल, जो आप चलाती है, उननननने सो अठारे में, एबं उनननननी सो अर्टीस में कोलकाता है, बच्चों के लिए भी अब गाड़ी आने लगी मोटर साइकल वाइक तो इसे भूली जा रहे हैं लोग आटो मोबाइल 1947 में कोड़ा मुंबई में पेट्रो रसाइंड 1966 ट्रॉंबे में ठीक है उद्धोगेक पेदेश और जिल्यों की बात कर लेते हैं प्रमक उद्धोगेक पेदेश आट मुंबई पूडे होगिली पेदेश बैंगलोर तमिलाडु में गुजरात पेदेश छोटा नांगपूर पेदेश विसाकापत्नां गुंटूर पेदेश खोडगाउं दिली परस्थर सहरानपूर मुझभपर नगर विजनोर इंदौर दिवास अजमेर जैपूर कोलापूर दर्चेट कंणड उत्तरीमालाबार अदिलाबाद निजामाबाद एलाबाद बराणसी मिर्जापूर बोचपूर मुंगे दुर्ग राइपूर बिलासपूर कूरभा बिन सोगिक जिले कानपूर है दराबाद आगरा नागपूर वालियर भोपाल लखनव। जल्प पाइगुडी कटक गुरपूर अलीगड कोटा पूर्या जबलपूर और बरेली ठीक है तो अब हम ऐसे टॉपिक पर बात करते हैं जो आजादी जब से हमें मिली है तब से चर्चा में रहता है और अभी भी है और मुझी लगता है जब तक आपका देश रहेगा हम सब रहेंगे धरती रहेगी तब तक मुद्दा हम इसा बना रहेगा सरकारें कोई भी आए जाए इससे कोई फ़रक नहीं पड़ता है बेरोजगारी ये हमेशा कैंद में रहता हम उत्ता फिर चाहे आपका कॉंग्रेस की सरकार हो एंडीय की सरकार हो किसी की भी वह ये मुद्दा हमेशा बना रहता है बेरोजगारी के आशिर लोगों की उस इस्तिती से है जिसमें में निकि के एक्चछो के आनी कि हमें जरूरत है काम की लेकिन फिर भी हमें काम नहीं मिल रहा ह?, हम बे रोजगार कहलाएंगे भारत में बे रोजगारी की बात करें तो भारत में सहरों की तुलना गाओं में पुर्सों की अपेक्चा महलाओं में तथा आसिक्षित लोगों की अपेक्चा शिक्षित लोगों में भी रोजगारी अधिक है कहां गाओं में क्योंकि जो आ सिक्षित लोग हैं वो तो कहीं भी काम करते हैं खेती में कर लेते हैं या फिर कहीं किसी किया मजदूरी भी कर लेते हैं लेकिन जो सिक्षित लोग है एक कहावत है बुंदेल करने में बहुत अच्छे कि जाना पड़े तो घर से गए और कम पड तो लवी के थोड़े अगर पढ़ लिए आप गाओं की तरफ तो आप सोचेने लगेंगी बिज्जती फील करने लगेंगी कि आप पसु पालेंगे आप पसु पालन करेंगे आप खेती करेंगे यह आपके संवान को ठेश पहुचने लगती कुछ ऐसे संद्धाय हुआ करते पहले जिनकी पास बहुत पएसा हुआ करता था बहुत बहुत ज्याना उन्होंने का कि सहाब दूद पैचंगे आक साब मुर्की पारेंगे साब पशू पालन करेंगे साब साब के छक्कर में आज उनकी श्तitan्य यह चुकी है कि रोड पे आ चक्ट यह मतलब अब खाने के लिए घर में अच्छे से खाना भी नहीं मिलता है तो मुझे लगता है कि अगर कोई भी काम रहे हैं उसे कर लेना चाहिए ठीक है अगर आपके घर में कोई भी काम हो रहा है चला है आपका को खाम है तो आप बड़े गर हमेशा देखिए 10 रुपे हैं आप पर तो 10 रुपे में खुस रहने की सोचे क्योंकि आप खुस रहेंगे तबी आप सोचें कि आप की पास 10 रुपे हैं और 50,000 की आप चाहत रखने लगे हैं और वो संभाव ना हो सपने देखना अच्छी बात है, सपने देखने में कोई बुराई नहीं है लेकिन तब देखिए जब आप उस सहस्तियत में पहुंचने लाइक हो बना इसके आप इस अपने आपको दुख देंगे, इसके सबाय कुछ भी नहीं दें भारत में प्रमुक रूप से तीन तरह की बेरोजगारी आपको देखने को मिलती है कौन-कौन सी? मौसमी बेरोजगारी, आदिस बेरोजगारी और अल्प बेरोजगार पाई जाती है बेरोजगारी की प्रमुक सवरूपों की हम लोग बात करें तो सरचनात्मक बेरोजगारी, Structural Unemployment उद्दोग एक जगत में उद्दोगों में संकुचन एवन विस्तार जैसे सरचनात्मक परिवतन कोई परड़ाम स्वरूप उत्पन होने वाली बेरोजगारी की सरचना बेरोजगारी कहलाती है सीधा साग मतलब है कि जब अगर किसी उद्दोग में विस्तार हो रहा है तो उसमें बेक्तियों की जान्दा संक्या की जरूरत पड़ेगी और अगर कम मतलब संकुचन हो रहा है उसका कम हो रहा है विस्तार तो उसमें हटा दिये जाएंगे तो इस सरशनात में विरोजगारी होती है ठीक? फिर आप देखते हैं आतिस विरोजगारी इस पेकार की विरोजगारी में उत्पादन कार में जरूरत से अधिक सर्मिक लगे होते हैं फलता उनकी सीमान तुतपादकता सुननों होती है सामाता किर्सी छेत में ऐसी विरोजगारी की अधिकता पाई जाती है सिधा सा मतलब आप यहां समझ सकते हैं कि एक घर में पांच मेंबर हैं पांच भाई हैं ठीक तो यह पांच भाई क्या करेंगे कि इस सभी किरसी पर लगे रहेंगे एक भाई इनमें से काम कर सकता है किरसी छित को एक भाई समाज सकता है लेकिन एक पूरा परिवार इसी किरसी का काम देख ले दूसरा आदमी कहीं बिरोजगारी यानि कि रोजगारी की तलास कर ले तीसरा आदमी कहीं और कर ले चौतरा आदमी कहीं और कर ले पांच पार और कहीं तो अलग-अलग आये हो कि अलग-अलग जगह से और अलग-अलग छित में उनका काम रहेगा तो वो सुर परक्षित रहती है कि कहीं से अगर बंद हो रही है तो कहीं से आये उत्पन हो जाए है ठीक है फ्रेक सब्दों सुनते हैं खुली बेरोजगारी बिना कामकाच के पड़े रहने वाली सेमेपों को खुली बेरोजगारी में रखा जाता है सिक्षित और साधारान बेरोजगार में सामिल होते हैं अब जैसे आप समझ सकते हैं कि आप मोबाइल में लगे हुए हैं तो बेरोजगार में समझेए अपने आपको कि समझ रहे हैं 2016 में मुद्धा बड़े जूरों सोरों से था बेरोजगारी का लेकिन उसी समय आपने देखा है कि कि नवंबर साइद अक्टूबर नवंबर की पास में 2016 की लास्ट साथ महिनों में जीओ ने अपना प्री कर दिया तो जितने बेरोजगार थे वो इसमें रोजगार हो गया यानि कि अपने मोबाइल में लगए फेस्वुक वाटसप इस तरह से अपना रोजगार वो मुद्ध गहटनात्मक बेरोजगारी बाजार की दसाओं में परीवतन होने से उत्पन बेरोजगारी को गहटनात्मक बेरोजगारी कहते हैं पर एक आप सुनते हैं मौसमी बेरोजगारी किसी बिसे इस मौसम या आउदी में पिती बस उत्पन होने बाली बेरोजगारी को इसमें समल रोजिगारी जरूरत बढ़ते है जैसे रक्षाबंधन कतम होता है होना से हटादी जाता है हमोसं में एक fishing में रखा जाता है उसमें बोग के बाद पहुए ने सकते हैं कि जब कटाई होती है बुआई होती है ऋस समय लोगों की जरूदध पड़ती है उसके बाद वो बेरोजगार हो जाते हैं पर आपकी स्वेक्षिक बेरोजगारी इस पेकारी की बेरोजगारी तब आती है जब कारेकारी जनसंक्या का एक अंसे या तो रोजगार में दिल्चस्प भी नहीं रखता है या पेचलित मज़ूरी दरों से अधिक दर पर काम करने के लिए तेयार होता है यानि कि यह सीधा मतलब है कि पड़े लेके लोगों को इसमें रखी है आप लोग अब कहीं पांस साथ हजार की नौकरी मिल रही तो वो क्या कहेंगे कि मैं इतने कम बेतन पर नौकरी करूंगा तो यानि कि अपनी स्वक्षा से रोजगारी जब पर कोई मजदूरी की पिचले द्रों पर भी काम करने को त celebrates को उन्हें काम नहीं मिले तो उसे अनिक शिक बेरोजगारी अलब रोजगार, यह ऐसी स्तिती है जिसमें सेमेपों को काम तो मिलता है परंद उनकों है, उनकी आवस्त्ता और छम्ता से कम होता है तो इससे अलब यानि के कम रोजगार कहे देंगे आको ठीक है? फिर भारत में बेरोजगारी कारणों की बात करें हम लो तो भारत में बेरोजगारी की निमने पिरमुक कारण है मंद विकास गती, उच्चे जनसंख्या विद्धी, स्रम पिधान तक्नीक की तुला में पूजी पिधान तक्नीक को बढ़ावा, प्राकितिक संसादनों का आसमांद बित्रन लगू इवं कुटीर उद्धोगों का आपरयाप्त, बेकास, बेवसायक सिक्चा को कमद दिया जाना एक पता है आपको, चीन इतना सस्ता सामन क्यों बेंचता है इसलिए, क्योंकि उसने मानव पूजी उत्पन कर लिए और ये मानव पूजी इतनी सस्ती है कि उसकी जितनी भी लागत लगती है इतनी कम पड़ती है कि हमारे यहां उत्पादन करने में से कई गुना कम इसलिए आप देखते हैं कि चाहिना पूण कितने सस्ते मिलते हैं आपको अब एपल की तुला में आप देखिए एक पल 20-30,000 रोपे का मिलेगा वही 5-6,000 का चाहिना मिल जाएगा तो समझ रहे हैं वही फीचास रहेंगे उस पौण में तो यही कारण है और मानव पूजी का उत्पन करने का सीधा सा तरीका है कि सिक्षा दीजिए, स्वास्तिक विवस्ता सही करिए और फिसीक छण दीजिए किसी वैक्ति को आप अगर तीनों उपलब देखर आ देते हैं फिरी में मेरी इक्षा तो हमेशा से रही है, मैं हमेशा से बोलता हूँ कि यह समय फिरी होना चाहिए चाहिए वो इलाज 5 लाग का हो या 50 लाग का गरीब को भी वो मिलना चाहिए और अमीर को क्या होता है कि अमीर लोग तो कल लेती हैं अपनी विवस्ता लेकिन गरीब इससे लटक जाता है तो यह दोनों होने चाहिए जब देखते हैं कि कई बच्चे आप गरीबी इस्तिती में देखते हैं कि पढ़ने के वकाद नहीं हो सकती आप सोचिए कि जिसके हां खाने के लिए ना हो और वहाँ पढ़ाने की वो विदिसों में पढ़ाने की या अच्छे स्कूलों में पढ़ाने की इच्छा कहां रख पाएगा तो वही गाव वाले स्कूलों में पढ़ाएंगे वही हाल रह जाएगा तो सिक्छा की व्योस्ता अच्छी होने चाहिए लेकिन ये मुद्धा मुझे लगता है कभी कोई बोलता ही नहीं है और जो भी सरकारी स्कूल है उनकी आप हालत जानते हैं जो सरकारी अस्पताल है उनकी हालत आप किसी से छिपी भी नहीं है उनकी हालत या गर सरकारी अस्पतालों के भरोसे बेटे मुझे लगता है कि इंसान का एलाज का नमर आएगा तब तक वो उपर पहुँच चुका होगा निर्धंता या गरीबी को आम तोर पर नियुंतम इस्तरवाली आय में रहने वालों और कम उपभू करने वालों की अरत में परिवासित किया जाता है ब्यक्तियों या परिवारों द्वारां स्वास्त शक्रिये और सब्वह जीवन के नियुंतम आवसक्ताओं को बहन नहीं कर पाते तो उसे निर्धंता और गरीब कहा जाता है इस पॉइंट को आप बड़ी अच्छे थे ध्यान देजिए ब्यक्तियों या फिर परिवारों द्वारां जो स्वास्ट शक्रिये सब भे जीवन के लिए नियुन्तम आवसक्ताओं को बहन नहीं कर पाते उसे निर्धन्दा या गरीब कहते यानि कि सीधा समतलब है कि कम से कम हमारी खर्च है कितना सो रुपे में हमारा काम चल सकता है अमेरिका में आपके या क्या है कि आपकी पूर्ती नहीं हो रही है तो आप गरीब हैं अमेरिका में मैंने बताया था कि इस NCEIT में हम लोग ने पढ़ा गी है कि अमेरिका में उसे गरीब माना जाता है जो एक कार वी आईपी कार वी आईपी बाइक नहीं खरीदने की स्थि के लिए समझ रहें आगे गरीब गरीबी मापने की बिवन संतियों की बात करें तो ततकाली नियोजना आयुक ने सेप्टमबर चेत्रों में अधिक काम करने की जरुवत हो और सहरों में लोग कम महनत करते हैं इसलिए इसे कम माना है ठीक है बारत में सरपितम गरीवी का अध्यन स्री बी एस मिर्हास ने किया उन्होंने 1956 और 1976 अरशट के बीच ग्रामों के निर्धनों के पितिसत में कमी होने की संकेत दिये लॉरेंज बक द्वारा किसी देश के लोगों के बीच आये बिसमता को मापा जाता है गिनी गुडां को एटेलियन कुरेडो गिने ने विक्सित किया था याद रखिये हैं लकड़ वाला संती की बात करें तो इस संती ने अपने फर्मूले में सहरी निर्धनता के आकलन के लिए संती ओर्दोगिक सेमों के भूकतो, मुल सुझ्चंग के देश जुक्तों के इवम ग्रामीट च छित्रों में किर्च हैमों के और भूकता मुल शुझनक को आधार बनाया था सोरें दौलकर समती या पर ईसे पूंच जाए आपसे दौलकर समती भी कह देते हैं से विदानमंत्रि की आल्थिक सलाहकर समती के पूरवध्यक सोरें सोरेस्ट दौलकर की रवर्थ tantoya की खुरीविग का आक्डा 37.2 पितिसद भठाती भारत में देश में निर्धनता नुपात का अकलन एोजना एउद्वारा राष्टी नमूना सर्विक्षन संगठन यानि कि NSSO के माध्यम से किया जाता है इसके अनुसार वर्स 2012 में गरीवी रिखा से नीचे के व्यक्तियों की संख्या 22 पिती सकती यानि कि 100 पिती सकत में से 22 पिती सकती लोग अभी गरीवी के गरीवी में जी रहे हैं भारत में अगर बात करें हम लो निर्धनों की निर्पेक्च संख्या यानि की गरीवों की निर्पेक्च संख्या के मामले में उत्तर पिदेश का इस्तान सबसे उपर है यानि की गरीवी में उत्तर पिदेश पहली नंबर पर वहीं निर्धनता अनुपात के मामले में कुल ज पीं कि अधिया में स्टरेंग पर यानि 30 सम्लों पर्विंस यहां की जनसंख्या करीवि मेंबारत में राच्चेए यमानि कहने सबसे कम कि यह जब कि संपूंड भारतमें सबसे कम निर्थन तर्थ अंडबान निकोवार यानि जीड़् जीरू दसमलाओ चार पिती सा लोग गरीब है यानि कि ना के बराबर समझ रहे हैं स्थिति में सबसे चीज स्थिति में अंड़मान नेकुगार देखने को मिलता है फिर एक सम्ती सुनी होगी आपने रंग राजन सम्ती रंग राजन सम्ती के अनुसार सहरों में पिती दिन 47 रुपें तक करक्ष कर सकने वाले बेक्ति को ही गरीब की सेंडी में रखा गया जबकि ग्रामीड चेत्रों में 32 रुपे रखा गया, और 17 माय बाल खरच के अनुसा, ग्रामीड चेत्रों में 972 रुपे पिती माय सी कम, और सेहरों चेत्रों में 1400-ное, से कम पिती माय कमाने वाले को गरीब माना जाता है। कि इस समय आप सोचिए कि 47 रुपया पिती दन सहरों की बात की जा रही है इन्हें गरीब माना गया अब आप समझेए कि एक टाइम का खाना आपका 40 से 50 रुपय की थाली पड़ती है इससे भी कम आप सोचिए कि वह एक दन में 100 रुपय तो आराम से खर्च होता है कोई भी ब्यक्ति होगा सर में रह रहा है तो उसका 100 रुपय खर्च होता है ठीक है आप समझें 100 रुपय इसी के हो गया उसके बाद किराया उसे देना पड़ेगा और क्या बात की जा रही 47 रु उसे गरीब माना जाना चाहिए क्योंकि गरीब हो फिर चाहिए अमीर हो गरीब के कम से कम 300 200 से 300 रुपय दिन उसका खर्च होता है फिर चाहिए आप इस्टूडेंट को ले लिए आप खुद लोग खुद रहते हैं सहरों में आप खुद देखिए ना कितना रुपया निर्पेक्ष गरीबी रेखा प्रया आय की रूम में परिवासित किया जाता है या एक औसत पिती बैक्ती के लिए निउन्तम उर्जा या फिर कैलोरी की यवास्तक्ता की रूम में परिवासित किया जाता है इस परिवासिया की अनुसार ग्रामीट चेत्रों में बैक्ती के पYouTube केल्योरी नाखराप करनेवालों को गरीब़ी रेका की नीचे माना जाता हैं फरे आप्पी सापेक्ष नंळधनता से यानि कि गरीब़ी से अभीबयाय बेभिन बर्गों पिदेसों उच्छे देसों कीत्रै लामे पाही जाने वाली नंळधनता से किसी देश की आर्थिक अवस्ता को ध्यान में रखती हुए निर्धंता के माप से है निर्धंता रेखा वह रेखा है जो उस पित्ती व्यक्ति और सत्मासिक व्यक्त को प्रिकट करती है जिसके द्वारा लोग अपनी नियूता मावसक्ताओं को संतुष्ट करते हैं निर्धंता के कारण आखिर गरीवी के कारण क्या है उन्हें भी देख लीजिए राष्टी उत्पात का निमनेच्तक विकास की कमदव कीमतों में वित्ती जनसंख्या का दबाव बेरोजगारी पूझी की कमी कुसल स्रम एवं तक नी की ग्यान की कमी उचित उद्दोगी की कर करने योक हो यानि कि उनका दिमाग इतना काम तो करने योग है कि वो पैसा कमा सकते है तो यह तो production मानिए मतलब कि आयका सरोत मान सकते हैं आप लों इसे करीवी का कारण कैसे हो सकता है इने बिल्कुल भी नहीं समझ रहे हमारे देश की जनसंग क्या है उसमें अधिकतर युवा है आपके अगर आप इन्हें पिसीषण देते स्वास्त देते सिक्षा देते तो यह अपने आपको रोजगार दने की जरूरत नहीं पढ़ती है ना ही आपको किसी तरह की मदद करने की जरूरत पढ़ती है आप अपने घर में देखिए आप एक बेटे को पढ़ाते हैं लिखाते हैं पढ़ा लिखा कर अच्छी स्थिति में पहुंचा देते हैं क्या उसे रोजगार देने की जरूरत पढ़ती है मुझे नहीं लगता है कि उन्हें मदद करने की आपको जरूरत पढ़ेगी आंगे और एक को ना पढ़ा है उसे जिंदिगी भर देना पढ़ेगा फिर भी वो अपने पेरों पर खड़े होने की हालत में नहीं होगा ठीक है चलिए अब जैसा भी हटाई जा रही है लेकिन अभी तक हटी नहीं है और आने बारे वक्त तक नए हटी है हकीकात यहीं बनी हुई है कौन सा नेता हम जिस पर वरोसा करते हूं ही नेता किस तरह से निकलता है यह आपके कारकरम हो गया स्थापना बर्स हो गया मुझ खुद देश हो गया समधाइ भारत देश का समध विकास करना इसका उद्देश था फिरे आपका पिधार मंतिरी रोजगार योजना पी एम आरबाई दो अक्टूबर उन्नीस सो तरानवे को इसकी स्थापना कभी दो अक्टूबर उन्नीस सो तरानवे इसका उद्देश का भारत में उद्द्योगों त लिकाईयां इस्थाबिद करके 10 लाग से अधिक बैक्तियों को रोजगार उपलद कराना। स्रेयार का मिड़े मिल यूजना इसे स्थापना हुई इसकी 1995 में। कर्चा आठवी तक के बच्चों को उच्चे पोसक तत्तों तत्य युक्त दोपहर का भोजन उपलद कराके स्कूल में बच्चों की संख्या में बिध्धी करना है। मैं किसी यही चीज की बुराई नहीं करता हूं लेकिन हकीकत यही है। मैंने खुद देखा है मिड़े मिल यूजना को। आप भोजन इस तरह का देने लगे कुछ स्कूल कि आप खाना पसंद नहीं करेंगे उसे। या तो पिर आप मजबूरी में खाना पसंद करेंगे। देखिए जहां भी यह वहां बेष्टा चार भारा हुआ है हमारे देश में। और पिछडने का सबसे कारण यही बड़ा कारण है। अभी कुछी दिन पहले की बात है कि मैं कुछ ऐसे लोगों से मिला जिनने में पर्सनल जानता था। तो आवास यह वजना आई हुई थी आपकी पैधान मंद्री आवास यह वजना तो इसमें आपका 1,35,000 किसी में 1,50,000 किकरी मिलते थे। तो जो सर्बंज साहब थे और सेकेटरी साहब थे वो इस 35,000 से 25,000 से 35,000 रुपे को खा गए उसमें से। यानि कि उनने रोजगार आवास यह वजना थी इसे पास करनोना ने कि उनने 25,000 से 30,000 रुपे उन गरीवों से बस उले। अब आप समझ सकते हैं कि कहां तक गिर सकते हैं और अगर आप सोचिए कि एक लाख रुपया में क्या करेगा विचारा हो। तो यही कारण है कि और आपने इसमें कोई सकत नहीं आप राजीब गांदी साहब के भासर सुनते आये हैं कि उपर से मैं एक रुपी बेचता हूं बारा पैसे पहुंचता है तो यहीं तो हैं बारा पैसे आने की कारण है कि 35,000 इसने खा लिए अब दूसरा आएगा उसमें दूसरे ने खाए तीसरे ने खाए अब इतना ही पैसा मिलेगा ठीक है स्वड़ जन्ती सहरी योजना एक देसंबर 1997 की बाते तब स्थापन वी सहरी छेत्रों में निर्धनता निवारक योजना लाग करना अन्यपूर्णा योजना यह आपकी 19 मार्च 1999 को शुरू हुई इस इसका उदेश था बिद्ध नागरेकों को निसुल्ख अनाज उपलवत कराना समग आवास योजना यह आपकी 1999 में शुरू हुई बेहत ग्रह योजना लागू करना 108 जैनती होई ना ग्रामे होई ना यह आपकी 1 अप्रेल 1999 को शुरू हुई सामोहिक प्रयास पर बल देना तथा साहेता प्राप्त गरीवों को पिती बर्स ब्यक्ति को तीन बर्स में BPL के उपर लाना इसमें 6 कारक्रों का बिलेक कर दिया आई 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 डी ट्राइजम डी डी डवलू सी आरे से राय यानि की सी आई टी आरे एम डवलू गैस जी के वाई कि आप लोगों पर एक इंट्रेस्टिंग कथ बताता हूं क्या मैं अभी कोशी दिन पहले एंपी इस पेसल पड़ा रहा था आपने देखा होगा तो उसमें योजनाओं क्या एक पूरी क्लास ली होई थी मैंने तो उसमें आपने देखा होगा कि मद्विदे सरकार ने कितनी योजनाओं चला रखी हैं उसके बाद मैंने कई लोगों से पूंचा एक दिन कि कितने लोगों को इसके बारे में जानकारी है तो पता है ना के वरावल लोगों को पता है उन में से अधिकतर योजनाओं के बारे में आप समझ सकते हैं कि जब जनता जागरों की नहीं होगी तो आप योजनाय बनाते रहें कुछ भी करते रहें क्या फरक पड़ेगा कुछ फरक पड़ेगा निचले स्तरुपर जब सर्बन साहब ना बताएं सेकेटरी सचीप साहब ना बताएं कि यह योजना आई हुए गरीब हों तो गरीब क्या कर सकते हैं जनसरी बीमा योजना यापकी 10 अगस्त सन 2000 में सुरूँ हुई बीपील लोगों को बीमा सुरक्षा कबच पिदान करना इसका उद्दिश था अंतियोदर योजना यापकी 25 दिसंबर सन 2000 को सुरूँ ही बीपील परिवारों की सरबादिक गरीब को अनाज दो रुपया किलो दो रुपया पिती किलो ग्राम ग्यहूं आपका तीन रुपया किलो ग्राम ग्यहूं दो रुपया और तीन रुपया पिती किलो ग्राम चावाली को प्लग दान पिदान मंत्री ग्राम उदर योजना यापकी सन 2000-2001 में चली गाउं का समग विकास ग्राम को 2010 तक आठवी तक की निसुल्ग एवं गुडवत्ता पूर्ण प्रात्मिक सिक्षा उप्लब्द कराना आप समझ सकती है कि अपने अपना मौलिक अधिकार में भी सिक्षा को जगह देती है है सिक्षा पाने को लेकिन आपको स्कूलों की हालत तो सधारनी चाहिए अब यह बाद नहीं कि आपने का कि हम एक परिवार के खाना की पूरी विवस्ता करते हैं हमारी तरफ से और हम उसे खाना में इतना घटिया खाना दें कि वो कुछ दिन बाद चल बसे तो इसका समासेवा का मतलब क्या है समझ रहे हैं तो सर्फ सिक्षा यानि कि सब को सिक्षा दे रहे हैं तो उसे सिक्षा में गुडबता तो होना चाहिए कुछ मतलब तो होना चाहिए उस सिक्षा का अधिकतर आप सरकारी स्कूलों की हालात देखते हैं कितनी टाइट बनी हुई है ठीक है काम के बदले अनाज कारकरम जन्वरी 2001 से सुरूंगा ग्रामीट चित्रों क काम के बदले अनाज यानि कि आप काम करेंगे उसके बदले आपको अनाज दिया जाएगा फर आपका आस्रय वीमा यूजना यह आपकी जून 2001 में सुरूं होती है रोजगार छूटे करमचारियों को सुरक्षा कबच पिदान करना इसका उद्देश्ता किरसी सेमिक सामाज एक सुरक्षा उपलब्द कराना संपूर्ण ग्रामीड रोजगार यूजना यह आपकी 15 अगस्त सन 2001 को सुरूं होती है इसका उद्देश था रोजगार अस्वासन यूजना और जवाहत ग्राम संब्रदी यूजना को इसमें मिलाकर ग्रामीड शेत्रों में रोजगार का स बिक्सित करने के साथ साथ रोजगार के अउसर उपलब्द कराना बाल मी की अमबेड कर आवास यूजना सन 2001 में शुरूं होती है सहरी सलम जनसंख्या वाली चित में 106 ऑवास उपलब्द कराना संकट हरन बीमा यूजना 30 सेप्टमबर सं 2001 में शुरूं होती है किसानों के सामाजिक सुरक्षा योजना इसका उद्देश है किसानों के लिए सामाजिक सुरक्षा करना सिक्षा सहे होगे योजना यावकी सन 2001-2002 में सुरू होती है BPL परिवारों के बच्चों को आठवी से आगे कि सिक्षा जारी करने हिदू आर्थिक सहायता फिर आपने सुनाओगा निर्मल भारत योजना 15 अगस्त सन 2002 को इसको सुरू किया गया मलिन बस्तियों में सामुदाएक सौचालयों की सुविधा का विस्तार करना इसका उद्देश था यही आपकी सौचालय योजना चली हुई थी यह से ही बदल कर आपका सौच भारत अभियान कर दिया था इसका नाम अंसदाई बीमा योजना 15 अगस्त सन 2002 को सुरू किया गया 10 लाक बुनकरों एवं सिल्वकारों को बीमा सुरक्षा पिदान करना सो जल धारा योजना 25 अप दिसंबर सन 2002 में सुरू हुई ग्राम बंचे आते हों के माद्यम से कुए बावडी इवं हेंड पंप लगाने की सुपध्या उपलब्द कराना जन रक्षा भीमा योजना सन 2002-2003 में सुरू की गई एक रूपे पिती दिन भुक्तान से चैनेद बेक्ती का निद्धार रित अस्पताल में 30,000 रूपे तक का उपचार उपलब्द कराना यानि कि एक रूपे का आप कोई टूकन लीजिए और 30,000 रूपे तक का आप एलाज करवा सकते हैं इसे पिरी ठीक है लेकिन इससे भी आप परश्चित होंगे कि मुझे नहीं लगता है गिरामीड शेत्रों में ये वी सुभी आप मिली होगी जय पिकास नारायन रोजगार गान टी उजना ये संद वहजारी दो तीन में शुरूई भारत के पिछड़े ग्रामीड शेत्रों में गरीवी एवं जरूरत मंदों को रोजगार उपलब्द कराना इसका उद्देश्ता जन्नी सुरक्षा युजना आठ मार्च सन 2003 को गरबबती महलाओं को सिसु जनम तथा आवस्तक चिकिस्सा सवविदा देते हुए बच्चे के जनम पर नगत साहता पिदान करणा आप जानते हैं कि मुझे तो लगता है कि कई ऐसे गाओं भी अभी भी हैं कि दस्ते 15 और 20 किलो मीटर तक सरकारी अस्पताल उपलब्द नहीं है समझ रहें मैं भी कई ऐसे गाओं को फ़र्शनल जानता हूं निर्मल ग्राम पुरुषकार योजना यापकी 15 अगस्त सन 2003 में सुरू की कि स्वक्षेता की चेत्र में अच्छा कार करने वाले त्रीस तरीय पंचायतों को पुरुषकित करन पुरुषाहट करना ग्रामीड चेत्रों में सहरी सोविधाओं की उपलवद्यता कार करम यापका 15 अगस्त सन 2003 में चला ग्रामीड चेत्रों में सरवच सोविधा उपलवद्य कराना इसका उद्देश था हर्याली योजना 27 जून 2003 को सुरू हुई ग्रामीड चेत्रों में ब्यक्षा रोपन को पुरोज साहन देना इसका मैन उद्देश था इन से आपके तीन ही तरह के कुश्चन पूछे जा सकते हैं किस तरह के कि पिधारमंती सुरक्षा यूजना कब सुरूई ही 2003 में और इसका उद्देश क्या था देश के पिछडे राज्यों में 6 नई एम्स अस्पतालों को स्था 2004 को सुई गरीब एवं पिछडे वर्ग की गर्वत्ती माहिलाओं को स्वास्त संबंदी सुविधाएं उपलब देतरान सामाजिक सुरक्षा पाइलेट यूजना 23 जन्वरी सन 2004 को इसकी स्थापन वी आज संकट चेत्रों में सेम्यों को परिवारिक पेंसन भीमा एवं चेक खुछ सुवस्पीटल बहतर हो सरकारी स्कूल बहतर हो तो लोग अपने बच्चों को अको प्राइबेट स्कूल में वेजना पसंद करें इसे आप दिल्ली के वदारन से में दिल्ली में स्कूलों की हालत जब से अदिक जीवाई आया हूए motherina teintis दिए जा रही है जो private school में एक बच्ची को दिजाती है समझ रहे हैं वहीं आप सवास्त कर छल देख सकते हैं वहीं उसी तरह से हव्हास्ट किया रहा है जिस तरह से private haspital होस्पीटलों में भी नहीं होता है उतनी बहतर तरीके सी किया जा रहा है इसलिए लोग private हॉस्पीटलों में जाना भी पसंद नहीं करते और आप अपने राज़यों में देखिए MP मद्पदेश जो भी आपके उत्तरपदेश इन राज़यों में बिहार में लोग यहाँ सरकारी हॉस्पीटल में जाना से ये आपकी दो फरवरी संद 2006 को सुरू होती है इसका उत्दिस है ग्रामीड और स्थापना, सर्वांगीन एवन विकास, व्यापक विकास योजना उफलब्द कराना आम आदमी बीमा योजना, संद 2007-08 में सुरू होती है भूमी रहत ग्रामीड परिवारों के मुखिया या व्यक्ति की बीमा योजना थी राष्टिय ग्रामीड पेजल योजना ये आपकी एक अपरेल सं 2009 को सुरू होती है इसका उद्दिस्थ था ग्रामीड शेत्रों में पेजल सुविधा पिदान करना मनरेगा ये बहुत ही मत्पूर योजना है ये आपकी शुरू होती ही दो फरवरी 2006 को राष्टिय रोजगार गारंटी योजना की रूम है और 2 अक्टूबर 2009 को इसका नाम मनरेगा से पहले इसका 2 अक्टूबर को जब इसकी स्थापना की गई 2006 में इसे नरेगा बोलते थे लेकिन 2 अक्टूबर 2009 से इसे मनरेगा नाम दे दिया गया संपूर ग्राम रोजगार योजना तथा काम के बदले अनाज योजना को मिलाकर ग्रामीट छेत्रों में काम कादिकार देना इस योजना की तहत था अभी आपको पता हो तो इसके मनरेगा कायड भी फरजी बना द दिया जाते हैं फर एक आपकी ये राजीक आवास योजना ये आपकी सन 2010 में सुरूँ होती है इसका उद्देश रहता है भारत की आवादी को पांच बरसों में सलम मुक्त बनाना डिजीटल इंडिया ये आपकी 21 अगस्त 2014 को सुरूँ होती है जब नरेंदमोधी सरकार आत है भारत में वित्तिय समावेशन पर राष्टी मिसन इसका उद्देश देश बर में सभी परिवारों को बैंकिंग सुझदा मुया कराना यानि कि बैंक खाते सब के लिए उलब्द कराना मेक इन इंडिया बियान 15 अगस 15 सेप्टमबर सन 2014 को सुरूँ ही देश में उद्दो फिर सुनाओगा आपने दीन दयाल उपाद्याय अंतियुदर योजना ये आपकी सुरूँ होती है 25 सेप्टमबर 2014 को सुक्ष भारत अभियान ये आपका 2 अक्टूबर 2014 को सुरूँ होता है मातमा गांधी की 150 भी जैनती 2019 तक पितेक परिवार को संपूर्ट सक्षिता पिद इसमें संगलेत हुए तभी जाकर इसको सफलता मिली उस सबसे बड़ी कोई भी योजना हो या कोई भी काई क्रह हो तभी सफल हो सकता है जब इसके पिती सभी लोग जागरूप हो ठीक है फिर एक सुनते हैं आप लोग सांसद आदर्स ग्राम योजना एक 11 एक्टूबर 2014 को गूद लिया गया फिसके घटते घटते 250 गाउं तक बचे हुए हैं मतलब जब शुरू हुई थी है उजना तब बड़ा जुनून था सांसदों में लेकिन जैसे ही इसकी उम्म घटती गई मतलब टाइम निकलता गया उनका जुनून खतम होता गया पिर आपने सुनाए दी सथा मेक इन इंडिया अभियान को सफल बनाना इसका उद्देश था जीवन प्रिमाड यह आपकी 10 नवंबर संदोजार 14 को सुरूं होता है पैंसन भोगियों के लिए इसे सुरूं किया जाता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना यह आपकी संदोजार 14 में सुरू इसका प्रमुक उद्देश था प्रयापकी स्यामा पिसाद मुखजी रूरल में संदोजार 14 में सुरूं होती है ग्रामीड चित्रों में एकिकेट परियोजना अधारित आवसर रचना की सुपोर्ट दिगी के लिए प्यारम करना इसका उद्देश था पहल यह आपकी संद नवंबर 2014 में सुरूं होती है पित्यक्ष हस्तांतरित लावयोजना की दोरा एलपीजी सबसेटी का पित्यक्ष लाव अंधरन करना इसका उद्देश है सुकन्या समरिद्धी खाता योजना यह आपकी 4 दिसम्बर 2014 को सुरूं होती है छोटी बचत को प्रोसायत देने तथ वालिकाओं की उच्छ सिप्छा यह विवाय है तो यह उच्छना मिसन इंद धनुस यह आपकी 25 दिसम्बर 2014 को सुरूं की जाती है स्ताद टीका निवारणी है बीमारियां जिसमें आपका डिप्तेरिया सामेले काली खासी टिटनिस पोलियो टीवी खसरा हैपिटाइटिस कि 2020 तक ऐसे सभी बच्चों का टीका करन करना जिने आंसिक रूप से टीका लगा है या इससे बंचेत हैं तो नीती आयोगा है आपका जैसा का पीछे भी बता चुका हूं यह उच्छना आयोग को पिती स्थाफित करके ही आपका नीती आयोगा है एक जन्वरी सन 2015 यह उचन यह आपकी 21 जन्वरी सन 2015 में सुरू होती है भारत की प्राचिन बाहरे नगरों के सरवनों की विकास इवं इतियासिक दरवर की सरक्षेन के लिए इसका योजना का सुरू किया जाता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यह आपकी 22 जन्वरी सन 2015 को सुरू होता है यह आपक सुकन्या समर्दी यह आपकी 22 जन्वरी सन 2015 में सुरू होता है माता पिता लड़की के नाम दस बर्स का की उम्म में आयू में बैंक खाता खुल सकेंगी इसके तरह सेतू यह फरवरी 2015 में सुरू होती है सेल्प, इंप्लॉयमेंट एंड टैलेंट, यूटिलाइजिशन की द सुरू होती है सूरतगर्ड स्री गंगा नगर राजिस्थान से सुरू होती है पोसक तत्तों और वरकों के उचित उपयोग से उत्पादक्ता में सुधार लाकर किसानों की मदद करना आप समझ रहे हैं मुद्देल खंड में इस तरह की सुभधार सा मुझे लगता है सुरू होती है इसका उद्देश रहता है युवाओं को पिसी सड पिदान करके उन्हें कुसल सैमिक बनाया जा सकी है फिर जाम जन्धन योजना आधार एंड मोबाइल नंबर्स यह मार्च 2015 में सुरू होती है कल्याड योजना है इसका उद्देश रहता है क्या रहता है कल प्रगती क्या है प्रगती इसे शुरूं किया जाता है सन मार्च 2015 में एक ऐसा मंच जहां पिधानमंत्री केंसरकार के सच्वों और राज के मुख सच्वों के साथ बातचीत करते हैं प्रसाद यह अप्रेल 2015 में शुरूं होती है फिल प्लिगिरी ग्रिमिज रेजूबेशन नेशन एंड एस्परिचुलेटी और और अग्यूमेंटेशन डराइब के द्वारा बारे तीर्थ या तीर्थ हिस्तानों का विकास करना इसका प्रमों कार था प्यधान मत्री मुद्रा यह उजना यह आपकी आठ अपरेल 2015 से नई दिल्ली से सुरूं होती है आसंगटी छित के चोटे कारोबारियों के लिए बित और पुनर बित की सुभिधा उपलब लेकराने के लिए यानि कि रिड़ देने के लिए इसका उद्देश किया जाते है जन्नी सुभक्चा यह आपकी 12 अपरेल 2015 में सुरूं होती है अटल पैंसन यह उजना इन 9 मई 2015 इन 3 यह उजनाओं को अच्छी से याद रखे इनमें कांफ्यूज हो जाते है आप लोग अटल पैंसन योजना 9 मई 2015 को शुरूं किया गया इसमें ग्याउत्देश था इसका पैंसन के प्रावदान वाली योजना 18-40 बर्स आयू वर्क के लिए थी पिदान मंतरी जीवन योजना इसे भी 9 मई 2015 को ही सुरूं किया गया जीवन वीमा की सुबिधा उपलब्द कराने के लिए 2 लाग रोपे का वीमा है इसमें आपके 18-50 बर्स की आयू वर्क के लिए सामिल किया गया पिदान मंतरी सुरक्षा वीमा योजना या भी आपकी 9 मई 2015 को ही सुरूं हुई दुरगणना की स्थिति में मित्यू या फिर आपंगता के मामले में छती पूर्ती हितु भीमा योजना मित्यू या इस्थाई अपंगता में 2 लाग रोपे या फिर आंसिक अपंगता यानि की कम विकलांगता में 1 लाग रोपे और ये अठारे से सत्तर वर्स आयू वर्क के लिए थी उस्ताद योजना ये आपकी 14 मई 2015 को सुरूं की गई ये बराड़सी सिस्रूं की गई थी कौसल उन्नद उन्यन एबम पिसीक्षण द्वारा पारंपरिक कला एबम हस्त सिल्प का विकास करना इसका उद्देश्ता का पर जनषवास्त से संबन्द थी ये आपकी 15 मई 2015 को सुरूं की गई स्मार्ट इप्टी मिशन ये आपकी 25 जून 2015 को सुन थी आर्थिक विकास के लिए ओंस थी आप सुंते रहते हैं अपने अपने राज्यों में कौन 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 से सायर हैं स्मार्ट सिटी में आ रहे हैं आप भी कमेंट बॉक्स में बताइए किया क्या कौन कौन से सहर है हाउसिंग और ऑल स्क्रीम यह आपकी 25 जून 2015 को सुनु की जाती है अटल मिसल मिसन फोर रेजुबेर्शन सन एंड अर्वन ट्रांसपोर्मेशन अमरूत अमरत भी बोलते हैं से यह आपकी 25 जून 2015 को सुनु की जाती है सहरी नवी करन यह उजना है डेडी किसान चैनल 26 मई 2015 को सुनु की जाती है उदै एक आपकी नवम्मद 2015 को सुनु की जाती ह यह उजना के द्वारा राजी की विद्धूद वित्रन कंपनियों के लिए फाइनेंसियल टर्न अराउंड प्रोवाइड करने की यह उजना है एम यह आपकी फरवरी 2016 में सुनु की जाती है अटल इन्वेशन मिसन के द्वारा नवाचार को बढ़ावा दिना इसका इसक्रेम पोर्ग केरोसीन एक अपरेल 2016 से सुरूं की जाता है इस यह उजना के दोरा पित्यक चुरूप से बैंक खातों में मनी ट्रांसपर कर आर्थिक सदर आर्थिक मदद करना इसका उद्देश रहता है डारेक्ट वेनिफिट ट्रांसपर कोरोना के हमारी के समय भी कई अपिसे लोगों ने कहा है कई वड़े वड़े देशों ने बिकलय से देशोंने भी डारेक्ट ट्रांसपर किया है पैसा लिकर हमारे देश में ऐसा नहीं किया गया ठीक है जिसकी जरूरत थी वह ही नहीं किया गया है इस्टार्ट अप इंडिया इस्टेंड अप इंडिया यह आपकी पांच अपरेल 2016 से सुरू होती है एस्टी एस्टी तथा महलाओं को नए उद्ध्योग धन्दे के लिए 10 लाक रुपे से 100 लाक रुपे तक का रेड देना ग्राम उद्धय से भारत उद्धय अभियान यह आपका 14 अपरेल 2016 से सुरू होता है गाओं के उद्धय के बास सहरी करण के द्वारा भारत का सामाजी विखास करना इसका उद्ध्य से पिधान मंत्री उज्जोला उज्जना यह आपकी एक मई 2016 को सुरू की जाती है गरीव सरकार की थी अब राज सरकार की भी यह उज्जोला है देख सकते हैं आपको इन मैंसे अपने अपने राज्यों की यह उजनाहों को जरूर याद रखना है क्योंकि आपका जो भी अपना एक्जाम होता है उसमें ज्यादा पूंचा जाता है ठीक है अम्मा सेमेंट योजना यह आपकी तमिलाडू की है और इससे शुरूं किया गया था 5 जनवरी 2015 से इसका उद्देश क्या रहा है राजी सरकार पर हर महीने निजी कंपनियों से 2 लाग टन सेमेंट खरे देगी राजी सरकार और 190 रोपे पिती बोरी की दर से राज में आम लोगों यानि की आम लोग जुएं उन्हें बेंचेगी तर राजीव आरोक योजना यह आपकी करनाटक की है बीस जन्मरी 2015 को सुरों की गई स्वास्त सेवाओं से सम्वंदित गरीबी रेखा के उपर EPL के लोगों के लिए थिये हिमालाय दरसन यह उत्राक्रण की उजिना है सातपरवडी 2015 को सुरों की गई तो राज में परयाटन को नया आया आम देने के लिए बात की गई हमारे देश में पर्याटन एक अर्थवफ्था में महत्पून वूमी का निवाता है पर्याटन उद्ध्यों भी ठीक है याद रखें पर आपकी बेटी हमारी बेटी यूचा यह आपकी हर्याणा से शुरू की गई आठ मार्श 2015 को राज में बाल लिंगनपात में हो रही गिरावट की समस्त्या से नपटने के लिए आग लोग जानते हैं हर्याणा सबसे गिरावगा यहां लिंगनपात है सबसे कम बच्चियां है मतलब यहां लिंगन पात है यानि कि सीधा सा कहने का मतलब कि पूर्सों से कम मैलाएं हैं केरल की आप सुनते हैं सबसे जानदा यह मैलाएं पूर्सों से जानदा मैलाएं एक जार पूर्सों पर अधिक मैलाएं माजी कन्या भागिसरी योजना महराष्ट की है यह आपकी आठ मार्च 2015 को सुरू किती है राज्य सरकार की सरकार गरीवी रेखा परिबार में पैदा हुई लड़की के लिए बैंकों में 21,200 रुपे की रासी जमा करीगी कन्या जनम दर बढ़ाने थी यानि कि कन्याओं का जनम हो यानि कि लड़कियों का जनम हो उन्हें भूड अत्यान ना की जाएगा कि सोवोधन परियोजना केरल में सुरू की गए अपरेल 2015 को शुरू किया गया लोगों को सराव की लश्टे मुक्त कराने के लिए इसका याद रखे केरल सबसे सब अच्छा इस्तिति यहां आप सिक्छा में देखिए लेंग अनवात में देखिए सब चेत्रों में यहां लोगों से आंग है कि क्योंकि यहां अंदभक्ती समझ रहें तो अभी कोरोना से देखिए आप लोग केरल ने बहुतर तरीके से कोरोना वाइरस से भी निपटा है हमें इस समय याद रखे लड़ने की वज़े हमें किसकी जरूरत है सिक्षा की स्वास्त की यही तो हमारी जरूरत है गरीब को इसके अलाबा क्या चाहिए सोचिए बोट कैसे मिलेगा अगर व्यक्ति पढ़ लिख जाए तो सब कुछ जाने लगे तो आप समझेए कि बोट कैसे देगा वो तो जो सही होगा वो सही बोट देगा तो सरकारें कभी नहीं चाहिए भी नेता है कि आपकी बच्चे पढ़ सके तेजस्वी यूजना ये जारकंड की यूजना है बजट 2015-16 में इसका प्रावधा रखा गया था यूगतियों के स्वावलम्मन हेतु इससे यूजना को चालू जिया गया इंद्रा पिये दसनी कामकाजी महला ये यूजना एक उत्राकंड की है बजट 2015-16 में से लाए गया महलाओं को स्वेब बेवसाय से जोडने के लिए लाई गयी मुखमंति राज्य स्वास्थ देखवाल यूजना इह माचल पिदिश की है बजट 2015-16 में इसका प्रावधन किया गया था बज़र्गों की स्वास्थ की देखवाल के लिए इसका मुख उद्देश था इम अमता यूजना ये जारखंड की है बजट 2015-16 में आई गरवती महलाओं के लिए ये यूजना है आहार यूजना क्या है आहार यूजना ये उडिशा की यूजना है एक अप्रेल 2015 से शुरू हुई है गरीबी सहरी गरीबों को रियायत दर पर भोजन उपलब कराने के लिए इसका इसे लाए गया पे एंड पिली ये उजना ये आपकी दिल्ली की है 2015 में आई राष्टी राधान भी समी आयूज़ के बीच खेल को बढ़ावा देने के लिए इसे लाए गया किसान होदाय ये उजना ये उत्तर पिदेश की है छे जनबरी 2018 को इसे लाए गया इसे उजना के राजी के खिसानों को विविने चमताओं के कौसल और जा पेसेट बित्रित किये जाएंगे इसका उद्देश पिदेश में और जा की वच्चत एवं सभी के लिए पावर प्रिदान करने में मदद करें याद रखिए और जितनी योजना बच्ची हुई है अभी कुछी दन पेस्ट डिला हुए 2019 का ठीक है तो उसमें जितनी भी यह जना एड़ हुई है उन्हें भी जाकर देख सकते हैं आप जो चलिए तो अब हम लोग बात करते हैं बैंकिंग पेडाली के बारे में यानि कि भारती है बैंकिंग पेडाली यानि कि बैंकिंग सिस्टम के बारे में रजर बैंक का राष्टी इकरण सरकार ने 1947 में सुतंता प्राप्ती के बाद देश की बैंकिंग पेडाली को सुद्रड आर्थिक निती को सफल बनाने के लिए रजर बैंक सार्विनिक स्वामित हस्तांधरन सन्यन 1948 इस भी किता है रजर बैंक को राष्टी के त्यानी कि राष्टी करण कर दिया किसका रजर बैंक का तो याद रखी इसका 1948 में होता है कब सुदंताग प्राप्ति की बाद बैंक राश्टीकन याद रखी इसकी स्थाबना 1 अपरेल 1935 को भी थी RBI जो आपकी Central Bank है इसकी स्थाबना 1 अपरेल 1935 को भी थी और इसका Headquarter मुंबई में है कहा है मुंबई में याद रखी इस दो पॉइंट को क्योंकि कई बार पूँच लिया गया है बैंकों का एकी करण सरकार ने 1950 इसवी तब मैं बैंकिंग सन्नियन में जरूरत के मताबिक जहां था अवसक संसुधन करके इस एकी करण की प्रवित्ती को और भी अधिक बढ़ावा दिया 1950 इसवी में बंगाल सेंट्रल बैंक कॉमिला बैंकिंग नियम कॉमिला नियूनियन बैंक होगली बैंक को मिला कर यूनाइटिड बैंक और इंडिया का निर्मार हुआ फिर उन्निस सो इंक्यावन में भारत को एक जुलाई 1995 मेंट को पंजाब नेस्टेट बेंक में मिला दिया इम्पेरियल बैंक राष्टी करेबं इभाम mauk की इस्वापना एक जुलाई 1995 को Imperial Bank को राख्टी कित करके State Bank of India का नाम दे दिया गया है निर्मान कर दिया गया है यानि कि कह सकते हैं कि पहले आप लोग SBI को State Bank को Imperial Bank कहते थे तो यह आपका कई बार कुछ लिया गया गया है एक जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी जमा भीमा निगम की स्थापना भारतिये बैंकेंग पिनाली को सुद्धरुन बनाने के लिए कि विचार से एक जर्मरी 1962 को भारत में बैंकों के लिए जमा निगम की स्थापना की गई जिसकी अधिकेद इबं पिदत्पूजी सुरू में एक करोड रुपे थी जिसे बढ़ा कर पांच करोड रुपे कर दी गई कितनी फाइव करोड रुपे चौदय बड़े आपने सुना होगा कि 1969 में चौदय बड़े व्यापारिक बैंकों का राष्टी करण किया गया यानि कि राष्टी करण का मतलब सीधा सा लेजे कि ये जन्ता के लिए खोल देना धरीme किसके लिए जन्ता के लिए खोल देना इस गोष्णा के बाद चौदय बैंकों को राष्टी करण किया गया इसके अंदर बे-बैंक जिसमें जिनकी जमाराशी 50 करोड रुपे पत्वा इससे जान्दा भी राजटी केट कर दिये गए बैंकों का नाम जमाधन राशी भी बता देता हूँ आपको कौन-कौन से बैंक थे? सेंडल बैंक ऑप इंडिया इसकी जमाराशी 433 करोड ये नहीं पूचेगा ये ही पूच सकते हैं आपसे बैंक ऑप इंडिया इसकी राशी थी 395 करोड पंजाब नेशनल बैंक 356 बैंक ऑप बढ़वदा 344 युनाइटिड कमेर्शील बैंक 241 कैनेरा बैंक 146 युनाइटिड बैंक ऑप इंडिया 144 देना बैंक 122 युनियन बैंक ऑप इंडिया 115 इलाबाद बैंक 113 सैंडीकेंट एक सो बारे इंडियान ओवर सीज बैंक टेरानबे इंडियान बैंक 85 बैंक ऑप महराष्ट तिहत्त ठीक है उसके बाद बैंक बैंक साक या मुद्रा का लेंदेन करने वाला वह वेफसाइक संस्ता है जो अपने गराखों के जमाकाति में रुपया सुईकार करती है और उसका बुकतान वह चैक ड्राप्ट आदि के द्वारा मांगों मांगे जाने पर करती है ठीक बैंकों का बरिगिगर मुकता निमलि प्राणियों को करज देकर व्यापार तथा उद्व को सायता करते हैं यही आपके व्यापारिक बैंक होते हैं के अंदर ये बैंक प्रदेख देश में एक ऐसा बैंक होता है जो अन्र सारे बैंकों पर नेत्र रखता है यह देश की सरकार का वित्यसम्बंदी काम करता है जै harenk उद्धोपतियोंको लंबी दिके कज यानी की रिट देते हैं किरसी बैंक इन बैंकों का उद्धेश किसानोंको आरतिक साहता देकर, किसी उद्धी ओको बड़ा वही न रहता है लिग वाका सेविंस बैंक ने ईंजन बैंक मद्यम परके लोगों में सिध्जमा सुई कार करके उनकी बज़त की सुरक्षा पिदान करते हैं और उनमें रोप्या बाच जाने की आहत डालते हैं फ्रयाव का निजी बैंक, भारत में निजी छेत बैंक भी कार करते हैं, जैसे फेडरल बैंक लिमिटेड, करनाटक बैंक लिमिटेड, सांगली बैंक लिमिटेड, यानि कि एक इसी खास ब्यक्ति के होते हैं, ठीक, आयात निर्यात बैंक, इसका प्रमुक कार आयातकों और नि इसे सी बैंक कारगत हैं जैसे आपने bank of America सुना होगा बैंक of America अब इस साइडी के रूम में आप लोग बैंकिक पिनाली को देख सकते हैं banking system को रजर बैंक सबसे उपर की बैंक हमारी केंद्रिय बैंक रजर बैंक है इसके अंदर के इसे चार भागों में बाट सकते हैं चेत्रे ग्रामिड बैंक वडिजिक बैंक सहिकारी बैंक गैर बैंकिंग बित्ति हैं मदवर्ती फिर उसे बड़िजिक बैंकों की बात करें तो इसे भी आप लोग दो भागों में बाट सकते हैं सारवजनिक छेत के बैंक और निजी छेत के बैंक इसमें आपका सारवजनिक छेत के बैंक को भी आप लोग दो भागों में बाट सकते हैं इसके बाद आप लोग State Bank समुव और अन राष्टियकित बैंक. इसके बाद आप लोग State Bank समुव को भी दो भागों में माट सकते हैं, State Bank of India और सम्ज़ीस बैंक. इसके बाद दूसरी जो आपकी निजी बैंक थी इसमें भारती बैंक और विदेशी बैंक दोनों सामिल है फिर भारती रेजर बैंक में आपका तीसरी साका थी सहिकारी बैंक इसे भी देखते हैं राज्य सहिकारी बैंक, केंद्रिय सहिकारी बैंक, वो प्रात्मिक उधार संतिया, इसमें सामिल है, फिर आप बात करते हैं, गेर बैंकिंग बित्तिय मद्दवर्ति, इसमें आपकी विकास बैंक की भी सामिल है, और दूसरी बिनियोग संस्था है, बिनियोग संस्था है, तो आइसी, आइसी आइ, सड़िवी, एलडीवी, एकचिंबेंक, नावाड, आई, आरबी आई, यूटी आई, क्या, यूटी आई, उसके जी आर्सी, जी आर्सी के बाद, एल आईसी, म्यूचियल फंड, भवस्म निती, इसा भी इसमें सामिल हैं, और दूसरी बिन्योग सलस्ता में, तो इसमें आपकी, जी आर्सी हो गया, एल आईसी हो गया, मैचूल पंड, इन्हें सामिल किया जाता है, ठीक है, अब बात करते हैं, ब्यापारिक बैंक की कारें, कारें, क्या-क्या, जमा प्याप्त करना, वह हैं नेमलिकित खातों में, जमा सुईकार करता है, जैसे च खाते में जमा करने वालों को अधिकार है कि बिना किसी पूरु सूचना के बिए जब कभी चाहें सोईक्षा से रकम निकासी कर सकते हैं जिस तरह से आप देने अपने आदेखते हैं आप SBI या फिर किसी भी बैंक में खाता खुलाते हैं चालू खाता के दें जिसे आपको समय के लिए रकम जमा की जाती है जितने समय के लिए रकम जमा की लिए उतना समय बीच जाने पर ही निकासी हो सकती है एक सथाई समय फिर अचाहें आपका एक मैना हो दो मैना हो या दो साल जमारासी इनी खातों में धी जाती है फिर आपका बचत खाता सुनते हैं बचत खा बचत खाते के बाद एक इसमें मुद्रा उदार देना निमले के तरीकों से कर्ज दिया जा सकता है योजना या फिर अल्प सूचना कर्ज दूसरा तरह कर्ज एवं अग्यम अधी विकर्ज चौत्रा नगत साथ या फिर विलों एवं छुट्टियों को बट्टा करना एजनसी कर, एजनसी कर क्या क्या सामियर लेता है इसमें बैंक एजन्ट की हैसी से मुक्कता निमनिकारेों को करता है वीनिमन, साथ सांख पत्तों का बुक्तान करना गर्हा कों की और से ग्रहा क्यों Vikingsаф बिक्थ करना पिती hé lashनक और करना रोपय का पत्तियों का क्र्यान करना एजेंसी का कार है विधी कार बात करेंगे हम लोग तो आसाक प्रमारपत्रों तथा यात्रियों के चेकों को जारी करना विदेशी बिनिवाय का क्रय विक्रय करना नेड़य करता की रूम में कार करना सुरक्षा संबंदी कार करना व्यापारिक सूचना तथा आकड़े करना सर अभी वोपन करना धन संबंदी सलाय देना इस अभी इनी के कार हैं फिर आपने देखा हुगा बिविद साधन इसमें क्या कैसा मेले हैं चालू खातों पर प्राप्त प्रासंगी चार्ज गरहाकों की चेक उनके प्रपत्तों चंदे किराय आयकर तो था बीमा की प्रीमियम की बसूली और भुक्तान करने के लिए मिडी हुई कमीशन हिस्सा तथा प्रण पत्तों की दलाली और कमीशन धरोहरी साधक और सरव साहकार के जैसा काम करना बहुमूल बस्तुओं को सुरक्चत रखने के लिए प्राप्त कमीशन एसा भी बीवित साधन है जो आपका कैंद्र की बात करें तो बैक बैक बैंक रेजर्ब बैंक ऑप इंडिया यानि की अर्वीय की स्थापना एक अप्रेल 1935 में की गई थी लेकिन इसके पहले भी देश में केंद्रिय बैंक की स्थापना की अनेक प्रियास किये जा चुके थे 1926 में हिल्टन यंग कमीशन ने सरकार को ब प्रणानी के लिए एक केंद्रिय बैंक की स्थापना की जाए उस समय की स्थापना इस सरकाल को था इस समय और बैंक के बैंक की हैसियस से imperial bank ही कारी करता था इसका कारी की बात करने तो imperial bank देश के अन्य बैंकों से पितिएवगीता करता था अतेव अन्य बैंकों को इस पर विश्वास नहीं था रहने के कारण इसे केंद्री बैंक बनाना उचित नहीं था इंपरियल बैंक के लिए संभव नहीं था कि वह केंद्री बैंकों के कारेओं के साथ साधारन बैंकिंग के कार भी कर सके इसका संचालन मंडल यह मानने को तेयार नहीं था कि इंपरियल बैंक साधारन बैंक की कारे को छोड़े मुद्रा तथा साग पर सरकार एवं इंपिरियल बैंकों दोरा नेंतर्ण दो स्पूर था इसके लिए केंद्रिय बैंक का होना अतिन्त आवसर था ऐसी इस्तिती में सरकार ने भी अनवाव किया कि एक केंद्रिय बैंक की स्थापना की जाए और सन 1934 में रजर बैंक आप इंडिया एक्ट के पास किया गया और इसके अनुसार एक अपरेल 1935 को आपका RBI यानि की रजर बैंक ने अंसदारियों के बैंकों के रूम में कारी करना शुरू किया या भी आपसे कुश्चन कई बार बन चुका है कि RBI की स्थापना तो एक अपरेल 1935 को की गई लेकिन किस एक्ट के तहत की गई थी तो ये था आपका रेजर बैंक आप इंडिया एक्ट 1934 ठीक है याद रखिए से अब बात कर लेते हैं रेजर बैंक की विभागों की तो इसके दो विभाग बांट गए है निर्गम विभाग और दूसरा निर्गम विभाग और निर्गम विभाग निर्गम विभाग तो इसी को एक ही वाग को पहले देखते हैं इसमें क्या क्या है आपका किर्सी साग विभाग इसके ताहित बीनिवाय नेंतर विभाग और banking car विभाग इसतापना 1935 में 45 में की गई banking car विभाग के भागों की बात करने तो इसे भी तीन भागों में में बाता गया है केंदरिये banking काल को साधरन banking काल सब से पहले बाद करते है किंद्रिये banking कारी की बारे में के बारे में नोट जारी करना त मैं रजर्बेंक अपने निर्गम बिभाक द्वारा नोट जारी करने का समय contributor प्राफ्थेसे कंव्नलोपली नोट एक कानूनी मुद्रा है, जिसे कानूनी गरह के रूम में जारी किया जाता है, या कि पी नोटों के मुक्तान के लिए रजर बैंक की गबनना द्वारा पितिग्या की जाती है, आपने देखा होगा कि मैं गारंटीद दी जाती ही उस पर आपके नोट पर हर अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप R.E.I की पास जा सकते हैं या तो किसी मुद्रा में विदेशी मुद्रा या जो चलन में होगी उसे दे देंगे या फिर उतने हैं कि आपके सोना दे देंगे आपको ठीक है जिस पर आपको भरोसा होगा फिर भी जनता का विश्वास कायम रखने के लिए विवस्था कीगी कि स्वाट के आधार पर नोट जारी किये जाएंगे फिर दूसरा कार है इसका सरकार का बैंक सरकारी बेंकर की हसियत से रेजर बेंक निमलिकित कार करता है क्या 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 केंद्रिये तथा राज सरकारों को नगत जमा कर अपने पास रखता है इस पर सूध नहीं दिया जाता है यानि कि इस पर ब्याज नहीं दिया जाता है सरकार के लिए जंता के कर्च प्राप्त करने का प्रबंद करता है तथा उसका भुगतान भी करता है सरकार की अलवववदी के लिए खर्च देता है ऐसे कर्च को बेज एंड मैकन्स एडवांस कहा जाता है सरकारी खर्चों को बसूल करने तथा कोसों को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर बेजने का काम करता है इसमें अंगला कार है या सरकार को आर्थिक और मौद्रिक समस्याओं पर सलाय भी देता है तीसरा इसका कार है बैंकों का बैंक भी कहते हैं RBI को बेंकों का बेंक भी कहते हैं जिसंद बेंक की परीदत पुझी और संचित पुझी मिलकर पाँ लाग उससे अधिक हो उस बेंक को सेड्यूल बेंक कहा जाता है पुतेख сеड्यूल बेंक का कुपःषान के अनुसार अपनी मांग जमा का 5पितिसत और समय जमा समय जमा का दो पितीसद रजर्ब बैंक के पास जमा करना पड़ता है रजर्ब बैंक इन पितीसदों में परिवतन कर सकता है इन ब्यापारी ब्यापारी बैंकों को रजर्ब बैंक निमलिकित तरीके से सहायता भी देता है आवस्तक्ता पड़ने पर सद्रेजर बैंक ने ब्यावारिक बैंकों के लिए यह अनुबार कर दिया है कि पिती सप्ता है उसके पास अपने लेंदेन का विश्तेत विवरण भे भेजार करें इस आग्या का उलगन करने बाले बैंक दंड के भागी भी होंगी इसका चोत्राकार है विनिमाई दर में इस निकास गरहों की विवस्ता देश के कौने-कौने में फैली हुई बैंकिंग विवस्ता को सुचावर रूप से चलाने के लिए रिजर बैंक आप इंडिया एक्ट की धारा अंठावन के उनसार निकास गरहों की विवस्ता भी करता है कुछ बिसे सिस्थानों में रिजर बै करता है किर्सी के लिए विवस्ता करता है किर्सी संबंदी अनुसंधान भी करता है के अंदरी तता राज सरकारों सहकारी बैंकों को किर्सी संबंदी सुझाव भी देना इसका काम रहता है ठीक है अंगले काम में इसकी बात करें तो इसका काम है अंतिम रिड़ दाता रजर रजर बैंक अपने सदस्य बैंकों को उस समय करज देने को तेजार रहता है जब उन्हें अनसाधनों से करज नहीं प्राप्त हो सकता है इस विधा के कारण बहुत से बैंक बैंकिंग संकर टालने में समर्द यानि की सक्चम हो जाते हैं साख नियंदर रखता है तो यह आपका बैंकिंग छेत था अब भीमा छेत की अगर हम लोग बात करें तो बारत में पहली जीवन भीमा कंपनी ओरिएंटल सुसाइटी यह आपकी 1818 में बनाई गी थी ओरिएंटल सुसाइटी भारतिय जीवन भीमा निगम जिसे आप लोग L.I.C. के नाम से भी जानते हैं इसकी इ एक नब सेप्टमबर 1956 इसका केंद्रिय मुख्याल है आपको मुंबई में देखने को मिलेगा कहां मुंबई में बारतिय साधरन बीमा निगम जिसे आप लोग G.I.C. भी कहते हैं इसकी इस्तापना एक जन्बरी 1973 से कारे फ्यारम किया गया जिसकी चार साहे कंपनिया है कौ इसकी इसमें सामेल है सामज़िक सुरक्षा और सामोहिक बीमा यूजना के लिए सामज़िक सूरक्षा कोस की स्थापना आपकी 1889 में इस्थापित किया गया था जन्सरी बीमा योजना के नाम से एक नई सामुएक बीमा योजना आपकी 10 अगस्त 2000 में को आरम की गई थी सन 2000 में एक अक्टूबर 2011 से इर्दा एड़ा के निदिश पर स्वास्त बीमा पोर्टीवल्टी की वेवस्ता भी शुरूंग की गई है देश की पहली सामान बीमा कंपनी ट्राइस इंसूरेंट कंपनी लिमेटिट कूलकाता में 1850 में इस्थापित हुई थी बारतिय बीमा नियामक इभान विकास पराधी करन को आपका इस्थापना की गई इसकी 19 अपरेल सन 2000 में वर्तमार में सेवी और एड़ा के मत बिवाद के अध्यादेश द्वारा यूलिप को बिवाद उत्पाद गोशित कर सरकार द्वारा समाप्त कर दिया गया बीमा चेत का निजीकरन मलोत्रा सम्ती की सिफारिश पर हुआ था हेडा का मुक्षियाले आपका है थराबाद में देखने को मिलेगा एक कुश्चन अगर आपसे पूछे कि बीमा कंपथिय करन किस सम्ती की सिफारिश पर हुआ था तो इस सम्ती का नाम है मलोत्रा सम्ती क्या है मलोत्रा सम्ती आपकी प्रमुख इन्हें भी देख लिजी इनके मुख्याले हैं संस्तापना बार्स हो गया इस मुख्याले उद्धेश बारतिय उद्धो की बित्त निगम लिमिटेड आई-एफ-सी-ल इसकी स्थापना उन्नी सोड़ीश में की गए इसका मुख्याले नई दिल्ली में है देश के उद्धो की पितिश्ठानों के लिए मद्ध्यकालिन और दीकालिन साक की विवस्ता करना इसका काम है राजवित्त निगम इसकी स्थापना उन्नी सोड़ीश में की गए इसका मुख्याला है आपको मुंबई में देखने को मिलेगा निजी छेत के लगू तथा मद्यम उद्ध्यों का विकास करना इसका काम है पर आप सुनते हैं जीमन वीमा निगम इसकी स्थापना उन्नी सोड़ीश में की गई इसका मुख्याला है आपको मंबई में मुंबई में देखने को मिलेगा विमा सुरक्षा उपलद कराने इसका काम है बारती उद्धोगीक विकास बैंक लिमिट इसका मुख्याला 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 इसका मुख् काम है फिर आपने देखा होगा राष्टिय क्रिसी तथा ग्रामीड विकास पेंक नावाड इसकी स्थापना 1982 में की गई इसका मुख्याला वे मुंबई में देखने को मिलीगा क्रिसी इवं ग्रामीड विकास के लिए वित्तो पुलब्द कराने इसका काम है भारतिय उद्ध साथ की बनते रहते हैं राष्टी आपास पेंक 1988 की बात है इस थापना नई दिल्ली में होई आवासंदी संबंधी वित्त की विवस्ता करना इसका काम है आपने देखा हुआ नावाड पूचता है इसमें सौट फॉम पूचता है इसका कभी आपको अधिकतर पुश्चन आ 1990 में की गई लखनव में इसका मुख्याल है लगूद दोगों को सुविधा पलब्द करना इसका काम है आगे है इसका पैंशन फंड रेगुलिटरी एंड डवलोमेंट अथोर्टी इसे क्या कहते हैं एप पी एप आर्डिये भारत सरकार द्वारा पी एप आर्डिये का अगठन 10 अक्टूबर 2003 को किया गया था कव 10 अक्टूबर 2003 को भारत में पैंशन सेक्टर का देखवाल इसी के द्वारा की जाती है ठीक है पी एप आर्डिये के द्वारा भारत की पैंशन सेक्टर का देखवाल करता है राष्ट किया गया है कौन-कौन से यह धिल दिझतर पर नीति-क दिषा निर्देशों का निर्माद ताकि विविन चेत्रों में विकास हुज नाओं के समद्ध में निर्देशों का निरधारन एवं कार्यान्मान तत्त संबंदी सूचना के परसार किया जा सके तरहीं एककरत्थ आपदा प्रबंदन एककरत्थ आपदा प्रबंदन संबंदी विकासियुजनाओं एवं कार्यक्रमों के लिए परिचालवनाथमग, दिसाने देशों का निर्माध फिर आपने सुनाओगा आपदाओं से बचाओ तीसरा है इसका आपदाओं से बचाओ और उसमें कमी लाने हित्तु बिसेश बिकास यह उजनाए बारतिय लोग पिसासन संस्थान के धंतरगत इस्थापित राष्टी आपदा प्रवंधन के इन्दका उन्नेन करों से राष्टी आपदा प्रवंधन संस्थान के नाम से वेधानिक संगठन की रूम में इस्थापित किया गया है बारती इमारक ब्यूरो, बारक BIS द्वारा देश में भूकम की दिश्टी से संबिदन सील विभेने चित्रों में विभेने पेकार की इमारतों की निर्माड हित्तु एक सहता जारी की गई है एक सहता जारी की गई है अब देश में अनुचित बैंक, अनुचूचित बैंक, सारजन एक चित की कौन-कौन से है इसमें? बारती इस्टेट बैंक और इसके पास सहाःक बैंक हो इसमें कौन-कौन से है? स्टेट बाउंग बेंक while अ स्टेट बेंक ओंत को भी सिर्दवाइं करें तो इसमें आपका देखनें कर विलिए kiss a key bank cos की बात करें तो इसमें आपका देखने के पूलेगी अन्ध बेंक इलाबाद बेंक बैंक बैंकsk ब्रोडा बैंक इंडिया Bank of India, Bank of Maharast Bank of Canera, Central of Corolla Dena bank, याद रखिए और Bacorda bank इन्हें भी विलाएब कर दिया गया है टीक, इमाबाद bank को भी विलाएब कर दिया गया है Indian Overseas bank, Indian bank, Oriental bank of commerce Punjab National Bank, Punjab and Sindh bank सेंडिकेट बैंक यूनियन ऑफ इंडिया याद रखिए इन सभी को यह खाऊंगा इनके लिए आप लोग उस करेंट वाले वीडियो को ज़रूर देख लें जो आपका कंप्लीट जो आपकी घटना चक्क है वो इसी में डले हुए है सब टीक अपडेट करके बता दिया गया है और आप उसके लिए अच्छे से देख लें तो बढ़िया रहेगा अनुसूचित बैंकों की बात करें नीजी चित की तो कैथोलिक सीरियन बैंक सिटी यूनियन बैंक धनलच्मी बैंक, PKC बैंक, फेडरल, ONG बैस बैंक इसे अपरेल 2015 में कोटक महंद्रा बैंक में मिला लिया गया जम्मू कस्मीर बैंक, करनाटक बैंक, करूर बैस बैंक, लच्मी बिलास बैंक, नैनी ताल बैंक, गतनाकर बैंक, साउथ, इनियन, साउथ, ये सब ही आप लो करेंट से जुड़े रही है आप लोग अर्दुवश्था के लिए वैसे तो सभी सब्यक्तों के लिए आप लोग करेंट से करेंट पढ़ा पढ़ते रही है करियेगा, डेली जो बही नियूज़ भी पढ़ लेते हैं उसे भी देख लिया है, या फिर महिने में एक मैगजी नवंबर 2013 को 1000 करोर रुपे की पुझी के साथ की गए थी उसा अनंत सुबर मन्यम महला बैंक की पितम नेदेशक निप की गए इसका कॉर्पोरेट कार्याल है नहरू पहलेश नई दिल्ली के आई एपसी टॉवर में यह पहला सारुणिक बैंक है जो संसत की अधिनियम द्वारा बना है 21 मई 2014 को भारतिय महला बैंक को RBI अधिनियम की दूसरी अनुसूची में 1934 में सामिल करने की अधिसूचना की गोशना किये महला बैंक को SBI में बिलाई की यह उजना है इसे भिलाई कर लिया इसकी स्थापना को आपको याद रखना है 19 नवंबर 2013 को अब कुछ मत पूर्ट तत हैं आपकी अर्थवेवस्ता से संबंदित एकोनोमिक से इन्हें भी देख लिए पूर्ण रूप से पहला भारतिय बैंक बैंक और पंजाब नेशनल बैंक था इसकी स्थापना आपकी 1894 में याद रखिए क्या बोल रहा है पूर्ण रूप से भारत का पहला भारतिय बैंक यानि कि आपका पूरा भारत का ही इसमें पैसा लगा हुआ थे ये 1894 में बना ठीक है ये कई बार पूँच लिया गया है कि बैंक और पंजाब बैंक पंजाब नेशनल बैंक का बिलाए कब हुआ 1894 में आपने देखा होगा आपकी सहरों में इसके कार्याल है और बैंक साखाएं देखने को मिल जाएं लगबग हर जगे इसकी साखाएं देखने को मिलते है पिथम पूर्टा भारतिये पूझी से आरम बैंक पंजाब नेशनल बैंक है बारत की सबसे पुरानी बड़ी और सफल बेवसाइक बैंक है भारतिये स्टेट बैंक कौन सी? बारतिये SBI SBI बैंक पिथम बैंक जो भारत की बाहर लंदन में अपनी साखा 1946 में खोली थी से यह थी आपकी बैंक आप इंडिया यह विदेश में जाने वाली साखा खोलने वाली पिथम बैंक थी पिथम भारतिये स्टेवन प्यबंदन का था सेंटल ओब इंडि बाहरत का पिथम ISO प्रमाटपत प्राप्त बैंक एक एनरा बैंक है चेत्रिये गरामेट बैंकरों की स्थापना 1975 में हुई है गोआ वर सिक्किम में चेत्रिये गरामेट बैंक नहीं है याद रखिए से गौाव और सिक्किम में चेत्रिय ग्रामीड बैंक नहीं है ये डारेक्ट आइवाई आरवीयाई से जुड़ी रहती है बारतिय उद्धोगी पुनर निर्माड बैंक की स्थापना इसका मुख्याला आपको कुलकाता में देखने को मिड़ेगा बारतिय सामान बीमा निगम की स्थापना 1988 में की गई आयात नर्याद बैंक एकजिम बैंक की स्थापना जनवरी 1982 में की गई भारतिय परेटन बित्निगम की स्थापना 1999 में की गई सहेकारता को सरकारी नेंदर से मुट करने वाला देश का पहला राच आंधपिदेश है कौनसा आंधपिदेश भारतिय पिति भूतीविनिमा बोड्ट सैभी की स्थापना 1988 में की गई चिर्ण नीजी चित्रों के बैंकों में 1994 में यूटी आई ने कारिक करना प्यारम किया इसका मुख्याल है अहमदाबाद में है यूटी आई का बर्स 2007 में इसका नाम बदल कर एक्सिस बैंक किया गया भारत सरकार की चार टकसालें जैसे मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, नुवेडा में इस्ते थे वेड़ी पेंटि पेंटिंग पेंग पेश इह इधराबाद में इनको भी याद रखीें कानपुर, कानपुर को उत्तरज़ भारत का, एहमदाबाद को भारत का, ओ को जैए वाद कोdarजने का मंजेश्टर कहा जलता है इन्हें पउइंट को भी अच्छे से याद रखीजि कारणपुर को उत्तर भारत का, एहमदाबाद को भारत का, कुएमबटूर को दक्षड भारत का, मैंचिस्टर कपास को आप लोग सफेद सौना कहती है, इसमें कोई सक नहीं कपास उत्पादन में भारत बिश्व में दूसरे इस्तान पर है भारत में डीजल बनाने का पहला कारकाना महराष्ट की सतारा में 1932 में लगाए गया था, हिंदोस्तान एलूमिनियम कॉर्परेशन उत्तर भिदेश के रेनुकूर्ट में इस्ते थे, इस्टील अथोर्टी ऑप इंडिया सेल की स्थावने 1974 में की गई, इसे इस पाथ उद्ध्यों के विकास की जिम्मेदारी दी गई, या विलाई दुरगापुर, रावर्पिरा, बुकारो, बर्ण पूर, इस्तित, एकी कि इस पाथ सहयंदों के पेबंदे इन के लिए उत्तरदाई है, यह आपके कुछ मात्पूर्ण आर्थिक सब्दावली है, यानि कि अर्थव्यक्स्तास सम्मंदीत आपकी कुछ मात्पूर्ण सब्दावली, यह आपके दिंचर्या में डेली प्रयोग होती रहती है, इसलिए याद रखिए, ठीक है, अर्थमिती, अर्थ सास्त के अध्यान का वच्छेत जिसमें आर्थिक सिद्धानतों का अध्यान, गड़ित और सांकी की यह तकनीक द्वारा किया जाता है, वो अर्थमिती होता है, बीमुद्रीकन, डीमॉनिनित टाइजेसन, जब काला धन बढ़ जाता है, और अर्थ विवस्ता के लिए खत्रा बन जाता है, तो इसे दूर करने के लिए बीमुद्रीकन की बिदी अपनाई जाती है, इसके अंतरवे सरकार पौनानी मुद्रा को समाप्त कर देती है, और नई मुद्रा चालू कर देती है, जिसके बास काला धन होता है, वो कोई भी काम सक्सिज होने की रेस में नहीं है क्योंकि आप देखते हैं कि जब कोई एक ताला बनता है तो उसकी चावी दूसरी बना लेते हैं तो ऐसा ही आपने भी मुद्री केंड में भी देखा है कि लोगों ने कोई ना कोई रास्ता निकाल चुके थे आरक्चित मुद्रा वाय मुद्रा जो अंतराष्टी इस्तर पर मजबूत हो और अनदेश उसे रिड समझोत हो एवं खाती में एक तहाई की रूम में दिखाने को तियार हो आरक्चित मुद्रा कहते हैं से दूसरे सब्दों में अविविन्य देशों द्वारा अपने पूंजी बंडार के तर संचित मुद्रा होती है जैसे अमेरिकी डॉलर हो गया है जर्मन डियूस मार्क हो गया फ्रयापका इंबार्गो जब किसी राष्ट की सरकार द्वारा विदेशी जहाजयों के आवागमन तथा किसी वस्तु से विशेश के आयात निरवात पर पितीवंद लगा दिया जता है तो उस पितीवंद को हम लोग इंबार्गो कहते हैं क्या करते हैं इंबार्गो फ्रयापका एर्गो नॉमिक्स या किसी सेमी की कारचमता उसके द्वारा किये जाने वाली वास्तविक कार किमद संबन्द का अध्यन करने वाला बेसाय है इसके अध्यन का उद्देश कारचमता में बिद्धी करना होता है एंजिल का नियम इंजिल का नियम इस नियम के अन कम भाग भोजन परव्य होता है किरसिल दाके एडिट रेटिंग इन्फोर्मेशन सर्विस ऑफ इंडिया लिमिट लिमिटेड किरसिल यह रेड़ दर निधारित करने वाला देश का पहला अभी करने जिसमें अपना कार जन्मरी 1998 से प्यारम किया था यह भारतिय कंपनियों की रीड वचन बादताओं की दर नेधारित करता है कार्टेल आपूर्ती समूहों के बीच इस्थापित एक ऐसी सहमेंती जिसके द्वारा आपसी पिती द्वेंदेता को अंसता अथवा पूर्ता दबाने का प्रयास किया जाता है नियम नहीं लागू कर सकती है तो आपका कमिंग आउट प्राइज नए नेर्गेट सेयरों के मूलों को कमिंग आउट प्राइज कहा जाता है अ कमोडेटी मनी ऐसी परिशंपत्तिय जो मुद्रा की रूम में बेछत हो सकती है अत्वा प्रैचि जा सकती है जैसे आपका सवना हो गया खुली मुद्रा, मुद्रा इस्पीती जब अरद वियुस्था में कीमत बित्ती पर कोई नियंतर नहीं होता है अत्वा कीमते नियंतर रूप में बढ़ती जाती है उसे हम लोग खुली मुद्रा इस्पीती कहते है खुली द्वार की निती खुले द्वार की नीती इस नीती के तहट एक देश अन देश के साथ समानता की आधार पर व्यापार करता है इसमें कोई आयात निरयात कर नहीं लगाया जाता है गाड़ गाड़ फार्मूला कैंद से राज्यों को योजनावाद सायता देने के लिए प्रोफेसर गाड़ गिल ने बर्स 1979 से 79 में एक आधार बनाए जिसे हम लोग गाड़ गिल फार्मूला कहा जाता है इसके तहट धनी राज्यों की अपेक्चा उनकी कीमत पर पिछड़े राज्यों को परात्मिक्ता देने की बात कही गए इसके अनुसार योजनावाद सायता का 37% अनुदान के रूम में और 70% रड़ के रूम में दी आ जाता है गुड़क गुड़क क्या है नेवेस में की गई बिद्धी उपवोग प्रविद्धी के माद्यम से आय में बहु गुड़ा बिद्धी करती है नेवेस की तथा आय की विद्धी के बिद्ध के संबंद को कैंज गुड़क के रूम में भी परिवासित किया जाता है गुड़क उपवोग प्रविद्धी की दी हुई होने पर कुल रोजगार और आय तथा नेवेस की दर के भी संबंद स्थापित करता है सूथ है इसका K बराबर 1 upon minus 1 minus MPC जहां K गुड़क है और MPC सीमान तुपयोग प्रविद्धी को दसाता है आगे हैं आपका घर्षनात्मक इसे देख चुके हैं पैसे घर्षनात्मक बिरोजगारी तकनी की बिकास के कारण कारगस से में एक अलबकाल के लिए बिरोजगार हो जाते हैं क्योंकि उत्पादन के नए तरीकों को बिवार में लाने से भी आसमर्थ होते हैं इस तरह की बिरोजगारी सामनता विक्सेत अर्दवस्था में आपको देखने को मिलती है एसे व्यक्ति जो अपनी सेमसरक्ती का कुछ न कुछ उप्योग करते हैं किन्तों उनकी सिमान तो तबकता सुन होती है पिछन विरोजगारी कहती है भारत में आपकी किर्सी चेत में इस तरह की विरोजगारी देखी जाती है पर आपने सुस्थना होगा जीरो नेट एड़ जब कोई देश पून रूप से आत्मिनरवर बन जाता है तो उसे किसी ही पिकार की विदेशी साहिता की जरूरत नहीं पड़ती है ऐसी स्तिती को जीरो नेट एड़ कहते है जॉबर्स इस्टॉक एक्स्चेंज का वय सदस जो अपने लाग के लिए पिती भूतियों लेंदेन में सनलिप्त रहता है जॉबर्स कहलाता है पर एक सब्धेहब का ट्रेडिंग डाउन किसी परिसंपत्ती को एक विशेश मूल पर बेंचना और पुनाह बैसे ही दूसरी परिसंपत्ती को उससे कम मूल पर खरीद लेने की फिक्रिया को ट्रेडिंग डाउन कहा जाता है पर एक सब्धेहब का दावित मुद्रा इस्पीती सरकार द्वारा कीमत नियंतन तथा डंपिंग के माध्यम से अतवा कोल मांग में कमी करके कीमतों पर नियंतन लाने की दावित मुद्रा इस्पीती को बल मिलता है दूई क्रेटा दिकार यह ऐसे बाजार को कहा जाता है जिसमें किसी बस्तू के दूई क्रेटा हो दूई दिकार यह बाजार की वह इस्तिती है जिए मैं किसी बस्तू के किवल दो उत्वादक यानि के विक्केड़ता हूँ इसमें आपके किरता था यानि खरीदने वाला इसमें विक्केड़ता की बात की जा रही है नियर अत्वाक क्वासी मनी उन परिसंपत्यों के लिए बेवर्द सब्द जिने सफलता पूर्वक नगदरूम में बदला जा सकता है जैसे आपने बिल ओप एक्षेंज चेक केड़िट काड़ आ दी पिसासित मूल जब किसी मूल के कल निर्धारन बाजार की मांग अत्वां पूर्टी की सुतंत सकतियों द्वान नहीं होकर केंद्रिय सकती द्वारा होता है इस पिकार का मूल पिसासित मूल कहलाता है पूर्टी की लौच पूर्ती की लोच इस बात की माप है कि किसी बस्तू के मूल में परिवर्तन के परिडाम सुरूप उस बस्तू की पूर्ती में सापेक्चिक परिवर्तन किस दर से होता है पूर्ती की लोच बराबर होता है इसे किस तरह से ग्यात किया जा सकता है पूर्थी के लॉच निकालेंगे बराबर इसे बस्तू की पूर्थी में सापेक्चिप परिवतन अपॉन बस्तू के मूल में सापेक्चिप परिवतन पेपर गोल्ड, पेपर गोल्ड वह अंतराश्टी ये द्रव जो IMF की पुस्तकों में अंकित रहता है तथा केबल पुस्ती ये प्रिविष्टियों द्वारा एक देश से दूसरे देश में पहुंचा जाता है पेपर गोल्ड कहलाता है इसका उदिष FDI के रूम में इसका उपयोग FDR के रूम में Special Mudrae के रूम में किया जाता है Portfolio इसका प्रियोग इस उन समस्ति बित्थिय परीसंपत्ति के लिए किया जाता है जो किसी निवेसक की अधिकार में होता है जैसे सियार, लावान, सरकारी, बॉन, आदी फर पूंजी पलाएन मानो समदाय की भाती पूंजी भी वहां सरण लेती है जहां उसे अपनी बिद्धी के लिए उचिताउसर मिल पाता है यदि किसी देश में आर्थिक से निक, राजिनितिक दसाएं आसामान हो तो उस देश में से पूंजी का प्रवाग, उस देश की उर होने लगता है जहां इस्तिती सामान होती है इसी को पूंजी पलाएन कहते है याद रखी कोई भी निवेसक हो अपनी पूंजी को वहीं लगाना चाहेगा जहां उसे सुरक्षित लगेगी वर्टी टेनिल टेलिजमन, इसका ताथ पर उस मुद्रा विवस्ता से जिसमें सोना तथा चान्दी दोनों मुद्रावान की रूम में प्यक्त होती है यानि कि उप्योग होती है आगे है बदला क्या है इस्टॉक एक्षिन से जुड़ा सब्दे बदला जिसका अर्थ अंगले सैटलमेंट, डेट तक सेरों की विक्री सम्मंदी कारोबार को रोखने से इस तरह के कारोबार में सेर वेंचने वाला, सेर खरीने वाली को एक निश्चेत रासी अदा करता है जिसे बदला सुल्क कहते है फ़र आपका बेगरमाई नेवर पॉलिसी एक ऐसे नीती जिसके तहित अन देशों के निर्यात को भातीव, छती पहुंचा कर अपने देश के निर्यात को बढ़ावा दिया जाता है इसके तहित मुद्रा मूल हरास जब अस्तों के मूल में बिट्धी हो जाले से मुद्रा की क्राय सकती घट जाती है तो इसे मुद्रा हरास कहते है क्या होते है मैंने बताया था ना पीछे उसी तरह ऐसे कि आप समझ सकें कुछ से मैं पहले 10 रुपया में आपका 10 किलो आलू आ जाये करते थी लेकिन आप 10 किलो 10 रुपया में 1 किलो आलू आती तो यानि कि आपके आलू तो उतना ही है आलू के 1 किलो का बजन नहीं बढ़ा है कि बजन दो किल हो गया हो आलू उतना ही है लेकिन आपका जो रुपया है उसकी क्रय समता घड़ चुकी है मुद्रा बाजार अल्पकाल के लिए मुद्रा उपलब्द कराने बाले बाजार को मुद्रा बाजार कहा जाता है यह रेड़ विवस्ता से सम्मदित अउधार ना है जो उन समस्त व्यक्तियों एवं बिच्तिय संस्थानों को सम्मलित करता है जो अल्पकाली रेड़ उपलब्द कराते हैं मंधि, वयर्थ किस्ति ती, जब किसी वस्तु का उत्वादन, उसकी मांग से अधिक हो जाता है, स runners um सं कहते हैं, यादिनी की मंधि, मंग की कीमत में लौच की किस्तो देख मूल में आप Each सापिक्षिक परिवतन मांग की आड़ी लोच किसी वस्तू के मूल में सापिक्षिक परिवतन के परड़ाम सुरूर किसी अनवस्तू की मांग में सापिक्षिक परिवतन जिस दर से होता है उसे मांग की आड़ी लोच कहते हैं लोच फिर आपने सुनाओगा रेड सोधन निधी क्या सब्द? रेड सोधन निधी नेमित रूप से धनरासी जमा कर तेयार किया गया ऐसा कूस जिससे किसी रेड की परिवक्ता पर आसानी से भुक्तान किया जा सके उसे रेड सोधन निधी कहते हैं रासी पतन किसी वस्तु के अत्ती उत्पादन की स्तिती में वाजार में वस्तु के मूल को एक नियूलतम स्तर से नीचे गिडने से रोकने के लिए वस्तु के अत्रिक्त भंडार को विदेसी वाजार में बहुत कम मूल पर मैचने तथा यहां तक कि उसे नश्ट कर देने की विक्रिया रासी बतन कहलाती है रिड सेवा अनबात एक बर्स में किसी अर्द्विस्था की कुल मुल धन और ब्याज तथा निर्याद की कुल मुल का अनबात सेवा रिड सेवा अनबात कहलाता है या बस्तिता किसी अर्द्विवस्था की रेड गिरस्तिता का सूचक है साथी है उस अर्द्विवस्था की रेड अधायदगी की चंता को ब्यक्त करता है रेड़ संजाल या उस्तिति को दरसाता है जब कोई देश या व्यक्ति बिना नया रेड़ लिए पूरुपेन लिएगा रेड़ को चुका पाने में आसमर्थ रहता है लो ग्रिड अनुपाद इसका तथ पर सारजनेक मुद्रे ग्रिड तथा सकल राख्टी उत्वाद के अनुपाद में होता है बिनीमाय पत्थ ऐसा भी लेग जिसमें लिखने वाले के हस्ताक्चर होते हैं जिसमें एक सर्थ रहत आग्या होती है जिसके द्वारा लिखने वाला किसी विसेश व्यक्ति को यह आदेश देता है कि वह निश्चित रासी उस विसेश व्यक्ति अथवाद विलेग के बाहग को वपतान कर दे पर एक सब्द है आपका विखन्डित मूल क्या है किसी वस्तु को उसके प्रेकेजिंग ब्रांड या बितरन में अंतर होने की कारण बिविन मूलों को पेचने की पिक्रिया विखन्डित मूल कहला थी अभी जाते धनी वर्ग द्वारा दैनेक इस्तेमाल की जाने बाली बस्तु को राइट गुड स्वेद बस्तु कहा जाता है जैसे कार, टीवी, कम्प्यूटर, फ्रेज, बॉसिंग मसीन, जूसर, माइक्रोवेब आदी ठीकर तो आपकी वेज, फी, प्रीज जब किसी बिशे सिस्तर पर पहुँचकर सेमकों की मजदूरी में विध्धी करना समाप्त कर दिया जाता है तो उस इस्ति को ब्रेज, फ्रेज कहा जाता है बैधानिक इस्थानांतरन बित्यायो की इनुसंसाओं के अनुरोब केंद द्वारा राज्यों को संसादनों का वित्रन बैधानिक इस्थानांतरन कहलाता है सुद्य पुनर उत्पादन दर अत्वा सुद्य पिजनन दर इसे कुझेंस की पिजनन दर भी कहा जाता है यह वह दर होती है जित पर किसी देश की मैला जनसंक्या आपनी आपको पिती स्थापित करती है यदि सुद्य पुनर उत्पादन दर एक होतो देश की जनसंक्या में इस्थिर्था की प्रिवित्ती होगी यह दर एक से अधिक होने पर जन संक्या में विद्धी होती है तथा एक से कम होने पर जन संक्या में गटने की प्रिवित्ती पाई जाती है समर्थन मूल ऐसी कीमतें जो सरकार द्वारा निश्चित की जाती है तथा इन कीमतों पर सरकार वस्तों को खरीदने के लिए पिती बद्ध होती है बाजार में वस्तों की कीमत इन मूलों से कम नहीं हो सकती है साख संकुचित की नीती केंदरी बैंक द्वारां रेडों को कम करने के लिए अपनाई गई नीती को साख संकुचन की नीती कहते हैं इसमें बैंकों द्वारन रेट देना सीमित अथवा बंद कर दिया जाता है ताकि वाजार में अधिक के उत्तरदायत को पूरा किया जा सकता है सुपर 301 प्रावदान सहित राज अमेरिका की व्यापारिक नियम से संबंदे थे यानि हम उन देशों पर लगाया जाता है जो अमेरिकी निर्याद को हानी पहुंचाने का फर्यास करते हैं तो यहां आपकी अर्थवेवस्था यानि होना है तो NCEIT पढ़ें आप ठीक है हमारे साथ NCEIT में जुड़ें वहां सब कुछ बताओंगा ठीक है आगे हम लोग बिग ज्यान के बारे में बात करेंगे